तो आज की सेशन से आप लोग का एक कह सकते हैं कि नई स्रीज है और वाज 2021 में देखें कितने वीडियो एपिसोड हो सकते हैं इसके यह अपने आप में अलग इसलिए है क्योंकि इसमें एक ही सेशन में पर्टिकलर पूरा सब्जेक कंप्लेट होगा आपका ठीक है जैसे आज पहली स्रीज है पहला वीडियो है तो उढ़ घाटा नौरायस का भारत के भुगोल से और भारत के भुगोल से इसलिए क्योंकि जोग्रॉफी के बिना आगी के सब्जेक्त अधूरे हो जाते हैं जबकि बहुत बड़े सेशन्स है तो ये टॉपिक दो इस्तरों पर काम आएंगे तो इसको मैंने नाम दिया जैसे मास्टर वीडियो की एक आपकी पूरी स्रीज चल रही है वो सता चलती रहेगी उसका फॉर्मेट अलग है उसका फॉर्मेट है वाइड बोर्ड पे वाइड दो घंटे में आप तक पहुंचाना इसका फॉर्मेट रहेगा कि आपको एक एक चीजे दिखेंगी क्लास लंबी होगी ये दो घंटे ढाई गंटे की क्लास नहीं है ये क्लास आपकी लगबग 10 से 12 घंटे की क्लास जाएगी यहां तक इस्टिमेटेड हम लेकर के चल रहे ह इससे ज्यादा ना हो कमी में समराइज हो जाए तो ज्यादा बेटर है तो मेरा विचार यह है कि चीजे आपके दिमाग में सारी याद होती चली जाएगी इस 12 घंटे की अवदी में एक तो 12 घंटे की क्लास कोई देखता नहीं है है ना ये आम तोर पे हमारी संकल्पना बन ठीक है 12 घंटे अभी हम इस्टिमेटेड लेके चल रहे हैं जब इस सब्जिक कंप्लीट हो जाएगा तो फिर पता चलेगा कि कितने घंटे पे एक क्लास जाती है हर सब्जिक्ट अलग अलग तरीके से जाएगा तो इसमें दोनों की छमताओं का आकलन है मेरी छमता प्लस आ सब्सक्राइटिक नहीं है एक सिक्षक के तौर पे मुझे आप लोगों को इंस्पायर करना है तो फिर बहतर यहीं बनता है कि मैं वह उसी फॉर्मेट में रहूं जिस फॉर्मेट में आपको देखना चाहता हूं मैं 12 तेरा घंटे की क्लास आपको दे दूं और मैं उसको कं माइंड करके दूं और आप से कहूं कि आप देखिये तो मेरे ख्याल से सही नहीं रहेगा तो दोनों के लिए हमारे लिए है कि 12 घंटे तक आप बैठें और 12 घंटे तक मैं लगतर पढ़ा के जाओं तब बात बराबर की होगी आपको भी मज़ा आएगा आपको भी पढ़ देती और दो घंटे में आप एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं यहाँ पर हर चीज़ दिखेगी यहाँ पर दो इस्तर होंगे मेरे कहीं पर मैं बहुत तीब्र गती में आ जाओंगा कहीं पर मैं बहुत आपको आराम आराम चीज़े समझाओंगा मेरा प्रय से वस्तु आपके दिमाग में छपती चली जाएगी यह प्रयास भी रहेगा और दूसरा आप जो है थोड़ा सा मेरे ख्याल से यहाँ पर बहुत सारी चीज़े हैं जो बाद में इसका फीड़बैक आप देंगे कि कैसा रास्टेशन तो शुरुआत करनेंगे हम लोग संप शुरुत पड़ेगी कि भारत को समझाने में फिजिकल जगरोफी का एक महत्वण योगदान है वहाँ पर में फिजिकल जगरोफी भी लोगा ठीक है तो हम देखने क्या वाले हैं पहले तो संपूर्ण भारत के बोगोल के अंतरगत लोकेशन दो चीज़े देखना है प्रा करना है वस यहीं पूरा का पूरा हमारा शेशन रहेगा ठीक उसके पीछे के कारण को जानेंगे तो थोड़ा बहुत फिजिकल जगरोफी को समझ पाएंगे तो यह पर्टिकुलर हमारा टास्क है आज के शेशन का ठीक तो इस टास्क की और बढ़ेंगे पहले चीज तो यह हमारा प्रियास रहेगा दूसरा प्रियास मेरा यह रहेगा कि देखो क्लास तो लंबी है बीच में आप लोगों को थोड़ा सा यह ध्यान रखना होगा तो कि अभी हम सुरुआत कर रहे हैं सुरु सुरु में जोस ज़्यादा होता है बीच बीच में जोस कम होता है तो यहा तो दूसरा एक संकल्प लेते हैं शुरुवात में ही कि कुछ सीखके जाना है आज आप बहुत बड़ा सीखने वाले हो तो बारा गंटे दिये जा सकते हैं इससे ज्यादा मैं नहीं लूँगा इससे कमपे ही कर दूँगा काम ठीक है हो सकता है बारा गंटे बार बार मैं बोल कर दो बहुत तेजी से स्पीड भी लोंगा लेकिन शुरुवात में स्पीड में नहीं लोंगा थिक तो चलते हैं पहला यह स्रीज्य पहला वीडियो है तो भी प्रयास रहेगा कि सबसे बहतर शुरुवात शुरूआत अच्छी होनी चाहिए प्रारंब अच्छा होता है तो फिर इसके बाद चीजे बहतर होती चली जाती है ठीक चलिए शुरू करते हैं कि यह आपका वैसे अर्थ है गूगल अर्थ है तो इसका प्रियोग बीच-बीच में हम करेंगे ठीक है शुरूआत करते हैं भारत के राजनितिक मांचित्र से क्योंकि 2020 में यह पूरी तरीके से अध्यतन हो चुका है 2019 में ही अध्यतन हो गया था लेकिन 2020 के इसाब से तो नया मांचित्र आपका आ चुका है मानचित्र से पहले राजनितिक देखते हैं राजनितिक के बाद फिर हम लोग एक बार प्राकतिक देखेंगे और इसके बाद फिर आपका विश्यवस्त में प्रवेश कर जाएंगे तो यह आपका नविंतम पूरा मानचित्र है ठिक, यह किसने बनाया है? सम्विधान ने, सम्विधान के भाग एक ने बनाया है यह जितने भी राज्य हैं, इन सभी राज्यों को भारतिय सम्विधान के अनुसूची एक में सूचित किया गया है ठिक, और भाग एक में इनको बनाने का पूरा तरीका दिया गया है ये प्रकती ने नहीं बनाया, प्रकती ने क्या बनाया, प्रकती ने उच्चा वच बनाय हुए, कहीं पर परवत बना दिया, कहीं पर पठार बना दिया, कहीं पर मैदान बना दिया, कहीं पर नदिया है, कहीं पर जीले है, तो प्रकती की देन है, कहीं पर टट है, कहीं पर के साथ एक बार देख लेते हैं क्योंकि संभवता ये टॉपिक चुकी अपने आप में अभी नया है यहां पे आपको ये डेट याद रखनी है 31 अक्टूबर 2019 के यह ती थी थी जिस दिन जम्बू कास्मीर को लेकर एक बिल आया था आपका 5 अगस 2019 को ये बिल पूरी तरीके से क्या हो गया लागू हो गया लद्दाग डिश्टिक बना दिया गया दोनों यूटी बना दिया गया पहले एक राज्जी होते थे अब क्या हो कई बुक्स पढ़ेंगे मांचित्र ही गलत है तो यह मांचित्र जो मैं आपको दिखा रहा है विकल सही है मैं फॉर्म इंडिया की ओफीशिल वेपशाइट पे है और यही है अधिकत है प्राधिकरत है यही आपका पी आई बी में भी प्रेस रिलीज किया गया था ठीक है तो यह ध्यान रखना है यह जो राज्ज है इसका नाम लद्दाक है यह जो केंसासित राज्ज है इसका नाम लद्दाक है ना की ले यह भी ध्यान रखना ठीक है यहाँ पे आपका एक लद्दाक है रिया है इसकी राधधानी ले है और यहीं पे कारगिल है तीन चीजे भर हिस्सा जो पाकिस्तान के पास है कुछ हिस्सा यहां पर है यह हिस्सा जिसे हम गुलाम कश्मीर बोलते हैं उनके द्वारा आजात कश्मीर बोला जाता है यह हिस्सा पूरा मिला करके जंबू कास्मीर जिसकी राध्धानी आपकी स्रीनगर और जंबू है दो राध्धानी इसक आप बेटते हैं ठीक तो पहले तो ये दो छीज़े बदली है एक बदलाव और हुआ है यहाँ पे आपका इस जगहे पए ये चिंजीश हुआ है ठीक दादर अगर हवेली और दमन्द्यूप ये देखिए दोनों मिलके एक हो गए दमन द्यूब एंड दादरा नगर हवेल ये पूरा एक बना दिया गया केंसासित प्रदेश पहले अलग-अलग होते थे ठीक है और इनकी राजधानी जो है वो दमन बना दी गई है ठीक तो ये भी ध्यान रखना है आपको ये दोनों अलग लग थे पहले अब ये भी एक हो गया तो इस आधार पे यदि देखें तो बरतमान में अभी जो हमारा प्रजंट सिनेरियो है प्रजंट सिनेरियो पे आपके टोटल कितने राज्ज हो गए 28 राज्ज हो गए और केंसासित प्रदेशों की शंक्या कितनी हो गई आठ यह कु नहीं लएगा देखो भारत को पहले हम बांड देते हैं बाटना कैसे कैसे है यह आपका जो है नौर्थ इंडिया है ठीक है यह आपका नौर्थ इस्ट इंडिया ठीक इसको अलग इंटिटी में बांड दो यह आपका नौर्थ इस्ट है पूरा यह आपका नौर्थ इंडि तो हमने इसको और यह आपका पश्यम है पूरा गुजरात महराश्ट्रा यह पूरा हिंसा को पश्यम तो यह आपका वेस्ट है यह आपका नौर्थ है यह आपका साउथ है यह आपका इस्ट है और यह आपका नौर्थ इस्ट है पांच भागों में हमने भारत को बांड दिया ठीक मोटा मोटा ऐस इतनी चेत्री परसिदे भी हैं चेत्री परसिद बनाई गई है ना कि यह आप पढ़ेंगे बहाग एक में मैंने पढ़ाया पॉल्टी में तो अब देखें एक एक करके देखते हैं उपर से चलते हैं सबसे उपर आपका है यूनियन ड्रेटरी लद्दाक इसकी राधदानी क्या है ले उल्टा मत कर देजेगा बहुत साइट लोग ले बोलते हैं तो ले राधदानी है लद्दाक यूनियन ड्रेटरी का नाम है यूटी का नाम है ठीक जम्बू कास्मीर राधदानी आपके जम्बू है इसके जश्च नीचे हिमाचल प्रदेस इसके बाद आपका पंजाब है पंजाब और हरियाना इन दोनों की साजह राजधानी है चंडिगर भारत की राजधानी भी यहां पे दो राज्यों से गीरी हुई है एक उत्तर प्रदेश दूसरा हरियाना दो ही राज्यों यह ध्यान रखिएगा कई बार इसमें भी कंफ valeurन होता है बहुत सा लोग राजिस्थान भी समझ लेते हैं तो राजिस्थान नहीं है इसमें हरियाना और उत्तर प्रदेश इन दोनों से भारत की राध्यानी नई दिल् पर्टिकुलर एक छेत्र है ठीक है आप देखेंगे तो दिल्ली नौ भागों में बटी हुई है दिल्ली भी जिसमें से नई दिल्ली एक है लुटियंस दिल्ली जिसे बोलते हैं वही है नई दिल्ली जिसमें राजी उचाओ के जो आपका सेंट्रल सेकेर्टर केंद्री ना कि आप जाएंगे मुखरजी नगर मुखरजी नगर नहीं आपका नई दिल्ली तो भारत की राध्धानी नई दिल्ली एरिया है पूरी दिल्ली को आप भारत की राध्धानी नई दिल्ली एरिया है डेली उसकी राध्धानी नई दिल्ली भारत की राध्धानी भारत की आगे बढ़ते हैं, यह आपका राजिस्थान है, राजिस्थान की राध्धानी जैपूर, गुजरात की राध्धानी गांधी नगर, ठिक, इसके नीचे आएंगे महाराष्ट, महाराष्ट की राध्धानी, मुंबई एक और है इसमें, दूसरी राध्धानी है नागपूर, ठीक ये भी दोनों याद रखनी है जैसे कि हिमाचर प्रदेश की दो राधदानिया थी सिमला और धरमशाला यहाँ पर मुंबई और नागपूर ठीक है नागपूर छेतर यहाँ पढ़ता है इस चेतर में विदर्ब के छेतर में ठीक है इसके बाद छोटा सा सहर है यहाँ पर छोटा सा राजज है गोवा पचीसमों राजज है इसकी राधदनी है पणजी देखो यह जितना आप एक बार पहले हमें जदी हम इसको राजनितिक मांचिते देख लेंगे तो फिर कहां पर कौन सी नदी है तलाब है पहाड है परवत ह पहाड़ी है चीज़े क्योंकि बाद में देखना है तो पहले एक बार हम कृतिम विभाजन देख लेते हैं इसी के अधार पर हमने चिन्नित किया है जो भी आप देखेंगे तो हर जगे पर फिर यह होता है कि भाई केटू गाडवी नाश्चिन कहां पे है अब बदल गया भूगल भहुत साई चीज़े तो आपका लद्दाख में पड़ेगा पहले हम जम्बू कास्मीर बोलते थे ठीक है तो इसलिए पहले हम यह समझना जरूरी है कि पर्टिकुलर हम लोकीशन जाने है ठीक है तो यहाँ पर पणजी है अपका इसके बाद आपका आता है करनाट का करनाट का की राध्धानी बंगल रूरू है ठीक इसके बाद आपकी जो पांडी चेरी है पुदुचेरी चार राज यह हैं टोटर ठीक है और तेन बाफ करिएगा चार जिले है जो कि तीन राजjow में छ्षित्राए हुए है कि अले पुदुचेरी जो है फ्रांसिसी बस खिक तो इंक तो है महे आपका क्या चाहर में पड़ता है लेकिन इसके चार है एंटु पुदवर सरी हैं यह आपका तमिल्णाड इंटा een कराईकल यह भी पुदू है कहीं इंसा है यह भी आपका तमिल नाडू में पढ़ता है तो दो तमिल नाडू में हो गये पुदूचेरी और कराईकल ठीक इसके बाद यह आपका है आंद्र प्रदेश रिजम में यनम यनम आपका पुदूचेरी पे ठीक तो चार हो गए अपका केरल में चार जिले, तीन राज्यों में छित्राए हुए है, केरल, तमिलनाड़ों और अंद्रप्रदेश, तो यदि आप इसको clockwise देख ले, तो clockwise पूछेगा, तो clockwise में गड़बा, anti-clockwise तो दोनों याद रखना है, देखो, यहाँ से यह नहीं है कि आपको चार पता चल गए, clockwise में सबस पूछेरी, इसके बाद तीसे नमबर पे है आपका कराइकल, कराइकल, चौथे नमबर पे है आपका माहे, तो आपको दोनों चीज़े याद रखना है clockwise और anti-clockwise में भी माहे, कराइकल, पूछेरी या नम, ठिक, यह आपका AP में है, आंद्रप्रदेश में है, दोनों तमिलना पे हैं, और यह आपका कहाँ पे है, केरल पे है, बहुत इजी है, याद रखेगा, कुश्चन इस तरीके से पूछ सकता है, और पूछा भी है एक बार, तो इसलिए आपको यह पता हो जी, राद दानेन की पुदुचेरी है, ठिक, यहाँ पे भी है, चुकि आपको पता कि दो ही केंसासित प्रदेश हैं, अब तीन हो गये हैं, इसलिए ज़रूरी है जानना, जम्बु कास्मीर, नई दिल्ली और आपका पुदुचेरी, जहां पर विधान साबा के साथ साथ, ठिक है, एलजी बैठते हैं, लेटनेन गवर्नर के साथ साथ विधान साबा का मंत्र परसत का मंद्र परंडल का भी कॉंसेप्ट किया गया है, तीनों जगाओं पे, जम्बु कास्मीर, दिल्ली और पुदुचेरी, ठीक है, तो तीसरा आपका पुदुचेरी, अभी यहां पे साथ मेरे ख्याल से किरन बेदी हैं, पुदुचेरी में, हाँ, ठीक है, तो केरला हो गए आपका, इसके बाद हम चलते हैं, तमिल नाडु पे, माप करेगा, केरला, केरला की राध्धानी आपकी कौन सी है, तिरुवंत पुरम, इसकी राध्धानी है, तिरुवंत पुरम, टटीय है यह भी, ठिक, आगे बढ़ते हैं, तमिल नाडु, तमिल नाडु की आप लोग को समझ नहीं बहुत से लोग बिजय वाड़ा कहते हैं कि इसकी राध्धनी बिजय वाड़ा है बहुत साही लोग कहते हैं कि अम्रावती है तो इसकी राध्धनी जो बिजय वाड़ा के अंदर ही अम्रावती अम्रावती एक हमारा बहुत पुराना आर्ट स्कूल ह तीन कला सेली थी गंदार कला सेली मतुरा कला सेली और अमरावती तीर में विक्सित हुई तो अमरावती के जो केंध्र है यहां को इस नहीं को हिस्टोरिकल बनाए गया था इसमें भी तो भारत में आपका पहला है पंजाब के बाद इन दोनों का यह जहां पर जुलवा राध्धानी है ठिक हैद्राबाद अभी है यह अब धीरे धीरे आपका अमरावती को डेबलप के जा रहा है जैसे डेबलप हो जाएगी अमरावती करती जाएग इसके राध्धानी हो सकता है 24 तक में हो जाए ठिक है तो अमरावती आपकी और इसकी तिलंगाना की हैद्राबाद ठिक इसके बाद नेक्स्ट है आपका ओडिशा बूनेश्वर ओडिशा के बगल पे ही लगा हुआ है चत्तिसगर ठिक है इसकी राध्धानी रायपूर है इसके बाद आपका पड़ता है विश्ट बंगाल पश्चिम बंगल अभी चुनाव भी है यहापे कोलकाता यह भी टटी है ठीक है बंदरगा सहर है इसके बाद यहाँ पे है जारखंट जारखंट की राध्धनी है राची ठीक है अभी बाद में हम देखेंगे करक्रेखा यहां से गुजरती है तो राची जो है करक्रेखा में अवस्तित है अगे भी बाद में चर्चा करेंगे इसके बाद जो है हमावर उपर जाए तो यह हो गया आपका यहां तक सिमट गया अब यहीं से हम पहले एक बार पूरे इस धर के भारत को समालते हैं फिर इस भारत भी ब यहां पर आपका सेवन प्लस वर्न का कॉंसेप्ट है सिख्क्यम एक है और सेवन सिस्टर है ठीक है आठ राज है आपके नौर्थ इस्ट में ठीक सुरुवात करते हैं यहां से सिख्क्यम से राध्धानि गंग टोख है बारत का पहला राज जहां पूरी तरीके से जैवि ख और इधर ये ट्राइजेक्षन है यहाँ पर आपका चाईना बॉर्डर लगती है इधर भूता हिस्सा है कॉरिडौर यदि चार छाल यही había है कि और मिशकील है क्योंकि नीचे बंगलादे़ तो काई चार राज्यों के अंतर राष्टी ये सीमा लगती है और ये बहुत सेंस्टिव जोन है इसके बाद आपका यहाँ पर आपका है ये अवडांचल प्रदेश, राधधानी है इटानगर नागलेंड, राधधानी कोहिमा ठीक है, इसके बाद मड़ीपूर, राधधानी, इमफाल तो इस पे हम लोग थोड़ा सा ज्यादा मतलब ऐसा नहीं होना, कंफ्यूज नहीं होना है इसमें राधधानियों को क्योंकि इधर की राधधानी आपको हो सकता बोल भी गई हो गड़बर आप कहां पे होते हो, मिजोरम, मड़ीपूर और नागलेंड में नागलेंड तब भी कोहिमा याद रह जाती, पर इमफाल और आईजोल इन दोनों को लेकर के थोड़ा सा दिक्कत होती है तो मिजोरम की राधधानी है आईजोल, ये ध्यान रखना है मिजोरम की आईजोल, मड़ीपूर की इमफाल मड़ीपूर इमफाल और मिजोरम की आईजोल, ठिक इसके बाद ये आपका, यहाँ पे है आपका मेगाले, मेगाले की राधधानी है सीलों, ठिक, पे बेसिक आपका पूरा का पूरा जितना भी मानचित्र है आश्रम है आपका आश्रम की देशपोर आठ प्लस यहाँ पे आठ राज्ज हो गए आपके ठीक है बाकी हमने यहाँ पर देख लिए 20 राज्ज ठीक है अब जो भी हम पढ़ना है जो भी देखना है बात यहाँ तक आश्रम है और आगे जाए एक आपका यहाँ पे है ठीक है बंगाल की खाड़ी पे है अंदमान निकोबार दियूप समो इसकी राढद्धानी पोल्टव लेयर है और एक आपका estas है कावरति है लक्ष दियूप ठीक एक आपका ये था दमन द्यूपेंट दादरा नगर हवेली तो यह सिलवाशा एक हो गया ठीक तो हमारे सारे यूटी हो गया 28 प्लस आठ क्लियर ठीक है यह बहुत बेसिक है मैं नहीं चाहिता यह चीज आपको याद करानी चाहिए लेकिन फिर भी एक बार देखने में कोई बुराई नहीं सुर कि early daaf कि यह जो है आपका इसमें चेल या यह आख रोधशनत्रिव इसbacks दिया गया है मैं पहले आपको देख लेता हूं तो कि इस मूत नहीं है यह जैज है गुज है को रहर अ ज him किर्टिम देख लेते हैं कि कैसे प्राक्तिक विभाजन देख लेते हैं यह प्राक्तिक विभाजन तो जो आपने देखा यह हमारे भारती संविधान ने बनाया था अब यह प्रकति ने दिया है प्राक्तिक इस तरीके से भारत कुछ सबसे पहले यह वाला हिस्सा देख रहे हैं पूरी तरीके से ढ़का हुआ है उपर जादा नहीं जाना है क्योंकि उधर चाइना चालू हो जाता है हम इतने तक ही सीमित रहेंगे थोड़ा बहुत हिस्सा तो यह आपका सबसे पहले क्या है परवतिय छेत्र हम देखने को पाते सबसे पहले है परवतिय छेत्र परवतिय छेत्र उच्चावच की द्रिष्टी से हम देख रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ परवतिय छेत्र यह पूरा परवत है हिमाले परवस्रेडी है तो पहली सरशना हम भारत में पाते है हिमाले परवस्रेडी की ठिक दूसरी सरशना आ आपको ये पूरा का पूरा ये हिस्सा, ये पूरा का पूरा हिस्सा है, आप देख रहे हैं, नदिया ही नदिया है, ये हिस्से में भी नदिया है, लेकिन ये पाकिस्तान के पाश है, बट ये पूरा हिस्सा आप देखेंगे तो ये पूरा नदिया बहुल छेतर है, पूरा न सम्तल छेतर ठीक तीसरी सनरचना में आते हैं ये हिस्सा भी आपका पूरा मैदान ही है लेकिन रेतीला है तो ये आपका मरुस्थली ये छेतर है मरुस्थल है यापे ठीक है जहाँ पर वर्षा का भाव है मरुस्थली ये छेतर है यहाँ पे एक परवस्त्रेडी भी पाई जाती है भारत की सबसे प्राचीन तब परवस्त्रेडी है आरावली ठीक है तो हिमाले के बाद एक परवती ये छेत्र हमें मिलता है आरावली का ठीक इसके बाद आप जाएंगे तो ये पूरा हिस्सा सबसे इस्थिर हिस्सा है और सबसे प्राचेंतम हिस्सा यही है ये अभी बना है नवीन है ये अभी बना है नवीन है इधर का हिस्सा भी अभी बना है ये भी नवीन है लेकिन जो नीचे का हिस्सा है यही ये अभी का नहीं है ये पैंजिया के साथ लगा हुआ था है ना जब महाधीवपों का विस्थापन होना चलो उस समिझे यहैं हिस्सा आया था उपर तो यह हिस्सा जो है आपका सबसे प्राशिंतम है यह पूरा इसमें अधिकान सिस्सा पठारी है लेकिन यहां पर परवत भी है पठार भी है दोनों सनरशना यहां पर पाई जाती है तो ये जो आप देख रहे हैं ट्रेंगुलर सेप पहले इसको समझते हैं ट्रेंगुलर सेप जहां पर भी आप देखें तीन तरफ से सागर टट है तो वो छेत्र को हम प्रायद्यूब बोलते हैं प्रायद्यूब जहां पे चारो तरफ सागर है जहां पे चारो तरब से सागर है वो होता है दूइब चारो तरब से जल है वो है दूइब ऐसे इस्थल भूमी जहां पे चारो तरब से जल हो दूइब यह संरशना है और जिसमें तीन तरब से जल हो कैसी संरशना है आपकी प्राय दियो यह धियान रखना है जहां पे तीन तरफ से समुद्र छेत्र में जिस समुद्र छेत्र में तीन तरफ से भूमी हो उसे बोलते हैं खाड़ी ठीक है? ऐसा समुद्र छेत्र ऐसा ये समुद्र छेत्र है जिसमें तीन तरफ से इस्थल भाग हो तो उसे क्या बोलते हैं? खाड़ी दोनों अलग-अलग है इधर देखेंगे तो यहां पर जितनी भी खाडिया हैं यहां पर गल्ब सब्ध प्रयोग करता है यहां पे उ बंगाल rough करतें न ब्दम है और गल्ब मतलब जहां चोटी जल्राथी दोनों चीज़ों को देख तो द्यूब बन गया तीन तरफ से घेरा तो प्राइदी बन गया और यहाँ पर आपका ठीक है यदि भूमी ने चारो तरफ से किसी जल को घिर लिया तो क्या बन जाएगा सागर बन जाएगा जील बन जाएगा दो चीजें दो हम दे सकते हैं बड़ी जलराज ही है तो सागर जैसे कैस्पियन सागर वह जील एक लेक है क्योंकि चारों तरफ को उसे ही भूमी ने उसे गेर रखा है ठीक है तो यह आपको बहुत बेसिक है बहुत आसान असान चीजें इसमें ज्यादा कुछ है नहीं लेकिन प्रकति के प्रह 누구 यह भारत भारत जिसको तीन तरफ से इस समुद्र के द्वारा घेर गया है एक त्रफ आपका यह है पूरा इंड्यानो सिंद फुरा हिंद महा सागर है ठीक है पूरे हिंद महा सागर को हमने कई नामों से बांट दिया है ठीक है चुकि इस हिस्से को हिंद महास अगर के इस हिस्से को तीन तरफ से इस्थल ने गेर लिया तो इसका नाम हमने बे आप बंगाल दे दिया लेकिन है यह भी आपका हिंद महास अगर ठीक भारत के भूमी के नाम से इसका नाम हिंद पड़ा है द लेकिन बाद में कहानी आती है राजदुश्यंत के बेटे भरत के नाम से तो वहां से भारत सब्दी निकल के आताया इसके नाम बहुत अलग अलग है अब अपने देश के देखेंगे तो बहुत पर्टिकुलर नाम है तो भरत आता है राजदुश्यन्त और शकुंतला की संताथी राज़ा भरत उनी के नाम पे इसका नाम भारत काडिया लेकिन पर्टिकुलर इसके नाम और भी है जैसे एक नाम आर्या वर्त आप लोग सुनते है आरे कौन थे सिंद्गाटी सब्विता के बाद एक जंजाती का भारत में प्रवेश हुआ ऐसा कहा जाता है कि यह लोग इरान वाले छेत्र से या फिर यूरोप वाले छेत्र से भारत में जब यहाँ पर अर्भी यात्री आना प्रारम हुए तो अर्भी यात्रियों ने चुकि यहाँ पर इंडस नदी है सिंदू नदी है तो सिंदू को उने किस नाम से प्रयोग किया साको हा का नाम तो हिंदू प्रयोग किया अब यहां पर रहने वाले जितने निवासी थे सब को हिंदू बोला तो हिंदू बोला तो हिंदू रहने हिंदू के रहने का इस्थान हिंदूस्तान तो इसका नाम बात में हिंदूस्तान भी पड़ गया ठीक है तो हिंदूस्तान सब्द आपका यहां से निकल के आता है फिर ठीक है जो राज्यों का संग होगा तो भारती सम्मिधान में इंडिया और भारत दोनों नाम मिलते हैं ठीक है तो अलग-अलग कारण है अलग-अलग कारणों से अलग-अलग इसका नाम है ये महत्यपूर्ण इतना नहीं है लेकिन आगे बढ़ते हैं यहां पर नेक्स्ट है आपका विंध्या चले इसमें बहुत ज्यादे क्लियर नहीं दिखाए गया मैं आगे आपको दिखाऊंगा तो यह है आपकी विंध्यान चल परवस्त रेड़ी ठीक है इसमें कई सारी पहाडियां है बाद में देखेंगे यह आपकी है सत्कुरा यहां पर कैसे बनी क्या परवत है दरसल हुआ क्या जबीन का टुक्रा धस गया है और कुछ नहीं हुआ है तो लगने लग जैसे अभी आप बैठे हैं तो जैसे मेरा वाला हिस्सा यह जिस हिंसे में हूँ आप लोग बैठें आप मेरा वाला हिस्सा नीचे धंस जाए तो मैं मुझे लएगा कि आप भास है और कुछ नहीं है ट्रू माउंटेन नहीं है ट्रू माउंटेन आपका यह अभी इसके बारे में चर्चा अरावली आपका ट्रू माउंटेन है ठीक है तो यह यहां पे यह वाला हिस्सा यह आपका टट से साथ जुड़ा हुआ है यह टट है आपको एक टट यह मिला प्राइद्यूप में प्राइद्यूप ने दो टट बना एक टट यह एक टट चुकी है हिस्सा नुकीला यह तो तीसरा टट बनी नहीं सकता था तो यह इसको बोलते हैं पश्मी घाट अब दो चीज़े ध्यान रखना है यहां पे दो चीज़े अभी आप समझे यह पश्मी घाट हां यहां पर बहुत सरी प्रवस्ते दिया है ठीक इसके आगे यह वाला हिस्सा मैं इसको एक बार ब्लैक कर देता हूं जो बिल्कुल समूर्टट से लगा हुआ है, ये इधर का हिस्सा बिल्कुल, ये पश्मी टट्टिये मैदान है, यहां पे बहुत सारी नदियां जो है अरब सागर में जल गिराती हैं, तो इन नदियों के द्वरा यहां पे एक मैदान का निर्मार किया गया, तो ये पश्मी मैदान यह अलग चीज है और पश्मी घाट अलग चीज ए दोनों अलग अलग चीज है सेम चीज यहां पे बहुत सरी नदिया है जो कि में जल गिराती है इनके दोर एक मैदान का निर्माण किया इसको बोलते हैं पूर्वी टटी मैदान तो दूनों अलग अलग चीज़ है और पूर्वी घाट अलग है पश्च्वी घाट अलग है यह भी आपको समझना चाहिए ठीक है तो हमने पहले देख लिया अभी पहले ए है कभी तो वह एक तरीके से मरुस्थली चेत्र है जहां पर वर्षा का 15 संटीमीटर से कम वर्षा होती है पूरा का पूरा आपका ठीक है तार का मरुस्थल है यहां पे इसके बनने के बहुत सरे कार्ण है पहली बाद तो अरावली परवस्रडी यही सबसे बड़ा रीज़ यह पूरा जहरकंड वाला है छोटा नाग्पूर का पठार यहां पर दककन का पठार को भी हम बांट सकते हैं उत्तरी दककन और दचुना डगंक को तो दककन पठारное आपका दो भागों में हैं ठीक इसके बाद धर आपका ये टट वाला झ् eldest तो तो ठीय मैंदान है ट्टो को भी कई नाम से जाना जाता है हम अभी ओडू के नाम देखेंगे यहाँ पर हैं तो कॉंकरस के नाम से जानते हैं फिर करन्न टट के नाम से जानते हैं फिर इसको मालाबार टट के नाम से जानते हैं इधर कोरो मंडल टट है फिर इधर उत्तरी सरकार टट है फिर इधर उतकल टट है तो टटों के नाम भी हम लोग करम से देखेंगे बहुत असान है कुछ नहीं है तो यह आ पाकतिक तौर पे कुछ ऐसी भी बिद्ता भारत में देखने को मिलती है यहां पर बहुत साई संरिशना है जैसे जलरासियां है बहुत सारी जलरासियां है तो हम नदी तंत्र देखेंगे नदियों को पढ़ेंगे ठीक उच्चावच के हिसाब से हम एक बार परवत मैदान और पठारों को पढ़ेंगे ठीक है जितनी भी परवस्त तेखिश्मी घाट की पूर्वी घाट की मध की पठारी च्छेटृ की ऐसारी यह नदा प्रयास करूंगा की सब हो जया तो यह आपका प्राक्तिक मानसेतर आ है कृतिरा जेटर जो s question पूछे जाते हैं दोनों को mix करके पूछे जाते हैं पूछेगा प्राक्तिक सनरशना का नाम लेकिन पता पूछेगा कि किस location में तो location कृतिम है वह हमने बनाई है location जिसे अब ये गाजियाबाद चेतर नाम रखा गया कृतिम है प्रसासनिक सनशना के अधार पर रखा गया लेकिन यहां पर क्या क्या आप हिंडन नदी यहां से बैके जाती है तो हिंडन नदी प्राकतिक है तो लोकेशन और उसको मिक्स कर दिया गया है तो हमें दोनों को जानना जरूरी है जब तक दोनों की जन कई नहीं होगी आप कुश्चन नहीं कर पाएंगे आपके जितने भी प्रस्ण है प्राकतिक और कृतिम दोनों को मिक्स करके पूछे जाते हैं ठीक चलो अब एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले सुरुआत यह तो पहले मुझे समान परिचे आपको प्र प्रस्ट के बैठे हो तो अब निरास होंगे फिजिकल जोग्रोफी को टेच नहीं करेंगे जहां पर जूरत पड़ेगी थोड़ा सा हलके से बताके फिर निकल जाओंगा ठीक फिजिकल जोग्रोफी अलक्सेशन है अलक तरीके से देखेंगे तो अब जो मुझे आपको करा पहले भारत का परिचय नॉर्मली जो कोश्चन ज्यादा तर बनते हैं पहले इसका प्रयास करेंगे और इसके अंतरगत अवस्थिती विस्तार यह सारी चीज़े जो हैं बेसिक एक एक चीज़े करके अब हम लोग चलेंगे चलिए शुरू करते हैं अब यहां से आपका से प्रॉपर शुरू होता है अभी तक तो हमें एक प्रॉपर इंट्रोरेक्शन देख रहे थे भारत का यहां से सुरुवात करते हैं अब यहां से आपको कुछ चीज़े लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो समझना चाहो तो समझ भी सकते हो बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है हर एक चीज को समस्ते चलेंगे थिक मचायतों कि मेरे साथ साथ अप लोग डिमाग में भी रिपीट करिएगा मचायतों यहां से याद करके जाए आप चीजों को सुरुवात करते हैं भारत की अवस्तिती विस्तार से स्टार्टिंग यहीं से है इस से प्रशनाते हैं इस से ठीक याद करते हुए आपको यहां से निकलना है अगर दिख रहा है ठीक इसमें कई सारी चीजे हैं जो समली थे इस पूरे मानचित्र में सबी चीजों को देखने का प्रयास करेंगे हैं अवस्तिती विस्तार के अंतर कर दो चीजे होती हैं दो चीजे समझना है दरसल जो भूगर्व बेत्ता है या भूगोल बैग्यानिक है उनके द्वारा अवस्तिती को समझने का सबसे आसान तरीका बनाए गया है लेटिटिटूड और लॉंगिटूड ठीक है अच्छांस और देशांतर अच्छांस और देशांतर यह आपका जीरो डिग्री अच्छांस है आपका 0 डिग्री डिशांतर है आई मैंने इसा प्रयाज किया है कि दोनों ठीक है तो इस अधार पर प्रत्वी 4 भागों में बढ़ जाती है आपकी ठीक है गोलार्द आत्या AND है sen4 चातूरफांस इस में सो दूसरा चतूरफांस है यह तीजह एद्जार्धास है यह 4 चतुर्धानस है यह मूलबिंदु होते है क्वाडीनोट में अपने 002 इसका जो है ना तो यहाँ पे प्रत्वी जो है यह अपर देखें तो पहले सबसे पहले हम मैं हम अच्छान्स रिखा को खेशते हैं भूमद्य रेखा को खेशते हैं एक लाइन यहां से ड्रॉ करते हैं जीरो डिग्री विस्वत रेखा को ते दो भागों में बट गई उत्तर और दच्छड में यानि कि नौर्थ यह है साउथ यह है ठिक यदि हम इसको चार भागों में बाट दे तो यह आपका उत्तर तो था क्लियर कुछ नहीं है इसमें तो अभी इसको इसमें एक बार देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या लोकेशन होंगी यह आपका गोलार्द है इस गोलार्द का नाम क्या देंगे इस जगह का यह आपका चुकी देखे इधर पूरब है और इधर उत्तर पूरब हो गया ठीक है इसका नाम क्या होगा यह उत्तर है और इधर पश्यम है तो यह उत्तर पश्यम हो गया इधर की बात करें नीचे आ जाते हैं तो यह आपका दच्छन पूरब हो जाएगा ठीक है और यह वाले हिस्से को देख लेंगे तो यह आपका क्या हो जाएगा दच्छन पश्यम चार ग भारत अवश्थी तो भारत हमारा अवस्थी थे उत्तर पूर्वी घुल आरदे पहले पहली अवस्थिती आपको यह समझनी से आवस्तवी और सब्सक्राइब की प्रथभी में कहां ओस्थित और प्रत्वी में कहां located है ठीक है तो प्रत्वी पे इसकी location अव्ल and फोली लेते हैं यह आपकी our यह आपकी location ठीक है ॉब इसको अधिक है कि कुक्छ है से बाठ देते हैं यह आपका जीर कशिया से जाता है ठीक और चुकि मैं इधर कर नहीं दिखा सकता क्योंकि लंदन से जाता आपका जीरो डिगरी तो लंदन आपका आपका ये पूरा गल्फ वाला हिस्सा है तो यूरोप और गयरा मालो ये वाला हिस्सा ये भी गलत ही है ठीक है तो ज्यादा नहीं इसको दिमाग लगाते हैं ये आपका उत्तर हो गया और ये आपका पूराब हो गया ठीक है ये वाला हिस्सा आपका उत्तर पूराब हो गया नीचे का ये गोलार्द आपको पता होना चाहिए गोलाद भी पूसता है तो हम उत्तर पूरी भी गोलार्द में भारत अबस्तित है बहुत बेसिक है छोटी सी बात है ज़यां धिमार्ग नहीं लगाना है इसमें अप भारत का जो देख रहें न आधा हैं इससा भी नहीं पारहें पृत्वीं अर्थ का अर्थ का हम पूरी तरीके से गोल habitat and adhi है छिए क्या नाम है यह परसांत महसागर लगभग हधें सबसे से बड़ा सागर है ठीक है और आपका जो ये Atlantic महा सागर है ठीक है महा सागरों को भी एक और देख लेते हैं रफ लीट होड़ा सा यह वाला इस्षा यह यह हुआ जादा गहरा होता है जिसमें ज़्यादा बढ़ीульт सांत होता है सबसे सब्से महासागर में ठीक इसके बाद यह वाला हिस्सा आपका यह अट्लांटिक महासागर है यह सकार की आकरती है जो आपका यूरोब और अमेरिका महाद्यूप से सीमा साजा करता है इधर अफ्रीका भी है तो यह आपका ठीक है तीसरे नंबर पर दूसरा बड़ा सागर यह यह अट्लांटिक है ठीक तीसरा है आपका यह इंडिया नोशन ज्यादा बड़ा हिस्सा नहीं है थर्ड लॉर्जिस्ट है इंडिया महासागर दच्छडी महासागर जो है इंडिया नोशन का ही कुछ हिस्सा है इंडिया नोशन चुकी पूरा जाकर कि यहां पर आपका तो यह आपका दच्छडी महासागर यह हिस्सा आपका इसी के साथ आता है इधर अस्ट्रेलिया है ठीक है इसके बाद ऊपर एक और महास सागर है ठीक है दोनों चीज़ें आपको अभी देखेंगे इसका प्रयोग करेंगे जिज़ों को जब locations पर आएंगे तो चीज़ों को देखेंगे तो यहां पर मैं roughly आपको समझाना अच्छा ठीक है एले चतुर्थांस में या अंयों उत्तर पूर्व में पहला चतुर्थांस ओ गया यह भी पूछ लेता कई बार चतुर्थांस भी पूछ लेता तो इसमें भी आपको टेंशनी लेना किसी भी तरीके से कि चलिए एक बात बात जानकारी हो गई अब यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले इसके अच्छान्स ये विस्तार की अच्छान्स देषांतर मैं यहाँ पर समझाना नहीं चाहूंगा समझा तो कुछ उत्तरी ध्रू को दच्छनी ध्रू से मिलाने वाली रेखाएं होती हैं यह आपकी देसांतर होती हैं तो देसांतर रेखाएं उत्तरी गोलार्थ को दच्छनी गोलार्थ से मिलाती हैं अच्छांस रेखाएं आपकी उत्तर से पूरब की और खींचे गए ब्रत हैं तेदी ब् आप अब इन दोनों एपने दो दिशांतर रेखा या दो अच्छा रेखाओं के बीच में जो रफली दूरी होती हो लगभग 111 किलो मीटर के आसपास होती है कि कि के सब्सक्राइब की कोडिये दूरी वाला हिस्सा है तो यहाँ से कुछ नहीं है के इन्हों ने इतना आसानी से खिंज दिया इसे लिए वन डिगरी टू डिगरी त्री डिगरी बोल रहे हैं याप कोड़ों गया तो आपने बच्छमने में पढ़े ही होंगे ना ठीक तो अच्छान से अधेसांतर दोनों कोड़ी दूरिया किस से कोड़ी दूरिया है मौल बिंदू से कैसी खीची गई उत्तर से दच्छिंड या पूरब से पश्चिम पूरब से पश्चिम पूरब से पश्चिम क्या है अच्छांस रेखा है ठीक है बस इतनी सी बात है अब बात कर रहा है कि भारत की अवस्तिति और विस्तार के बारे में बात करी अभी से याद करना चालू करना भारत की अवस्तिती विस्तार आज की ग्लास में आपको याद हो जाना चाहिए सबसे पहली चीज़ देखो एक तो यह यहां पे एक सब्द लिखावा भारत का खोज करता वास को डिगा मैं यह कौन हो गया भारत को खोजने वाला यूरोपिये लोग आज ने इससे पहले सब खाते थे सारी करते थे तो मसाले को लेकर योरोप का जतना थे धन सबने लगा फिल को पिलने कोस्ता खोज को लेकर यहां पर यहां त्छोड़ा सा गलत लिखा जाता है यहमेशा यह गला था होना यह चाहिए इसके जगह में कि भारत में आने के नए रास्ते की खोज की इसने उसे पहले भी आते थे ये अफरीका टट से जब पहली बार यहां पे आटोमन समराज जिका जब इस्तामबूल वाला तुर्की वाला हिस्सा है इस वाले हिस्से से पहले पुरा बैपार होता था ठीक है लेकिन क्योंकि पहले समुद्री यात्रा और यह सारी चीजें सब अंध विश्वास और इन चक्रों में तार्टिक समाज नहीं था उस समय का यूरोप का समाज तो और भी ज़्यादा तरक भीन था तभी पुनर जागरन वहां पे हुआ रिनेंसा का काल हुआ तो समुद्री यात्रा बाद ही थी लेकिन बाद में समुद्री नाविकों के द्वारा तो एक समुद्री नाविक था वास्कोडिगामा आप ऐसा तो कर नहीं सकते टिक तो करके आने ही पड़ेगा ठीक पुर्टगाली नाविक था यह वासको डिगामा और भारत में यह 20 में 1498 को आया था काली कट पर उत्रा था सबसे पहले यहां पर सा सकता जमूरिंट है ना ठीक है तो एक गुजराती पत प्रदर्सक था अब्दुलमनीद उसी की सहायता से भारत पहुंचा था ठीक है अलग बात है इस पर अभी छोड़ता है तो कहने का ताथ पर मेरा यहां पर यह है कि अब हम बात करते हैं भारत के अच्छांसी और देशांत्री विस्तार की तो सबसे पहले एक कि निवर यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपकी क्लिरोटी रहे ठीक है ? यह आपका है यहां पर जीरोडिगरी ठीक या अपका है जीरोडिगरी भारत बहुरत हमने बोला कि यहां पर वस्ती थे पहले चतुर्थांस में यहां पर वस्ती थे बारत इस वाले हिसे पर तो भारत की जो आवस्तिती यानि कि जो भारत का मुख भूमी यह जीरो डिगरी है एक दो तीन चार पांच छैसाथ 6 से चालू हो जाता या भारत वह से ठीक है भारत आपका 6ậ। 4 मिनट से चालू हो जाता है हमारा जो इंद्रा पॉइंट है सबसे 10–4 मिनट से चालू हो जाता है लेकिन हमë म skipping को дав मी की बात करें mainland हमारा यह है द्यूपों को भी छोड़ के लिए हम छोड़ देते हैं तो भारत आपका यहां पर इस वाले हिस्से पर यहां से चालू होता है और यहां पर खतम हो जाता है इस वाले हिस्से में इतना हिस्सा को हम देखते हैं यह कितने में ठीक है तो यह जो आपका यहां की स्टार्टिंग आठ डिग्री चार मिनट ठ एक ज classroom और याद रख्येगा पूरा का पूरा भारत कहां पे उत्तरी तो Seo पूरा भारत कहां पर उत्तरी गोख्त कि ऐत्षांस की बात करें तो अच्छांस मिनिटा उत्तरी ukubra em siatellaение भारत की अवस्थिति अच्छांस से लेकर की 303 अत्तर है ठीक कर 83376 एक मोबाइल नमर याद करेंगे आट डिग्री चार मिंट से आठ डिग्री चार मिनट से ले करके अरड़ीश सादिश दिग्री डी6 मिनट तक ठीक ये आद कर लेना ये आपका हो गया अच्छानसी विस्तार देशांत्री विस्तार की बात करेंगे तो हमेशा पूराब आएगा क्यूं कहां तेटेना है 24 से लेकर 376 से लेकर 97 5 यानि 68 दिगरी साथ मिनट 97 डिग्री 25 मिनट भारत यहां पर क्या है और आरशाट डिगरी साथ मिनट से लेकर 97 डिग्री बहुत असाने कुछ नहीं है इसमें पिंटू साज है यह तब भी आपको याद होना तरह जाना चाहिए है में कोई है नहीं बेसिक चीज है ठीक लेकिन यह भारत का सबसे दच्छंटम 53 लेकिन छोंक्त आपका करणिया कुमारी लेकिन जो हमारे भारत का सबसे दच्छंटम बिन्दु है वो यह है आपका यह आपका यह वाला हिस्सा ठीक है यह सबसे दच्छंतम बिन्दु है जब 2004 में दिसंबर में सुनामी आई थी तो यह हिस्सा अभी तक कहते हैं कि पूरी तरीके से जलमग नहों गया था लेकिन अब दिरे दिरे बाहर आ रहा है तो यह है आपक है चार मिनट तो भारत का सबसे दच्छंतम बिन्दु क्या है इंद्रा पॉइंट इंद्रा पॉइंट सबसे दच्छंतम बिन्दु है और चार दिगरी चार मिनट पे तो आपको बहुत आसान है 84 से लेकर के 376 ठीक है 687 से लेकर 97, 25 और 64 यह है यह याद रखना है 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट तक 68 डिग्री 7 मिनट से लेकर 97 डिग्री कुछ नहीं है कैस में भिल्कुल वीजी एक डिसांतर और महत्यपूर्ण कौन था बाउन कॉन सा साथ मानक समय रेखा हमारी झो है और एक अच्छांसु भी हम्हत्यपू्ण है उस अच्छांस का Naam बता ुंई तो हुआ कि सारे तेज़ डिगरी उत्री अच्छांस जिसको करके रिखा के नाम से जानते हैं करके रहा भी जुह है आपकी कहाँ से जाती है ये भी आपकी भारत से ही ओकर कर के जाती है तो करक रेखा एक छांस ज्भवे इसको हम बोलते हैं भारत की मानक समय रेखा जिसér हमारे देश का समय निर्धारित होता है यह आपकी माफ किए मानक समय रेखा समय रेखा यह आपकी है प्लस साड़े पांच घंटा है ना इतने घंटे यह जीरो डिगरी से आगे है इसका समय ठीक है तो अभी आपको पहले आपको अब एक करके हम लोग देखेंगे कि इन दोनों को लेकर के कोश् प्रूटि बिस्तार्य विस्तार आपने यह तो देख लिया कि यह जबतर्acas है आपका पूरप से प्यशिम भिस्तार देखना अब मुझे चीट बताएं एक टिς अब से प्रूटि यह दिस्तार देखना किजी नहीं आप सबसे प्यले इन आप तो इसमें अच्छांस काम आएगा कि देसांतर काम आएगा क्या देसांतर पूरप से पश्चिम दूरी नापता है अच्छांस पूरप से पश्चिम दूरी नापता है माल लेजे अच्छांस का मतलब यह है यह माल लेजे आपका 0 डिग्री है यह आपकी 8 डिग्री 4 मिनट है तो अच्छांस जो होगा यालि आप यहां पे खड़े हैं और यहां से यहां जाएंगे तो कौन सी दूरी नापेंगे north से south की दूरी यानि कि उत्तर से दच्षण की दूरी तो अच्छांसों का सहरा लेना पड़ेगा है न क्लियर है और यदि हमें पूरब से पश्षिम की दूरी नापनी हो तो हमें देशांत्रों का सहरा लेना पड़ेगा ठीक है देसांतर हमें पूरप से पश्यम के दूरी बताते हैं और अच्छांस हमें कुछ नहीं है इसमें बहुत आसान है बहुत सिंपल है तब यहां पर आप देखे पूरप से पश्यम विस्तार यानि की 68 डिगरी 7 मिनट से लेके 97 डिगरी 25 मिनट वाली बात है इसके बीच क कि जो दूरी है आप इसे नापेंगे तो आपका क्योंकि देखें यह आप सीधा सीधा नहीं नाप सकते हैं सबसे जो आपका पूरवी बिंदु है यह आपका है अउनाचल प्रदेश में अवस्तित है और यहां पर पूरप यहीं पर समाप्त हो जाता है इस वाले हिस्से मे मिजोरम वाले हिस्से में ही पूरप समाप्त हो जाता है लेकिन हम यह तो यह पूरा टेरा है ठीक तो यह पूरी दूरी आपके कितनी आई है यह रट लेना है 2933 पूरप से पश्रिम विस्तार भारत का 2933 अब देखो इसको लेकर करके जो सबसे अंतिम पॉइंट है जब भा होसते हैं तो सबसे अंतिम राज जब का उनांचल प्रदेश पढ़ेगा और अंतिम जो गाउं है वहां पर कीविथू नामक गाउं है जिस गाउं के बाद आपको म्यानमार चालू हो जाएगा अगला देश चालू हो जाएगा ठीक है तो हमारा सबसे पूर्वी बिंदू क का नाम क्या है कि विथू पूर्वी अच्छांस का नाम क्या है पूर्वी देशांतर का नाम क्या है संतानमे डिग्री 25 मिनट संतानमे डिग्री 25 मिनट ठीक है तो सबसे पूर्वनतम बिंदू जो है आपका कितना क्या है कि विथू इसी तरीके से दिया आप यहां से पश् चालू हो जाएगा ठीक तो यह ध्यान रखना है दोनों का नाम भी पूछ लेता है कि बुतु आपका सबसे पूरवर्तम बिंदु है और सबसे पश्चिमी बिंदु आपका कौन सा है गौर मोता इसी बहुत आसान है कुछ नहीं रट जाना चाहिए और पूरब से पश्चिम पश्चिम फिस्तार यदि आप गोर मोता से चले और किभुतु तक पहुंचे तो कितना दूरी तय गरना पड़ेगा ठीक है 2933 किलोमीटर किलोमीटर केवल किलोमीटर किलोमीटर स्कॉयर नहीं ठीक है किसी लैंड एरिया को नहीं अपना पर है ठीक है तो आपकी पूरव से पशिम बिस्तार 2933 दिमाग में बैठ जाना चाहिए बहुत इजी है अब बात करते हैं दूसरे तरब चलते हैं अब बात करते हैं इधर की ठीक है अब हम बात करते हैं यहां पे तो यह आठ डिग्री चार मिनट जो सबसे दच्छणी वाला छेत्र है यहां पे आपका है तमिल यह यह आपका सबसे दच्छणतम देखें इसके बाद कुछ नहीं मिलेगा आपको इसके बाद समुद्र है यहां पे आप देख रहे हैं समुद्र का कुछ इससा हारा दिख रहा होगा आपको यह आपका छेत्री सागर है है ना सेत्री सागर आपको अभी मैं पढ़ाऊंग अधिकार होता इस चेत्र में तो ये कन्या कुमारी आपका है सबसे दच्छिणतम मिंदू ठीक है सबसे दच्छिणतम मिंदू ये है आपका Sunset Point यहां पर आप जा करके ठीक है रामेश्वरम यहीं पर है यहीं पर आपका जो वह रॉक है जहां पर बिबेकानन जो है खड़े हुए थे ठीक है तो यह आपका कन्या कुमारी है कन्या कुमारी से सीधा सीधा चले जाएंगे उपर साइकल से यात्रा करेंगे आपने देखा है कि यूटूबर है साइकल बाबा देखा है आप लोगों को नहीं की नहीं देखा साइकल बाबा को जानते हैं उन्होंने भारत की हैं और अभी बहुत यंग है पूरे विश्व का भरमाड साइकल से कर रहे हो पूरे विश्व का भरमाड कई देशों का भी लॉक्डाउन में नीदर लेंड में फसे थे वो तो हर एक देश को जो है वो साइकल से ही पार कर रहे हैं साइकल सही है पूरा भी यूरोप घूम लिया अमेरिका घूम लिया अफ्रीका घूम लिया भारत अभी गवर्मेंट इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देती है और तो साइकल से मालीजी आप लोग जाएंगे तो कर सकते हैं कोई कि impossible नहीं है लेकिन वही है कि सोच के परे और थुला जुनून भी होना चीज़ों में जुनून होना बहुत जरूरी है ठीक है तो यह आपका यहां पर सबसे उत्तरतम पॉइंट है विंद्रा कॉल यहां पर दिखाए गया है यह नहीं दिखाए गया देख लेते हैं कार्गिल वाला हिस्सा है देखिए यहां बरफ ही बरफ है यह है आपका केटू गाडविन है कि साइद इसमें मेंसन नहीं किया इसी चैत्र को लेकर लड़ाई है सारा दंस इसी चैत्र का है एक तरफ से पाकिस्तान दूसी तरफ से चाइना इस्तिति अभी भी समाने नहीं होई है इस चीज को लेकर के इंद्रकॉल यहां पर भी चलिए टाइम लग जाएगा इसको धूंड़ने में नहीं तो या तो फिर हो सकता है कि इसमें मेंसन ना किया गया हो तो जो हमारा सबसे दच्छनतम मिंदू है उसकी तरफ बढ़ता है सबसे उत्तरतम मिंदू तो आपका हो गया इंद्रकॉल ठीक है सबसे उत्तरी छेतर में इंद्रकॉल है और सबसे भारत के मुख वो में दच्छनी छेतर में कन्या कुमारी केप के मुरीन है तो आठ डिग्री चार मिनट आपका कन्या कुमारी है ठीक और आपका जो है सबसे तरटनम बिंदू है इंद्राक और लेकिन यह दंदाम बिंदू के दिल्टे के मौरीण आपका दच्धध है ऊपको ठीख लेना इसके बाद सबसे दच्धु हमारा यह सब से द्च priced और रहते हैं यह इन्द्रा पॉइंट सबसे दच्राओं ठेक आगे बढ़ते है यह लक्ष द्यूप नहीं है बहुत साथ लोग यहां पर लक्ष द्यूप में आपका दो चैनल आएंगे देखेंगे 8 डिग्री चैनल और 9 डिग्री चैनल नाइन डिग्री चैनल ठीक है आठ डिग्री चैनल का क्या महतो है नाइन डिग्री चैनल का क्या महतो है और टेन डिग्री चैनल का क्या महतो है टेन डिग्री चैनल भी है टेन डिग्री जो है अंडमान निकोबार को प्रथक करता है एट डिग्री चैनल लक्ष द्यूप को मा यहां पे यह तो हो गया बेसिक जानकरी आपकी कि भारत का भारत का जो है पुर्वी छेत्र क्या है चांसी दिस्तार क्या है यह सारी चीज़े हो गए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे अगला है भारत के छेत्रफल को यह भी याद कर लो आज ठीक है यह चेत्रफल अभी इतना ही है 32, 87, 263 आगे तीन पीछे तीन यह बहुत याद जरूरी है ठीक है 32, 87, 263 क्या है यह किलोमीटर स्कॉयर यह याद कर लो 32, 87, 263 मोबाइल नमबर की तरह यह भी याद रखना है आपका यह भारत का छेत्रफल है विश्व के कुल छेत्रफल का दो दसंबलो चार प्रिसत हिस्सा ही भारत के पास है यानि कि हमारे यहाँ पे लेंड एडिया बहुत कम है क्यों भारत विश्व में यदि छेत्रफल के हिसाब से देखें तो सातवाँ इस्थान है इससे उपर छे देश है च्छे कौन कौन से है सबसे एक नंबर एक रूस नंबर एक रूस नंबर दो कैनेडा नंबर तीन अमेरिका नंबर तीन अमेरिका युएसे सही उक्तराज अमेरिका नंबर देखो कई वेप साइड आप ओपन करेंगे तो कहीं पर चीन दे रखा है कहीं अमेरिका दे रखा है लेकिन नंबर तीन पे अमेरिका ही ए सही डेटा यह है थोड़ा सा फ्लेक्टुएशन नंबर तीन पर अमेरिका नंबर चार पे चाइना कहां कौन साउथ में कौन है ऐसाउथ अफ्रीक कहां से आ यहां पर नमबर एक रूज नमबर दो कनेडा ठीक है डूख जवाएं से नहीं याद होगा अब लोगो मैं मानचित्र में याद कराता हूँ कि यह कि यह विश्व का मानचित्र है नमबर एक, नमबर दो, ठीक है, नमबर तीन, नमबर चार, नमबर पांच, नमबर छे, नमबर साथ, यह, क्रम से अध कर लो, रसिया, कनेडा, अमेरिका, चाइना, ब्राजील, अस्ट्रेलिया, भारत, ठीक, बहुत इजी है, कुछ नहीं है, यह, आपको याद रखना है, इसका जो कन्फ्यूजन है, चीन एक बार मैंने भी, जो है, मास्टर वीडियो में बोल रखा है, विस्सु के बगोल पे, वो गलत है, और डेटा गलत है, नमबर चार पे आपका चीन है, नमबर तीन पे युएसे है, आप देखेंगे, मल्टिपल वेबशाइट पर युएसे ही मिलेगा, और जितने भी आयोगों ने भी जितने अंसर दे रहे हैं, युएसे ही दे रहे हैं, इसलिए इस पे कन्फ्यूजन चाहिए, लेंड टोटल कितनी है, हमारे पास, टोटल है, 32, 87, 263, भूल जाओगे आप लोग, पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है, भूल जाओगे, 32, 87, 262, 87, 263, किलो मेटर स्क्वाइर, 32, 87, 263, बहुत बेसिक है, याद कर लो, आ जाएगा, ठीक है, इसके बाद ये, इ तो डेटा कभी बदलेगा नहीं, जो नया आएगा, वो देखा जाएगा, ठीक है, तो डोटल जन संख्या, जो पॉपुलेशन है, वो कितनी है, 121 करोड, एक सो अब ये, बाकी का डेटा की जुरुत नहीं है, आपको, यदि देखना चाहो, ठीक है, नहीं देखना चाहो, कोई जुरुत नहीं, 121 करोड बस आप रफली याद कर लो, इतना भी, ठीक है, 121 करोड की अबादी ये, दोजार गेरा के डेटा की हिसाब से, आब हम लोग बहुत तेजी से कीड़े मकोडों की तरह बढ़ते चले जा रहे हैं, संख्या लगबग लगबग हो गई होगी, 13 233 के आसपास आ जाएगी, देख लिए इतना रफली आ जाना चाहिए, ठीक है, तो 20 की कुल जन संख्या का, 2011 की जन संख्या के हिसाब से 17.5 प्रिसर, ठीक है, जन संख्या में हमने 17, लैंड भी कितने हैं, तो आने वल से हमें लैंड क्या करनी पड़ेगी, कबजा करनी पड भारत का हिस्सा है, भाई हमारा ही है, हाँ प्योके में है भारत का लेकिन, ठीक है, प्योके नहीं है, भारत का ही अबैद कबजा है, ठीक है, लद्दाक वाले हिस्से में है, जम्भू कास्मीरी यहां पे लिखा है, गलत है, लद्दाक में है, कहां पे है, अब यह थोड़ा बताए थी उत्त्री पूर्वी गुलार्द एसिया महाध्यूप में है भारत इस्थरीय सीम चीनिए यह वाली सीम मा यह जो पूरी स्थ्थरीय szीम यह भी रटना यह वियादी करना आपको अभी देखो को याद कर लो स्तिलिये सीमा 1506 यह वाली जो बॉर्डर है केरी मेरी बॉर्डर आपको दिख रही है यह आपकी कितनी किलोमीटर है 1516 ठीक है और ज्याद दसमलों में 177 यह टोटल आपकी है यह भी दयान रखना इस्तिलिये सीमा 30 यह सीमा यह वाली सीमा कि यह कितनी है टोटल यह याद रखना है 7516 देटा बढ़ता चला जाएगा धीरे-धीरे-धीरे-धीरे मैत के खल है ना तो इसको थोड़ा सा इंट्रेस्टिंग रखो पीछे वालों को जाद है याद मत करो जो लेटेस्ट बताता जा रहा हो याद करते जाओ 7516 ठीक है टटी यह सीमा है 7516 दोनों को जोड़ देंगे तो बाइस जार के असपास कुछ टोटल निकल के आएगा ठीक ह तो यह आपको ध्यान रखना है इसके बाद विदेशी सीमाओं से संबध राज्य ठीक है कौन-कौन से राज्य हैं जो विदेशी सीमाओं से जुड़े हुए हैं तो टोटल संख्या इनकी 17 है अभी देखेंगे कौन-कौन कहां-कहां से लगता है इसके बाद भारत के ऌण कहिंए शाजय करते हैं इस निए सीमा से कितने हैं साथ हैं और जली सीमा से दोइन सिलंका मालद्यूब beide यह वह सख्याम को पंडांडेश्यत है इतना असानट अपन सारिक में हमारा 32,87,263 किलोमेटर 32,87,263 किलोमेटर 32,87,263 किलोमेटर जन संख्य 121 करोड की अबादी है विश्यू का 70.5% भारत में रहते हैं और विश्यू का 2.4% भूमी हमारे पास है ठिक इसके बाद इस्तिलिये सीमा हमारी कितनी है 15,16,7 या 15,16 15,16 इस्तिलिये सीमा है बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना बहुत आसान है और जो हमारी टटिये सीमा है वो है 75,16 75,16 75,16 या 75,16 75,16 विल्कुल रट लो ये टटिये है ठिक है टटिये सीमा आपकी ये है ठिक आशान नेक्स्ट अगला क्या है आपका विदेशी सीमाओं से संबंध भारती राज्यों की संख्या कितनी है टोटल चत्रा भारत के इस्थल रुद्राजी कितने हैं पांच भारती सीमा से संबंध देशों की संक्या कितनी हैं नव जिसमें साथ इस्थली हैं नव दो टटी है ठीक बस इतनी सी बात है अब देखो ये तो हो गया बेसिक कुछ मैं फैक्ट और लिख करके लाएं वह एक अठा करक इसके मैंने क्या क्या आप लोगं को बताएं आय्यवर्त बारत वर्स हिंदुस्तान इंडिया और भी बहुत सारे नाम है जम्बू दिउप जम्बू कासमीर छेथ में इसलिए उसे जम्भू प्रदेश जम्बू नहीं रादधानी आप लोगंको पता है नई-दिल्ली भाधोली किस्तिति कहां पर है किस गुलार्ड में वस्तीत है उत्तर पूरवी गोलार्ड में वस्तीत है 291 84 से लेकर के 376 तक देचांतरी विस्तार कितना है 687 से लेकर 97वे 25 तक मानक समय रेखा काउन सी है साड़े 82 डिग्री पूर्वी देशांतर पूरा बोलना है साड़े 82 डिग्री पूर्वी देशांतर इलहाबाद के समीप 90 से जाती है तीक है ग्रीन वीच माद्द से यानि कि जो आपकी जीरो डिग्री देसांतर है उस देसांतर से कितना समय जादा है साड़े पांच गंटा बहुत आसान है कुछ नहीं है अब इसमें बताइए किन-किन राज्यों से होके जाती मानक समय रेखा ठीक है अगला देख लेते हैं किन-किन यह रहा तो यह होगी आपकी माली यह आपका कौन सा था यह कौन सी है यह रेखा यह आपकी 68 डिग्री साथ मिनट यह कौन सी आपकी संतानले डिग्री 25 मिनट दोनों के बीच का डिफरेंस निकालते हैं तो लगबग 30 मिनट के आसपास 30-30 डिग्री के आसपास आता है ठीक है त यह हम यानि कि इनका माध निकलते हैं भागे 2 तो 15 डिग्री के आसपास माळो रफ़ली आता है सिय साथ तीज तीज पूरवी देशांतर यहीं है यहीं का आपका टाइम है मालो आप यहां बैठे है गुजरात में बैठे हैं समय आपका यहां को बताता नैनी वाला यह आपको लग रहा है आपका समय सही नहीं है घड़ी में लेकिन चुकि आप भारत वर्स के अंदर भरमण कर रहे हैं तो एक ही टाइम जोन मना दिया गया है बहुत समय से डिमांड चल रही चाय बगान टाइम जोन की अंग्रेजों के टाइम पर था भी तो पूर्वी पूर पर अफिस टाइम अलग है working period अलग है आप लोगव का working period अलग है तो ऐसा क्यों नहीं करते हैं हमारा टाइम जोन अलग कर दीजिए ताकि उसी सब जैसे मह लिए यहां पर आपने हर जगए आपने 10 बजे बना रख़ा है दस बज़े यहां का दस बज़े करें यहां दस बज़े मैं वाएध तब नौबज़े तंपbe नौब schema6 भी इन का द और hot यहां जब नौबज रेहें तब इनके यहां पर हमारा खुद का एक टाइम बगान जब चुना हुए थे तो पूरा मुद्दा भी था वहां का कि हम एक अलग टाइम जोन ले करके आएंगे लेकिन गवर्मेंट को लगता है कि थोड़ा सा डिफकल्टीज हो जाएंगे ऐसा नहीं कि भारत पहला राज बनेगा आठाट नौनो टाइम जोन है रसिया में कितने टाइम जोन है अमेरिका ने बहुत साथ टाइम जोन होने चाहिए तो नौर्थ इस्ट वाले करें हमारा कम सकम एक टाइम जोन दीजिए लेकिन भारत सरकार को लग रहा है कि ट्रेने चलेंगी तो फिर दो टाइम जोन भारत की जनसंख्या इतना ज्यादा आप लोग पढ़े लिखे भी नहीं हो अभी 24 गंटे वाला समय सही से नहीं देख पाते हैं 24 गंटों का समय 19 बजा है तो वहीं नहीं समझ पाते कि कितना बज़े का टाइम ब यहां पर प्रसास्षनिक कारे करने में दिक्कत आ रही भारत सरकार यह आप देखे कौन कौन से राज से हो कर के जा रहा है एक तो आपका अपना उत्तर प्रदेश ठीक यानि उत्तर प्रदेश में हम देखें तो विकुल परफेक्ट टाइम के हिसाब से चल रहे हैं प्रयागराज वाले तो फिट टाइम से चलते हैं हम लोग होंगे थोड़ा आपका आजाएगा यहां पे कितना आजाएगा इस तरफ घटेगा की बढ़ेगा इधर इधर घटेगा तो इधर कितने डिग्री पर आजाएंगे लगबग हम लोग होंगे समय 70 78 पर होंगे लगबग इतने के आसपास होंगे तो बहुत ज़्यद अंतर नहीं होगा हमारा इक डिग्री मतलब चार मिनट तो पांस डिग्री मतलब कोई दिक्कत नहीं इतने इतनी घड़ी चलती है हमारे थोड़ा से ज्यादस हो देते हैं तो यह आपका पहला रट लेना है पहला कौन सा है आपका ठीक है फिर से सबसे पहले उत्तर प्रदेश दूसे नुम्हराइन प्रदेश तीज च्सटेश गर पिरोडिशा और फिर आंधृ प्रदेश इसके बाद अगला है आपका कर्करेखा पर चलते हैं है ठीक है यह पांच राज्विकुल आपको ध्यान से दिमाग में बैठा लेने हैं अब चलते हैं करकरेखा पर कि साड़े तेज़ डिग्री पर है कि कुछ यहां से जाती है कि अब त्रिपुरा उपर है त्रिपुरा मिजोरम दोनों होगा रोग जाए रोग जाए हां हां राइस्थान में भी जाएगी यह यह है चत्तिस गड़ नहीं है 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 ना है नमबर एक गुजराथ ठीक नमबर दो राइस्थान के थोड़ा से हिस्सा है राजिस्थान नमबर तीन एंप पूरी चत्तिस गड़ भी है देखो यह आपका है चत्तिस गड़ उत्तर प्रदेश नहीं है इस पर तीसरा है आपका राची या जार्खन जार्खन फिर इसके बाद आपका पश्रिमंगाल यह ज्यादा कन्फ्यूज करता है ओडिशा का ओप्शन हर बार देता है तो अडिशा नहीं है इस पर फिर आपका है त्रिपुरा फिर आपका अंटिम है मिजोरा मिजोरा ठीक तो यह भी आपको आठ के आठ याद करें नमबर एक गुजराग राजिस्तान मद्प्रदेश च्छत्यसगर जहार खंड पश्रिमंगाल त्रिपुरा क्लियर आठ के आठ हो है आठी है अब देखो थोड़ा सा एक काम जरूर करना यह काम आपको करना होगा एक हाइलाइटर लेना और हाइलाइटर लेके जहां पर करकरेखा जाती है उसे हाइलाइट कर लेना थोड़ा सा हाइलाइट करने का बेनिफिट यह होगा कि आपको यह पता चल जाएगा कि आस-पास के सहर कौन-कौन से हैं जैसे गांधी नगर यहां पर नजदीख है एहमदाबाद कितना दूर है बहुपाल कितना नजदीख है विदी साखितना नजदीक है। यह पर राची कितना नजदीक है राची कितना दूरएगा आपको देखना पड़ेगा ठीक नॉर्थिष्ट के दो हैं तुरी पूरोम मड़ीपुर बिलकुल भी दिमाग से टादिना में वी जोर हम और ठीक तो यह आपके आठ हो गए करकरेखा से जाने वाले साड़ेतेश डिगरी उत्री अच्छांस है गुजरात राजिस्थान मद्द प्रदेश च्छतिसगर जारखंड पश्चिम मंगाल त्रिपूरा मिजोरम क्लियर ठीक है अगला चलते हैं पांच जो है लेंड लॉक स्टेट है चलते हैं सबसे नंबर एक है अपका ये ये देखें ये बंध है इसके पास कुछ नहीं है इसके पास कुछ नहींँ है इसके पास मद्द प्रदेश नंबर 4 चार चाहतिसगर नंबर 5 तिलंगाना तिये 5 यह याद रखना चाहिए और तो कोई नहीं है बाकि या तो अंतरश्टी सीमा साजा कर रहे हैं या तो समूर्ट ट्रटी सीमा साजा कर रहे हैं बाकि सारे लेंड लॉक हैं आपके एक राज जी के साथ ही सीमा साजा कर रहे हैं तो यह पांच आपको याद रखना चाहिए पांच लेंड लॉक इसके बाद आपका जो है भगोलिक विस्तार मैंने बताया था उत्तर से दच्षण कितना है कि नहीं वो नहीं अब विस्तार किलो मीटर मताना है बदेश चौदा वद्टीच ओटार से दच्षण किस्तार थी टूस फटी टूफंसर थी टूफंसर किलो मीटर बदतेश चौदा 32-14 दिमागों वेठा लेना है और पूरब से पश्चिम विस्तार कितना था 29-33-39-33 दिमागों वेठा लो यह भी ठीक है अब बात करते हैं एक बार अंतरश्टी सीमा वगरा को लेकर कि कि इंटरनेशनल बॉर्डर हम किस से कहां से एर करते हैं है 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 को भी है कि अध Scottish करका है का ते कि सब्सें कि सबसें जादा है इसके साथ यह देंगे बहुत मूडी हुई बटर है और यह कई राज्जों के साथ है पश्चि मंगाल थर फिर इधर आपका अशम है फिर इसके बाद आपका मेगाला है और फिर इधर आपका त्रिपुरा है ठीक है तो ये आपका जो है कई राज्यों से सीमा साजा करता है बांगलादेश भारत 4096 किलोमीटर यानि सबसे ज़्यादा बॉर्डर हम साजा करते हैं बांगलादेश के साथ ठीक है सववा संविधान संसोधन भी हुआ था लैंड बॉर्डर एग्रिमेंट को ले करके ठीक है सववा संविधान संसोधन आपका बेरु बारी वाला छेतर ये भारत को मिल गया था बेरु बारी इस तरफ का काफी छेतर भारत को मिला और काफी हिस्सा उनके पास चला गया ठीक है तो पहला हो गया बांगला देश बॉर्डर साज़ा करने में बड़ा देश दूसरे नमबर पर हमारे साथ ये है चाइना झार किया नें कि यह है कि यह में यहां तक ढ़े यह इस साव przts खेत्र तक चालिब烟 चालोल ख़ाता है यहां पर विस किम से भी गष्कार चार जाए यहां पर जो पहिए मेंनलinfl центрर अविद्ट कि टेकर के यहां तक है जिना, यहीं है मेक मेहन रेखा आपकी यह है इदर इह बीरेड़ कलिफ ही है इदर ये आपका ये हिस्सा पोरा का कि लद्दाख और कस्मीर के साथ यहां पर पंजाब पंजाब के बद राजिस्तान फिर आपका गुजरात है अफगानिस्तान यहां पे हलकी सी वाडर है तोड़ा छोटा से 106 किलोमेटर यहां पे इस वाले सिस्टे में प्योके से तो यह आपका जो है यह भी रेड़ क्लिफ लाइन है रेड़ क्लिफ डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान की बीच में नहीं हो गई है अब पाकिस्टान के साथ हो गई है तो ए फगानिस्तान के साथ चोटा सा हिससा है आपका नी हिसा है यह आपका नेपाल के साथ 1756 किलो मीटर का और सबसे मिओं इसकर लार्जिश्ट आप भूटान है 692 किलो मीटर एक यह तो आपके कितने होगा और इधर हो गया मैं मार आपका यहां से में मार चलू बता है 1643 जा इमें मार हो गया है Ben तो कितने हो हो गई यहां पर हमारे पास नंबर एक में अपका भंगलादेश हो गया नंबर एक हो गया नंबर दो ये हो गय कि ससे किससे कर रहा है चबसे पहले सबसे ज्यादा है आपका बंगलादेश 4096 याद कर लेना है दूसरा है आपका दूसरा कौन सा है बारत चीन 3488 3488 फिर इसके बाद तीसरा है आपका पाकिस्तान 3323 ठीक है 33-23 इसके बाद आपका है नेक्स नमबर पे नेपाल 1759 किलोमीटर फिर इसके बाद आपका है म्यानमार 1643 किलोमीटर फिर इसके बाद आपका भूटान तो ascending or descending order पर भी आपको याद रखना है पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा पांचवे नमबर पर म्यानमार है चटवे नमबर पर भूटान और साथ नमबर पर सबसे कम सीमा साजा 106 km ठीक है और 699 km आपकी भूटान से तो यह आपको याद रख लेना है ठीक 6 हो गए आपक दो स्ट्रेट आपके यह भी यहाँ पर जल डमरू मध्ध एक पांकि स्ट्रेट है यह ठीक है और 9 डिगरी चैनल है माप करेगा 8 डिगरी चैनल से 8 डीगरी चैनल से लक्षद्यूप मालद्यूप से अलग होता है तो 8 डिगरी चैनल भी आपको याद रखना चाहिए यहाँ पे आपका 8 degree channel है यह वाला हिस्सा 8 degree channel channel क्या है देखो जलसंदी यहाँ पे पाक इस्ट्रेट यह भी पाक जलसंदी है यह आपका पाक इस्ट्रेट है ठीक है तो यह सीलंका से ही इधर है माल दियो अच्छी जगह है सस्ती और बेहतर जगह सबसे सस्ता जगह है इंडोनेशिया कभी आपको गोमने टेलने जाना हो तो आप लोग इंडोनेशिया की ट्रिप बना सकते हैं लगबग 10-15,000 में काम हो जाएगा सस्ता सस्ता आपको बता रहा हूँ इधना सस्ता है वहाँ पे मतलब भारतिय रुपिया जो है काफी लगबग काफी वैल्यू रखता है 12 रुपिया 38 एक मुझे एक जैक रभी याद नहीं है ठीक है लेकिन कहते हैं कई जगह पे कई द्यूपों में डॉलर चलता है तो वहाँ पे तो डॉलर ही लेते हैं तो फिर हमाई लिए महेंगा हो जाएगा पड़कों कुछ द्यूप हैं जो सस्ते हैं वहाँ ठीक है चलते हैं एक बार इसको समझते हैं यह जो आपका जल संदी है देखे क्या होता है कई जगह पे मैं आपको गूगल आर्थ पे दिखाता हूँ कि अग्याइब करें एक सो बान बेरुप है मुद्र कोंसी स्थानी वांकी नाम तो लिखा होगा ना यह चुक्की सागर आपका अट्लांटिक आर्केटिक बृत्थ पे आर्केटिक महाशागर पे यह आपका है बेरिंग जल संदी अब यहां पर यह जल संदी वाला जो पूरा एक कॉंसेप्ट है इसे थोड़ा से समझ लेते हैं यह आपका अलाशका यह आपका है साइबेरिया ठीक है यह रूस का हिस्सा है पहले रूस का हिस्सा यह भी हुगा करता था लाशका ठीक है लेकिन अमेरिका ने क्या किया इसे खरीद लिया क्योंकि worship के रणीतिक तौर बहुत महात्यपोंड था ऐैं फ्रें तो यहां पर यह वाला छेत्र जो है यह खेत्र इसको बोलते हैं बेरिंग जलसंदी यहां पर हैं आपकी बे रिंग जलसंदी ऐसी विश्व में बहुत सारी जलसंदिया है जब हम वर्ड जोग्रोफी देखेंगे तो सारी जलसंदियों को भी देखेंगे तो जलसंदिय क्या मतलब यह होता है एक बड़ा जलिये भाग यह है जलिये भाग यह है यहाँ पर बड़े इस ताप एक जलिये जलरासी है जलिये राशी ठीक है और यह आपका एक जलिये राशी है विसाल जलरासी और इन दोनों विसाल जलरासीों को जोडने का काम कर रहा है एक पाथ तो जब दो विसाल जलरासियों को एक संकीड जलरासि के द्वारा जोड़ा जाता है तो इसे क्या कहते हैं जल संधी जल संधी दो जलों को जो संधी का मतलब होता है जोड़ना ठीक है अब एक चीज़ और समझेगा या फिर इसको दूसरे भाग में देखते हैं एक विसाल भुखंड इधर है दो विसाल भुखंडों को प्रथक करने वाली संकीड जलरासि को क्या कहते हैं जल संधी जल संधी दो तरीके से प्रिभासित करते हैं या तो विसाल जलरासियों को जोड़ती है या विशाल भूखन्णों को प्रिथक करती है ठीक है? इसे जलसंदी कहते है ठीक? एक सब्द और आता है जल डमरू मद्ध ये क्या है? डमरू क्या है? यहाँ पे तो एक बार हम चलते हैं मलक्का के पास मलक्का जलसंदी पे यह है यहाँ पे देखेंगे मलक्का स्ट्रेट है यह है सिंगापूर का इस पे अधिपत्य है यह है मलक्का स्ट्रेट यह है नहीं नहीं मलक्का स्ट्रेट मलक्का तो यह है मलक्का स्ट्रेट पे जो पूरा का पूरा कैप्चर है वो सिंगापूर के पास है तब ही सिंगापूर इतना रिच है ये वाला हिस्सा ही आपका यहीं पे इस्ट्रेट है तो मलक का इस्ट्रेट जो आपका है ये जो पूरा का पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं ये पूरा ये पूरी स्ट्रेट ही है ये भी स्ट्रेट ही है पूरी की पूरी ये प्रसांत महास इन दोनों को आपस में जोडती है इन महासागर को प्रसांत महासागर पर लेकिन आप एक चीज देखिए यहां पर विशाल भुभाग भी है आप एक चीज देखिए एक विशाल भुभाग यह है एक विशाल भुभाग यह है एक विशाल भुभाग यह है यहां पर देखें संकीड छेतर है ठीक है संकीड छेतर है जो दोनों तरफ से जल से घिरा हुआ है तो ये एक डमरू से आकरती बनती है जल डमरू मद्दी सी को बोलते हैं जल डमरू मद्दी का मतलब है दो विसाल जर्रासियों को जो आपस में चोड़े तो ये इस्थल भाग है जल डमरू मद् और आपको थोड़ा सा ध्यान रखना और इसपे पूरा कैप्चर करता है सिंगापूर करता सिंगापूर के पास राइट है कउस्ट्रेटी सारा कुछ करने तो यह द्यान रखना एक आप निए और तो जल्डशन्दि आपका जलिये छेट रही है मलककन इस्ट्रेट ठीक है अब यहां पर हम इस्ट्रेट की बात कर रहे थे दो हमारे की आपका पाक इस्ट्रेट है यह यह एडम ब्रिज है दिखाए गया है यह पॉनाडिक है हमारा और अब इस पे सोधकार भी चल रहा है इसको कहा जा रहा है कि हमने साइध इस पे कई सारे कॉंट्रेक्ट भी शाइन किये नासा के साथ और यसर के साथ यह आपकी पाक इस्ट्रेट है पाक जलसंदी है यह अभासी है ठीक है अभासी मतलब यह चीज समुद्र सेटेलाइट से फोटो खीची गई तो अब देखे यहाँ पर है वास्तों में आपका जो है सिलंका और भारत के बीच में एक ब्रिज बनाये गया है यहाँ पर पेट्र आपका यह वाला हिस्सा है लक्ष द्यूप से लेकर के यह है आपके यह द्यूप है माल द्यूप यह सारे माल द्यूप है यह भी पूरे आपके प्रवाल द्यूप है और इसके उपर यह आपका लक्ष द्यूप है ठीक है तो यहाँ पर यह मिनी काय है और इसके बीच में म ठीक तो यह हमारे टोटल कितने हो गए नाव स्टेट हो गए चलिए अब आगे बढ़ते हैं कहां पर हम बात हो गई हमारी अंतर अश्टीर सीमा साज़ा करने वाले राज갈ुसे तो कउण कौन से यह सीमा उत्तर पूतंव में कितने हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान हमारे हैं उत्तर पश्चिम नपंगार्ब भूटान, पूरब में कौन-कौन से हैं, म्यानमार और बंगलादेश, दच्छड में, दच्छड हिंद महासागर में, दो हैं आपके, पाक जल्डमरू और मनार की खाड़ी से प्रथक होता है, सीलंका और आठ डिग्री से कतम होता है, ठीक, अंतर राष्टी सीमा वाले राज राजी कौन-कौन से हैं, भारती राजी कौन-कौन से हैं, जो सीमा साजा करते हैं, इनकी तरफ चलते हैं, किस से कौन भारती राजी सीमा साजा करता हैं, कुछ प्रशन यहां से भी आते हैं, यह, इसको देखें या फिर हम पोलिटिकल मानचित्र को निकालते हैं, यह, ठीक बताईए बताते जाएएगा सबसे पहले हम सुरुवात करेंगे यहां से बांगलादेश से सुरुवात करता है नमबर एक बांगलादेश से सीमा साजा करने में पश्ची मंगाल बांगलादेश से सीमा साजा करता है काफी ब्रहात सीमा है इसकी ठीक है नमबर दो असम का देखो यहां पे छोटा सा हिस्सा है बिलकुल यह नमबर दो पे असम है नमबर तीन पे मेगाला है नमबर चार पे देखो असम है कि यहां पे भी सीमा साजय करता है यह भी असम का हिस्सा ही है ठीक है नमबर चार पे त्रिपूरा नेक्स्ट ये वाला हिस्सा भी आपका बांगलादेश ही है तो पांच ये याद कर लिजे नंबर एक पश्यमंगा नंबर दो आशम नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच ठिक कितनी है टोटल 4096 बांगलादेश से सबस्यादा सीमा साजा करने वाला ठिक इसके निक्स्ट अगला कहां पे चलें चीन के साथ देखते हैं चीन के साथ पहला कहूं सा हो गए यह नमबर दो, अब यहाग क्या, जंबु कास्मीर चीन के साथ सीमा साजा कर रहा है नहीं कर रहा है, clear इसके बाद दूसरा इमाचल प्रदेश उत्राखंड करता है या नहीं करता है करता है ठिक, इसके बाद इसके बाद ठिक, यह आपके पान इसके साथ भी हो गए, पांच इसके साथ, पांच इसके साथ, लद्डाग, हिमार्चल प्रदेश, हुत्तराखंड, सिक्किम, और रांचल प्रदेश ठीक है? इसके बाद नेक्स चलते हैं हम, इस वाले चैत्र में, पाकिस्तान में, बताईए, नंबर एक लग्दाक, नमबर ।-ृ-ृ-ृ-ृ-ृ-ृ- नमबर तीन, नमबर चार, नमबर पांच, आप कौन सो बचा? पहले इसी में रहते हैं, अफगानिस्तान रुक जाई अभी, अफगानिस्तान रुक जाई हैं, पहले चार होते थे याप पांच हो गए? हाँ हाँ बस यही यही ठीक है तो लद्दाक जंबू कास्मीर पंजाब ठीक है एक प्लस होगे आपका लद्दाक वाला इंशा ठीक यह भी ध्यान रखना है आपको ठीक है अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आपका है इधर म्यानमार इधर आते हैं म्यानमार में नमबर 1, नमबर 2, नागलंड नमबर 3, मड़ीपूर 5, म्यानमार के साथ 4, चाइना के साथ 5, बांगला देश के साथ 5 और इसके साथ 5 हमने का यह कम पढ़ रहा है इसको भी एक बढ़ा दिया गया नेक्स्ट अब आपका है नेपाल नेपाल के साथ नंबर एक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच पांच ही इसके पास भी है ठिक अब इसके पास है भूटान भूटान के पास नंबर एक सिक्किम नंबर दो पस्चिम मंगाल नंबर तीन अशम नंबर चार इसके पास चार है भूटान के पास चार हो गए उसके साथ तीसके पास एक ही है योके के लद्दाक वल चेत्री इसके पास है ठीक है तो यह हो गेया हमारे अब इसमें से जो कुष्टन पूछा जाएगा वो यह पूछा जाएगा कि कौन सा राज्य है जो तीन से व्यादा देश Tillा सा सीमा साजा कर रहा है ठीक है तो यह हमें थोड़ा से एक बार समझना है पताईए वाई कौन कौन से हैं एक बार देखते हैं यह तो गई एक बार रफली आपने देख लिया कि कौन किससे सीमा साजा कर रहा है लेकिन यहां पे एक यह देखें यह वाला एक तरफ से तो इससे कर रहा है एक तरफ से इससे कर रहा है एक तरफ से इससे कर रहा है तो पहला तो आपका हो गया पश्चिम बंगाल जो बंगला देश नेपाल और भूटान से सीमा साजा करता है ठिक नमबर दो अवडांचल प्रदेश के बारे में देखिए एक तरफ तो अवडांचल प्रदेश भूटान से कर रहा एक pryऄ चीन से कर रहा है और एक तरफ ओ अधिक तो दूसरा आपका हो गया अउडांचल पिरदेश पहले होगै आपका पश्यमनकार और दूसरा भाजब हो गया उडानचल प्रदेश और बताइट नेक्स्ट वहां पहां पछले यह रटधा कम मुं नंबर 3 पाकिस्तान ठीक है तो यह लड़ाक भी इसके साथ जुड़ गया लड़ िए यह विद्बेटेटेड़ है next अगला सिक्किम सिक्किम के पास पहला आपका नेपाल दूसरा का चाहिना तीसरा आया ओको ताण ठीक है तो यह आपको हो तेसरा सिक्किम और कोई बचा और कोई है कि बस हो गए जूब gamer म ये है नहीं ये है नहीं ये है नहीं इसके ब स्की बात नहीं है ये हो गया अशम अश्म आपका सिर्फ एक साथ तरफ इससे एक तरफ इससे और हां दो तरफ से यह करता है बागी ठीक है फर्याप कितने ही है यह चार यह रटने आपको किससे किससे करते हैं पश्यमंगाल अवडांचर प्रदेश लद्दाख और सिक्क्यम यह कुश्चन यहां से निकलेगा तीन से ज्यादा सीमा साजा करने वाले राज आशान है ठीक है कर लेंगे भारत की 7516 किलोमेटर ठीक है अब बात करते हैं एक बार भारत के जो प्रदेशिक यह जलिये सीमा है जलिये सीमा से जुड़ी हुई कुछ समाने जनकर यह बार देख लेते हैं कहां पर क्या-क्या है ठीक है तो युनाइटेट नेशन कन्वेंशन आफ सी एक एक कानून बनाय गया है संयुक्त राष्ट के द्वारा समुद्र पर एक कानून बनाय गया है जिस कानून के अधार पर संयुक्त राष्ट ने ये बोला है कि आपको अपनी जैसे आप चाइना देख रहा हो ना चाइना ने क्या किया है दच्छनी चीन सागर पर उसने एक 9-9 लाइन खीज दिया बोलिए हमारा इतियास राष्ट तो हम इस लाइन को नहीं त्यास सकते हैं इसको नहीं छोड़ सकते हैं ठीक है तो एक बार हम इस पर देखते हैं यहां पे समझने का प्रयास करते हैं सबसे पहले आप ये देखिए ये जो पूरी लाइन है ये लाइन बहुत कटी-फटी है ठीक है तो सबसे पहले काम करते हैं इसको मिला देते हैं सबसे पहला काम क्या किया जाता है इसको आपस में मिला दिया जाता है ताकि ये सीधी लाइन हो जाए ताकि समुद्र भी कटा- फटा ना रहे यदि ये कटी-फटी रहेगी तो समुद्र में भी जो हम डिस्टेंस लेंगे हो भी कटी-फटी हो जाएगी तो पहला काम ये कर दिया गया है इसको बोला गया है आधार रेखा क्या बोला गया इसे आधार रेखा समुद्र के कटे-फटे टट को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है आधार रेखा ठीक है आधार रेखा के अंदर जो जल होता है आप देख रहे हैं इसके अंदर भी वाटर बॉड़ी है ना तो इसके अंदर के जल को क्या बोलते हैं बताईए आंत्रिक जल अरे कुछ नहीं है आप लोग सोचने लग जाते हैं इसको बोलते हैं आंत्रिक जल यानि कि यह जल अंदर का ही जल है लेंड वाला ही हिस्सा है और कुछ नहीं है ठीक है अब इसके बाद डिस्टेंस ली गई है पहले डिस्टेंस ली गई है 12 नौटिकल मिल की ठ तीसरी डिस्टेंस ली गई है 200 नॉटिकल मेल की ठीक, पहली जो डिस्टेंस ली गई आपकी ये, ठीक, ये तीन डिस्टेंस है, पहली में बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं, नमबर एक, सबसे इंपोर्टेंट है यह प्रादेशिक समुद्री शीमा इसमें भारत का संपूर अधिकार होता है संपूर अधिकार का मतलब भारत सरकार यहां पर कोई भी कारे कर सकती है रिसर्च अंसंधान कर सकती है इसको जो है लेंड एरिया पर बदल सकती है जैसे नीदलेंड ने क्या किया नीदलेंड के पास किसी भूम बहुत कम है तो उसने क्या किया है दिवाले खड़ी करके पूरे समुद्र को पलट दिया उस तरफ और उस भूमी को एगरी कल्चर लेंड के रूप में यूज कर रहा है टेकनलोजी के मदद से तो हम चाहें तो इस लैंड को हम किसी भी रूप में यूज कर सकते है इस पे हमारा संपूर अधिकार है संपूर अधिकार ठीक नमबर दो है अपकी इसको बोलते हैं सनलगने छेत्र या इसको बोलते हैं अभी छिन मंडल ठीक है अब इचिन मंडल भी बोलते हैं 24 नौटिकल मेल अब यहाँ पर क्या क्या कर सकते हैं हम लोग सबसे पहले यहाँ पर हम स्वक्षता रख सकते हैं साब सफाई करने का भारत सरकार को अधिकार है साब सफाई करने का क्यों क्योंकि यहां पर साब सफाई नहीं करेंगे तो जो हमारा प्रदेशिक सीमा है ये भी अभिवस्तित हो सकती माल लो है यहां पर कोई समुद्री तेल कोई टैंक है वो फट जाए कुछ भी हो जाए दूसरा यहां पर हम सीमा सुलकी की वसूली भी कर सकते हैं कस्टम ड्यूटी ले सकते हैं इस छेतर में सीमा सुलक की वसूली कर सकते हैं सीमा सुलक की वसूली कर सकते हैं ठीक है तीसरा क्या काम हो और यहां पर कर सकते हैं हम लोग हमारे यहां पर सारे वित्ती अधिकार हैं यानि यहाँ पर किसी भी तरीके की economic गत्विधी कोई दूसरा देश आके करेगा तो भारती राजचेत्र के अंतरगत आएगा ठीक पहले वाले छेत्र में हमारा सारे rights हैं हमारे पास दूसरे वाले छेत्र में सापसफाई और वित्ती अधिकार हमारे पास सारे कश्टम ड्यूटी भी हम कर सकते हैं तीसरा है अनन्य आर्थिक छेत्र exclusive economic zone तीसरा है E E Z exclusive economic zone तो यह क्या होता यहाँ पर पहली बात यहाँ पर जितने भी संसादन है जितने भी प्राक्तिक संसादन है उन सब के दोहन करने का हमारे पास राइट होता है हम सब को दोहन कर सकते हैं वहाँ पर जो भी petroleum पदार थें जैसे अब Bombay हाई है हमारा ठीक है जो भी है तो वहाँ पर जिदी petroleum मिलता है किसी भी तरीके के खनीच लवन मिलते है तो यहाँ पर सबसे पहला काम हम क्या कर सकते है यहाँ पर हम कोई भी economy गद्विदी यहाँ पर भी कर सकते है दूसरा काम हम यह कर सकते है कि यहाँ पर मान लिजे कल की दिन आबादी बहुत जादा हो जाए या फिर हमें बहुत सारे कोई COVID की प्रयोक साला बनानी हो कुछ ऐसे आने वाले future में तो यहां पर हम नए द्यूब बना सकते हैं कृतिम द्यूब बना सकते हैं चाइना ने यही काम कर रहा है चाइना द्यूब बना रहा है तो अनुसंधान को लेकर रिसर्च को लेकर के और यहां पर किसी भी तरीके की एकॉनमिक गदविदी को लेकर संसादनों को दोहन को लेकर के यहां पर हमाँ पास सारे राइट होता है तिये तीनों चीज़ आपको समझ में आ जानी चाहिए यह पहली आधार रेखा आधार रेखा से ही हम इस दूरी को लेते हैं 12 नौटिकल मिल 24 नौटिकल मिल और 200 नौटिकल मिल के क्लियर क्लियर है ठिक चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यह हो गए आपके आनन्ने आर्थिक छेत्र आपका संलगने चेत्र से 200 से आगे 200 नौटिकल मिल तक प्रदेशिक है आपका 24 नौटिकल मिल तक और प्रदेशिक जल संलगने चेत्र आपका 24 नौटिकल और प्रदेशिक जल सीमा आपकी है वो है 12 नौटिकल मिल तक ठीक है आगे बात करते हैं भारत का चेत्रफल 32, 87, 263 वर किलोमीटर विश्ट्ब के कुल 6 तरफल का कितने प्रिश्ट है 2.4 दो प्रिश्जत है 6 तरफल की दिरसे भारत का कौन सा इस्थान है विश्व में 7 से बड़े देश कौन से है पहला है रूस दूसरा है कनेडा तीसरा है अमेरिका चौता है चाइना पांचवा है ब्राजील छटवा है आस्ट्रेलिया साथवा है आपका भारत विश्व की कुल जन संख्या कितनी है भारत के पास 121 करोड यदि हम टोटल देटा देखें जो जितना था 121 करोड 5,79,573 ये टोटल था लेकिन 121 करोड आपको याद रखना है 121 करोड 5,79,573 व्यक्ति भारत में थे उस टाइम पे दोजार गेरा की जन गड़ना पुरूज जन गरना की बात करें वेजसनस की बात को गई पुरूँशों की संख्या महिलाओं ज्यादा होगी की यकाम होगी लगबग 62,686,31,21,илось 143 इतने पुरुष्थ थे महिलाओं कि संख्या थी अंठावन करोड के आज पास पास चार करोड में अब भी को सकते हैं कि बीवार नहों आपका मैलाई नहीं है तो कहां से भीवा होगा ठीक है ध्यान रखेगा इस चीज का हाँ अरे बाद में आपका हिसावी देखेंगे आज सही है सही है आपके चर्चा करेंगे इस पे किसी दिन एक प्रॉपर सेशन लेंगे अलग यह पूरा एक कॉंसेप्ट ही है समझना पड़ेगा ठीक है समझना पड़ेगा निश्चंत रहिए आप बताऊंगा किस दिन क्लास में चर्चा करेंगे अगला चलते हैं आज थोड़ा से एक लंबी क्लास है दस से बारा गंटे की क्लास है आज आपको दस से बारा गंटे बाहर से दर्वाजा बंद कर दिया गया है पता है ना आपको बंद है आप लोग कैद है न मैं जाओंगा न आप जाओंगे अगला चलते लगबग 68.8% लोग गाओं में रहते हैं लगबग 83 करोड लोग गाओं में रहते हैं बारत में 2021 की जनगर्णा के अनुसार लगबग 31% लोग कहां पे रहते हैं सहरों में रहते हैं 37 करोड के आसपास लोग सहरों में रहते हैं ठीक है तो एक रफली आपके दिमाग में आइडिया होना चाहिए 68 करोड अर्सट दसमलो आठ प्रिस्ट लोग कहा रहते हैं गाओं में 31 दसमलो दो प्रिस्ट लोग कहा रहते हैं सहरों में ठीक कि दस्किय जनसंक्या ब्रिद्धी कितनी हुई थी दोजार एक से दोजार गेरा के मद्ध में दस्किय कितने प्रिस्ट जनसंक्या बढ़ गई थी शातरा दसंख्या ब्रिद्धी हुई थी लिंगानुपात कितना था कितना था दोजार गेरा की जनगर्णा में एक हजार पुर्सों में 943 महिलाएं थी याद रखना एक हजार पुर्सों में 943 महिलाएं तो लिंगानुपात नकरात्मक 943 महिला हैं शिशु लिंगानुपात कितना था 919 ठीक है 919 एक हजार पूर्सों में जनसंक्या घनत्तो 382 382 एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में लोग रह रहे थे और शतन है यह ठीक है 382 व्यक्ति एक वर्ग किलोमीटर के एरिया में लोग रह रहे हैं यह और शतन है सबसे कम आपका कहां पर है अउडांचर प्रदेश में वहाँ पे 17 लोग रहते हैं एक वर्ग और दिल्ली में सबसे जादा है राज्यों में बिहार में सबसे जादा है इसके बाद पुरुष साख्षर्ट कुल साक्षर्ब्स चर्फभा कितनी थी लिट्रेसी रेट कितना था 2011 की जन्गाड़ना के अनुशार sasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasasas प्रफली डेटा है एक परिच्छे के तौर पर भी फिर डेटेल में आगे आएंगे इसके बाद भारत में अनसूची जातियों की जनसंख्या कितनी थी अनसूची जाति कि अनसूची जन जाति अनसूची जाति 16.6 प्रस्त अनसूची जन जाती के लोग थे कितने 16.6 c category कितना है 16.6 s t category कितना है 8.6 s t आदा है जस्ट s t से यह द्यां रखना वो सोला दसम्लों चाहिए आठ दसम्लों चाहिए तो यह आपको याद कर लेना है ठीक है राज्यों की संख्याब कुल कितनी हो गई है आपकी 28 केंसासित प्रदेश आठ प्राक्तिक विभाग उत्तर भारत को प्राक्तिक तौर पर अभी यह सब चीरे देखेंगे कैसे हम बाटें कें पहला है उत्तर का परवतिय मैदान यनि हिमाले परवर्ष छेत्र दूसरा उत्तर का विशाल मैदान तीसरा अप्राइख का प्राइद यह पेठार चौता समुद्ञ टटिये च्येत्र और उर नेक्स्ट पांच बांच बाठते हैँ और इजितेल में जाएंगे तो आठ भाग हो जाएंगे वाद में मैं भी आपको दिखाऊंगा ठीक है इसके बाद इसको और भी हम देख सकते हैं और भी ज़्यादा टोटल यदि आप देखें तो भारत में परवतीय छेटर का विस्तार 10.07 प्रिस्थ हिस्थे में परवत हैं भारत में 10.07 भूमी का 10.07 प्रिस्थ परवत हैं यदि हम पहाड़ी छेटर पहाड़ withdrawzt में अंतर होता है कि नहीं पहाड़ बढ़ा होता कि परवत पहाड़ीयां कि वह जो होती है इन की ऑसत उंचाई एक हजार मीटर होती है और परवतों की मुचाई इससे उपर होती है ठीक है तो पहाड़ी अलग चीज़ है परवत अलग चीज़ है पहाड़ी हो सकता आपके गाउं में भी हो थेक ے परवत जो होती है एक स्रंक्ला में होती है एक 30 स्रंक्ला में होती है पहारी एक सिंगल भी हो सकती तो दोनुका अलग कि अलग अधारा प्रिशत के आसपास है भारत में परवत 10 प्रिशत है मैदानी छेतर 43 प्रिस्ट है कुल भारत के टोटल लेंड का 43 प्रिस्ट हिस्टा मैदान है द्यूपों की कुल संक्या भारत में 247 है और इसके अलावा आप बहुत सारी चीजे हैं जो एक एक करके देखेंगे ठीक है बड़े बंदर गाहों की बात करें तो बंदर गाहों की सं करना हम अब शुरू करते हैं ठीक अभी तो यह प्रफली आपका लोकल आइडिया एक छोटा-छोटा आपको मैंने बताया ठीक है चलिए अब कहां पर चलना है अगला चालू करना है काफी कुछ डेटा हो गया दिमाग में भरता जा रहा है समझ में आ रहा है यह बहुत जरूरी है देखो डेटा बहुत ज्यादा है तो इसको संप्रेसिद भी करना है समय कम है एक आपका कुश्चन पूछा गया है त्रिपूरा स तरफ से घिरा हुआ है लगभग 856 km की लगभग 4 तरफ से घिरा हुआ है यो पूरा का पूरा ये सीमा रहा है इसको बोलते हैं तो एक मात्र भारत का राज्ज है जो तीन तरफ से अंतर राष्टी सीमाओं से घिरा हुआ है यह भी प्रश्न बन सकता है आपका ठीक है तो तीन तरफ से अंतर राष्टी सीमा से घिरा हुआ का राजी कौन सा है त्रिपूरा ये भी ध्यान रखिएगा ठीक है चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट कि अगर कि अगर कि तो इसमें हमने क्या-क्या सारा लगबल लग मोटा मोटा ये सारी चीजें ये वाला हमने ग्राप पूरा देख लिया देख लिया कुछ बचा ने इसमें टट रेखा भी देख लिया हमने अभी इसके बाद चारो तरफ के देख लिया उनकी सीमा और संबंद अच्छांसी और देसांत्री विस्तार एक कोश्चन या पर बनता है इसको भी सासत क्लियर ही करता चलू मैं आप देखते हैं कि भारत के अच्छांसी और देसांत्री विस्तार के बीच डिफरेंस देखें हम तो डिफरेंस जैसे निकालें आप कितना है 97 डिग्री 97 डिग्री 25 मिनट माईनस 68 डिग्री 7 ठीक है एक तो ये हो गया दूसरा आपका क्या है 37 डिग्री 6 मिनट माईनस 8 डिग्री 4 मिनट ठीक है इन दोनों का डिफरेंस है दिया आप रफली देखेंगे तो 29 दसमलोक कुछ यहाँ पर आएगा 29 यहाँ पर आएगा तो हम यह देखने को पा रहे हैं कि इनका अच्छांसी और देशांतरी विस्तार equal है ठीक है अच्छांतरी और देशांतरी विस्तार में बहुत अंतर नहीं है लेकिन हम देख रहे हैं कि पूरप से पशिम विस्तार और उत्तर से दच्छन विस्तार में अंतर है क्यों उत्तर से दच्छन विस्तार आपका 3214 है 32 है और पूरप से पशिम विस्तार आपका 29-33 है तो ये क्यों है हाँ आम तोर पे यब ये मेंस का कुश्चन है ये पूछा जाता है कि भारत का चांसी और देसांत्री विस्तार के बीच का अंतर एक ही है लेकिन दोनों का उत्तर से दच्छिड विस्तार और पूरव से पश्चिम विस्तार पर्यापत अंतर है लगबग कितने किलोमीटर का अंतर आप पाएंगे लगबग आपका 200 से ज्यादा किलोमीटर का अंतर है तो क्यों है तो इसका एक सिंपल सा सीधा सांसर आपको देना है क्योंकि देसांतर रेखा हैं जो होती है इनके बीच में जो दूरियां होती है दूरों की ओर जाने पर कम होती जाती है आप देखेंगे देशांतर रेखा को यहाँ पर दूरी इन दोनों के मद्द कम है यहाँ पे दूरी थोड़ा बढ़ गई यहाँ पे दूरी और बढ़ गई यहाँ पे दूरी पर्याप्त है देखें यहाँ पे सबस्यादा चूरी इधर उपर जाने पे कम होती जाएगी कम होती जाएगी कम होती जाएगी कम होती जाएगी कम हो रही है कि नहीं हो रही है ठीक है तो आप यहां पर एक चीज़ देखिए भारत का जो यह वाला विस्तार है कैसा उत्तर से दच्छिण विस्तार को कैसे पता चलता अच्छांसे की देसांतर से उत्तर से दच्छन विस्तार अच्छांस रेखाओं से पता चलेगा और पूरप से पश्रिम विस्तार अपका देसांतर रेखाओं से पता चलेगा तो उत्तर से चुकी अच्छांस रेखाओं के मद्ध बराबर दूरी होती है अच्छान से रेखाओं के बीच दूरी बराबर होगी जितनी दूरी इसके इसके मद्द है उतनी इसके इसके मद्द है वो यहाँ पर भी वही है यहाँ पर भी वही है यहाँ पर कम होती जाती है यहाँ पर बराबर रहती है इसलिए दूरी जादा है लेकिन जो देशांतर रेखाओं से जो दूरी निकलती है ये आपकी कम होती जाती है क्योंकि ये कम है ठीक है तो इसका अंसर आपको ये देना है यही इसका सही अंसर होता है ठीक है तो यहाँ पे रफली ये भी आपको जान लेना चाहिए ठीक इसके बाद राजनितिक भी मैंने आपको उता दी आप इससे आगे बढ़ते हैं अगला ये है ये रफली आपके प्रतीकों से जुड़ा हुआ है आप सब जानते हैं इसको ठीक एक बार एक मिनट में बता जता हूँ राजदनी आपकी नई दिल्ली है राष्टी दोज आपका तिरंगा है राष्टी गीत आपका बंदे मातरम है राष्टी केल आपका हांकी है राष्टी गान जडगण मर है राष्टी पुस्प आपका कमल है राष्टी पसु आपका बाग है राष्टी जली जीओ आपका डॉ कारम बहता है। 78 AD में जब कनिश्क का राज जरू होगता है तब से विक्रिवी संबत जो है वो आपका 57 BC है तो दोनों के बीच में हम डिफरेंस देखते हैं तो 135 वर्स का डिफरेंस है दोनों के बीच में विक्रिवी संबत और सक्षंबत के बीच में ठीक है यह दियान रखना है आपको दोनों को ठीक है जो यह आपका सक्षंबत सक कलेंड़ा हमारा राश्टी पंचांगे राश्टी फल जो है महेंगी फेरा इंडीका यह आम है राश्ट भासा हिंदी है यह थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है हमारी कोई है ही ने नेस् नल हमारी राश्ट कि ए भासा लिए राश्ट मासा भारत की संवीदान इन तो रेज़िए बहुए आपका बर्गद है राश्टी पख्मोर है राश्टी रुपीय का सिम्बल एक बनाए है रुपी है नदी है आपका गंगा ठीक है राश्टी चिन आपका सो किस्थम रफली यह जानकारी आपकी यहां पर होनी चाहिए ठीक है आगे बढ़ते नेक्स्ट यह है यह थोड़ा सा यहां पर दिया गया कि कौन कभ इस्थापित हुआ इतना ज्यादा नहीं लेके 27 अक्टूबर 1947 है जंबू कास्मीर को आप यह नहीं कहेंगे कि यह 31 अक्टूबर 2019 को बना एक 30 अक्टूबर 2019 को लगडाग बना है ना कि जंबू जंबू बहुत पहले से इस्थापित है 26 अक्टूबर को जब साइन हुए थे राजा अरी चिंके उसी दिन से माना जाता है तो सबका इस्थापना लेटेस्ट आपको देखना हो तो लेटेस्ट मैं आपको थोड़ा से बता दूँ तिलंगाना आपका दो जून है ठीक है लगडाक का आपको पता ही है तिलंगाना का दो जून है इस्थापना दिवस और इससे पहले जो बने है इससे पहले कौन बने थे तीन बने थे तीन कहां से बने थे एक उत्तर प्रदेश से अलग वुआ था उत्तरा खंट एक आपका बिहार से कर रहा था एक है तो सबसे पहले बनाए आपका साइज 36 गड़, 36 गड़ आपका एक नॉमबर 2000 को बना है, ठीक है 36 गड़ आपका मिमपी से अलग हुआ है दूसे नमबर पे आपका उत्रा खंड है 9 नॉमबर 2000 को और तीसे नमबर पे आपका है जहार खंड 15 नॉमबर 2000 को, तो तीन यह याद रखे का इसके बाद आपका तिलंगाना है 2 जून 2014 और 31 अक्टूबर को आपको लद्दाग बदल गया है लद्दाग बन गया है, ठीक है यह आपका, यह आपको रफली यहाँ पर याद रखना है यह यहाँ से यह बन गया लद्दाग, 31 अक्टूबर सन 2019, ठीक यह हो गया आपका बाखी सब के दिये गए हैं, कोई बहुत जाज़रूद नहीं है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग यह राजराद धानिया मैंने सबसे पहले बता दी थी हैं आपको नेक्स्ट है आपका यह चट्टानों को क्रम एक बार देख लेते हैं कि भारत में चट्टानों का क्रम क्या है दरसल देखे, पृत्वी गरम गये इसका गोला थी ठीक है जब पृत्वी दीरे-दीरे ठंडी होई तो ठंडी होने के बाद जो पिगली हुई चट्टाने थी वो सारी चट्टाने एक एक क्रम में जो है क्या हुआ तो प्रतवी का जो धरातली ये भूबाग है जो 2.4 प्रिस्त का भूबाग है उस 2.4 प्रिस्त के भूबागी ये छेतर में किस छेतर पे कौन सी चट्टान पाई जाती है और कौन सी खनीज पाई जाते हैं हमारे यहां पर जितने भी खनीज जितने भी लाव आयसक जितने भी धातुएं या जितने भी आपके खनीज संसाल सब आपके नहीं चट्टानों में पाई जाते हैं अलग-अलग छेत्र में तो सबसे पहला चट्टानी क्रम आपका क्या है आर्केन क्र दूसरे नंबर पे हैं आपकी धारवार क्रम की चट्टाने जितने भी लोहा जितने भी धातुएं पाई जाती हैं सोना चांदी लोहा यह सब धारवार क्रम की चट्टाने में पाई जाती हैं जहां जहां यह धारवार क्रम की चट्टाने पाई जाएंगे अब देखिए धार हैं दरातल के नीचे वहां पर बड़ी मात्रा में धातु में निकलती है तो पहला क्रम है आर्कियन क्रम की चट्टाने दूसरा क्रम है अपकी धरवार क्रम की चट्टाने तीसरा है आपका कुड़पा क्रम की चट्टाने कुड़पा आपका जुए एक जिला है आंध्र प्रदेश में नहीं पाए जाती देखो आंद प्रदेश में बड़े छेत्र में हैं थोड़ा सा हिस्सा इनका आपका करनाटका में हैं चत्तिसगर में बड़े हिस्से में हैं बाकी थोड़ा सा यह राजिस्थान वाले छेत्र में ठीक है उड़ापकरम की चट्टानों के भवन निर्मार्ट समागरी पाई जाती है क्या हो गया इसे अब ठीक है यह जितना भी आप देखते हैं मकराना से आपका मारवल आता है या फिर सीमेंड निकलती है जितना आपका बिंध्यां बिंध्यां स्रेडी है तो वहां पर आपका भवन निर्मार्ट समागरी का छेत्र विन्दन क्रम की चट्टाने गुंद्वाना क्रम की चट्टानों से वहा था राजो पहाड़ हो गया उड़ीसा में दोकींत bouhane आपकी तर्सरी करम की चट्दानी आपकी आपकी जितने भी पेट्रोलीयं पदार्थ अदरी करम की कशड़्टानुं में और आपको क्रेंद कला और चटॉटल आपको है करम क्रम याद रखना सबसे पहले आर्कियन क्रम ठीक नंबर दो पे धारवार क्रम नंबर तीन पे कुडपा क्रम नंबर चार में बिंध्यन क्रम नंबर पांच में गुंडवाना क्रम नंबर च्छे में दक्कन ट्रैप नंबर साथ में तरसरी क्रम और फिर कौर्टनेरी क्रम यह कि याद याद कर लेना है ठीक में थीक पहले नंबर पर आरखियन क्रम नंबर दो पे दारवाराण क्रम नंबर तीन पर उडबपा नंबर चार पर विंध्यन नंक्रम नंबर पाँच बाक दकळ रहम नंबर साथ पे टर्षी नंबर साथ पर आठ पर क्वाट नरी यह याद रख लेना है आपको ठीक है चलिए आगे नेक्स्ट अब परवतिये छेत्रों में पहले बाद में जाएंगे प्राक्तिक विभाजन पहले भारत का देखेंगे कि भारत को कैसे कैसे कहां कहां पर क्या-क्या छेत्र बाटा गया है फिर भारत की परवत एवं पहाडिया इससे जुड़े होए कुश्चन देखेंगे और यह एक बड़ा सेक्षन है लेकिन इससे पहले भारत का प्राक्तिक विभाजन देखो समान परिचे से जुड़ी हो मिझे लगता है सभी बाते हमने देख लिए समान परिचे में अब कुछ बचा नहीं होगा सारा कुछ जितना बेसिक होता है अब आते हैं प्राक्तिक पर ठीक है कृतिम हमने लगब लवक सारा देख लिया चलिए कि अगर ठीक न अभी कोई दिक्कत तो नहीं है अभी बैठ सकते होना ठीक है टंसर नलो थोड़ा जाएंगे नहीं न ठीक अभी तक चीज़े समझ में आ रही है ठीक है बहुत कठिन नहीं है यह सारी चीज़े पढ़ चुके हो यही आपका रिवीजन हो रहा है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग प्राक्तिक चेत्रों में तो सबसे पहले एक बार प्राक्तिक चेत्रों को विभाजित करके देख लेते हैं पहले रफली पान चेत्रों में बाटेंगे फिर इसके बाद और डिटेल में बाटेंगे आपका प्राक्तिक मान चेत्र पे ही चलते हैं यहीं पर इसका विभाजन करता है तो सबसे पहला यह मैंने शुरुवात में आपको बताया भी था लेकिन फिर से इसको एक बार देख लेते हैं एक विवाजन आपका यह यह पूरा हिस्सा यहां से ले लेते हैं फिर थोड़ा समय आपको हिमाले के पत्ति बताऊंगा यहां पर कैसे हिमाले बना यहां पर यह प्रकतिक सनशनाय कैसे आई कि यह पूरा एक छेत्र है मारा पर्वति यह चेत्र इतना हिसा भूल यह राज जिवाज दिमाग से अटा दीजिए एक छेत्र तो आपका यह है दूसरा छेत्र है आपका यहहां से ले करके यह वाले हिस्से से ले करके यहां पर सत्लूच का थोड़ा मैदान चालूober जाता है पंजाब वालत छेत्र आपका सत्लूच का मैदान है और ये आपका पूरा MP में चंबल बेतवा ठीक है, सोन का मैदान इधर जो है आपका महान दमोदर का और ये पूरा हिस्सा इधर ब्रमपुत्रा का मैदान ये पूरा मैदानी छेतर है हमारा ठीक है ये हमारा मैदान है ठीक है मैदान और भी है यहांपे टटी चेतरों में भी मैदान है यह ने भी नदिया है नदियों के द्वारा लाए गया एक मैदानी चेतर है ये है न तिक इसके बाद नेक्स्ट है आपका मरस्तलिय्य चेत्र पूरा रायुस्तान मरुस्तल नहीं है ज़िए आप जाएंगे यहां से गंगा नगर वाला यहां से गंगा नगर चालू होता है गंगा नगर में तो मरुस्तल नहीं मिलेगा आपको आपको लेगा कि दिल्ली जैसा ही सहर है लेकिन गंगा नगर से जैसे आगे बढ़ेंगे आ हनुमानगर जिला है, पहले गंगा नगर और हनुमानगर एक ही जिला होते थे तो अब हनुमानगर जिले में भी आपको मरुस्थल उस तरीके से नहीं मिलेगा लेकिन हनुमानगर के बाद जबाप आएंगे, उसके बाद सूरतगर पड़ता है सूरतगर के बाद B का न्यर, B का न elite से मरुस्थल चालू हो जाता है सूरतगर से ही आप रेत के टिब़े देखने चालू कर देंगे फिर B का निर से आपको पूड़ा मरुस्थल के दरसान होंगे लेकिन जैसे अप जैसल म«यर और इधर प्रवेस करेंगे तो आपको विक्राल मरुस्थल मिलेगा ठीक है तो यह आपका यहां से मरुस्थली चेतर जो बड़े इस्तर पे हैं यह वाले हिंसे पे सघन मरुस्थल है आपका यह पूरा मरुस्थल है इधर जो है आपका मरुस्थल इतना नहीं है कई सारी नदिया भी है लोकल लेकिन इतना डेंस नह ठीक यह हो गया हमारा तीसरा इसके बाद नेक्स्ट प्राक्टिक तौर पे आपका इधर जो है आपका पठारी रचेत्र एक चीज यहां पर ध्यान रखने वाली बात है पठार आपका जो है यहां पर भी है यह भी पठार है मेघाले का ही पठार है यह हिस्सा थोड़ा सा यहां तक जाएगा यह ठीक है इसके बीच में एक गैप है इसको बोलते है राजमहल यहां पर राजमहल पाड़िया है यह गारो पाड़िया है राजमहल गारो गैब बोलते हैं या मालदा गैब भी बोलते हैं इसे, बांगलादिस वाली इससे में, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा के इससे को काड़ देती है, तो यह जो आपका दक्कन का पठार है, इसी का विस्तार है, मेघाले का पठार, ठीक है, मेघाले की माले का और यह पठार है यहां पर बहुत सारी पहाड़िया भी हैं तो उनको इतना ज्यादा ध्यान नहीं रखेंगे तो पहली सनरशना हमारी यह प्राप्त हुई दूसरी सनरशना हमें प्राक्तिक यह प्राप्त हुई तीसरी सनरशना प्राक्तिक हमें यह प्राप्त हुई इसके ब आप यहाँ पर यह चट्वी आपकी तटीय मैदान है, ठीके और यहीं पर आपका next और क्या बचा, और क्या बचा, यह वाला हिस्सा, इसमें भी कुछ आपका पठारी छेत रहें, यहाँ तक यह पूरा पठारी छेत रहें, यहां पे आपका रनाव कक्ष है एक तरीके से दलदली छेतर है यहां पे आपका दलदली छेतर है ठीक है बाकि यह पश्मी घाट है पश्मी घाट परवस्रेडी है पूर्वी घाट परवस्रेडी है पूर्वी घाट परवस्रेडी है ठीक तो अब एक एक करके देखना है सब सबसे पहले में उत्तर भारत का विशाल मैदा पर्वतिय छेते देखना है फिर उत्तर भारत का विशाल मैदान देखना है फिर पठारी छेते देखना है तो अब इसमें से सबसे पहले आपका हिमाले आ जाएगा शुरुवात यहां से करते हैं ठीक इसको हम लोग अब देखे हिमाले के उत्पत्ति कैसे होई यह बहुत बड़ा मुद्दा है इसमें दो सिध्धान्त काम करते हैं पहला सिध्धान्त है आपका प्लेट विवर्तनी की सिध्धान्त दूसरा काम करता है आपका कोबर का भू सनती सिध्धान्त दो लोग में निकल के आते हैं पहला है कोबर और दूसरा है ठीक है प्लेट भी वरत निकी ये हैरी हेस ने दिया था हैस महोडय का दिया हुआ है और कोबर ने खुद अपना सिध्धान दिया है ठीक है अब दरसल है क्या दूनों बहुत आसान वसम समझते हैं बहुत ज़्यादा जटिल नहीं बनाते हैं सबसे पहले कोबर में हिमाले परवस्त्रेडी है यह हिमाले परवस्त्रेडी छेत्र नहीं था यहां पे विशाल समुद्र था यहां पे चुके एक डाइग्राम बनाना पड़ेगा विशाल एक समुद्र था ठीक है यहां पे क्या था इस वाले छेत्र में एक प्लेट थी एक भूभाग था इस भू शनती नाम दिया उसने और इधर आपका इंडो अस्ट्रेलीन प्लेट यानि की इंडो अस्ट्रेलियन भूव सनती ठीक है तो इस च्छेत में बहुत सारी नदीयां बहती रही होगी जो आकर के टेथिस सागर में अपना तो जब नदिया अपना जल गिरती थी तो अपने साथ भारी भरकम मात्रा में आउशाद भी लाती रहीं हny तो जिए आउसादों का जमाव टेथिस भूसंती में होता चला गया कालांतर में इस छेतर में एक बहुत दबाव पड़ा प्रिसर पड़ा और उस प्रिसर के पैडाम सुरूप क्या हुआ यहां पर कुछ इस तरीके से उसने बताया यह जो पूरा औशादी मलवा था यह दोनों चट्टाने एक दूसरे के नजदी के आ गई और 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 तो उसने क्या किया उसने बताया कि कुछ ऐसी स्थिती बनी इधर उसने बताया यह यूरेसियन प्लेट है यूरेसियन प्लेट है यह आपकी इंडो आस्ट्रेलियन प्लेट थी बीच में तेथिस सागर था जब यह मलवा उठा तो एक स्त्रेड़ी यहां पर बन गई एक प पठारी सनर्चन आ गई तो इसे उसने तिब्बत का पठार बोला इसे उसने क्या बोला हिमाले परवस्रेडी बोली और इसे उसने बोला कुलनोंसान ठीक है एक बार गूगल अर्थ में देखते हैं यह सनर्चन आपको देखने को मिलेगी तो हिमाले की उत्पति की व्याख्या सबसे बेटर तरीके से करता है कौन कोबर का भू सननती सिद्धांत यह कोश्चन कभी भी आता है यह आपका तिब्बत का पठार है ठीक है पठारी छेत्र है यहाँ पर आपकी जो है हिमाले परवस्त रेड़ी है यह हमारी हिमाले परवस्त रेड़ी है ठीक है यह पूरी हिमाले परवस्त रेड़ी है ठीक है यह लद्दाख वाला छेतर है यह सारा यह सब हिमाले परवस्त रेड़ी है यह आपका यह है कुलनुनसान ये स्रेडिया आप जो देख रहे हैं तो उसने का पहले कुलनुनसान मतलब उधर का एक मलवा यहां पर यहां पर पठारी सनसना तिब्बत का पठार और यहां पर यह तो यह जो पूरा समुद्र था यह समुद्र तबदील किसमे हो गया है ना परवसरडियों में तबदील हो गया पठारी सनसना में तबदील हो गया कैसे तबदील हुआ जो आउशाद नीचे भरे थे दोनों चट्टाने एक दूसरे के नजदीक आई और पूरा आउशाद उपर आगया ठीक है तो यह उसका कोबर का कहिना था यह कोबर का सिध्धान था और एक तरह से देें तो सही प्रतीत होता है इसके बाद इसके दूसरे परसं थे आपके ठीक है दूसरे पर संथे आपके इनका नाम था है है लो है म है स्थान हो पाइज फ्लेट बर्थने की सिध्धान में और कई सारी प्लेटे बन गए जिसमें कुछ है येसी ओसनिक प्लेट है आपकी कॉंटिनेंटल प्लेट है आशान अब प्ले livreड क्या है महा सागर जो महासागरी प्लेट नीचे है और ये आपके ऐसे चट्ठाइनों से बनी है तो ये भारी है ठीक है ऑसनीक प्लेट हलकी है इसलिए उपर है ये जिस लिए आपकी हलकी है ये भारी है तो इसने कहा बेट बुरूइद निकी से धांत नहीं बताया कि दो प्लेटों के आपस में मिलन से दो प्लेट हैं दोनों प्लेटों का नाम उसने बताए एक प्लेट थी आपकी यूरेशियन प्लेट और दूसरी है इंडो अस्टेलियन प्लेट दोनों प्लेटों के आपस में अभी सरंड से दोनों एक दूसरे के न मर्ज नहीं होगी कोई नीचे नहीं जाएगी पईडाम सुरूप जब दोनों एक का एक दूसरे बीच में विशाल सागर था विशाल समुद्र था ठीक है और विशाल समुद्र होनी के साक्ष भी पाए गये हैं आप जैसा कि देखेंगे आपका जो राइस्थानौला छेतर है यहां पर पेट्रोलियम पाए जाता है यह पेट्रोलियम आ कहां से गया यह पेट्रोलियम कहां से आ गया तो यह बताया जाता है कि पहले टेथिस सागर था और टेथिस सागर के बहुत सारे जली जीओ नीचे जलमगन हो गया होंगे खतम हो गया होंगे और आज यो पेट्र कोलियम के तौर पर पाए जा रहे हैं तो इसने बताया कि प्लेट विए अतनी की सिदान ने जब दोनों प्लेटों का अभी सरण हुआ तो अभी सरण के पैडाम सुरूप दोनों प्लेटों के मत देख बलन पढ़ गया और यही बलन जो है यही आपका क्या है दोनों जैसे बल महासागरी की प्लेट है एक उत्री अमेरिका की प्लेट है तो प्रसांत महासागरी की प्लेट चुकि कॉंटिनेंटल है कि ओसनिक है और यहां पर उल्टा लिग गया यह मास यह आपका कॉंटिनेंटल होगा यह उसनिक होगा तो चुकि जो ओसनिक है जो समुद्री महासाग जाएगी मेल्ट हो जाएगी जैसे धर्तिक तो यहां पर क्या होगा यहां पर आपके ज्वाला मुखी परक्रियानें होंगी इसलिए इसलिए हिमाळ потрард वा ना तो यह पिंप कोई मुखी को हाएगा जहां पर एक प्लेट कोंटिनेंटल होगी और यह ओसनिक होगी ठीक है यह फंडा True झाँसने बताए क्योंकि ऑसनिक प्लेट नीचे जाके क्या होगी समर्ज होगी और पिगलेगी मिल्ट होगी और मिल्ट होने केबाद वही लावा के रूप में उपर आएगी ठीक है? बहुत असान है बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें फिर ये प्लेटे दोनों कैसे एक दूसरी की और आगती है जाती है उसके लिए उसने बताए संभाईनी अधारा सिद्धान कन्वेंशनल सेल नीचे जो है कन्वेंशनल सेल डेबलप होती है जैसे पानी को हम गरम करते हैं जब नीचे गरम करते हैं तो उपर तक पानी गरम कैसे होता है संभाईन की प्रक्रिया के द्वारा तो ऐसे यहाँ पर पिगली हुई चटाने हैं और फिगली हुई चटाने जैसे से नीचे आता है temperature कम होता जाता है तो चटाने क्या होती है जादा temperature temperature को sum करनी की स्थिति में Convention का एक cell का निर्माण होता है और यह cell जिस दिसा में होगा उसी दिसा की और क्या होगी प्लेटे गतिसील हो जाएगी ठीक है तो एक दूसरे की तरफ प्लेटे जब आती है तो अभिशारी, एक दूसरे से दूर जाती है तो अभिशारी, बहुत सिंपल और अशाने कुछ है नहीं इसमें, तो इसी कारण से युरेसियन प्लेट का इंडो अस्टेलियन प्लेट से आपस में टकरा हुआ और यहां पे एक बिशाल मोड़दार परवस्त्रेडी का जन्मवज इसका नाम है हिमाले परवस्त्रेडी इन दोनों ने ये बताया है ठीक इतनी सी बात है अब इसको समझते हैं डिकोड करते हैं केवल हिमाले परवस्त्रेडी को कि हिमाले परवस्त्रेडी है क्या ठीक है इसको डिटेल से एक बार एक पूरी स्रेडी को समझने का प्रयास करेंगे लाइब कि अगा है यह भारत की पर्वत्यों पहाड़ी इसमें पूरा कंप्लीट है मैं एक एक करके लेके चलूंगा अब जो हम पूरा एक गट लएगा एक गटे पूरा कंप्लीट कर देंगे जितनी भी पर्वत्य पाड़िया द्यान से बैठना है ऑक्सीजन की कमी तो नहीं हो रही है ना अराम से बैटो यदि प्यास व्यास लगे तो बता दें तो चलिए भारत की पर्वत्यों पहाड़िया अब देख हमाले एक तो है मुख हमाले जिसको हम बोलते हैं ब्राद हमाले ग्रेट हमाले आप यहां से देख सकते हैं यह आपका जो एक यह आप यहां से देख रहे हैं यह वाला यह पूरा यह हमाले का हिंशा आपका यह पूरा हमाले का हिंशा यह आपको ग्रेट हमाले हैं ग्रेट ह हिमाले हिमाले पार का उस पार का हिमाले हम यहां पे हैं तो हम उस पार के हिमाले को ट्रांस हिमाले बोलते हैं ठीक है इसके बाद दूसरा है आपका लगू हिमाले और तीसरा है आपका सी वालिक पर वस्रेडी यह तीन प्रमुखिसकी ब्रांचेज हैं बाकि उस पार का हिमाल नाती हिंदुकों साब कि अफगानिस्थान पे यहां पे सुलेमान पाकिस्तान में ठिक है इदर कुलुनसान और इधर हिमाल है और यहां पर अनौट बलनती है पमीर मिश्यकी चत बोलते हैं पमीर नौट ठीक है चलिए अब एक-एक करके यहां पर देखते हैं तो ट्रांस हिमाले की जो आपको याद करना है तीन प्रमुक स्रेडियां हैं पहला है कारा कोरम दूसरा है लद्दाक और तीसरी है जासकर ये तीन याद कर लेना है ठीक है कारा कोरम लद्दाक जासकर ये तीनों स्रेडियां किसकी हैं ट्रांस हिमाले की कारा कोरम स्रेडि ही जब तिब्बत वाले च्छेत में प्रवेस कर जाती है तो इसको कैलास्तेली कहते है कैलास मान्सोरर की जो यात्रहं हम करते है या फिर जो हमारे पुराणों में tell है भगवान सिउ के निवास इस्थान का वो यही स्रेडी है कैलास्तेली यहां पर ही जब kavelas mansacre करेंगे तो यहाँ पे kavelas pro उसमें दिखाता है एक कई नामों से जाना जाता है हर जगे प्हाला गलाग इसका नाम हो जाता है तो ब्हाद हिमाले में आपका एक हिस्सा जो जंबू कास्मीर में है इसको बोलते हैं पीर पंजाल सरेली ठीक है पीर पंजाल ये आपका जो पाकिस्तान के छेतर में भी कुछ है और बाकी फिर यहां पे है इसके बाद दूसरी है आपके जो हिमाचल प्रदेश में हैं ये आपका लगू हिमाले का हिस्सा है इसको धौलदार बोलते हैं और तीसरे नंबर पे यहाँ पे सिवालिक है तो यदि हमें क्रम देखें कारा कुरम, लद्दाख, जासकर, पीर, पंजाल, धौलदार और सिवालिक का पूरा क्रम है, कम्प्रीट क्रम है ठीक है? अब यहाँ पे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे यह पूरा हिस्से पे आप एक एक करके देखेंगे तो यहाँ पे बहुत साड़े परवस सिखर हैं क्रम से, सभी परवस सिखरों को एक बार मैं अलग अलग से भी दिखाऊंगा लेकिन पहले एक एक करके ब्रहा धिमाले को समझता है ब्रहा धिमाले को अलग से दिखाए गया हाँ यह यह देखी पहले इसको समझी, इसको याद कर लेना है आपको सब से उपर है कारा कूरम, यहाँ पे इसने दिखा है कल जाएंगे, ठीक है, सॉट कट बनाया है, तो कोई जरूरत नहीं है, यह सब चीज़े याद करने कि आप डिरेक्ली याद करो, मुझे ट्रिक्स थोड़ा कम पसंदे क्योंकि पहले तो ट्रिक के याद करो, और ट्रिक के बाद फिर अं है, क्रम से सजाने को कई बार कोश्चन आ चुका, तो हमें क्रम से इसको, ठीक, कारा कोरम, लद्दाक, जाशकर, पीर पंजाल, धौलदार, सिवाले, ठीक, यह आपके ट्रांस हिमाले की है, अब यह हिमाले का, देखो, कई प्रकार से भी भाजन किया गया है, पहले तो उत् पूरब भी इसको विभाजित किया गया है, तो हिमाले का यह विभाजन बाडिया महोदे ने किया है, तो इन्होंने जो राज्यों के अधार पे हिमाले को बाटा है, चार भागों में बाटा है, इन्होंने हिमाले को, पहला है, इसको बोलते है, पंजाब हिमाले, ठीक है, इसके बाद दूसरे नमबर पे आपका है कुमायू हिमाले, ये 320 किलो मीटर का एरिया है कुमायू हिमाले, ठीक है, तीसरे नमबर पे आपका है नेपाल हिमाले, नेपाल हिमाले को देखो कुमायू हिमाले आपका 17 नदी से लेकर काली नदी तक है, ठीक है, नदियों के हिसाब पुत नजी तक अशम हिमाले ठिक तो ये बाडिया महोदे ने हिमाले का पश्चिम से पूरब विस्तार किया है पश्चिम से पूरब विस्तार तो पश्चिम से पूरब विस्तार के इतने भागों में हैं चार भागों में हैं हिमाले, सबसे पहले आपका पंजाब हिमाले, दूसे नमबर पे कुमाई हिमाले, तीसे नमबर पे आपका नेपाल हिमाले, चौथे नमबर पे आपका क्लियर, समझ में आ रहा है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, ये हिमाले का बाडिया महोदे के द्वारा किया गया, पश्चिम से पूरभिस्तार है, ठीक है, आगे ये पुरोत्तर की पहाडिया हैं, इनको अभी देखेंगे, पहले हम एक बार हिमाले के परव परवस्यखर है, प्रमुक प्रमुक परवस्यखर, हाँ, ये है परवस्यखर, तो दो तरीके से हिमाले को बाटा गया, उत्तर से धच्छन, ट्रांस हिमाले, ब्रात हिमाले, लगो हिमाले और सिवालिक, उसके अंतरगत हमने देखा, कारा कोरम, लद्दाक, जासकर, पीर पं पंजाब हिमाले कुमाय 구le नेपाल हिमाले असम हिमाले अब हिमाले की परवत चोटिया देखो परवत चोटिया भी आपको पिर उची से पूरा या वह पूरहुए से देख सकते हैं सबसे उची परवसरी माउंट औरे mai First away इसको फिर से इसका डेटा आ अच्छे अच्छे टेट ले तो यह यह ना तो यह यह दिखाता है कि यह जो अभी भी देखो हिमालय है अभी एविरे-गे जी रे जी रे इसका विस्तार चली रहा है तो आने वाले वह में हिमाले पर वस्टिड़ी अभी चुकि नई है तो हो सकता अभी यह बहुत उंचे तक जाए और उंची यह जितने वी क्यों यहां पर आने वाले समय सिस्मिक जोन पर बैठे हुए आप भूकंप जोन चार पर बैठे हुए ठीक है कभी भी कोई इस्थिती हो सकती है तो लेकिन यह भारत में इस्थित नहीं है ठीक द्यान रखना यह कहां पर इस्थित है नेपाल में अवस्थित है ब्रहाद इमाले पर नेपाल और सबसे बड़ी बड़ी चोटी जो है आपकी उन लगदाख में पढ़ती है जिसका नाम है केटू ठीक है केटू आपकी साइद लगदाख में लेकिन आप यह तो लगदाघ भी प्योक वाले छेत्र में यह यह भी फियोके वाले छेत्र में ठीक है यह भी माना नहीं जाएगा तो अब यहाँ पर ध्यान रखेंगा केटू जो है यह हिमाले की परवत सेड़ी नहीं है यह भी द्यान रखना है यह आपकी कारा कोरम पे है किस पे हैं कारा कोरम में तो भारत की सबसे उची चोटी यह पूछे का तो क्या बताओगे केटू रुक जाओ भारत की सबसे उची चोटी भारत की सबसे उची चोटी माउंट एवरेष्ट विश्व की सबसे उची चोटी माउंट एवरेष्ट भारत की सबसे उची चोटी यह हिमाले की नहीं है यह कारा कॉरम की है लेकिन यह केटू होगी यह ध्यान रखना है लेकिन हिमाले में भारत में अवस्थित हिमाले की सबसे उची चोटी यह कंचन ज जिसमें हो तो हो गई केटू हिमालय पर अवस्थित कंचन्यंगा ठीक अब एक एक करकी क्रम से देख लेते हैं इसका पूरब से पश्चिम क्रम देख लेते हैं सबसे इधर देखें यह हैं नामचा बरवा ठीक है हिमालय को दिया आप देखेंगे तो इसमें दो परवसी करें इसका बरवा तो इसका सबसे पूरवी और सबसर और यह है आपका नंगा पर्वत यह सबसे प्श्मी चोटी माले के सबसे ऊची अब इनके बीज की चोटियां सारी देखते हैं सबसे इसके बाद नामचा बरवा फिर कंचन जंगा सक इसके बाद मकालू कर मकालू के बाद अन्पूडा καड धौला गिरी ठीक है इसके माफ करेगा एक बार फिर से पहले है नामचा बरवा दूसरह कंचन जंगा तीसरा है आपका Mount Everest, ठीक है, तीसे नंबर पर Mount Everest, चोथे नंबर पर अन्पूर्णा, फिर यहीं पर है आपका धौलागिरी, यहीं पर है मनसालू, मनसालू इसमें दिया नहीं गया है, मकालू के बाद आता है, यहीं पर मनसालू आता है, साइद यहां पर है आपका मनसालू, म पловन साल है इसके बाद आपका है नंदा देवी कामित बद्रीनात बंद्र पूख्ष बंद्र पुख्ष में ही गभंगोत्री ग्लेशियर है फिर आपकी यहां है आपका मा शेरबुम यहां पर गाशेट द्रूम ब्राड़ फिर यहां पे नंघा परवत और राका पोशी राका पोशी सबसे दीब्र ढलान का परवशिखर है तो यह आपका पूरव से पश्च्ची में ऊब आपको याद रखने चाहीं बहुत पहते हैं फिर एक बार लेकल से फिर नाम्यों भर वर ओitel रहें नामचा बरवा के बाद कंचन जंगा कंचन जंगा के बात मपालोह मकालमा और मनताव में आप थोड़ा सा परिशान होते हैं तो मकालमा ना मैं में सब्सक्राइब। मकालू आपका जो है ये इसके बाद यहाँ पर मकालू के बाद मनसालू आता है यदि ये का है का मतलब कंचन जंगा का से कंचन जंगा और इसके बाद सा आता है तो थोड़ा से ये दोनों डिस्टप करती है यदि कभी पोस्ता है तो आपको ध्यान रखना चाहिए पहला है न यहां पर केटू गाडविन भी है राका पोशी नंगा परवत यह क्रम है आप एक बार इसको फिर से अगें सुनिएगा या फिर अपने उसमें डिनोट कर लीजिएगा आपको मिल जाएंगे ठीक है क्लिएर मौत असान कुछ नहीं समें एक फिर से देखते हैं नामडरी चाफ़्य कच्ण के बाद मकालों ऑचालू अठीक परन ने पोड़ा के बाद मन्स अलू उप पर Cheese the एक बार यहां से लिखते हैं क्रम से नमबर एक में कंचन जंग ओ नाम्चा बरवा नमबर दो में कंचन जंगा नमबर तीन में नंबर तीन में मकालू, मकालू के बाद एवरेष्ट, पाच्वे नंबर पे अन्य पूर्णा, अन्य पूर्णा के बाद मन्सालू, मन्सालू के बाद धौला गिरी, धौला गिरी, धौला गिरी के बाद नंदा देवी, आठवे नंबर पे नंदा देवी, नंदा देवी के बाद कामेत, ठीक है, फिर बद्रिनाद, बंदर, पुक्ष, बाकी के, ठीक है, तो यह आपको एक क्रम याद रखना चाहिए, नामचा बरवा, कंचन जंगा, मकालू, एवरेष्ट, अन्पूर्णा, मनसालू, दौला गिरी, नंदा देवी, कामेत, ठीक है, फिर बद्रिनाथ, आपकी बंदर, पुक्ष, बाकी की है, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, बहुत असान है, कुछ नहीं है, एक बार क्रम से पूस्ता है, टाइगर हिल की बात हिमाले का भोगोली विभाजन, यहाँ पर था यह वाली, ठीक है, हाँ, यहाँ पर दिया तो गया है, नामचा बरवा, फिर कंचन जंगा, फिर यहाँ पर मकालू, माउंट एवरेस्ट, अन्यपूर्णा, मनसालू, इसमें भी गया है, मनसालू, धौला गिरी, नंदा देव ठीक है, फिर आपकी सारी देखें, यहाँ पर कंप्लीट, ठीक है, चलिए, अब नौर्थिस्ट की थोड़ा सा पहाड़िया है, नौर्थिस्ट की पहाड़िया यह देख लेते हैं, ठीक, यह भी पूस्ता है, बहुत आसान है, कुछ नहीं है, इसमें भी, एक एक करके, हुई हिमाले, और फिर सिवाले की यह जाकर उत्तर पारत में एक साथ मिल जाते हैं, और मिलने के बाद इनमें क्रैक्स पढ़ जाते हैं, तो यह एक साथ नहीं है, पूरी परवस्रे लिया, ठीक है, हिमाले जैसे जैसे उत्तर की तरब जाता है, संकिन होता जाता है, नाम देखे पहला है डी डाफला दूसरा एम मेरी फिर ए अबोर फिर एम मिश में चार पाड़ियां आपको याद रख लेना उडांचे प्रदेश की डीम एम ठीके डाफला मेरी अबोर मिश में डाफला मेरी अबोर मिश में डाफला मेरी अबोर मिश में चार पाड़ियां आ यह हम clockwise देख रहे हैं सारी ठीक है clockwise देख रहे हैं पहला है डाफला मेरी अबोर मिश्मी पटकाई भूम पटकाई भूम के बाद नागा पहाडियां ठीक है नागलेंड की नागा हिल्स ठीक इसके बाद नीचे आएंगे तो यहां पर हैं मडीपूर और नागलेंड की पश्मी छेतर पे हैं मीजो पहाडियां त्रिपूरा में हैं त्रिपूरी पहाडियां अश्म वाले छेतर में जाएंगे तो यहां पर मिकिरी पहाडियां हैं रेंगमा पहाडियां और यहां पर देखेंगे गारो खासी जैनतियां तीनों जिंजातियों के नाम पर हैं ठीक फिर आपकी त्रिपूरी पहाडियां या त्रिपूरा पहाडियां इसके उपर रेगमा पहाडियां उसके उपर मिकिरी पहाडियां फिर गारो खासी जैनतियां ठीक है इतनी सी पहाडियां ज्यादा नहीं है आप एक बार एक क्रम पूरा समझ लेंगे आसानी से आपको याद हो जाएंगी यह तो यादी होगेंगी डाफला मिरी अबोर मिशमी ठीक है पटकाई भूम याद करने में कोई जाए दिक्कत नहीं है नागा पाड़ी नागालेंड के नाम से हैं बराइल पहाड़ियां मरीपूर और नागालेंड के बॉडर पे हैं बराइल पहाड़ियां फि एक मिकिरी पहाड़ियां और यहां पर एक रेगमा पहाड़ियां बस यह इतनी सी बात यह है अपका पुरोत्तर भारत की पहाड़ियों को ले करके क्लियर कुछ नहीं है इसमें अब बात करते हैं प्राइदूपी भारत को ले करके ठीक है प्राइदूपी भारत में प्रमुक जितनी भी पर्वत हैं पहाडिया हैं, स्रेडिया हैं एक बार इनको भी देख लेते हैं ठेक एक मेथ प्रिदूपी प्रोत की पहाडिया है और यहां पे प्रमुक AHCCHA भूआ करत दिया है इसके बाद टटीए परवत स्रेडिया है पूरी की पूरी ठेक है एक एक करके सारी देखते हैं और फिर इसके बाद प्राद्यूबी पहाड़ियों का जो क्रम है वो भी देख लेंगे हिमाले क्लियर हो गिए पहले यह बताओ हिमाले में कुछ नहीं है कुछ पहाड़ियों का क्रम दिया गया वहां पर भी जो परवस्त रंकला हैं उंका क्रम है ठीक है उत्तर से दच्छड क्रम पे आपकी कारा कोरम लद्दाक, केल, जे, जासकर, फिर, पीर पंजाल, फिर, धौलदार, फिर, सिवालिक छे पाड़ियां ये हैं आपकी क्रम से उसके पाड़ ट्रांस हिमाले की तीन पाड़ियां है फिर हमने सारी की सारी जितने भी हैं परवसिखर देख लिए उसके जुड़े हुए फिर इसके बाद हमने यहां की पहाड़िया देख लिए ठिक जितनी भी बेसिक पहाड़िया है इधर छुटकी हुई पहाड़िया यह सारी देख लिए अब आगे हम बात करते हैं दच्छिन भारत की जो प्रमुक पहाडिया है एक बार इनको भी हम लोग डिसकस कर लेते हैं ठिक उपर देख लिया नौर्थीज देख लिया अब बात करें दच्छिन भारत में दच्छिन भारत में देखे ये आपका पूरा का पूरा यहां पर प सपती भवन बना है ठीक है या फिर आप जब मुखरजिन अगर कभी जाईएगा तो उसके बगल पर हिंदु राव हस्पिटल है वो दिली रिज के पास ही है ठीक है तो आपका वह अरावली ही है राय सीना हील जो है या फिर यहां पर जेन्यू के अंदर आपका बना हुआ है ग्रेट रॉक करके ऐसे कुछ मुझे नाम नहीं यादा रहा अभी याद आएगा तो बता दूंगा दिली की सबसे उंची पर्वत पर्वत सिखर टाइप में हो सबसे उंचा इस्थान है जबकि सबसे आदर समय में वहीं वितीत किया हूं काफी टाइम तक जाके बैठता थ बताओंगा भी नाम याद आएगा तैसे बताता हूं दिमाग से निकल गया ठीक है तो आरावली परवस्त्रेडी है दिली तक यह गुजरात के पालनपूर से लेके दिली तक है बिस्त्री ठीक है यहां पर मद्ध प्रदेश वाले छेत में आपकी बिंध्याचल परवस्त् परवस्त्रेडी सत्पुड़ा परवस्त्रेडी महादेव परवस्त्रेडी मैकाल परवस्त्रेडी यही आगे चलके आपकी गर्जात पहाड़िया और राजमहल पहाड़िया ठीक है इसके बाद आगे यहां पर महाराष्ट वाले छेत्र में सत्माला का काफी है महाराष्ट में भी पढ़ता ये है देखे महराष्च में सत्माला हैं بالागहाट परवस्रेडी बालाग्हाट के बाद यहां पर हरिश्चन्दर पहाड़ी और यह अजंता स्रेडी ठीक है इसके बाद यहां पर आपकी है यह आपका उड्यश सवलत चेत्र मलाईगीरी इसी पे महेंद्रगर् परवत सेखर है नयागर पहाडिया है और पिर इदर आपका पश्मी घाट है पश्मी घाट और पूर्विघाट कि हम प्लोग पहाड़ी पूरी देखेंके कहण कहा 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 पर ठीक है लेकिन बेसिक यहां पर देखें तो यहां पर सेसा चलम पहाड़िया हैं चित्रगदुरूग पहाड़िया हैं बाबा बूदन पहाड़िया हैं पाल कोंडा यहां पर कई दिखाई भी नहीं हैं नला मला पहाड़िया हैं यहीं पर आपकी नाल कोंडा पहाड़िया हैं सिवराय पहाडिया हैं तो यह सब आपका पूरवी घाट का हिस्सा है और यहाँ पे जा करके नील गिरी के पास यह आपस हो मिल जाती है नील गिरी अन्नाई मुडी और यहाँ पे आपका जो है यह कार्डमम हिल है इलाइची पहाडियां बोलते हैं यहीं से एक निकलती आपकी पालनी पहाड़ियां, तो टोटल जो आपकी हैं यहाँ पर, पूर्वी घाट की प्रमुक पहाड़ियां, पूर्वी घाट में यह पूरी आ जाएंगी, नयागर पहाड़ियां, रामपा पहाड़ियां, सेशा सलम पहाड़ियां, पालकॉंडा पह पहाडियां जावेदी पहाडियां सेवराय पहाडियां तो इनका भी क्रम पूछा जाता है क्रम से भी पूछी जाती है अभी क्रम में आगे बता दूगा आपको ठीक है यहां पर आपको यह पूरा कंप्लीट क्रम होना चाहिए ठीक है वैसे इसकी पीडियाप में आप लोग चाहिएगा ठीक है पूर्वी घाट में सबसे पहले हैं आपकी मलय गिरी मलय गिरी पुरीशा में पढ़ती है मलय गिरी के बाद दूसरे नंबर पे हैं नायागर पहाडिया नायागर पहाडिया नंबर तीन है आपकी रंपा पहाडिया रंपा पहाडिया नंबर चार है आपक चलम पहाडिया पहाडिया नमबर पांच है आपकी नल्ला मलाई पहाडिया मलाई पहाडिया ठीक है इसके बाद नेक्स्ट है पाल कॉंडा पाल कॉंडा पहाडिया पाल कॉंडा के बाद है जावेदी पहाडिया जावेदी फिर आपकी है सेवराय पहाडिया फिर आपकी हैं पंच मलाई पहाडिया पंच मलाई पहाडिया यहां से जा करके यह आपका पूरा का पूरवी घाट है नील गिरी पहाडियों के पास जोड़ जाता है पश्मी घाट से और पश्मी घाट का ही हिस्सा बन जाता है ठीक है यहां पे नील गिर पहाड़ीयों के पास यह क्या होता है आपका तो यह आपको क्रम से लिख लेना है पूरवी घाट की मलाईगीरी नायागड राम्पा पारियां सेशा चलम पारिया नल्ल मलाईपारियां पाल कोंडा जावेदी सेवराय पंच मलाई ठीक है फिर आगे नील पश्मी घाट में अब देखो यहां से अधिया लेकर के चलोगे वैसे यह हिंस्चा पूरा का पूरा आपका इनके साथ जुर जाता है सत्पूरा पहाड़ियों के साथ तो हम यहां से लेकर चलते हैं इस वाले हिंस्चे से ठीक है तो यहां पर आपकी है हरिष्चंद्र उएं बाला घाट सतमाला सतमाला और इसके सतमाला के नीचे अजंता तसे ठीक है सत माल hail जंता बाला गाठ हरिष्चंद्र चित्रपूर फट्व चित्रदुरु के बाद आपका पड़ता है बाबा बूधन की पहाड़िया आप अगआप हम फिके माइच दो बालाका है क Chief भ यह आपका जंक्सन पॉइंट है नीलगिरी के बाद है अन्नाई मुदी की पहाड़िया अन्नाई मुदी की पहाड़िया अन्नमलाई पहाड़िया या अन्नाई कि पहाडिया नेक्स्ट है आपकी कार्डमम ही लिया इलाइची पहाडिया इलाइची पहाडिया इसके बाद यहीं से पालनी पहाडिया पालनी पहाडिया तो पालनी पहाडिया जो है वो इलाइची से थोड़ा उपर है माफ करेगा इसको पालनी को उपर कर लीजे इलाइची सबसे लास्ट में आपकी काड़वा मिल से ठीक है सबसे लाश्ट आपका काड़र मिल से अब चलिये एक एक करके सबको समझते हैं next आगे आगे आपके यह न मैं टाटी ये पर्वस्रेडी झारी की सारी पर्वस्रेडि जनता बालागाठ भीचन Süntil पाडूषाश्चन के बाद चित्रदूर पाड़ियां बाबाबूधन की पाड़ियां फिर इसके बाद नेल गूर्य पाहड़ियां अन्ना मलारी बाद का है । पालनी पाड़िया है है पालनी पारणी टीक है इंदर का क्रम आपको याद दोनो करम जरूर रखेगा क्रम घडब्लाए। आपको दिक्कत हो क्रम कूसता है कि यहां पर तरीके से मैंने बता बहुत अब भारत के प्रमुक पर्वस सिखर जितने बहुत कर लो दच्छन भारत का सबसे उचा परवस सिखर है अन्नाई मुदी च इसके बाद दूसरे आपका निलगिरी यह आपका पढ़ता है अन्ना मलाई पहाड़ियों में और यह आपका पढ़ता है निलगिरी पहाड़ियों में दोनों की पहाड़ियां भी अलग अलग है ठीक है यह याद रख लिजे ठीक है फिर इसके बाद यह है आपका कुद्रे मुख पहाड़िया यह यहीं से निकलती है ब्रह्म गिरी से आपकी अब कि ब्रह्म गिरी से कावेरी नदी निकलती है और कुद्रे मुख से आपकी जो है यहां से कोई पर्टिकुलर नहीं स्थानी नदी निकलती है अब यह आगे मैं पढ़ाऊंगा आपको ठीक है भारत की सबसे दच्छंड तम चोटी इसको लेकर एक कंफ्यूजन रहता है एक चोटी यहां पर भी महेंद्रगर के नाम से महेंद्र गिरी करके एक चोटी यह है और महेंद्र ग नहीं होना आपको ठीक चलिए बेसिक चीजे हैं इसके बाद कुछ आपकी अंडमान निकोबार द्यूप समूं में यहां पर यह सैडल पीक है आपकी सैडल पीक उत्री अंडमान में है और यह बैरन द्यूप के पास ही है इसके बाद आपकी जो है माउंट डियो बेली है मा माउंट थुलियर है यह प्रमुट छोटी छोटी चोटिया है आप जो अंडबान के परवस्तिखर के तौर पर है ठीक है इसके बाद हिमाले की यहां पर दास सबसे एक दिया गया है फिर से इनको देख लेते हैं मैंने बता भी दिया double야지 spender नामचा बरवा नामचा बरवा के बाद आपका कंचंजंगा है नंबर एक पर माउंट एरेस्ट है नंम्र दो पर लेकिन केटी गाडविन आपकी काराकोरम पे हिमाले नहीं ठीक? नंबर ती मेसी कंचन-जंगा है ठीक? नंबर चार पे इक स्रेडी यहां पे है लो पकालू है नंबर छै पे आपका चुईू यह भी आपका चीन वाले या नेपाल называется शेत्र पर नेक्स्ट आपका मन्सालू नंबर 6 हाँ कहाँ प्रेट्रेश है यह नंबर शाथ आपका धौला गिरी नंबर आठे मान्सालू नंबर नौन 10 सीजिक्त ना प्रवत नंबर अप्रेश्वार्वां पर देख दूड़ा तो कि से नाम प्रवत कि अब देखो दर्रे क्या होते हैं दरसाल दर्रे भी एक तरीके से नद Tapi के रास्ते होते है मान लिजे नदिया किसी इस छेतर से बह रहिए हैं और नदियों के चेतर में अरोध आ गया तो नदिया अपना रास्ता नहीं बदलेंगी बल्कि इस औरोध नियुक्त को ही काड देंगी और इस औरोध को काटने के दोरान वहाँ पर आव गार्ज का निरंबार करते हैं कैनियन का निर्मार करते हैं ठीक है जैसे माल लीजे आपका यह वाला ब्यूरतनी गटना भी मालिजे कोई हो जाती कोई नदी यहां पर समतल पर बह रही है और कभी कोई विवर्तनी गटना होनी के पैडाम सुरूप यहां पर कोई अरोध आ जाता है तो नदी अपना यहां से मार्ग नहीं बदलेगी बलकि इसी अरोध को काट देगी यानि वो अपने तल को नहीं छोड़ती नदी कभी भी नदी हमेशा समुद्र तल से नीचे कभी बह नहीं सकती है नदी समुद्र तल जो आपका है समुद्र तल के बराबर या उससे उंचाई पे बह भी रही है तो धीरे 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 वो परवतिय छित को काट देगी कभी भी आप जाएंग कभी निर्मार करते हैं तो नदी अपने मार्ग को कभी भी बदलती नहीं है चोड़ती नहीं है तो यह जो दर्रें जितने भी दर्रें दिखाई देते हैं बड़े बड़े पहाड़ हैं पहाड़ों के बीच में दर्रें तो यह बताते हैं कि पहले कभी यहां से नदी बहती थ कि Hindi है ना तो नदियों के ही मार्ग रहें हैं ये दर्ए ठीक है समतल तर्ए ये नदियों के द्वारा ही नमार्ग का निर्मार किया गया है तो यहां पे पूस Players है कुछ दर्ए अब जो हम जम्बु दर्रा ठीक है बनिहाल दर्रा की क्या भी सेस्ता है यदि आपको जंबू से स्रीनगर जाना है तो आप बनिहाल पास यह दिया गया है तो फिर जोजिला दर्रे से आपको गुजरना पड़ेगा ठीक है यहां से जंबू से स्री नगर जाने के लिए बनिहाल दर्रा और बरिहाल से आपको ले जाने के लिए जोजिला दर्रे से गुजरना पड़ेगा ठीक है यहां से ले जाने के लिए तो य रहे हैं इसके बाद हिमाचल प्रदेश के दो दर्र है एक है रोत अंगला यहाँ इशी के पास से रहे हैं यहां के नदी निकलती है कौन से निकव्प अंगला से बतुन हम बारत से उद्गाम होता है सतलू निकलती है राकस ताल से यहां पर कौन से निकलती है दो दर रहे हैं एक बाराजवा चला है यह बाडला चला एक नदी यहां से निकलती एक नदी रोटांगला के पास से निकलती है ब्यास नदी ब्यास कुंड इसे निकलते हैं जब कुलू मनाली जाओगे तो कुलू मनाली के पास आप पाओगे कि वहीं पर ब्यास कुंड है वहीं से ब्यास नदी निकलते हैं रावी जूर्ग यहां सथ रोतांगला से रावी नदी निकलती है बाड़ा ब चला आपकी चिनाब मेटी निकलती है अंप चिनाब नदी और रहतांगला से रावी नती यह सिंदु नदी तंठ की दो प्रमुक्ध नदियां ठीक है दो दर्रों के पास से, एक दर्रा है आपका सीपी कीला, ठीक, ये भी आपका प्रमुक दर्रा है, लेकिन सीपी कीला दर्रे के पास से सतलज इससे नहीं प्रवेस करती है, सतलज का मार्ग लग है, ये सीपी कीला दर्रा लग है, तीमाचल प्रदेश के तीन दर्रे हैं, पहला ह है आपका रोतांगला बाड़ा लाचला और सीलंग सीपिकिला यहां के दो प्रमुख दर्रे हैं पहला है बनिहाल और दूसरा है आपका क्या नाम है इसका जोजिला बाकी आन्ने देखो बहुत सारे दर्रे है जो जिला जो आपका है मשक्तव लड़ाख में पढ़ेगा लड़ाख छेतर में है ठीक है अब यहां पे और कौन आपके जंबो में हैं बाकी के दर्रे आपके लग्दाग शेत्र में आगिल दर्रा कारा कोरम दर्रा बुर्जिल दर्रा बुर्जिल आपका चला गया जंबो में चांगला दर्ला खार्दूंगला खार्दूंगला जो दर्रा है इसकी विश्यस्ता यह है कि जब हम कभी भी मना साली से ले की तरब जाते हैं तो हम खारदुंगला दर्रे से होके जाते हैं यहां से जाएंगे इमाचल प्रदिश से ले तो आपको खारदुंगला पकड़ना पड़ेगा और यहां से जाएंगे तो यहां से जोजिला पकड़ना पड़ेगा जंबू से ठीक है इसका रास्ता इसके अलावा सियाचिन ग्लेसियर है यहां पर सियाचिन ग्लेसियर के लिए यहां पर नुब्रा दर्रा है नुब्रा नदी बहती है नुब्रा नदी के पास ही नुब्रा दर्रा रहता है यहां पर ठांगला है तो यह आपके प्रमुख जो है उख मुख दर्रे हो गए जंब अगला है आपका उत्राखंड पर चलते हैं उत्राखंड पर मानाला है लिपू लेक है आपका लिपू लेक इस पर दिखाया नहीं है साइद हूँ हूं मानला है नीतिला है लिपु लेक दर्ण है यहीं पर लिपु लेक inner बिवाद भी चल रहा है नेपाल ने इस बार इसको अपने उसमें दिखाया यह थे तो تीन प्रमुख दर्र्रे यहां पर है इसके बाद यह आपका नाथूला सिंक्क्र का दर्रा है ठीक है जेपेला ये भी आपका एक प्रमुग दो दर्रे हैं नाथूला और जेपेला यहाँ पे आपका है बोमडीला बोमडीला अउड़ांचर प्रदेश का दर्रा है यांग पाग दर्रा और लीखा पानी दर्रा ये तीन दर्रे अउड़ांचर प्रदेश के प्र अव्डान्चे प्रदेश में बोम्डिला यांग पांग दर्रा लिखा पानी दर्रा और आपका दीफू दर्रा ठीक है तीन आद रखbook तुझु दर्राह का पालगाट थीके यह दो महराष्टे में है थालगाट भौरगाट देखे आप पूरे जाएंगे यदि तो पूरे थालगाट से आपको गुजनना पड़ेगा मुंबई झाएंगे तो भौरगाट से गुजनना पड़ेगा ठीके पूरे का अच्छन भारत में बाकी के मुख दर्रे आपके यहाँ पर हैं ठिक यह हो गया हमारे प्रमुख दर्रे फिर भारत के अब यहाँ पर पठारी छेत्र है परवश्चेत्र में क्या-क्या चीज़े चाहिए थी हमें लगवख सारी हो गई कि कुछ बचार बताइए हमारा हिमाले क परवश्चेत्र हो गया पूरा पर्वश्चिखर और परवश्चेत्र zg उत्तर नवर्थी नॉर्थ इस्ट हो गया हमारा परवश्च्र और परवश्चीघ्र इसके बाद प्रयद्यूप यह भारत के जिटने भी पर्वश्चछ रीदेख thou अब बात कर रहें थोड़ा सा पठारी छेत्र की, जो हमारे पठारी छेत्र है, कौन-कौन सा पठारी छेत्र है यह रहा पठार आपका पर्वतिय हो गया ठिक, चलिए पठारी छेत्र देखो, पठार एक ऐसी सनरशना है जो उपर समतल होती है ठीक है एक तरीके से टेबल नुमा अकरती है जो मैदान होता है पूरी तरीके से समतल होता है लेकिन जो पठार होता है वो उठा हुआ और उपर से समतल होता है ठीक तो जो पठारी छेत्र हैं पहला आपका पठार ये है उत्तर प्रदेश में पढ़ता है उत्तर प्रदेश के छोटा नागपूर का पठार है ये भी रिज्ड है बहुत जदा यहाँ पर गुर्णवाना करम की चट्टाने पाई जाती है इसके बाद यहाँ पर है मेगाले का पठार ये भी आपका दक्कन के पठार का हिस्सा है यह आपका है दक्कन का पठार, यहाँ पे है आपका तिलंगाना का पठार, ठीक है, यह आपका है कक्ष का पठार, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे करनाटक का पठार, तो पठार आपका कुछ, इतने हैं आपको कुल टोटल पठार है, आपको सारी पता होने चाहिए और इनको मांचितरन पर आपको खुद भी इंगित करना चाहिए ठीक है पठारों का निर्मार कैसे हो सकता है इनके निर्मार का क्या करण हो सकता है पठारों के निर्मार का तिबबत के पठार का निर्मार कैसे हुआ कोबर ने क्या बताया कोबर ने कहा कि जब आवसादी बलन पड़ा तो जब भी यहां पर आप देख रहे हैं यहां पर बहुत सरी पहाडिया है रंसन है ठीक है दक्कन के पठार का निर्मार तो दरारी उद्भेदन से हुआ जो अला मुखी दरारी उद्भेदन से निर्मार हुआ दक्कन सील्ड के मादन से दक्कन सील्ड क्या है दक्कन सील्ड है कंकाली सनरशना नीचे का जो पूरा स्ट्रक्चर है वो दक्कन सील्ड है आपका उसके उपर जो दरारी उद्भेदन हुआ ठीक है दरारी उद्वेदन ही डक्कन ट्रैप है और उसमें जो नदियों का औशाद जमा हुआ आकरके वो आपका क्या हो गया दक्कन का पठार बन गया नदियों का उसाधी जमाओ भी दक्कन का पठार है तो दक्कन सील्ड आपका कंकाली सनरचना है उसके उपर जो दरारी उद्वेदन हुआ लावा का वो आपका जब हमारा भारत जो है दच्च उत्तर की ओर क्या हो रहा था गतिमान था कब गतिमान था कारबेनी फेरसीरा में जब अभी भी टेथिस सागर के उपसे थी भारत इंडो अस्टेरियन प्लेट में था तो री यूनियन द्यूप के पास से जब भारत गुजरता है तो वहां पर एक सक्री ज्वालाम की होट इस्पॉट था जिसके कारण से दरारी उद्वेदन हुआ था ठीक है उसी दरारी उ हो गया दकन को यह पठार भारत के जितने भी हो गए यह भारत के प्रमुख मैधानी च्षेत रहे हैं एक बर मैदान पहला है आपका उत्तर भारत का विशाल मैदानी छेत्र ये पूरा मैदान गंगा नदी ने बनाया है उत्तर भारत का विशाल मैदान जो है इसमें आपका पंजाब का कुछ हिस्सा हर्याणा का हिस्सा उत्तर प्रदेश का बिहार का जहरखंड का मद्द प्रदेश का कुछ हि के द्वारा बनाए गया है सतलर नदी और सिंदु नदी तंत्र ने ये हर्याणा का और पंजाब का कुछ मैदान बनाया है ये सिंदु नदी तंत्र के द्वारा बनाए गया है ब्रंपुत नदी ने अशम के मैदान का निर्मार किया है तो यहाँ पर अशम का मैदान है यह आपका रेतीला छेत है और यह आपका राइस्थान का यह भी मैदानी छेत है भी मैदानी आता है ठीक है लेकिन है यह मरुस्थाल गुजरात में जो टटिये छेत है यहाँ पर गुजरात का टटिये मैदान है जो समुद्र ने खुद बनाया है ठीक है इसके बाद पश्मी टटी ये मैदान है ये भी समुद्र ने बनाया है और नदिया जो यहाँ पर बहने वाली नदिया है उनके द्वारा लाए गए अशाद है उन्हों बनाया है समुध्र आम तबंधा बनाता है बीच पुलिन का निरमार करता है यहा प्रमुख मैदान है यह पर पर पर्वती हिस्सा है और यह इतना हिस्सा मैथा लगवगत 43 algum का हिसा नियुकर emissions चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रमुख घाटियां गाटियां क्या है परवतिये छेत्रों के नीचे का इस्थान ठीक है जहां परवत होगा परवत के नीचे का जो पादिये छेत्र है परवत पादिये छेत्र को घाटी कहते हैं ठीक है परवत के ये परवत छेत्र है तो इसका ज़ो परवत पाधिये छेत्र है, नीचे का इस्थाने से घाटी कहा जाता है थीक है, तो भारत में जहाँ जहाँ पे भी परवत छेत्र हैं, वहाँ पे बहुत सारी गाटी है loose तो हर एक राज में अलग-अलग गाटी है, जऽंबू कासमीर की कुल घाटी हैं कौन कौन सी हैं कस्मीर घाटी नुब्रा घाटी शुरू घाटी मर्खा घाटी इतनी घाटी आपकी कौन सी कहां पर हैं जंबू कास्मेर में ठीक है हिमाचल प्रदेश में काव बहुत सारी घाटिया हैं चुम्बी घाटी कांगला घाटी लाहुल घाटी मालना घाटी स्पित घाटी पांगी घाटी कुलू घाटी संगला घाटी पार्वती घाटी किन्ना और घाटी यह आपकी हिमाचल प्रदेश में ठीक उत्तराखंड में दून घाटी जोहार घाटी फूलो की घाटी धर्मा घाटी सोर घाटी यह आपकी उत्तराखंड में सिक्किम में यूथांग घाटी है ठीक है नागलेंड में जुकू घाटी है पशिम मंगाल में नेवरा घाटी है आंद प्रदेश में अराकू घाटी है ठीक है इसके बाद जो है दच्छन भारत में देख लेते हैं ठीक है एक साइलेंट वैली है सांत घाटी सांत घाटी आपकी केरल में पढ़ते हैं तमिल नाड़ में कंबल घाटी है ठीक है तो तीन घाटिया है दच्छन भारत में प्रमुक अराकु घाटी आंद्रप्रदेश सांथ घाटी केरल और तमिल नाड़ में कंबल घाटी ठीक ये प्रमुक घाटिया है हमारी ठीक नेक्स्ट आगे चलते हैं अब यह यह आपका नदी तंत्र यहां से चालो हो जाता है तो बेसिक बेसिक परवतिय छेत्रों से जितने भी प्रशन आपके बनेंगे लोकेशन वाइस या तो दर्रे से बनेंगे दर्रे हमने देख लिये या तो आपके परवस सिक्रों से बनेंगे वो भी हमने देख लिया परवस रेडियों से बनेंगे वो भी हमने देख लिया और क्या क्या चीज़ा हो सकती है घाटियों से थे घाटियां भी हमने देख लिए अब बात करते हैं नदी तंत्र को लेकर के अगला जो प्राकतिक विवाजन है वो है नदी तंत्र इस से बहुत सारे प्रश्णाप के बनते हैं तो देखें एक चीज समझें पूरे भारत में यदि हम नदीयों को दो भागों में बाड़ते हैं पहला है हिमाले से निकलने वाली नदिया और दूसरा है प्राधियूपिय भारत की नदिया अंतर दोनों में क्या है बेसिक अंतर समझे है हिमाले की नदियों में जल की उपस्तिती वर्स भर रहती है साल भर रहती है और प्राधियूपिय भारत की नदियों में जल की उपस्त अकेलेब है नदिया बकायदा पूरे नदीतंत्र को ले करके बेएती हैं अपने साथ एक बिशाल नदीतंत कई नदियों को एक साथ ले करके बेएती हैं तो यहाँ पर particular हम नदीतंत्र के बारे में पढ़ेंगे उत्तर भारत की नदी 되지 platforms को सबसे पहले बात करेंगे सिंदू नदी तंत्र की कि संधू नदी तंत्र की कि संधू एक अंतर राष्टि नदी ढेंे तीन देशो से मिलकर तीन देशों में बेहती है ठीक यह सिर्फ अपने आप में केले नहीं इसमें कई सारी नदियां जैसे दूसरी अंतर राष्टी नदियां मिल करके सिंदू नदी तंत्र को बनाती है पहली आपकी सिंदू सिंदू देखे यहां से निकलती है यह आपका सिंदू है यह आपका सिंदू नदी है ठीक है और अब सागर में जाकर के जल्गी राती है कहां से निकलती है ये मान सुरुवर जील के पास से निकलती है ठीक दूसरी आपकी अंतर राष्टी नदी है यहाँ पे उसका नाम है सतलज ये है राकस ताल जील से निकलती है ये है आपकी सतलज नदी सिंदू में जाके ये मिल जाती तो दो अंतर रष्टी नदिया मिल करके इस तंत्र को बनाती है अब इनकी कुछ सहायक नदिया है कुछ छोटी-छोटी स्थानी नदिया है कुछ बड़ी-बड़ी स्थानी नदिया है तो दोनों को एक बार देख लेते हैं कौन कौन सी इनकी साहिक नदिया है सबसे पहले सिंदू के बाद दूसरी नदी कौन सी है इनके साथ ये कौन सी है जेलम क्रम पूसता है इसके बाद नेक्स्ट चेनाब बारालाचला दर्रे के पास से चेनाब नदी रोहतांगला के पास से रावी नदी ठीक इसके बाद व्यास कुंड के पास से व्यास नदी लेकिन व्यास जो है आपकी हरीके के पास जो है कहाँ पर मिल जाती सतलच पर तो क्रम याद कर लेते हैं सिंदू नदी तंत्र का पहली नदी इसकी मुख नदी तो आपकी सिंदू ही है सददू में देखो बहुत सारी इस्थानी नदि आफगानिस्तान से और पाकिस्तान से ये मिल रही है इसमें ठीक है? तो पहली मुख नदी है इसमें सदू, दूसरी है जेलं तीसरी है चनाब चौती आफ़ी आफ़ी राभी पांचवी आफ़ी व्यास छटवी आपकी सतलच तो ये छे नदियों का है इसलिए इसमें से ब्यास को मुख नदी नहीं मानते हैं वैसे लेकिन ब्यास भी एक नदी है तो पंच नदी छेतर बोलते हैं इसको पंजाब इसी का मतलब है पंजाब मतलब पंच नदियों की भूमी जो पंच नदियों से मिलके बना क्योंकि वैस पहले पंजाब में ही आकर इससे मिल जाता है तो ये पंच बड़ी नदिया मिलके आदा पंजाब पाकिस्तान में हैं आदा हमारे भारत में है ठीक है ये तो गई बड़ी नदिया पांच सिंदू, जेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज रट जाना चाहिए आपको, 6 की 6 क्रम, कैसा क्रम है ये? पश्चिम से पूरब का क्रम है ठीक, इस्थान निकलने का आपको पता है ये कहां से निकल रही है? मानसरवर जील के पास से ये आपकी राकस ताल से निकल रही है सतलज, सिंदू, मानसरवर से निकल रही है इसके बाद अब देखे, इससे बहुत सारी नदिया मिलती चली जाएंगी यहां पे ठीक है? जो जो नदिया इस्थानी मिलती है एक सियोक नदी है यहां पे यह सियोक नदी यह लगडाक वाले छेत पे हैं सियोक नदी आके कहां पे मिलती है सिंदू नदी पे सियोक नदी क territory काहां कैसे मिलती है अब देखो दाया और बाया टट यह बहुत जिस दिसा की ओर नदी थीक है तो उसका ये वाला हिस्सा कैसा टट होगा ये ये दाया टट होगा और उसका लिफ्ट रैट जैसे आपका होता ना इधर का लिफ्ट ये तो ये आपका बाया टट होगा तो स्योक इसके दाएं टट में आके मिलती है जासकर इसके बाएं टट में जासकर भी इसके लद्दाक में आकर के ही मिलती है जासकर भी सिंदू की सायक नदी है तो स्योक जासकर दो नदिया ये हैं बाकी एक नदी और भी आपकी किसन गंगा किसन गंगा जेलम की साहिक नदी है इसको लेकर के आप लोगों ने आई आर में पढ़ा भी होगा कि भारत पाकिस्तान के बीच में किसन गंगा नदी विवाद भी था वह था क्या कुछ नहीं भारत ने ऐसे करके देखे जेलम की साहिक नदी है आपको साथ पता होगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सिंदू नदी को लेकर एक समझाओता है उस समझाओता के तहे जो ये तीन नदिया है पहला कौन सी है सिंदू, जेलम, चिनाव इन सुरुआती ये तीन नदियों के जल का 80% पानी क्यों प्रयोग करेगा पाकिस्तान प्रयोग करेगा और 20% पानी भारत यूज करेगा चुकि जेलम किस से आती है, जेलम आपकी पढ़ रही है दूसरे नमबर पे उसी किसा आयक है किसन गंगा तो भारत ने किया कि इसमें एक नहर परियोजना बना दी जल बिदुद परियोजना थी है, ठीक है अब किया भारत ने कुछ नहीं, किसन गंगा के पानी को जेलम से जोड दिया भाई एक दप ये होता कि किसन गंगा के पानी को हम ब्यास से जोड देते सतलत से जोड देते, तो समझ में आता है तो पाकिस्तान चला गए अंतर राष्टी नियाले और अंतर राष्टी नियाले ने समझाया उसे की बेटा पानी एक ही जगह है अलग अलग जगह नहीं है, थोड़ा समझ बात को उसको समझी में नहीं आती चीजों को ठीक है, तो कहें न कहें पे ये आपका जो है, तीन नदी तंतर आपके पाकिस्तान को लेकर के दिये गए हैं और बाकी के तीन नदी तंतर तीन नदी तंतर कौन कौन से हैं हमारे भारत बार बार धमकियां आप देखते हैं यही देता रहता, इसी को कहता रहता है कि हम इसे खतम कर देंगे, तो खतम कर दोगे तो वो पानी अत्रिक्त रखोगे कहां दरिया को करेंगे क्या हम लोग, कर क्या देंगे हाँ एक बर यह किसकता कि बड़े बड़े यहां पर बना दू यहां पे बॉडर पे डैम बना दो पाकिस्तान तीन पाँच करें डैम खोल दो यह काम किया है ब्रहम पुत्रा पे चाइना ने बहुत सारे डैम बना दिये और उससे मतलब एक यह भी दबाव बन रहा कि कभी युद्ध के इस्तिती पे कभी इसका दुर्पियोग न ठीक है तो एक यह अनितिकल वर्क है क्योंकि अंतर रश्टी संदी है ट्रीटी है लेकिन भारत बार बार धमकी देता रहता है तो आपको पहली कौन सी हो गई है सिंदू जेलम चिनाब राभी ब्यास सतलज अब इन में मिलने वाली जो सायक नदी तो किसन गंगा आपकी जे तबुल आती है दूसरी यह पाकिस्तान से शौध घटी से सौध नदी आती है इबिसेंदू में मिलते हैं दाइट चट पे घृक है कुर्रम यह सब प्राचीन नदीं आपने नाम भी पड़ा होगा तोची ठीक है बोमल ठीक है कुंदर जोब ठीक है तो प्रमुग नदिया इसमें से कौन सी है गिलगिट, काबुल, स्वात, कुर्रम, गोमल, कुंदर, जोब ये सारी सिंदु नदी तंत्र में डाएं टट से आकर मिलने वाली नदिया है बाएं टट से मिलती है जासकर, ठीक है, जासकर, सोहन एक छोटी से नदी ये पाकिस्तान पे ही जाके मिलती है, ठीक है, बाकी और बहुत सारी ये बाकी की जितनी भी नदिया है आप अब एक चीज यहां पे देख पा रहे होंगे, सिर्फ एक नदी जाकर किस से मिलती है, सिंदु से कौन सी नदी मिलती है बाकी की कोई भी नदी सिंदू से डिरेक्ट नहीं मिलती है ठीक है बाकी किस में गिरती है जेलम जाके चनाब में मिलती है चनाब जाके यहां पे मिलती है सतलच पे और राभी जाकर के तो कभी ये भी प्रस्ण पूछा जाए कि सिंदू में मिलने वाली नदी कौन सी है सतलज ना की ठीक है पाकिस्तान में मिठान कोट के पास सतलज जा करके सिंदू से मिल जाती है ठीक है ये धियान रखेगा तो ये पूरा का पूरा आपके प्रॉपर नदी तंत्र है व्यास नदी यहां पर हरिके के पास यहीं से एक परियोजना बनाई है यह इंद्रा गांधी नहर परियोजना जो कि पाकिस्तान को जल से इंचित कराती है ठीक है उस पर मैंने एक भारत दर्शन का वीडियो भी बनाया था ठीक है तो आप लोग देख सकते हैं तो कहां पर हो लोग कितना हो गए यहां पर यह ओगे आपका लगबलगबग पूरा जो है सिंदु नदी तंत्र यहां पर बस यह देखना है मोटा मोटी आपको कि यह आपकी चेनाब नदी मने जैसा कि आपको बताया कि 12 ला चला दर्रे के पास से यहां से निकलती है ठीक है राभी नदी नदी तंत्र हिमाले नदी तंत्र का दूसरा है आपका गंगा नदी तंत्र है गंगा नदी तंत्र तो गंगा नदी तंत्र में आप समझें पहली बात गंगा कहां कहां एक तो अंतराष्टी नदी यह भी है अंतराष्टी नदी किसी साब से यह जाके दूसरे राष्ट में दो देशों में जाके बैती है भारत और बांगला देश ठीक है बांगला देश में इसको पदमा के नाम से जानते हैं नाम परिवर्तित हो जाता इससे ठीक है एक सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि सुरुआत इसकी भागी रथी के नाम से होती है ठीक है और खतम भी ये भागी रथी के नाम से है अब यहां पर ध्यान से समझने की जरूरत है ठीक है सबसे पहले एक मेरा वीडियो है आप लोग देख सकते हैं भारत धर्शन का मैं देव प्रयाग से मैंने पूरा भारत के पूरे नदी तंत्र पढ़ाया है तो आप लोग एक बार उससे देख सकते हैं तो देउ-प्रयाग में दो नदी आ कर के मिलती है पहली नदी है भागी रथी दूसरी नदी आपकी अलकनंदा ठीक है ये भागी रथी है तीब्र प्रवाह में आती है इसका प्रकूब बहुत ज़्यादा है अलकनंदा इनको सास बहु भी बोला जाता है च्सास कैसी हो भीलाग में इसका नाम गंगा हूता है ठीनी इससे पहले भी कुछ नदिया है या केले इससे पहले बहुत सारी पिंटु-पिंटु नदिया बनती है । ठीक है मैंणे एक आपको एक वीडियो और बनाया था उसमें भारत-दर्षन का ही है टिहरी गडवाल डैम से तो टिहरी गडवाल डैम के पास ही बिलांगना आके मिलती है बिलांगना भागी रती की सायक नदी है तो बिलांगना और इसके दोनों के संगम पे आपका है टिहरी गडवाल डैम मनाया गया है ठीक है बाकी इनसे और बहुत सही निदिया मिलती है जैसे पिंडर पिंडर कहा मिलती है कांड़ प्रयाग पे कांड़ प्रयाग पे और रुद्ध प्रयाग पे मंदाकनी मिलती है मंदाकनी मिलती है रुद्ध प्रयाग पे रुद्ध प्रियाग पे और अलक नंदा आपके मिलती है देव प्रियाग पे भागी रथी अलक नंदा निकलती है ये भागी रथी के नाम से ठीक है आपका जो ये पूरी कहानी है जो चौदा मकर संक्रांती जो आप मनाते हैं ये वही दिन है जिस दिन गंगा का उतरान होता है भारत में अब इसके बारे में बोला जाता है कि उस समय क्या था इच्छाक वंस के साशक कौंते भागी रथी है ना तो भागी रथी के द्वारा अपने पुर्खों को तेजने के लिए उसके बहुत सारे पुर्खे थे रगू दिली बहुत सारे उनको उनका उधार करने के लिए गंगा मा का उत्रण कराया जाता है तो पहले गोर तपश्या करते हैं गोर तपश्या के बाद ब्रमभा जी खुस हो जाते हैं कि ठीक है तो ब्रमभा जी खुस होते हैं तो ब्रमभा जी कहते गंगा जी तो मैं आपको देदू नहीं के कमंडल में थी गंगा जी तो उ चंद्रमा टांग दो बहुत अलग टाइप के एक मलब इतना भोला बाद लास उनकी फिर तपश्चा करते हैं उनसे कहते हैं आपके सर में गंगा मा रखना है तो फिर वो तैयार हो जाते हैं कि चलो ठीक कोई नहीं इतने सारे गंगा अपने सर पर फिर रखते हैं तो फिर गंगा को भागी रथी लेकर गंगा सागर तक पहुंसते हैं आपके तो 14 जनवरी को मकर संक्रांती मनाते हैं यह गंगा का उतरान है उस दिन गंगा जो है गंगा सागर तक पहुंसती है तो गंगा भागी रथी देव प्रयाग प बाद जो है लगतार इससे बहुत सारी सहायक नदिया मिलती रहती है कुछ इसके दाया टट से मिलती है कुछ इसके बाया टट से मिलती है अब गंगा इस तरफ बह रही है तो इसका दाया टट कौन सा होगा उपर तरफ दाया होगा और इधर आपका बाया टट होगा ठीक है त धोगों आप लोगो एक देखा वे रियर ग्रिल के साथ प्रधानमंतर जी कि एक एपीसोड है तुसमें फ़कर और पुरा का यह पका यह आपका निख्श्ट नदी करकू leveraging और आмक यह प्रियाग राज के पास आपकी यमुना भी आती है यमनोत्री ग्लेशियर से यहीं से सेम जगह से उसके पास ही समानांतर बहते बहते प्रियाग राज के पास मिलती है यमुना तो सबसे पहले गंगा से कौन मिलता है राम गंगा दूसरी नदी आपकी राम गंगा कहा मिलती है कर्नाज के पास तीसरी नदी बाहें टट से आके मिलती है जो सबसे बड़ी नदी है यमुना गंगा की साहिक नदी यह है यमुना तीसरे नमबर पर प्रयागराज पर मिलती है चौथे नमबर पर आपकी गाजी पूर पर गाजी पूर पर मिलती है गोमती नदी यह है गाजी आपकी निपाल से आती है सारदा नदी के नाम से पर आती है फिर ये आपकी मिल जाती है छपरा के पास ठीक है बिहार में इसके बाद एक भयानक नदी आके उत्तर गंडक नदी जो है वो आपकी मिलती है साथवे नमबर पे हाजीपूर के पास ठीक है इसके बाद कोसी नदी बिहार का सुक आठवे नमबर पर ये भी आके गंगा के ही सायक नदी बन जाती है ये भी आपकी भागल पूर के पास आके मिलती है और इसके बाद मालदा के पास ही महानंदा जो है गंगा की सायक नदी बनती है ठीक तो यह आपकी फिर से एक बार क्रम से देखते हैं पहली है आपकी राम गंगा राम गंगा के बाद गोमती गोमती के बाद गागरा गागरा के बाद गंडक गंडक के बाद कोशी कोशी के बाद महानंदा ठीक है गंगा नदीत अंत्र फिर से एक बार देख लिए पहले हम दाया टट देख रहे हैं बाया टट में नहीं तो फिर ये भी आ जाएगी ठीक है तो नंबर एक पहला क्यों सी है यदि आप क्रम से देखें कि पहले और दूसरा तो क्रम में देखेंगे तो पहले तो राम गंगा मिली ठीक है पहले नंबर पर राम गंगा हो गई दूसरे नं देखे सौन चलि आ रहे हैं नीचे से अमर लेकिन सौन काहां से मलती है भाइं टट मीलते हैं पहली है आपकी येमुना और दूसरी found दो न दियां आपको याद रखनी चाहिए ठीक इसके बाद आपकी मिलती है गंडगी अपी है ल blossom लेकिन हम पहले गोमती के बाद घागरा घागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी कोशी के बाद महाननदा ठिक फिर से एक बार देख लेते हैं राम गंगा राम गंगा के बाद गोमती गोमती के बाद घागरा घागरा के बाद गंडग गंडग के बाद कोशी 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 के बाद महा देखे यहां पे फरक्खा के पास जाके दो भागों में बढ़ जाती है इसकी एक ब्रांच हुगली के तौर पे नीजे चली जाती है हनिकी कोलकाता में पश्चिय मंगाल में ठीक गंगा ही हुगली बन जाती है और बाद में दूसरी ब्रांच извindky कहा निकल जाती है दूसरी जब यह फरक्षा में दो भागों में बढ़ती है हुगली और भागी रती के रूक में बढ़ जाती है थोड़ा से यात्रा इसकी भागी रती के तौर पे भी होती है इसकी कुल दूरी भी दी गई है उत्तर प्रदेश में 1000 किलो मीटर तक है ठीक है उत्तराखंड में 450 किलो मीटर सबसे पहले उत्तराखंड से यात्रा चालू होती फिर उत्तर प्रदेश में 1000 किलो मीटर फिर इसके बाद वे बिहार में प्रवेश करती है बिहार में जुह है ये 405 किलो मीटर उत्तर प्रदेश जब्र देश की इसके लंबाई नहीं दी गई है यह भारत भारत किसले सबसे लंबी नदी बोली जाती घंगा ठीक है कि समझ पार हो नहीं समझ पार हो बहुत आसान कुछ नहीं है फिर से एक बार देखते हैं दायट अट से मिलने वाली पहली नदी कौन सी है देखो सबसे पहले यहां से देखते हैं यहां सुरुवात से सबसे पहले ठीक है भागी रती में मिलती है कौन पिंडर ठीक है याद कर लो पीके ऐसे कड़ प्रयाग में मिलती है ठीक है पीके पिंडर का मिलती है कड़ प्रयाग में इसको याद कर लाइं टर्टी यह मिलने वाली यह नमबर एक की यमुना नमबर दो आपकी सो मध्या मधीये बहुत सारे नदियों का टंत्र एक भी बहुत सारी नदियां जो है बहती है तो यापकी है यमुना तो प्रियागराज में संगम में नहलाते हैं आपको तो वह क्या कहते हैं नहला है तो यह भाना पानी है यह दिनों में बांसून में तो थोड़ा बहुत जादा पानी हो गया जलिस्तर बढ़ने कांट से घाट चौड़ा हो जाता है लेकिन जादा बढ़ चौणा गाट यमुना का ही है तो यहां पर यमुना जो है आपका इसके साथ बहुत सारी सायक नदिया है पहली और प्रमुख सा बेतवा केन तंशा ठीक है यह है एक सिंध नदी भी यहीं पर मिलती है चंबल सिंध यहां पर स्थानी नदी है काली सिंध चंबल की सायक नदी है लेकिन यमुना की सायक नदी सिंध है चंबल सिंध बेतवा केन तंशा ठीक है तीन नदिया यह है इसके बाद यहां पर यहा पाए जाता है ऐसा नहीं है वो स्वंड रेखा नदी अलियक है वो दच्छन वारत में मिलती है स्वंड रेखा नदी है उसमें कहते हैं कि सोने के कुछ अंग पाए जाते कुछ अंस पाए जाते हैं बहुत से लोग यहां ढूरते मिलते हैं ठीक हैं कोई फायदा नहीं है तो यहां पे जो है आपका यह हो गई सोन नदी सोन नदी सोन नदी के बाद फिर यह आपकी यहां पर हुगली में बढ़ जाती है और यह ब्रांच इसकी निकल जाती है बांगलादेश पद्मा पद्मा इसका अंतिम नाम नहीं है फिर नाम बदले गी है फिर इसके बाद यहां से एक बराक नदी मड़ीपूर से एक बराक नदी चली आ रही होती है और यहां से एक ब्रंपुत नदी चली आ जाता है और दोनों का नाम पदमा हो जाता है जमुना पदमा दोनों मिलके पदमा बनती है लेकिन जब बराक आती है मड़ीपुर पहाड़ियों से तो बराक कहीं बराक या मेगना उसे बोलते हैं जब वो मिलती है बराक और मेगना पदमा से तो इनकी दोनों की ब्रांच मिलक करके आपर क्या कहलाती है मेघना तो मेघना जा करके कहां गिड़ती है बंगाल की खाड़ी पे ठीक है गंगा बंगाल की खाड़ी पे सीधे नाम से नहीं गिरती पहले तीन नाम बदल रही है कितने नाम उपर से बदलती चली आ ठीक है तो ये हो गई आपकी गंगा नदी की यात्रा ठीक तो और इसमें कुछ बताईए अभी आगे ब्रह्म पुत्रा देखेंगे फिर मिला देंगे इन दोनों को यह हो गया गंगा नदीत अंत्र गंगा के दाएं तरफ से मिलने वाली नदिया बाएं तरफ से मिलने वाली नदिया ठीक है आप जगे थोड़ा से याद कर सकते हैं गंगा देव प्रयाक से बनती है पहली चीज फिर इसके बाद कन्नौज में राम गंगा से मिलती है प्रयाग ठीक है चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट अगला है ब्रमपुत नदीतंत यह है अपका यह भी मांसरोवर जील के पास से ब्रमपुत्रा भी निकलती है ब्रमपुत्रा का भी उद्गम छेत्र मांसरोवर जील के पास से ही आंक्सी ग्लेशियर है वहां से यह निकलती है ठीक है सना具 नाम रहता है संग्पव वहां पर यह भी नार बदलती है तिबती नाम है संग्पव तो वहां से निकलती है और अवटांचल प्रदेश के पासी यह ही से नाम चा Crवर्व परवस्चा हिए अव्टांचल लोकल साहक नदियां जैसे के एक नदी ये है न्यांकि यूल नदी ये तिबट से आती है पालूंग सांग्पो ये नदी बिति बच्वत्त से आके प्रविश करती है थिक दो नदिया ये हैं लेकिन भारत में जो प्रमुख पहली नदी अब देखो इसका भी दाया और बायां टट से मिलने वाली प्रमुख नदी में दिबांग नदी ठीक है दूसरी है लोहित नदी ये प्रमुख नदी है लोहित में ही एक सायक नदी है लोहित के इसका नाम है बूरी दिहांग ठीक यहीं पर देखिए ये माजुली पासी घाट के पासी ये क्या है आपकी माजुली द द्यूप का निर्मार करती है इसका घाड चौड़ा हो जाता है और यहीं पर एक बीच में ड्यूप बनता है माजुली द्यूप ठीक अब यहीं पर देखे यह एक दिबांग नदी इसके बाएं टटसे मिलने वाली दिबांग और लोही दो प्रमुक नदी बाएं टटसे हैं बाकी और भी है धनसरी कापली ठीक है यहां से यह बराक अलग है इसको बाद में देखेंगे बराक मेगना के तौर पर आती है ठी इसके बाद यहां पर इसके दाइटट से मिलने वाई नदी दिहांग ठीक दूसरा है शुबन सिरी रंगा नदी जिया बरेली ठीक है तेजपुर का पिथु मारी मानस अशम में हैं ये प्रमुख नदी तिपकई संकोश ठीक है तीस्ता इधर से गंगा आती है पदमा के नाम से ठीक है तो आप दाइट अट से एक बार क्रम से देख लिए ये दाइट से दिहांग शुबन सिरी जिया बरेली पिथु मारी मानस तिपकई संकोश ठीक है इसके मिलने वाई नदी ठीक है सन्कोष तीस्था ठीक एक और एक यह तड़से गंगावी पद्मा से मिलती है चंदपूरु वालच्षेत्र हैं चंदपूर च चेत्र बियुNewन मिलती हैं यहीं पर मेघना आती है यहां से बराकने से बाय टट से लोहित लोहित उससे पहले दिबांग लोहित धन्सरी कापली ठीक है और फिर यह बराक नदी आपकी मड़ीपुर पहाड़ियों में सूर्मा घाटी से नीचे आती है और इसकी एक सायक नदी है भैरो नामकिस का बंगाल की ताड़ी में गिरती है तो यह हो गया आपका ब्रंपुत नदी तन्त और क्लियर कुछ नहीं है अँसान है थाटैके ये दोनों तीनो नदीतंत्र आपके प्रमुख प्रमुख हो गए अब बात करते हैं आपके कौन से नदीतंत्र हिमाले नदीतंत्र अभी हिमाले के बाद अब हम चलेंगे नेक्स्ट आपका यह दच्छन भारत का प्रमुख नदी तंत्र यह भी है ठीक दच्छन भारत की प्रमुख नदियां इनको एक बार देख लेते हैं ठीक इनको भी दो भागों में बाटेंगे पहला आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां और दूसरी आपकी जो है अरब सागर में गिरने वाली गिर दियां ठीक तो सबसे पहले अब यहां पर देखिए यह पदमा यह यहां पर जो यह पदमा नदी है या कह सकते हैं यह हुगली नदी है आपकी हुगली नदी आई थी न कहां पे आई थी गंगाही फरक्का से दो भागों में बटी थी हुगली में उसी की सहायक नदी है दामोदर बंगाल का सोग भी कही जाती है तो सबसे पहले नंबर पे कौन सी है दामोदर मंगाल की खाडी में गिरने वाली दूसरे नंबर प्रेश्वएं तीसे नंबर पहें महा नदी मों की इंद्रावती एंद्रावती Sauce नंद्रावती साहेक नदी घोदावुरी की अब चलिए है यहीं से यहीं से इसी जगह से निकलती महा कालेश्वर से तो निकलती है ना महा बलेश्वर उससे में बोल रहे तो महा बलेश्वर से कृष्णा निकलती है हां महा कालेश्वर जो आपका उजयन के पास से निकलती है उजयन नाशिक है या उजयन के पास से नाशिक से निकल निकलती आपकी गोदावरे नासिक के पास दृजेन जो है वो छिप्रा नदी की किनारे न हीудो Сब नदी अद्धिक अधिकल दुबे को ऐसी फसा रहे थे आप लोग ठीक है तो यहां से गोदावरी निकलती है गोदावरी आपकी जो है यहां पे जो है केजी बेशन है क्रिष्णा गोदावरी बेशन है इस छेट पर आप देखेंगे तो दोनों नदियां बड़ी मात्रा में गाद लाकर के लगातार य आपकी गोदावरी निकलती है यहां से महाबलेश्वर के पास से आपकी महाबलेश्वर से क्रिष्णा निकलती है महाबलेश्वर से क्रिष्णा निकलती है और ब्रम्वगिरी से कावेरी निकलती है ब्रम्वगिरी से कावेरी निकलती है तो यह तीनों नदियों को अलाग द Shrek जुइन के हुद्गम छेतर हैं गोदावरी में बहुत हरी सायक नदिया हैं इसकी पहले हैं इंद्रावती दूसरी बेन गंगा तीसरी नगा और नहीं समझ में आता है ठीक है कि दच्षड गंगा जो है आपकी गोदावरी है दच्षड भारत की गंगा कावेरी है कौन सा पता नहीं किसने कोश्चन बना दिया और फिर हम लोग इसे पढ़ते चले जा रहे हैं किस मतलब का कोश्चन है ना गोदावरी गोदावरी का है क्यों गंगा से कंपेर कर रहा है उसको फिर दो गंगा बना दी दच्षड की गंगा अलग दच्षड भारत की अलग तो दच्षड भारत अलग ठोड़ो ना यह तो मुझे आज तक समझी नहीं आया और इस पर बहुत कंप्यूजन भी रहता है लेकिन जो कुश्चन आपका दच्षड गंगा गोदावरी है डच्षड भारत की गंगा कहवेरी है यह थोड़ा से देयान रखना अप लोग bulbs है तो दोनों में अंतर यह है तो गोदावरी आपकी होगी ठीक है इसके बाद नेकस्ट आपकी कृषणा की क्रिषणा की साहिक नदी आपकी भीमा है तीक है इसके बाद तुंग भद्रा है, तुंगा और भद्रा दुनो नदिया मिलके, तो कृष्णा में भीमा और तुंग भद्रा दोस्ग परमुख साइक नदिया है इसके बाद यहाँ पे इस वाले चेतर को हम देख रहे थे इस वाले चेतर में नंबर एक में आप께서 थे दामोधन नदी स्वांड रेखा नदी फिर आपकी महा नदी उडीशा की प्रमुख नदी है महा नदी महा नदी के बाद है गोदावरी गोदावरी के बाद है क्रिश्णा क्रिश्णा के बाद है आपकी पलेरू नदी फिर आपकी पलेरू नदी पुलार लिखा हो है पलेरू है नदी कावेरी नदी और फिर वैगई तो एक बर ये क्रम पूरा देख लेते हैं नंबर एक दामोदर नंबर दो स्वाड रेखा नंबर तीन महा नदी नंबर चार आपका गोदावरी नदी नंबर 5 कृष्णा नदी फिर पलेरू नदी पलेरू नदी कावेरी नदी वैगई नदी एक और है ताम रिलिप्ति यहां पर एक छोटी सी नदी है ताम रिलिप्ति नदी यह टोटल प्रमुख जो है इधर की बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदिया है ठीक टोटल 6-7 नदिया है क्रम आपको क्रम से एक बार इनको याद रखना चाहिए ठीक है अब आगे बढ़ते हैं नदियों को देखना हो तो एक बार आप भारत दर्शन का ओव एपिशोर जरूर देखेगा आपको कम समय में ज्यादा ज्यादा आधे गंटे में मैंने उसको बता नदी है लूनी नदी वह विचारी आके ही रह जाती है ठीक है ठीक है लूनी नदी अंतास्तिली है इसके बाद एक नदी आपकी यह माही नदी दो बार करकरेखा को काटती है पहले इस बार जाती है जाते समय काटती है तो गुजरात की दो प्रमुख नदिया है एक माही है प्रमुख नदिया है यह इस शुरी बनाती है एल्टा नहीं बनाती है ठीक है और इसके बाद आपकी दूसरी प्रमुख नदी है जो सूरत सहर इसके किनारे है तापी नदी तो दो प्रमुख नदिया यह है अच्छे यह देखा या अरब सागर में जल गिराने वाली दो प्रमुख यही है बाकी तो सब ऐसी बना दी गए बाकी कोई इतना बड़ा तो बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली दो प्रमुख नदिया यह है लेकिन आगे अभी कुछ नदियों कोई बारे में अभी यहां पर और बता देता हूं जैसे कि पहली नदी आपकी यहां पर हैं दो नदिया है आपकी जो गोवा में जल गिराती है पहली है प्रौटीवी और जौरी नदी, इसके बार नेक्स्ट है आपकी करनाटक की दो नदिया है, पहली है आपकी सरावती, सरावती पे ही आपका भारत का सबसे हुचा जल प्रापात है, गोर सपॉचा जल प्रापात है, जोग जल प्रापात को लेकर कि भी विवाद है पहला इसे रहे डिए ४मुड़ी के लिए तो दोनों को अला कि वैसे देखा जा वैब लंबाई नापेंगे इसकी सबसे ज़्यादा है ठीक है और वैसे गुर्षप्पा किया तो इंटरनेट विकिपीडिया कुछ भी कोलेंगे तो गुर्षप्पा ही आएगा जोग प्रपाती आएगा ठीक है और कई जगह पर यह भी मुरग बना देते हैं कि कुंचिकल है ठीक है आयोग बता दिये आयोग म लोग लिख देते हैं तो सही नहीं हो तो दो नदियां गोवा की है मांडवी और जुवारी यहां की दो नदियां पहली है सारावती नदी और दूसरी है दूसरी कौन सी है गंगा वेली ठीक है दो नदिया आपकी करनाटक की है गंगा वेली तीसरी नदी यहां पर केरल में पेरियार और एक और है भरत पूजा ठीक है तो ये तीन चार नदियां है क्रम से आतकर लेना पहला मांडवी जुवारी सरावती गंगावेली पेरियार और भरत पूजा ठीक ऊपर आपकी थी माही उससे पहले साबर्वती माही नरबदा तापती तापती के बाद यहां पर मा प्रमुक्न जुन है यह आरब सागर में जलगी राती है यह गई आपकी बंगाल खारी में जलगी आने वाली इधर हो गई आपकी ठीक यह क्लियर मामला तो नदी तंत्र में आपका लगबल लबह जितना नदियों से जुड़ा हुआ था यह हो गया आपका अब बात करते हैं की प्रमुख जी लो के बारे में कि है क्या हुआ नसा चड़ रहा है अभी जारे टाइमी का वह अभी कितना हुआ हमारा दो घंटे हुए अरे वैज अरे दो हुए अरे 1 तीन हो गया जली भारत की प्रमुख जी ले तो नदीयों में लिखो जल में जल के अंतरगत आपका एक तो क्या हुआ नहीं आप इसे पूछ रहो ठीक है ना सब बढ़िया रहना चाहिए को दिकत नहीं होनी चाहिए खतम करना तो खतम ही करके उठेंगे ध्यान रखेगा जो उठ गया उसको बिद्य कसम है बहुत विद्य कसम खाया है किसी की साथ मेडिकल एमर्जंसी नहीं रुकनी चाहिए ठीक है जानते न प्राकतिक पीड़ा वह जदी प्रसर करने लग जा उठके निकल जाईएगा चली अगला चलते हैं नहीं पताचला जोग्रोफी की चक्कर में बाई लोजी खराब हो गया वह नहीं करवड़कर चीड़ी ठीकर तो एक-एक करके देखेंगे पहले हम जबू कास्मीर की जीले देखेंगे यह सारी जबू की जीले हैं और लगदात की जीली हैं जो चाइना को लेकर इसमें विवाद भी है तो सबसे पहले बुलर जील के बारे में एक चोटा सा आपक जागर के तौर हो जाते हैं तो जील क्या है यह आपकी छोटी जलराशियां है दो तरीके की जीले हो सकती है कर recycled और प्राक्तिक जील का से बनती है जब हम मौ हम बहुत देसी परियोजस् हम रोक देते हैं तो फिर पूरा मार्ग आपका जील में कर्वर्ट हो जाता है वहां पर जल इकठा होने लग जाता है जैसे कि टीरी गड़वाल डैम पे जब मैंने देखा तो वहां पर पांच शे किलो मीटर के एरिया पर जल इकठा हो चुका ठीक है और जब भी किसी भी दि टूटा तो समझें यहां पर क्लास नहीं चल रही होगी जल भरा होगा इतना ज्यादा पानी बरा हुआ है लेकिन साइद ऐसा नहों कहते हैं कि रूड़की तक आते ते रूड़की तक तो आजाएगा रूड़की बात तक इतना है कि चला जाए तो ज्यादा बढ़िया तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट यहां पर आपका है तो यहां की सबसे प्रमुक जील है बुलर जील भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी जील और खारे पानी की सबसे बड़ी जील कहां पहुंच रहे हैं चिलका जील ठीक है बारत की चिलका जील ठीक है तो यह दो जीले पहले तो याद कर लो सबसे मीठे पानी की जील बुलर जील और चिलका जील आपकी ठिक खारे इपानी की आगे बढ़ते हैं डल जील यह बी आपकी जम्बु का समेर की है सेसनाग जील और जन्सर जील जैस चार जीले और हैं यांपे यहां पे एक जील प्योंग जोग जील यह आपकी लड़ाक की है भारत चाइना में भी काफी हिस्सा इसका जो आसकाई चिन वाला हिस्सा है वहीं से जो है पेट्रोलिंग और उसी में दिक्कत होती है इसके वाद जितने ताल तलया हैं सारी हिमाचल प्रदेश में सूरस ताल चंद्र ताल ठीक ह यहां पर कुछ कंफ्यूजन भी है कुछ ताल उत्तराखंड के पास भी है नैनी ताल जैसे नैनी ताल आपका उत्तराखंड के पास है भीम ताल साथ ताल यह सारे उत्तराखंड के हैं तो ताल आपको ध्यान रखना है सूरज ताल चंद्र ताल सूरज और चंद्रमा आपक ऐसे नाको जील एक है खज्जी यार जील ये चार जीले आपकी हिमाचर प्रदेश की हैं उत्त्राकंड में है साथ दाल भीम ताल रूपकंड जील नैनी ताल और बीटाल वह केता है तो तो पांच जीले यहां पर साथ लिटाल रूपकंड और नाव कुछ है ठीक है इसके बाद यहां पर आते हैं हम लोग इस वाले पंजाब वाले हिस्से पर तो पहला आपका यहां पर हरी के जील हरी के बैराज पर बनी है सूरच कुंड आपका सूरच कुंड जील सूरच कुंड कहां पड़ता है हरियाना में हरी के आपका पंजाब में सूर सारी पानी की जील है लूनर कड़ जील पंच भद्रा जील धेबर जील रास समंद जील ठीक है तुदि यह सारी जीले में रामगरताल है ठीक है यहां पर आपकी लोकटक जील फेमस जीले आपकी यह मड़ीपूर में मड़ीपूर पर लोकटक जील पर ही क्या है एक आपका तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान है केबुल लाम जाओ ठीक है तो यह आपका लोकटक जील हो गया मड़ीपूर के ज के बाद यूपी का किसम हाँ आते हैं आते रुक जाए मैं पालक से पूरी 42 लिष्ट बता कर जाऊंगा आपको समसे के बेंबा नुटु जील फिर्मनाथ जील बीरन पूजा कंडे बीमनाथ तनुटु बीरन संथांकुट्टा जील तrauen अश्ता मुड़ी जील यह सारी कि के ड monitoring फिर इसको टमिलनाड गांते हैं काली वेली जील व्राम्मल जील चेम्बा वक्कल जील या आपकी केरल की जील है पुलिकट जील यह ने बहुत इंपरटेंट है क्योंकि यहां पर क्योंस है किसके ardi listser के अंदर कि 3321 1 पर किसका Judaism ए Quindi यहां पर प्रच्छे-पड के इंदर ठीक है पुलिकट जील के अंदर ही सतीज़ दमनंतर ही कुलूरू जील इसके बाद आपका उसमान सागर जील हिमायस सागर जील चिलका जील आपने देख लिया लोक्तक जील आपने देख लिया में में जील यह ओगी अब बात करते आद्रभूमी छेत्रों में कुछ जीले आद्रभूमी इस्थल जो हमारे भारत में अभी इस बार जो है कुछ प्रमुक आद्रभूमी इस्थल घोसित किये गये हैं ठीक है 42 के 42 एक बार मैं आपको बता देता हूं अभी लेटेस्ट हैं तो साइदीन से प्रस्ण भी पूछे जाएंगे आपके कि यह है कि भारत के 42 रामसर स्थल बेट लेंड मतलब समझ रहें न आद्रभूमी छेत्र हैं दो फरवरी 1971 को इरान के रामसर छेत्र में जो छेत्र जो दलदली छेत्र हैं जहां पर जल भराव बना रहता है ऐसे छेत्रों में जैवित्ता सनक्षन को लेकर एक सम्मेलन किया गया और उस सम्मेलन के साथ 20 सुभर के प्रमुख जो आद्रभूमी छेत्र हैं उनका सनक्षन किया राता है तो रामसर इरान पर इस्तित है उसी के तहट यह जो है टोटल 42 इस्थल हो चुके हैं कौन-कौन से एक बार देख लीजेगा कोलोरु जील जो पौंग बांग झीहमाचल प्रदेश में नेक्स्ट आपका है यह आपका चिलका जील ओडिशा हरीके जील पंजाब कांजली जील पंजाब रोपर जील पंजाब सांबर जील राजिस्थान केवला देव राश्टी उद्यान राजिस्थान पॉइंट कैल मेरे वन जी और पच्छी अभी रंड आपके तमिलनाडू पूर्परी गंगा नदी या ब्रजघाट से नरौन थेखाओ ये आपका जो उपरी गंगा नदी यहां पे आप देखेंगे मुरादनगर से है ना मुराद नगर में आप देखे एक नहर आई हुई है पर गंगा कैनाल हां आपके गाऊं से है और यह पूरी नरावरा तक गई हुए बुलंद सहर तक तीसको भी जो है किसमें रखा गया पूरा का पूरा यह भी आपका रामसर जलसंदी के अंतरगत पूर्भी कलकत्यानी कृति में यह वैसे नहीं है पूर्भी कलकत्या वेटलेंड पश्चिमंगाल सुन्दरवन डेल्टा पश्चिमंगाल अब इस वर्स जो सामिल किये गए हैं पहले दस छेत्र फिलेटेश दो 2800 नंबर में नंदूर मदमदेशों नासिक मद महाराश्ट्र केशोपूर मियानी कम्मूनिटी डिजर पंजाब व्यास सनरक्षन डिजर्व छेत्रकु पंजाब नागल वन जीव अभेरंड रूप नगर पंजाब यानि पंजाब से कितने हो गए आपके तीन फिर सांडी पक्षी अभेरंड हर्दोई उत्तर प्रदेश ठीक है फिर समस पूर पक्षी अभेरंड रायबरेली उत्तर प्रदेश इसके बार नेक्स्ट है आपका नमाब गंज पक्षी अभेरंड उन्नाव उत्तर प्रदेश समनपूर पक्षी अभेरंड मैनपुरी उत्तर प्रदेश से कितने हो गए ठीक नेक्स्ट आपका पार्वती अर्गा पक तो आप कितने हो गए तो कर लेक यह लद्दाक में तो टोटल यह संख्या टोटल 42 हो चुके लेटेस्ट डेटा 42 का है अभी यह 2020 में यह पूरा कपूर अक्टूबर में 16 अक्टूबर के असपस अब डेट हुआ था ठीक यह चीज मैंने मास्टर वीडियो में भी बताई थी यहां पर भी देख लो चलिए आगे बढ़ते हैं लोग तो यह हो गई आपकी प्रमुक सारी जीले हो गई इसी साब से कोई बची हाँ भारत की सबसे उंची जील यह आपकी है चो ल्यामू जील यह सबसे उंचाई पर अवस्तित है यह भी देख लो ठीक है एक आपकी प्रमूजील सिंकिम की है खेचियो पलारी जील यह भी सिंकिम में है बाकिया आपकी सारी ठीक है लगबलवक सारी हो गई हमारी ठीक यह हो गया जीलों से जुड़ा हुआ हो मुद्दा अगला जलपरपात अजो प्रमुग जल पर पर बनाए गया है जलपरस समझ रहे हैं सबसे पहले करते हैं गुर्षपपा में फ्सारावती नदी नदी बना हुआ इसी की जस्ट बगल बराही नदी बना हुआ कुछिकड töल प्रपाद तो यह इसको छाट में धूतार कपिलधार जलप्रपाद पुनासा जलप्रपाद यह strongest तिक है इसके बाद आपका burst यह आपका नुहास बंगी ठीन, ये भी कई बार पूचा जाता है, यह आपका ब्रंपूत में बना हुआ है, नुहास बंगी ठीन, ठीके ब्रंपूत नदी पर हैं, इसके बाद आपका वांता वांग लू नदी पर बना हुआ है वांता वांग जल्प्रपाथ बाकी आपके कोई प्रमुख नहीं है इतना ज्यादा चंबल पर है चचाई जल्प्रपाथ ठीक है यहीं पर है बनास नदी पर बना हुआ है चूलिया जल्प्रपाथ ठीक है तो प्रमुख यही दो ही जो रांडा है हुंडरू है तो आप देख लिए जगा प्रमुक यही है और सबसे उचा यही है सबसे उचा यही है सही ऑप्षन ही होता है लेकिन एक बार ध्यान रखेगा जहाँ पुंचीकल और जोग आ जाए वहां पर पुंचीकल ही मारना है ठीक है थोड़ा लेंग्वेज समझना है लेंग्वेज क्या दे रहा है लेंग्वेज जैसा पूछ रहा है कि सबसे उचाई से गिरने वाला जल प्रपात क्या है यदि यह लेंग्वेज दिया है तो जोग होगा यह सबसे उचा जल प्रपात क्या है तो कुंचीकल होगा दोन खीक है कहां कहां पर कौन कौन से दूइप है सबसे पहले यह है गंगा सागर दूप ठीक है पुगली नदी के मुहाने पर यह यहाँ पर एक दूप है न्यू मोर दूप इस दूप के साथ बिवाद भी रहता है दरशाल उनिस सफत्र से पहले द्यूप था नहीं ठीक है खत्तर के बाद देश बना ये भी प्रकट रखत हो गया तो बंगलादेश कहता है कि मेरा भारत कहता है मेरा ठीक है तो यह देश के यह द्यूप भी समय के साथ जो कैinals को नुद्ट से हैं आपका डियाइडिक्र का नाम बदल गया इसका नाम डाक्टर ।ड। इप जब्दुलकलाम के नाम से कर दिया गया और यहीं दूप से ही चान्दीपूर में है यहीं से आप का डि आ और अंतरिक्ष केंद्र रहे हैं ठीक है एक होप द्यूप है आपका यहां पर इसके बाद देखो यह क्या है इस्यू समुद्रम द्यूप यह दरसल कावेरी खुद द्यूप बनाती है कई जब कावेरी ऐसे बहते बहते दो भागों में बंड जाती है और बीच में द्यूप यह स्तिती बन जाती है तो कवेरी में भी दो द्यूप है एक है स्री रंग पटनम द्यूप है एक स्चू समुद्रम द्यूप है दोनों द्यूपों को कवेरी बनाती है ठीक है ब्रहम पूत्रा जैसे माजुली द्यूप बनाता है वैसे ही यहां पर यह द्यूप है इसके ब प्रख्चहित किया गया था ओंड़ी में अपको पता नोम ये प्मन जण क्पे बारे में आपको पता है वी κलीनारु ₹ ये पूरे नहीं है कुछ लीकी कि फिर और उसको देख लेए इधर भी बहुत सारे दियूप मोरा द्यूप, नोरा द्यूप, बेट द्यूप, बेला द्यूप, पाचम द्यूप, करकर द्यूप, यह द्यूप खुदी है, ठीक है, आलिया बेट द्यूप, यहाँ पे आलिया बेट है, अलिफेंटा द्यूप है, अलिफेंटा की गुफाएं दिया, आप जाओगे न, तो के लावा और भी ऐसे मां पिंटू-पिंटू-द्यूप है इनको क्यों देखें आप ठीक है में में द्यूपी अलिवाबेट सालसर ड्यूप ड्यूप एलिफैंटा द्यूप बस यह इसके बाद दो प्रमुप द्यूप है हमारे अंडमान निकोबार द्यूप समूँ और यहां पर आपका देखें इसमें मुख तौर पर आप देखें तो चार प्रमुप द्यूप है यहां पर पहला आपका उत्तरी अंडमान है दूसरा आपका मध्य अंडमान है तीसरा आपका दच्छडी अंडमान है तो अंडमान के ही तीन द्यूप है आपके ठीक है और चौ प्रमुख द्यूप आपको देखेंगे वैसे टोटल 238 के आसपास द्यूप है इसमें अकेले ठीक है लेकिन जो प्रमुख द्यूप है अंडमान के चार है निकोबार अलग है निकोबार के पास इसके पास तीन द्यूप है निकोबार में भी तीन द्यूप है बड़े- तो इसमें तीन हे ऊपर चार दस डिग्री चैनल दोनों को क्या करता है अलक करता है फिर इंटू पिंटू द्यू बहुत सारे हैं यहां जाने लाइट भी बहूं को सिल के नहीं लोग पिलेगे बहुत सारे टियू وب ठत्म हो गए यहीं कहान यहां पर पर्रमुख द्यूप है रुट्लτέंड द्यूप है हव लॉग द्यूप जो ऑक्रमुख दोर्भy यह शक्रिय जो अलंक क obey इनका इसके बास साुंड डूप, स्मिथ डूप, इंटर्व्यू डूप, ठीक है, सेंटिनल डूप, दच्छडी सेंटिनल डूप, ठीक है, डंकन पास जो है, वो लिटिल अंडमान को दच्छडी अंडमान से अलग करता है, यहाँ पर एक जलसंदी है, डंकन पास के नाम से जो की दच्छडी अंडमा का हिस्सा नहीं है आए हैं आप देखेगा एक दो आपको कुश्चन ऐसे मिलेंगे तो आपको इसको भी बारीकी से देखना पड़ेगा ठीक है तार मुगली द्यूप तो यह आपके हैं अंडमान के हिस्से अब निकोबार के देख लेते हैं एक बार जो इनकी राजधानी है पहले यह भी पूछ लेता कि राधधानी किस द्यूप में आवस्तित है तो राधधानी किस द्यूप में इसकी किस में हैं दच्छडी अंडमान में यह दियान रखना अंडमान निकोबार द्यूप समूँ की राधधानी दच्छडी अंडमान में आपका gate निकोबार में ठीक है इसके बगल में यहीं पर Campbell Way की घाड़ी खाड़ी है इसके बाद यहाँ पर price channel है price channel जो है यहाँ पर आपका car निकोबार छोबरा द्यूप यहीं पर कुमारता द्यूप अबुल आफ में द्यूप इसके बाद ननकौरी द्यूप ठीक है catchal द्यूप यहीं पर catchal द्यूप और little निकोबार द्यूप के बीच में एक channel है जिसका नाम है sombrero channel ठीक है इसके बाद little निकोबार द्यूप समूँ और great निकोबार द्यूप के बीच में है price channel तो दो जल संदिया है दोनों जल संदिया आपको पतने हैं 10 डिगरी तो आपकी कहां पर हैं अंडमान को निकोबार के लिए 10 डिगरी लेकिन आप देखेंगे sombrero channel जो है आपका यह किससे किससे प्रतक कर रहा है आपका किससे किससे प्रतक कर रहा है catchal द्यूप को बहुत सारे द्यूप है यह लेकिन सारे प्रवाल द्यूप है प्रवालों पे बने हुए द्यूप है ठीक है प्रवाल एक तरीके का जीव होता है जो मुंगा चट्टानों पे अपना जीवन कैल्सियम कार्बोनेट के खोल पे रहता है और जब यह जीव खतम हो जाता है तो कै इसकी राध्धानी है अमीनी द्यूप समूँ ठीक है इसके बाद इसमें आपका जो है नाइन डिग्री या मिनिकाय द्यूप ठीक नाइन डिग्री चैनल जो है मिनिकाय द्यूप को इससे अलग करता है लक्ष द्यूप समूँ से बाकी और यहां पर कौन से हैं एक पढ़ा आफ तर दि इसको सबसे बड़ा ट्यूप है इस पर दिखाए नहीं गया यहीं पर इसका and drop ठीक है वाकि और है छोटे छोटे दियूप यह देख लिजेक यह एंडूरेट्ट- दियूप गाफ करेंगा इंडूर त्यूप इसका सबसे बड़ा दियूप है जो ठीक है वाकि मिनी काय भी एंड रोट से बड़ा फिर मिनी काय है मिनी काय अलग है और मिनी काय और इस से अलग होते हैं दोनों आठ डिगरी चैनल से मिनी काय से वो अलग होता है यह आपके हो गया पूरे हमने कितना कुछ कर लिया अभी तक में देखो राजनितिक मांचित देख लिया, फिजिकल मांचित देख लिया, परवत देख लिये, नदिये देख लिये, जीलें देख लिये जीलों के बाद जो है दर्रे देख लिए परवसिखर देख लिए और द्यूब देख लिए और पठारोगरा देख लिए मैदान देख लिए अभी टटीय मैदान देख लेते हैं कि अब नेक्स्ट है ठालों के नाम अलग-अलग है हर्यएक इससे भी प्रश्चिन है को सब से पहला आपका나ट करता यह का रचट ट यह केरल वाला एक जटना द飯 ऐसे टाटिये मैदान नदियों के द्वारा जो अप मेर्डान में परिवर्टित हो जाते हैं एक मेदार तो इस वाले टट का नाम दिया है काठिया वाल टट, गादी जी यही से थे, इसके बाद ये पूरा टट, जो गोवा वाला टट है, ठीक है, दमन से ले करके, गोवा तक जो टट है, दमन से ले के गोवा तक के टट का नाम क्या है, कॉंकार टट, इसका नाम देते हैं कॉंकार टट ये टट है पूरा इस टट का नाम है कोंका टट ठीक है इसके बाद आपका गोवा से लेकर के मंगलोर तक का जो टट है गोवा से लेकर मंगलोर टट का यहां तक का टट इसका नाम है कन्ना टट या कनारा टट भी बोलते हैं या कन्ना टट बोलते हैं फिर से ध्यान से है कन्ना टट और मंगलोर से लेकर कन्या कुमारी टट के तक के टट का नाम क्या है माला बाल टट ठीक इनके सबके अलग-अलग इस्थाने ध्यान रखे इनको याल रखेगा इसके बाद कन्या कुमारी से ले करके कन्या कुमारी से ले करके क्रस्णा नदी का डेल्टा कहा है क्रस्णा नदी उत्री सरकार पुलिकट जील तो क्या माप करेगा यह है आपका आंद्र प्रदेश तो यह आपका पूरा का पूरा हिस्सा जितना भी है आपका यह यहां तक का ठीक है यह पूरा आपका कोरो मं औरोम अंडलते। ठीक है इसके बाद नेक्स्ट आपका है पुलिकट जील से ले करके महा नदी का यह देल्टा यह अ महा नदी का। देल्टा है ना यह पूरा पदमा गंगा कहीं यहां तक को बोलते उथकल टट तो पहले टटों के इनके नाम फिर से एक बार देख लेते हैं नमबर एक काठियावार टट लेकर दमन तक को काठियावार टट कहते हैं दमन से लेकर के गोवा तक के टट को कॉंकर टट कहते हैं इसके बाद कॉंकर टट से गोवा के टट से मंगलोर टट के टट को क्या बोलते हैं कना टट या कनारा टट मंगलोर से लेकर कन्या कुमारी तक के टट को क्या बोलते हैं माला बार टट माला बार टट से लेकर के कोरो मं यानि पूर्वी घाट के टट को कोरो मंदल टट पश्मी घाट में माला बार है पश्मी घाट में माला बार पूर्वी घाट में कोरो मंदल ठीक है पुलिकट जील से लेकर महान अधी के डेल्टा तक क्या है उत्री सरकार है ना महान अधी के डेल्टा से लेके गंगान अधी क डेलटा तक कौन सा टठ है वुद्धकल टठ गो कि इसमें सिंपल सा कुछ है नहीं है याद कर लिज़ेगे इसको कुछ है नहीं है बहुत असान ठीक है अब भारत के राष्टी उद्यान नहीं पढ़ाओंगे देखो यहां पर क्यों राष्टी उद्यान के लिए पर्यावरण का विश्यवस्तु है वहां लग पढ़ेंगे यहां पढ़ने लग जाएंगे बरबाद हो जाएंगे क्यों आप लोग अभी ध्यान रखना है क्योंकि पता चला कि राष्टी उद्यान की संक्य कितनी है टोटल इस समय वर्तमान में 104 राष्टी उद्यान है ठीक है लेटेस्ट आपका सायद अधा अधाश्य प्रदेश का था औरंग औरंग था टोटल 104 है पहला नाम था पहला है जिम कार्वेट नेशनल पार्क तो जिम कार्वेट वाला एक मेरा भारत दर्सन देख सकते हो आप लोग वहां पर मैंने सारे राष्टी उद्ध्यान पढ़ा है ठीक है और यदि देखना हो तो देख लेते हैं जाए टाइम नहीं लएगा देखना है नहीं देखना है बहु ठीक है पचास बाग रिजर्व है टोटल अभी भारत में ठीक है तो यह भी आपको यहां पर देखना ठीक नहीं आप वहीं पर देखेगा वहां पर मैंने बताया है बारत दर्शन पर जया मिदर अलक्षी छेत्र अभी लेटिस्ट पन्ना है अठारा है टोटल इनकी संक्या ठीक है यह भी पढ़ना जरूरी नहीं है टोटल संक्या पन्ना बनाया अठारवा आपका मध्य प्रदेश का ठीक लेटिस्ट बाकी देखना हो तो अठारा ही है देख लेते हैं दो मिनट लएगा इसको देखने में ठीक है सबसे पहले आपका है जंबू कास्मीर में नहीं ह यह हिमाचल प्रदेश में इसका नाम है कोल्ड इजर्ट सीत मरुस्त color ठीक है कोल्ड इजर्ट आपका इसके बाद नंदा देवी ठीक इसके बाद उत्त्राखंड में है पंजाब में कोई नहीं है तीसरा आपका नेक्स्ट महराष्ट में कोई नहीं है महराष्ट में कोई नहीं है गोवा में कोई नहीं है करनाटक में ये है आपका नीलगिरी ठीक है करनाटक तमिलनाडु दोनों के बॉडर में तीनों पे आता है ये नीलगिरी जो है न काफी विस्तारित है करνाटक तमिलनाड और केरल तीनों पे आया अगस्तया मलाई ठीक अगस्तया मलाई केरल नीलगीरी के बारे में इतना जान लीज़े नीलगीरी पहला था था पहला जयमणल रक्ष्य छेतर यही था ठीक है ये मचंणल की खाड़ी है ठीक है इसके बाद जैव मंदाला रक्षी छेत्र क्या होते हैं सब चीजे पर्रेवन की क्लास में खुब अच्छे से बताए गया है कि बफर जोन क्या है, संकर्मर जोन क्या है सब राश्टी उद्ध्यान, मैंने सारा पढ़ाय था सब्सक्राइब आगार समुदाय आगार जैव मंदाला रक्षी छेत्र सारी चीजे वहां पर पढ़ा था हमने ठीक है इसके बाद आपका सेशा चलम यह आपका अंद्र प्रदेश में है अचना कमार अमरकंटक यह आपका छत्तिस गड़ में है उडिशा में सिपली पाल है इसके बाद आपका सुंदर्वन जो है आपका पश्रिम मंगाल में है लेटेस्ट यह आपका यह तो मदप्रदेश के होई गए उत्तर प्रदेश के पास एक भी जैव मंड़ अच्छी छेत्र नहीं है यह कौन करता है जोमड़ अच्छी छेत्र यूनेस्को के द्वारा मानो और जोमड़ के बीच में अंतरसंबंद इस्तापित करने के उद्देश से यह बनाए गये है इसके बाद नो करेक है आपका नो करेक आपका कहां पर है मेघाले में अश्म यह मानस प्रदेश में रापका पंणा है यह अभी लेटेस्ट ही भना है ठीक है रामसर बताई दिया मैंने आपको पूरा ठीक है रामसर हमने देखी लिया अभी अब यह आपकी प्रमुख जितने भी हमारी बांध परियोजना है बांध परियोजना है ठीक है बहुत देशी परियोजना है बनाई किस लिए जाती है इनका उद्देश से दो तीन होते एक उद्देश से नहीं बनाया जाती मल्टी परपस प्रोजेक्ट है पहला उद्देश इनका होता है बाड़ प्रबंधन का किसी छेत्र में यदि बाड़ बहुत तीब्रता से आ रही तो उस छेत्र के जल को रोकने के लिए ये बना जाते हैं अब उसको रोकने के लिए यह उज्जा बना सकते हैं तो हमारे जल विदूत उत्पादन में काम आता है दूसरा वहां पर हम मतस्य पालन का काम कर सकते हैं ठीक है मतस्य पालन का काम कर सकते हैं तीसरा पर्टेयन का काम कर सकते हैं पर्टेयन यानि आर्थिक गद्विधी विक्सित कर सकते हैं चौथा वह प्रबंधन तो है रही है इसके अलाभे यहाँ पे नए प्रकार कहीं को सिस्टम डिबलप किया जा सकता है how क्या बूल 내용 कर रहें कुछ और भी हैं जैना हा जैना गी मिक टींप तो कहीं सारी चीजों को ले कर किया कुछ नहीं जाता नदियां हैं मानलों दो नदियां हैं इनका पानी जो है यहीं पर रोक दिया गया और कुछ ऐसी परिश्थितियां उन्चे कि जल को नीचे हम बांद के थू गिराते हैं टर्बाइन चलता जल बिदूत पादन होता है ठीक है तो यहां पर हर जगे पर हर नदियों पर हमने यह پर योजना बना रखी ऑफ गया ज कोछ प्रमुक फडियोजना में जो है सतलज नदी पे सतलज नदी पे आपकी कौन सी परियोजना बनी है सतलज पे भाक्रा नागल परियोजना आपकी सतलज पे बनी होई प्रमुक परियोजना है ठिक इसके बाद यहां पर आपकी दामोदर नदी पे दामोदर नदी परियोजना बनी होई है सोन नदी पे सोन नदी परियोजना है सोन नदी पे सोन परियोजना है और इसी की सहायक नदी है रिहंद तो रिहंद पे ही रिहंद बांध बनाए गया जो उत्तर प्रदेश पे आपका है न यह वाला हिस्टा जो आपका पढ़ता है उत्तर प्रदेश मद्ध्रद पूरा का पूरा आपका रीवां के पास ही है सिंग्रैनी सिंग्रैनी प्लांट लगा हुआ है सिंग्रैनी जो है आपका हाँ यहां पे ठीक है तो रिहंद परियोजना हो गई आपकी इसके बाद कोसी नदी पर कोसी परियोजने सारे जल विद्दुत परियोजने हर एक नदी प्रॉपर बनाई गये हैं भागी रती और भिलांगना के संगंपे धरी घड़वाल भारत का सबसे उरचा बुन इसा है ये आपको ध्यान रखना है सबसे उर्चा बंद आपका धिरी घरवाल बांध है इसके बाद आपकी नेक्स्ट जैसे की जेलम है तो जेलम नदी पे ही तीन बड़ी परियोजना है आपकी ठीक है पहला है आपकी यहां पर दुलहस्ती परियोजना आपके जेलम की है एक बार चेक करिए नेट पर चेक करिए दुलहस्ती परियोजना आपकी साथ जेल एसी पर विवाद था ठीक है तीन परियोजना ये हैं चिनाप पर बनी हुई दो परियोजना हैं पहला है बगली हर परियोजना और दूसरी है सलाल परियोजना मैं अपको पता होने चाहिए कहां पर कौन सी परियोजना है इसके बाद लूनी नदी पर भी एक परियोजना बना लो ये हुए हैं राना प्रताप सागर गांधी सागर और हुए है इस पहला प्रताप सागर गौधी ज мног को मुझा ने नो नहीं नो यहां पर आपका भाख्छा नागल के पीछ बनी विया चलो याद के तो भी बताओंगा थिक्र इसके यहां पे बाकी particular आपकी माता तीला पर्योजना है यह आपकी बेत्वा नदी पर बनी वए माता तीला पर्योजना ठीक है और बाकी पंच इसका पता कि आपने दुलहस्ती किसपे चिनाप पर पर जहेलम पर देख लो ठीक है नेट पर सर्च कर लो particular वाकि मेरे खैल से जहां चिनाब पर हैं तो दुलहस्ती परियोजने यहाँ पर गलत है चिनाब नदी पर है दुलहस्ती परियोजने आपकी चनाप पर है कई बार पूछी गई परियोजना तो यह ध्यान रखिए गा कि ऑचे नभ नजी इसके बाद आपकी और पर्टिकुलर हैं तो बहूत jsem ये कृष्णा नदी पे नागारजुन सागर रहा है स्रीशी पर्योजना है निजाण सागर पर्योजनाय कोई ना पर्योजना है पूंचब बात पर्योजना है ठीक है तो यह पर्टिकुलर आप एक बार इनकी लिष्ट देख देजिएगा इसको यहीं तक रखते हैं कि अधिक तो यह आपके सारे प्रमुख हाँ एक यह पोस्ता है यह कोश्चन जो पर्टिकुलर पोस्ता है स्यू समुद्रम पर्योजना तो स्यू समुद्रम पर्योजना आपकी कावेरी नदी पर बनी हुई है सिव समुद्रम आपका कावेरी नदी पे बनी हुई है महा नदी पे हीरा कुंड परियोजना है ना इसके बाद मचकुंड परियोजना आपकी यह आपकी बनी हुई है इंद्रावती नदी पर मचकुंड परियोजना है निजाम सागर यह सब गोदावरी नदी की परियोजना ह भीमा परियोजना भीमा नदी पे बनी हुई है तो आम तोर पे जहां पर नदियों का संगम है वहां पर ये पर्टिकुलर परियोजना पर्टिकुलर नदी के नाम पे बनी हुई है ठीक है तो कुछ तो आप पहुंच लेंगे अब परियार नदी पे दो परियोजना है परिया पर रह रहे हैं और लेड़ी जब इतने बड़े स्तर का चार-पांच किलोमेटर के दाइरे में जल भरा होगा तो वहां पर लोगों को जाना पड़ेगा छोड़के टीरी गड़वाल पर बड़ा बिवाद रहा लोग अभी लोगों को रख दिया गया है आप भी तो नहीं वह यहां पर जो यहां पर बहुत साई जटल पूरे यहां ऐसे धाब छक्तम हो गये तो यहां पर दिए-खिझात के तो यहां gi जी घोशनाइन के किस्तित हो गजगे कहाई जब बहुत सारी पर फोक्रूर्टिया नर पर से उच्प मूर्ति है फिर यह इसी पर नर्वदा पर तीन प्रमुक परियोजना हैं आपकी एक है इंद्रा सागर परियोजना तवा परियोजना उंकारेश्वर परियोजना और सरदाद परीयोजना महा नधी पर आपकी हीराकुण्ट पर्योजना दामोदर नधी पर पंचेट बांद यहां पर ione AP measure अट-स नव पर्योजना से मिलक बने वई हैं । फिकि कि बंगाल में भारी तभाही पर्योजना लाती थी अब लेकिन ठीक है जब से बन गई है तो यह पर्टिकुलर आपकी परियोजना है लगबल लवक सारी है बाराक में दी पर बनी हुए आपकी तिपाई मुख परियोजना ठीक चली बाकी एक बार यह आप वो देख लेंगे तेहरी गड़वाल वाला तो वहां पर मैंने सारी बताई हैं एक प्राक्तिक तौर पर होना चाहिए सारा हो गया लगबल लगबल हो गया अब यहां पर कुछ पॉइंटे दी बसते हैं तो यह बार मैं देख लेता हूं कि बताईए बाकिए आप लोग भी यह दी कुछ प्राक्तिक पर छूटा हो तो हां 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 मिट्टी पर आते मि टेंशन मतलेजिए प्राक्तिक बनस्पतियां सारी साभी सभी पर आते हैं कि अगा कि अगा कि अगा कि अगा कि हुँ भारत के प्रमुक हिमनत हिमनत नहीं देखे हैं है ना तो भारत के सबसे बड़ा हिमनत कौन सा है यह द्यान रखेगा क्योंकि कई बार जो है गलत होता है कई बार जो हम एक और हिमनत है आपका वहीं पर ही है ससाइमी हिमनत तो कई बार ससाइमनी को लेकर के वो लेकिन क्या है दोनों में अंतर है चेट्रफल के हिसाब से देखें लंबा हिमनत है तो ससाइमी हिमनत है लेकिन यह दि हम यह दूघ मैं यदि देखे एरिया वाइज तो duh है सियाचीन गलेशियर सबसे बड़ा सियाचीनी है इससे लेकर question आया है और ससाइमी जो है ऐसा लंबाई में है ना कि वो छेतरफल के अधार पे है तो सबसे बड़ा glacier जो आपका है सिया चेन है यह आपका कहां पर अवस्तित है सिया चेन कारा कोरम स्रेड़ी पर ठीक है लद्दायक में कारा कोरं पर दूसरा है हिसपर हिसपर भी आपका कारा कोर स्रेड़ी पर है फिर आपका बय आफो है बॉल्टे रों या छोओ मनगमा है टांचछे पर देख लिए घंच चीजिए मैं factory पर भी बनाता हुआ चलता जाओं रोग है यह आपका है तो सबसे पहला आपका यहां पर है यह वाला हिस्सा यह है यह जेमू ग्लेसियर कहां पर पड़ता है से किम पर यहां पर आपका यह कौन सा है सिया चिन ग्लेसियर ठीक है यहीं पर हैं आपके लाइन से हिस्पर बाल्टोरो भी आफो यह लाइन से ग्लेसियर हैं आपके सारे यहां पर है गंगोत्री ग्लेसियर बंदर पुछ पर यह आपका उत्राखंड पर गंगोत्री ग्लेसियर तो आपके तीन सिया चुन हिस्पर भ डियाफोग बाल्टे诱 ठीक है और बातूर यह चारो नुख लुगमा भी आपका हां खेस्थ वह इसके बाद यह नेपाल ॥ है और शॐक्यम पर दो है आपके सिक्कमप एक आपके जेमु ग्लेसियर दूसरा ओक्षण जंग आ कर रहा है थीक है प्रमुख आपके ग्लेशिया इतने से ही आपके प्रश्णाते हैं इसमें और ज्यादा कुछ नहीं है इसके बाद नेक्स्ट गाटियां हमने देख ली थी है कि घाटियों में चुम्बी घाटी कहां पर है सिक्क्यम पर अवस्तित है कांग्रा घाटी कहां पर है धरमशाला हिमाचल प्रदेश पर लाहूल घाटी कहां पर है लाहूल इस्पीती हिमाचल प्रदेश में मालना घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे इस्पीती घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे कुलू घाटी कहां पर है हिमाचल प्रदेश पे सांगला घाटी कहां पे हैं हिमाचल प्रदेश पे पार्वती घाटी कहां पे हैं हिमाचल प्रदेश पे किन्नावर घाटी कहां पे हैं हिमाचल प्रदेश पे जुकु घाटी कहां पे हैं नागलेंड पे धर्मा घाटी कहां पे हैं ये भी आपकी उत् जुटराखंड पर यूठांग घाटी कहां पर थी छुम्बी घाटी और यूठांग घाटी यह दोनों सिक्किम पर भनेवाटा था राकु घाटी आपकी आंध्र प्रदेश में कमबन घाटी घाहां बताया था तमिल नाडु पर और सांत घाटी केरल ठीक है पश्चि मंगाल पर्टिकुलर आपकी घाटियां हो गई पहले ही डिसकस हम कर चुके हैं इसके बाद आपका प्राक्तिक विवाजन हो गया काफी कुछ कर डाला हमने इस पूरी अबदी में अब आपके पर्टिकुलर सिर्फ मिट्टियों वाला चेप्टर बचा है प्राक्तिक बनस्पतियों वाला चेप्टर बचा है और आपका बचा हुआ है जो प्रमुक्ष दोगी छेत्थ है फिर अगे कर सेक्टर इतने सेक्टर बचे हुआ है किसे पानी पीना है क्लाइमेट पूंधे कल दोत है अगला डिसकस कर लेते हैं प्रवा क्लाइमेट के बारे में चर्चार कोल देते हैं नेक्स्ट् Regional में थोड़ा सा कुछ कॉंसेप्ट है कुछ कॉंसेप्ट समझे फिर इसके बाद क्लाइमिट को समझते हैं ठीक है नेक्स्ट है भारत का जलवायू तो भारत की जलवायू के बारे में पूछा जाया तो भारत की जलवायू कैसी है मानसूनी जलवायू है मानसूनी जलवायू और क बताइए मानसूनी और उज्ड कड़बंदी जलवाई हो है हमारी तो भारत की जलवाई हूँ उज्ड कड़बंदी जलवाई क्यों कहा जाता है क्योंकि भारत का कुछ बिच घ्रभी बन्दट लिए-200- idee जिरो डिक्री हो गया जिरो से तीस डिग्री का इस्सा जो है आपका कैसा एकडिमन दे हैं नार्थ हैंट सास्ट कैसा है उप्हुर्ड गतिवन दें ठीक है कैसा है यह जो पारव है हम ठीक इसके बाद सी तोर्ड़ ही बंद कहा तक है तीज से शाठ तक का जो इस्सा आपका सी तोर्ड बंद का है कर इसको दो भागों में बाळ देते हैं इसको हम दो भागों में बाठ देते हैं 45 डिगरी के नीचे वाले को बोलते हैं हम उजड सीतोष्ड कड़िबंद और इसके उपर वाले को बोलते हैं सीत सीतोष्ड कड़िबंद अब यह नामकरण किया कैसे गया क्यूं किया गया बताईए सबसे सबसे महत्यपूर्ण कारा कि इसमें सूर्य है सूर्य के द्वारा उस्मा की प्राप्ति अब द्वारा उस्मा की प्राप्ति अब दरसल प्रत्वी आपकी साड़े तेज़ डिग्री टिल्टेड है ठीक है तो सिंपल और असान भासा में सूर्य जो है इसके चारों तरफ तो कहने का ताथ पर यह है कि जहां पर जैसे जीरो डिग्री है यहां पर वर्स भर सूर्य की केड़े सीधी पड़ती है इस कारण से साड़े 30 डिग्री उत्तरी और दच्छडी आच्छान्स के बीच में सूर्य क्या है प्रहमढ करता रहता है तो जीरो डिग्री से लेकि 30 डिग्री के बीच में क्या 요ीए यहां पर क्या पाय जाता है उल्ड़ कड़वंधी जलवाई पाया जाती है जैसे जैसे हम द्रोंगो स्क्राइब ज्यादा होगी सीध जद precede मन कम होगा तो यहां पर आपका यहीं अवस्थति यहां पर और दोनों तरह तो भारत की अवस्थति आपकी कहां पर हैं भारत आपका आठ डिग्री चार मिनट से ले करके 37 डिग्री छाय मिनट तक है यह वस्तित यहां पर भारत अवस्तित है तो भारत तो शीटोष्ट में भी प्रवेश कर गया तो भारत को फिर भी उश्ड कडबंदी जल्वाई वाला देश क्यों कहा जाता है शीटोष्ट भी जल्वाई तो पाई जा रही क्योंकि 37 डिग्री तो आपका 30 के उपर आता है 37 डिग्री तो फिर भारत को हम क्यों कहते हैं इसी उस्ड कडबंदी मांसूनी जल्वाई के चैन्ट जाज़तर जाज़तर इससा ऐस नहीं देखे भारत सीटोष्ट कडबंदी जल्वाई उमें पहुंच जाता यद हिमाले नहीं होता तो हिमाले की उपस्तिती के कारण से साइबेरिया से आने वाली जो ठंडी हवाएं उनको हिमाले का औरोधक की तरह काम करता और उन्हें रो हमारे या की उस्मा को संतुलित रखता है तो यहां पर हिमाले क्यूपस्तिती सबसे बड़ा का राक है तो जब भी कभी यह पूछा जाएगा मानसून का मतलब यह है कि रितूओं के पौरिवर्तन के शाथ सासाथ पाउनों की दीशा में परिवर्तन पाउनों की दिशा में परिवर्तन पाउनों की दिशा भी बदल जाए इसका मतलब है मांसून ठीक है लेकिन पाउनों की दिशा के बाद ये दि हम बात करते हैं यहां पर कि उज्ड कडबंधी क्यों है तो उज्ड कडबंधी का अंतर है हिमाले की ठीक अब इसको समझते हैं दरसल सबसे पहले हम जलती कैसे तो इसके लिए में समझना पड़ेगा एक बार पावन तन्त को विंड सिस्टम को कि ठीक बहुत आसान भासम में समझाऊंगा आपको पावन तन्त जाद जदा मुश्किल से दस मिनट में समझ में आ जाएगा कुछ नहीं है एक रूल याद रखना है पतल है सबसे पहले दाब को समझना है और वेक को समझना एक चीज द्यान रखिए जहां पर वेक जादा होगा प्रसर जादा होगा वहांप करीगा जहां पर व्रेस्ट्टी जादा होगी व्यग ज्यादा होगा वहां पर दाप क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है बहुत सिंपल सी बात है जहां पर वेग ज्यादा होगा स्पीड ज्यादा होगी वहां पर दाब क्या हो जाएगा कम हो जाएगा जहां पर वेग क्या होगा कम होगा वहां पर दाब क्या हो जाएगा है ज्यादा हो जाएगा संपल सन भासा में एक जीज ध्यान रखियेगा अब एक चीज और समझें कोई भी चीज चीज च 선생 Vermont हो चाहिए आपकोजा का प्रकति ही होती है कि वह कम दाब की और खीचे जाएं हमारी कम दाब की और जाने की प्रबत्ती होती है जहां पर दबाव कम होता है जहां पर प्रशर कम होता है ठीक है तो कोई भी चीद कम दाव की और जाने की और अग्रसारित होती है समझना है इस बात को पर सिंपल सी दो बाते समझना है जहां पर यह फिजिक्स का रूल है जहां पर दाब कम होगा वहाँ वेग जादा होगा जहां पर वेग कम होगा वहाँ पर दाब जादा होगा बहुत सिंपल सा मामला है जैसे कि होता है कई बार रात में उफान आंगे लग जाए तो आपके 10 सेठ की ऊड़ जाती है उसका कारण यह है कि यहाँ पर होगी हाएं प्रॉषर कम है यहां पर नीचे जहां पर तींस अहीं इसके नीचे क्सिर नीचे हें जाना के नीचेश के नीचे नीचे। भचाद आए कि कम है तो यहां पर वेक कम है दाव क्या होगा लाव क्या होगा मैं तो टीन सेट कहा जाना चाहेगी जिदर दाव कम होगा ठिक आसान वासा में दूसर एक एक्जम्पल और बताता हूं आप रेलवे स्टेशन में खड़े रहते हैं तो दो तरीके की ट्रेनें आ है 5 की स्पीड से ठीक दस की स्पीड से पंदरा की स्पीड से मखसिंजर आ आरहां है आप आराम से खड़ें कोई दिक्कत नहीं है बगल में पता चला 00,50 कि स्पीड से राध्दानी आगए तीमान ऐ एकस्परेस आगए। कि आपको लिए चली जाएगी वह अपने साथ क्यों बेग ज्यादा है तो दाब क्या होगा उसके आसपास कम होगा और दाब कम होगा तो आप इसके पास खड़े रहे तो आप किधर भागने का प्रयास करेंगे जिदर दाब कम होगा हम हमेशा दाब की और जाने का प्रयास कर रहे हैं हवा नहीं उन्हें ले जा रहे उन्हें दाब ले जा रहा है दाब कम है और वो ज्यादा दाब से कम दाब की और जाना चाहते हैं आप ही ज्यादा पढ़ाई में दबाव होने लग जाता है तो आप कम दाब की और जाते हैं कम दाब क्या है निपट लो गोल गोल बना चाहते हैं जहां पर है और लेडिवा बहुत do private job करो के दबाव जाधा रहे Texas केंग करना चाहिए करना तो कम दबाव है हर चीज में हमारी प्रबत्य policies कम दबाव करना जाने की तो हवा की बेही त्रकति यह जल की हर चीज की प्रकति कि वो कम दबाव की और जाए कि समझ रहो कि नहीं जबाए जाए लोग ना आज इस क्लास में सब लोग क्यों पस्तित हो क्योंकि आपको लग रहा है एक ही क्लास में निपड़ जाएगा तो दबाव कम पढ़ेगा कौन तीन तीन महीने जहां पर दबाओ कम पड़ेगा वहां पर आप लोग ज्यादा ज्यादा अकर्षित होगे तो सिंपल सा रूल गाब इसी को हावा पे हम अप्लाई करेंगे यह जगह पे बिंड सिस्टम का यही रूल है और कुछ नहीं है देख आप समझते हैं बहुत आसान है इसी है आप आज बिंड सिस्टम जाके घर में पपीदाजी को भी पढ़ा सकते हैं ठीक है यह आपका है जीरो डिग्री ठीक प्रत्वी है यह आपका शूर्य है सन है ठीक है शूर्य है सूर्य का तापमान वर्स भर कहां पढ़ता है ज्यादा विस्वत रेखा में पढ़ता है वर्स भर यहां पर विस्वत रेखा विकुल तप जाती है गरम हो जाती है तो जो धरातल गरम हो जाएगा ज्यादा तापमान पाएगा बार बार सूर्य जो है कु इस्वत्रिखा को गरम करता रहता है तो धरातल केसे हो जाएगा यह गर्म हो जाएगा यदि धरातल गर्म हो जाएगी तो धरातल के संपर्क की वायू देखो एक सिंपल सा रूल जब सूर से आने वाली जो उसमा होती है उसमा से पहले धरातल गरम होता है सूर से आने वाली ल तो अब एक चीज मुझे बताइए जब आप लोग बैठे होते हैं और धूप ले रहे होते हैं तो धूप आपको धरातल से मिल रहा होता है कि उपर से मिल रहा होता है कि उपर से कहां से मिलेगा फ़ले तो आके धरातल गरम होगा ना आप मूरक बनते हैं अर बार आपको लगता है कि सूर्य कुछ नहीं कर रहा है सूर्य आपको गरम ही नहीं करेगा सीधे कि आप भी धरातल का काम करने लग जाते हैं कि अरे आप सीधा गरम होते हैं सूर्य की प्रकास यानि कि वायू गरम नहीं होती बीच की वायू किसके संपर्गा धरातल के संपर्ग से गरम होती है तब ही तो काली सट पहन के चलिए काले काली सट का क्या प्रबत्ति है वह ज्यादा उस्मा असोसित करेगा सफेज सट अबसान सा फर्मूला है धरातल आपका जो है धरातल गरम होगा तो धरातल गरम होने से धरातल के संपर्क की वायू गरम होगी गर्म वायू कैसी होगी गर्म वायू हलकी होगी हलकी वायू नीचे बैठेगी कि उपर जाएगी तो यहां से वायू तो गायब यहां से जो वा कि निकल गई उपर की तरफ कहां से जिरो डिग्री के पास से तो अब यहां पर वाई है नहीं जब कोई चीज है नहीं तो उसका दबाव होगा कि नहीं होगा माल लेज़े पढ़ाई अभी मैं आपको दो मिनटर बोलों कि पढ़ाई आज से करना ही नहीं है ऐसे बनाए जाएंगे यूपीएस सी में दौर से बनाए जाएंगे सीधी दौर की जाएगी पांच एर मीटर की दबाव खतम स्लेवा सी बदल जाए यूपीएसी पार्ट करम बदल दे कि आप दोड से लेंगे सीधा तो वाप लोग लग जाओ किल दीन दौरी सेक खतम कर देए मामला ठीक है तो यह से यह है यह फोन रखाय तो फोन रखाय तो इसका दोबाव स्थोन नहीं ऊसका दो पड़े talks का नहीं पड़े का नहीं तो जब यहां पर हवा नहीं तो प्रिसर ही नहीं है ठीक के और हवा गयी कईसे यहां से चुक्टी धरातल गर 근데 है ठीक उपर उठ रहे हैं अब उपर उठेगी तो उपर उठने पर जाने पर क्या होता ओपर टमपरैचर क्रेख़र गणतेगा बढ़ेगा है भारी वाई उपर उठेंगी नीचे कि बैठेंगी तो यह अब कहेंगी कि आ कहीं पे जगह लेते हैं सरंड लेते हैं तो यह 30 कि के पास क्या करती है क्या नीचे बैठती है पहुत दोनों तरफ इधर विद्मीट यह यह बैठ रही है तो यहां पे कौन सा प्रिसर बनेगा मजबूरी हो जाएगी हाई प्रिसर बेल्ट बन जाएगा यह आपका ठीक है यह कैसा बेल्ट बन जाएगा हाई प्रिसर यानि कि जीरो डिग्री के पास से उठने वाली हलकी गरम वायू 30 डिग्री के पास जाकर क्या होती है नीचे हेडली कोस क्या हो गया है आपका हेडली कोस इसको बोलते हेडली कोस इसको क्या बोलते हेडली कोस हेडली कोस सिंपल अब वायव जाएगी कहां वायव यहां आ गई हाई प्रेसर टू हाई प्रेसर टू हाई प्रेसर टू हाई प्रेसर टू बस सिंपल सासान यहां से आने वाल पर नहीं रहना चाहता है ठीक एक बिंट सिस्टम ये क्रियेट हो गया इसको बोलते हैं ट्रेड बियापारिक पाउने अभी रुख जाएंगे इनकी पाउनों की दीशा बाद में बनाएंगे इसमें फिर लगाएंगे हम फेरल का नियम कोरियोलिस बल कोरियोलिस बल से पाउन बालने अब इधर क्या होगा उपर फेरल कोस्वन ऑना फेरल का से मनेगा कान कोरा ऊपर रूठेगा किसे उपर उठा-पर रहा है कौन से हूआं है हॉग म्थैन कहां औरि श्कली कहां पर ऊथेंगि का लग्रणšना की और नीचे कऱरें आप लो अब रुख जाओ यहां वाली छोड़ दो भी यहां वाली की जाए दिमाग नहीं लगाना है अभी चलते हैं 90 डिग्री पे फेरल कोस बाद में बनाएंगे ठीक है पहले हम समझते हैं आपका पूरल कोस यानि की दुरुवी एकोस यहां पे 90 डिग्री 90 डिग्री मतलब खूब ठंडी दरातल ठंडा क्यों ठंडा क्योंकि भाई साब जा नहीं रहें अपने अटिट्यूड में ठीक है यहां पे भी यह भी आपका 90 डिग्री ठंडा रहे गए चेतर दुरुवी चेतर है यह उसमा है नहीं तो बर्फी बर्फे बर्फ के कांट से संपर्क में आने वाली वायू थंडी थंडी वायू भारी भारी वायू ठीक है तो यहां पर क्या बन गया एक हाई प्रसर जोन बन गया यहां पर बहुत सरी वायू है यहां पर भी एक हाई प्रसर जोन बन गया पर हाइस हाई प्रिशन है और यहां पे जो है प्रिशर जोन है तो यहाँ हाई प्रिशर से पो λब कि इधर आएंगी पनाउब एक लेकिन अब यहाँ पर लोग पुटिशर जोन कैसे बन जाएगा सिस्टम नहीं फिजिक्स पीछे के कोई रूल है कोई नियम है बिना नियम की थोड़ना चलेगा कुछ भी जब रजस्ती लोग प्रेशर जोन बनेगा तो लेकिन बन कैसे रहा है यही तो बताओ फेरल को उसका इसे क्रियेट करें अधिली तो बन गया कि अधिए कौन देर में नियुक्ता है रहे दरातल जल्दी ठंडा जल्दी करम होता है दरातल की प्रकति यह पानी की त्रकति होती है वो तो आप कहां पहुंच गए इस्थल समीर और अलग रुकानी हो गए आपकी वो लोकल बिंडे में काम करता है गाटी वाटी पावन वहां पर काम करता है यहां पर क्या काम करेगा पड़त पड़त हो गये टॉपिक फिर अगर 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 आए टीज़ेट कहां गया वह अगर आई टीज़ेट जाए ज़्यदा बस उतने तकी घूमना उसको तीज़ी तकी घूमना ऊपर नीचे होना फिर अलकोस कैसे बनेगा बना पाओगी की नहीं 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 हो पाएगा नहीं बन पाएगा बहुत बुरा हाल है आप लोगा वाताग अभी कैसे बन जाएगा पहले वाताग के लिए आवश्यक दशाएं तो बनाएंगे हम बिना वश्यक दशाओं के वाताग बना देंगे यहां पर मैं कह रहा हूं लोग प्रसर जोन कैसे क्रियेट करें लोग प्रसर जोन कैसे बनेगा यहां पर पौने तभी तो इधर उदर आएंगी जाएंगी इधर से हाइपर सर जोने तो पौने उपर जाएंगी उपर से है तो वहां पे तो लेकिन लोग बनेगा कैसे लोग बनने का कारण क्या होगा का दो क्या करें आप लोग का दे इखिए समझ यहां का यहां कार ठोड़ सा अलग है यहां की समझ में आथिyorsun हैं अब चुक्ति देखिए यहां पर क्या हो रहा है यह थो एड़ी आपको आपा समझ में आगया बहुत आसानी से ठिक फेरल का रूल थोड़ा सा अलग है फेरल में क्या है अब यहां से दिखे हाई प्रिसर बेल्ट है तो थंडी हवाई क्या होंगी आपकी थंडी हवाई यहां पर आएंगी ठीक है इस तरफ की और भागेंगी अब चुक्कि यह वाला चेट उल्ड कड़ बंदिये जोन है ठीक ह दररातली यह शेतर की बात कर रहा हूं यह शेतर का एस आपका उल्ड कड़ बन दिये जोन है जहां पर आप कड़ें तो यहां से 60 डिगरी के और हैंकी और यहां गरम हो रही है यहां पर क्या है आपका हाई प्रिसर जोने लेकिन ठंडी पौने हैं समझने का प्रयास करिएगा यहां पर दोनों चीजों को ठंडी पौने हैं तो यहां से गरम पौने जाकर और यहां से ठंडी पौने जाकर कि क्या होंगी वातागर का निर्माड करेंगी ठं पौन उपर प्रवेस कर जाएगी उपर उठ जाएगी समझ पा रहों नहीं समझ पा रहां नहीं Ms. Ak आब समझो ऍंपर नहीं भी यह समझाने यह आप समझो से यह गरम होंगी कि नहीं करम होंगी अब चुकि इस तरफ क्या है यहां पर आपकी ठंडी पॉने हैं ठीक है यहां पर ठंडी पॉन रहा है उसका कारण कारण जो ठंडी पौने हैं वह भारी होने के कारण नीचे की और जा रही है और गरम पौने उपर की और जा रहे तो यहां पर बनेगा वाताग्र वाताग्र बनेगा यहां पर और यहां पर भारी वर्सा होगी भारी वर्सा होगी ठंडी और गरम दोनों के पैडाम चुग बड़ी मात्रा में बादल बनेगे और यहां पर चुकी पाउने तो यहां पर टेंप्रेरी लोग प्रिसर जोन बनेगा यहां पर लोग प्रिसर जोन बन रहा है इसका कोई पैटिकुलर रीज़न नहीं है इसका रीजन है कि यहां से जाने वाली हाई-प्रसर बेट से जाने वाली पहुने और नाइंटी डिग्री से आने वाली पहुने दोनों एक साथ मिलकर के वातागरी स्थेती बनाती है अब भी भीने समझगेना समय आए कि नहीं नहीं आया है आहां पूल के ट्रेट यहां से जाने वाली पहुने और यहां से आने वाली पॉंए कैसी होंगी यह नीचे बैठने की प्रवत्ती रखेंगी क्योंकि ठंडी और भारी हैं यह पॉने गरम हैं और यह उपर उठने की प्रबत्ति रखेंगी तो यहां पे पूरा complete cycle बनेगा इस cycle को बोलेंगे फेरल कोस ने फेरल चक्र बनेगा ठीक है और यहां से यह जो पाउने फिर वापस जाएंगी यहां पर एक पोरल कोस बनेगा धुरुवी कोस बनेगा ठीक है और इस पाइडाम सुरूप अब देखो अगले ही चित्र में आपको चीज़े समझ में आ जाएंगी अब देखे पाउनों का पूरा का पूरा खेला यह यह है जिरो डिगरी यहां पर हमने समझा कि यहां से पाउने गरम होकर के उपर उठ रही है उपर उठने के पैडाम सुरूप जो है 30 डिगरी के पास नीचे बैठ रही है ठंडी होकर के तो यहां पर एक हाई प्रिसर बेल्ट बना यहां पर एक लो प्रिसर बेल्ट बना ठीक के बाद दोनों तरफ सेम कंडिशन से यहां पर हो रही है अधिक यहां पर 90 डिग्री पर भी हमने यहीं समझा कि यहां से माफ करेगा 90 से 60 डिग्री के ओर यहां पर भी आपने देखा कि भारी पाउने इस तरफ आ रही है लेकिन आने के पड़ाम यहां पर भी चुक्की हाइपने ओपर की ओर ऊठती है और ठंडी पाउने नीचे की ओर जाती है तो यहाँ पर भी कोई भी पावन रुकती नहीं है, यहाँ पर भी, जिस कार्ड से यहाँ पर low pressure zone बन जाता है, ठीक है, और इस परडाम सुरूप, यह पूरा एक pattern develop होता है, प्रत्वी पर इस्थाई पावनों का, यह कैसी पावने हैं, इस्थाई पावने हैं, तीन प्रकार क पावनों का नाम है, वाड़िजिक पावन, क्या बोलते हैं इसे, वाड़िजिक पावन, वाड़िजिक पावन, दूसरे प्रकार की पावनों को बोलते हैं, पचुआ पावन, और तीसरी आपकी दुरूवी यह पावन, ठीक, सेम pattern आपका यहाँ पर भी, बनता है, यहाँ पर भी यह high pressure built है आपका, यहाँ पे एक high pressure बना, ठीक है, तो एक बार जो है, एक complete पेटी को आप जब समझेंगे, तो आप पौनों की दिशा को निर्धारित कर पाएंगे, यहाँ पे low pressure है, 0 degree पे, यहाँ पे high pressure 30 degree पे, यहाँ पे आपका high pressure 30 degree पे, ठीक है, 60 degree पे आपका क्या ह है, low pressure और यहाँ पे high pressure, यहाँ पे 60 degree पे एक low pressure create हुआ, यहाँ पे high pressure create हुआ, पौने high to low, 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 यह direction create हो जाएगी आपकी, लेकिन पौनों की दिशा क्या यही रहेगी, क्योंकि प्रित्वी घूडन कर रही है, है ना, प्रित्वी क्या कर रही है, गती कर रही है, बहुत वेग से गती कर रही है, और वेग से गती करने के कारण से, जैसे माल लिजे आप भी बहुत आसानी समझाओं आप लों को, माल ठीक है गत्सील जल पर आप लोग यहां पर खड़े हैं आप यहां पर खड़े हैं आपको यहां पहुंचना है तो आप कहां से तहरेंगे यहां से यदि सोचे हैं कि यहां सीधा सीधा मैं पहुंच जाओंगा तो आप मूरक है एक नंबर के आप यहां पहुंचेंगे क्यों कि इसमें एक अभासी बल कारे कर रहा है ठीक है वैसे ही जब प्रत्वी गत्सील है पौनों की दिशा में तो यहां पर एक अभासी बल कारे करेगा जिसका नाम है कोरियोलिस बल कोरियोलिस बल ठीक है तो कोरियोलिस बल क्या करता है फेरल के द्वारे पूरा नियम प्रत्पादित किया उसने कहा कि चुकी प्रत्वी गत्सील है तो उत्री गोलार्ध में जो पवने हैं वो अपने दिसा के दाई ओर इसका दाया क्या होगा लेफ्ट राइट दाया ओर क्या हो जाएंगी अब इसमें उत्री गोलार्ध पे दाया और और दच्छनी गोलार्ध पे बाया ओर घूम जाती है तो इसका बाया तो आपका जो डाईग्राम आपको मिलेगा कुछ ऐसा है पाउनों की जो डिरेक्शन है ठीक है अब ये सारी चीज़ें देखो डिटेल से कराने पर थोड़ा सा एक दो ये 5-6 दिन की क्लास है कम से कम मेरी बेक्तिकत तोर पर नदी मैं लूँ तो 5-6 दिन में जाके फिर आपको मैं समझा पाऊंगा 10-15 मिनट में जितना आप समझ जाएं तो बहुत अच्छी बात है नहीं समझ जाएं तो पर मैं कुछ नहीं कर सकता कोई पॉसिबलिटी यह नहीं बची देखो यह आपका डिरेक्शन निकल के आया ठीक है ये डिरेक्शन निकल के आया ठीक है ये डिरेक्शन निकल के आया ये डिरेक्शन निकल निकल के आएगा पॉनों का फाइनली यह कंक्लूजन निकल के आए कि हमारे प्रत्वी में जो तीन इस्थाई पॉने हैं वो कुछ यह है ठीक है यह पच्छुआ पॉने है आपकी 30 से 60 से 30 के बीच में बहती है पच्छुआ पॉन दूसरी आपकी कौन सी है यह ब्यापारिक प महां नहीं ऊटिक है यह क्या डाइग्राम आपका निकलता है अब इसमें क्या कुछ नहीं महासागरी धाराइं इसी तरीके से बैश्ती है महासागरी धाराय से कि अब को देखें क्या करрах ही है इसके नीचे कोई पानी हो गए यह पालो हिसा में डिक्रिवड वै रहे ही बहुत तैजी से बहुत तैजी से गती से यह पानी दिसा बहे रही है कुछ और जिर्सक्रा पानी बहेगी तो पानी चाहिएगा पाई चाहिए पानी की जो दिशा है समुद्री गmonth का एक अपको होता है कि ढاص की तरह पानी बहता है दूसरा है उसके ओपर कोई फोरस्क तो समुद्री जल जो है उसक trip क्या है एन रिफ government की नदी कि से इस user डूप की उपर बह रही है तो समुद्रतल ही समतल पूरी तरीके से तो ऐसी कंडिशन में आपको एक की तीज है है यहां पर बहुत आसान महा सागर हैं महा सागरों में आप देखेंगे जून करके तो पादी एक दिसमें बहुत तेजी सłem भाग रहा है इसी को बोलते हैं महासागरी जल्दा रहा है डिक यसों क्लॉक वाईस डिरेक्षान है तीक उस क्लॉक है अलग-ängt अलग हैं अट्लatics है और प्रसांटमाegtवर्चे अलग हैं हिन्द महासागर लगे लेकिन हिंद महासागर की जो महासागरी जलदा रहा हैं चुकि यहां पर मांसूनी दसाएं पा जाती मांसूनी दसाएं मतलब रितू परिवर्तन के साथ पाउनों की दिशा में परिवर्तन इसे बोलते हैं मांसून सिर्फ और सिर्फ हिंद महासागर की परिगटना और क समझ में आ रहा है कि नहीं समझ आ यह बहुत बेसिक था बहुत आसान थे इसमें कुछ था नहीं कि समझ नहीं आये है यह यह बिंड सिस्टम कर चब अस्तिमत वो लिए जाने बोल सेंगे तो जल्दी जाने को मिलेगा हुआ है है कि विंड सिस्टम में जो यह में फाइनल ड्राइंगराम मिला है तो यह डियागराम कैसे मिले तो समझ में आगे ना क्यों गेंग नहीं आया है क्यूं मास जिब बोल रहे हैं नहीं पक्कदार नहीं समझ में जाना चाहिए बहुत इजी है अब इसको समझाने में थोड़ा एक दो ती इन दिन की क्लास लगती है तब समझ में आता है हाँ बिल्कुल होंगे बाप हाँ क्या पच्छवा पुरुवाई नहीं समझ में आती है पावन जिस दिसा से आती है उसी दिसा से उसका नाम होता है प पाउन का ठीक है देखो मैं आपको 2 मिनटमी नीटमा तो नाम कैसे रखते हैं इसको इजसथी को बोलेंगे दचछडी पाउन कोई दिसा ओर मालों जैसे कोई पहं ऐसे बहर ही है तो किस दिसा से आरही उत्तर से आरी तो इसका नाम गघब ऊत्त्रीप फवन ठीक है याँर लोग हम लोग दृष्टरी गुलार्द के निवासी है ठीक है और जो हम लोकल भिंडी की करते हैं पुरवाई고 गाजियावाद मे 1951 आपकी पश्चिम में की और से आए पूरब से बह रही है समझ रहें कि नहीं समझ रहे हैं समझ पह में रहे हैं नहीं कि ऐसे डालना चालू करना है तो आपको बताएगा किस डिरेक्शन की और ऊड़ रही है किसी जिस डिरेक्शन से आ रही होगी उसके दूसरे आप ओजी डिरेक्शन में मिट्टी गिर रही होगी आपके दोल जिस डिरेक्शन है वही उसका नाम है वह उसका कारण मैंने बता है ना, वायू दाब वायु दाब। जिधर दाब कम होगा, प Vancouver उदर भागने लग जाएगे। है यही तो रूल बताया जिधर दाब कम होगा, पवन उदर भागने लग जाएगे वो दाब मलब पूरे छेत्र को समतल करने का प्रहाँ और गती भी पाउन की जितना दाब कम होता जाएगा उतना तेज पाउन भागेगी वैक्यूम को फिल करना चाहेगी ठीक है जिधर दाब कम होगा जिस छेत्र की तरफ पाउन उदर भागेगी जैसे कि आप देखेंगे करक वायू कैसी हो जाएगी गरम हो जाएगी गरम वायू नीचे बैठना सुरू कर देगी माप करेगा गरम वायू उपर उठती है गरम वायू उपर उठने का प्रयास करेगी उपर उठके कैसी हो जाएगी भारी हो जाएगी भारी होकर नीचे बैठने का प्रयास करेगी तो यहांपर क्या होगा येवाला च्हेतर जो आपका है यहांपर low-pressure zone बन गया और जो नीचे घाटी वाला च्हेतर है तो मेसा दिन के समय पे पहाड से नीचे की और आएगा ठीक है नहीं उल्टा बोल गया क्या मैं नहीं समझ पाया अभी हाँ थोड़ा सा उल्टा हो गया कहानी थोड़ा समझते हैं इसको दो चीजे समझते हैं दो तरीके की समीर होती है गाटी समीर होती है समुद्री समीर होती है दोनों समझते हैं दिन के समय पर यहां पर क्या उपर की ओर पावन उपर चड़ेगी रात के समय में क्या आओगा यहां पर ठंड बड़ेगी उपर वाले हिस्ते पे तो यहां पर हाई प्रसर बन जाएगा और यहां पर क्या बन जाएगा नीचे लो प्रसर बन जाएगा तो पावन नीचे उतरेगी इसलिए जो खेती की जा निज़ता है आपका समुद्री छेत्रों में यह समझ में विल्टा ओगी पावन के श्थिति सेच्टिज संवेब किया होगा घाती से ऊपर की और जाए क्योंकि ऊपर लोज़ब रात करता है पर हाई प्रफ्रिशार यहां पर लोगा है मैं तरह हमारी हुआ की डारेक्शन अलग अलग बिल्गुल समझ गया समझ गया बात को समझते हैं ठीक नेक्स आपका हुआ अब समुद्री छेत्व में यह उल्टा होता है यहां पर मालिजे जली है जल है तो दिन के समय में क्या होगा दिन के समय में इस्थल गरम हो जाएगा इस्थल गरम का मतलब क्या है यहां पर लो प्रेसर बन गया ठीक है यहां पर क्या बनेगा आपका इस जगे पर यहां पर हाई प्रेसर बनेगा तो पावन ऐसे भाएगी ठीक है ऐसे हो जाएगी डिरेक्शन दिन के समय पे दिन के समय पे आपको समुद्र से जोका आता हुआ दिखेगा रात में क्या होगा उल्टा हो जाएगा कहानी रात में चुकि यह जल्दी ठंडा हो जाएगा और इसको ठंडे होने में टाइम लगता है तो यह बन जाएगा आपका हाई प्रिसर नाइट में और कैसे बहती है ठीक है चलो यह हो गया एक बात आपका अब बात करते हैं भारत के मांसून के स्थिति को मांसून कैसे आता है अब इसी कॉंसेप्ट को हमें प्रवेश करना है मांसून में की भारत में बारिश क्यों होती है जून से भारत है इंडिया है ठीक है दो मिनट में समझते हैं हम लोग होता क्या है जब सूर उत्राइड होता है कि उत्राइड का मतलब क्या है उत्र को तरी गुलारत पे रहे सूर मार्च के महीने के बाद से उत्री गुलारत पे पूरी तरीके से आ बाता है तो जब उत्तरी गोलार्थ पे रहेगा चुकि भारत कहां पे उत्तरी गोलार्थ पे तो यहां प्रक्राथ था अरच का चुक्ष को एस समय सुर उत्तराएड है चुछ यहां पर क्या जो चल्फ यहां पर जो जनशंख्या बादी रहती है तो यह क्या हो जाएगा अपका यहां पर कि यहां पर हाई प्रेसर बन जाएगा पूरी तरीके से थिक करें दोनों चीज समझना है अब सिंपलर कुछ नहीं है continue do courtroom भी जिरो डिग्री भी ठ blueberry टीक जब उत्त्रारयण होगा सूरे तो होता कि है इसाठीस यहाँ प्रिसर बना है यहाँ पे लोग प्रिसर बना है यहाँ तरदाल्द्लि गळम होने के कार्ट से इस से भी ज Notre सर्थ बन गया पाउने जो है बहना इधर चालो होंगी ब्यापारिक पाउने फिर इसको यहां पे लो प्रसर में जब पाउने आएंगी तो आपको पता है कि जैसे ही यह उत्तरी गुलार्द में पहुंचेंगी तो कोरियोलिस बल प्रभाव करेगा कोरियोलिस बल इन पाउनों को क्या करेगा किस दिसा में मोड़ देगा दाहिनी और मोड़ देगा तो यह पूरी पाउने आपकी चुकि यहां पे लो प्रसर तीब्र लो प्रसर बना है तो यह पूरी पाउनों को क्या कर लेगा अपनी तरफ खींच लेगा सिंग कर लेगा यह यहीं इस्तिति यह आपका है उत्त्तेटी में जब सुलेंदान हो जाता है तो गट्चनाइन के इस्तिति पलड जाती है हमारे ayam September के महीने के बाद मांसून लौटने लग जाता है ठीक है यह पहलीं स्टेशन हो गई तूसरी condition भी देख लेते हैं फिर मैं समझा भी दूंगा आपको बहुत कठी नहीं आसान है ठीक है यह आपका आश्ट्रेरलिया हो गया इंटिओ आश्ट्रेलिया ठीकि अब यहां पर समझे साधे डिग्री हो गए सूरज क्या है दच्छणायन है दच्छणायन है तो दच्छणायन की स्थिति में क्या होगा यहां पर गर्मी होगी बहुत ज्यादा तो यहां पर एक लो प्रिसर create हो जाएगा यह already low pressure है लेकिन यह low pressure इससे भी ज्यादा तीब्र होगा यहाँ पर चुकि सीथ रितु है तो यहाँ पर उत्तर भारत के मैदान में बहुत तेज अभी जैसे बहुत तेज ठंड चल रही है तो अभी यहाँ पर क्या है एक हाई-pressure build create है ठीक सीथे सी बात है हाई-pressure to low pressure पाउने लॉडता हुआ मानसून यहाँ पर आ जाएगा यह पाउने जैसे जीरो डिग्री पर क्रॉस करेंगी अपने बाई और मुड जाएंगी और अस्ट्रेलिया का low तो पर सरी ने खीच लेगा यह लाउटता हूँ मांसोन है क्या मांसोन पसी इतनी सी बात है और कुछ नहीं है मांसोन इसमें बहुत सारी दसाएं ऐसी हैं जो इसको सहायक सिद्ध हो जाते जैसे इंटर ट्रॉपिकल कनवर्जन जोन अब यह क्या होता है एक पेटी है यह पेटी जब सूर उत्रायन होता है तो अब मां लेजे हर बार हम लोग यह तो देख रहे हैं कि सूरज जो है हर साल 0 डिग्री पर क्या कर रहा है यहां पे सबसे ज़्यादा सबसे अदा उसमा प्राप फ़री इस छेत्र को ठीक है लेकिन आम तोर पे यह पेटी जब सूर दच्ञायन होगा तो दच्ञायन के दवरान यह पेटी नीचे हो जाती है और जब उतरान होता तो यह पेटी ऊपर हो जाती है ठीक है जैसे सेसे तूरय उपर जाता जाएगा वैसे ही पूरा विस्वती पेटी ऊपर चली जाए यह उपर जाते जाते तो वो जून के महीने में भारत भूम पे आवस्थित हो जाती आईटी सीजर जिसके पैडाम सुरूप यह लो प्रसर और भी ज्यादा तीबर हो जाता है और तेजी से जितनी भी पौने अपनी तरफ कीज़ता है और इसमें है क्या जब आता हुआ मानसून आपके जून महीने में मानसून आता है क्या अब यह पौने कहां से आ रही है समुद्र से आ रही है तो अपने साथ आपार जलरासी लेकर के आ रही है आदरता युक्त पौने है तो आदरता युक कहां से आ रही है मरूज कहां से थल भाग से आ रही है तो इस थल भाग से आने वली पाउने कहां बारिस कराएंगी कहीं नहीं उनके पास पानी नहीं तो बारिस कहां कराएं कुछ पाउने हैं जो बंगाल की खाड़ी से होके आती है तो तमिल नाड़ में बारिस करा देती है इस दोरान जद दिसंबर के महिने में तमिल लाड़ों में बारिस होती है को रोम अंडल टट पे कुछ नहीं बहुत आसान सा मामला है तो पाउन का एक जो सबसे बड़ा जो आपका कारक है वह यह है बहुत इजी है इसमें मानसून समझ में ना है तो आप लोग दुरभाग गिसाली है सब पाउनों का खेल है और क्या है इसमें है क्या बारिस होना नहीं होना है बहुत आसान मामला है इसमें अब एक मामला आता है एल नीनो प्रभाव एल नीनो होता है फिर ला नीना होता है फ तो प्रसांत मासागर की घटना है अल्नीनों की दसा उसमें होता क्या है कि जो पिरोबियन टट है पता नहीं पिरोबियन टट में क्या हो जाता है कभी कभी अभी इस चीज का पता नहीं चला है कि वहां से ठंडा पानी जो वहां पे हमबोल्ट जलधारा है पिरोबियन जलधा तो यह जल्धारा का जो ठंड पानी है यह चुक्विवर आप इसको मुझे पूरा इक डाइग्राम मनाना पड़ेगा आपके लिए यहां पर या आप का है मा लजे दच्छडी अमेरिका टट टच्छी अमेरिका ठीक है ठीक है अमेरिक टट है यहां पर आपका आस्टेलिया कार्ट है यहां से हम बोल जलधारा आती है पिरो포यन जलधार क्थन्दी होना चाहिए यहां से नीचे का द्यूर्ट जय हो जाता है उह जब गरम पानी आता है यहां पे तो जो पूरी यहाँ पर प्रति विश्वतिय धारा है यहाँ पर यह महासागरी जल धारा है यह महासागरी जल धारा के द्वारा है जो जल आता है यह जल जो है यहाँ पर रिप्लेस हो जाता है इधर चला जाता है और पैडाम सुरूप भारत में बरसक कम होती है क्यों क्योंकि जो आदर से दसाएं है ये पूरा का पूरा जो मानसून है मानसून तंतर कम जोर पड़ जाता है आपका ठीक है कुछ नहीं इसी को दच्छिनी दोलन कहते है यहां पर भी हाई प्रसर लो प्रसर अब यहां पर क्या बन जाएगा गरम पानी यह दी उपर आ जाएगा तो यहां पर लो प्रसर बन जाएगा ना तो जो जो पौने सहायक होनी चाहिए भारत भूमी में मानसून कर आने के लिए इधर बाग जाती है क्योंकि यहां पर लो प्रिसर बन जाता और आटकामा मरुस्थल में कहते हैं कि जो विस्व का सबसे सुख्टम मरुस्थल है वहां पर खूब बरसा होती है कि तो ऐलींमा कुछ नहीं वस इतनी से घटना है 500 जल्धारा के ठंडी जल्धारा का पाणी रिप्लेस होकर यहां पे गरम पाणि आ जाता है न अब गरम पानी आने कई सारे कारण बता जते हैं पहले तो यहां पे विस्वतियं यह गरम जल्धार i है इसको होते हैं दच्छणी प्रसांत विश्वतिय जलधारा ठीक है कहते हैं यह जब आती है यहां पर यह पानी आती तो आने के बाद क्या होता है इसके अपोजिट में चुकि यहां से पूरा पानी चला आ रहा है कहा रहा है तो जहां पर पानी इकठा होगा तो वापस तो जाएग तो इसको बोलते प्रति विश्वतिय धारा दूसरी महासागरी धारा होती प्रति विश्वतिय महासागरी जल्धारा यह प्रति विश्वतिय महासागरी जल्धारा जब ज्यादा तीब्र होती है तो ऐसी कंडिशन में यहां पे गरम इस्थिती उत्पन हो जाती है और हम बोल तो भारत के मानसून को तीब्र बना देंगी और उल्टा हो जाए यही लोग प्रिसर बन जाए इसी को सब कुछ चाहिए तो फिर हमाँ पास बचेगा क्या कि बस इतना अलुनों की दसा और कुछ नहीं है सिंपल और असान बहादा में इतना समझें लोगों की इसलिए को कुछ पढ़ रखा अपने समझ रखा है पहले से इसलिए आप लोगों के लिए इसी होना चाहिए इसमें कुछ दच्णी डोलन है वाकर्चकर यहीं ही को बोलता है यह पूरा चक्र क्रियेट होता है यहां रहते हैँ क्लिका ही और यहां से भारत का जो यहां से जो पंधी है तो यही एल नीनों बन जाती है तो ला नीना एल नीनों की दसा ये मताव मानसून में ऐसा कौन सा आसानी समझ में आ गया मानसून इजी था कुछ नहीं था मानसून समझ में आया कि नहीं आया जूट मत बोलिएगा हां पक्का समझ में आ गया मान सुन क्या है भारत भूम में बारिष कैसे होती बताइए यह समझ में आ गया कि नहीं आ यह जून के महिने में कैसे बारिष होती है नहीं समझ पाई ना इस फिर क्या नहीं वहीं तो बता है वहीं बता है हां अब तक जोग्रफी बढ़ी थी बहुत अलग पड़ी कि आप पढ़ाओं तो अच्छा नहीं नहीं कुछ नहीं है इसमें ज्यादा परसान होगी नहीं है टेंशन मत रहें बहुत आसान है इसी है ठीक है तो चलिए बिंड सिस्टम समझ गए दिया तो असानी से वही बिंड सि बस सिंपल सी बात है अब दो तीन बाते और समझते हैं मानसून जब आता है तो चुकि भारत की प्राइदूपी आकरती है तो क्या होता है दो भागों में बढ़ जाता है तो पहली साखा होती अरब सागर की साखा दूसरी साखा होती बंगाल की खाड़ी की साखा ज्यादा के पूरा हिमालाय खड़ा हो जाता की कैसे निकलने पाऊगे हिमालए उसे रोकता है और खूब बारिस होती है गारोखासी जन्तिया में पहाड़यां कीपा काया पrauenों को रोक लेती हैं और लेकिन अरब सागर की साखाय स्वतंत्र होती उनको रोकने वाला कोई है नहीं अरब वली की परवस्रेणिया जो है समानांतर होती है ना तो इसलिए ये जितना करवाई तो करवाई पश्मी घाट में थोड़ा बहुत बारिस कराती है ये पश्मी घाट के बाद सीधा जो है तो एक बार थोड़ा सा इसको भी इस कॉंसेट को भी थोड़ा समझते हैं क्योंकि यहां पर एक ब्रेश्टी चाया चेत्र वाला कॉंसेट है दो तीन चीज़े हां यहां पर देख लेते हैं तो मैंने आपको बताया कि जो मांसून आता है आपका कब आता है जून के महीने में एक जून को भारत में पहली जून को किती थी है आपके ओफीशिली थी है एक जून को माई के महीने में अंड़मान निकोबार द्यूप समूँ फिर एक जून को केला टट पे आता है ठिक आने के बाद जू है यह दो भागों में बढ़ जाता है एक ब्रांच इसकी यह रहती है दूसरी ब्रांच यह रहती है हाँ क्या हुआ अच्छा आप थे तो कुछ नहीं यह इसमें सिंपल आशान पहले यहां बारिस कराता है अब लेखिए यह यहां पर ईक चीज समझें दरसल होता क्या है जैसे यहां से यह पाउने आई त ठीक है अरोध का मतलब जब पाउने यहां पर आकर के पहार से टकराती हैं तो इस छेतर पर बादL बनते हैं और खूब बारिष कराती हैं। झामा झाम बारिष होती हैं लेकिन इस छेतर में कुछ नहीं कराती हैं। क्यूं? ये ब्रश्ट इचाया प्रदेस होता है। ठीक है सिचाई की कृतिम तरीके अपनाने पड़ते हैं ठीक है ये पूरा छेतर ये भी आपका ब्रिष्टी चाया प्रदेश हो जाता है ठीक है वहीं बंगाल की खाड़ी की साखा ये भी प्रवेश करती है यहां से यहां से प्रवेश करती है यहां पे इसको औरोध के तोर पे इमा से आरब सागर की साखह यह भी जो है यहां पर अरावली परवत थ्रेडी है तो इसके समय आंतर निकल जाती है तो ज़ादा बारिस और यहां तक पहुंसते पहुंसते लद làaddaak में भी जादा बारिश नहीं होते है इसलिए इसको बोलते सीत मरिस्थल क्यूं क्यूंकि जब तक ud như पहुंसता है वहा तक अब तक कमेज़ोर हो चुका होता है didi बंगाल 29 टी साखा को भी ज़्यादा पावर नहीं मिलती है ठीक है दिल्ली सबकी एक्तिति है पहुंचने की ठीक है 22 जुलाई तक यह अरप सागरी यह बंगाल की खाड़ी की साखा 22 जुलाई तक पहुंचती है दिल्ली में यतना टाइम इसे लग जाता है पहुंचने में तो सबकी डेट है ठीक है तो ब्रेश्टी छाया प्रदेश के कारण बहुत सा सेंटिमीतर ही बसती है यहां पे 400 सेंटिमीटर के आसपास बारिस होती है फिर घटती जाते हैं यहां पर भी ब्रुष्टी चाया प्रदेश होता है पश्मी घाट का ब्रिष्टी चहया प्रदेश ह nawrth सउन पर इस पर अधर सरनायई जाता है लटा मांसून होता जो पौने यहां से लौट रही होती है थो बंगाल की खाड़ी की साखा से जल पंगाल की खाड़ी से जल लेती हैं और यहां पर बारिस कराती हैं तो दिसंबर के महीने में हमेशा सुनने को मिलेगा कि तमिल नाड़ु में यदि आप भूमने जा रहें तो चाता लेके जाएं वहां बारिस होती है ठीक है नहीं फास जाएंगे आप ठीक है ना चलिए यह बात हो गए आपकी आप आँए चली अब एक एक करके थोड़ा सा यह भी देखते जाते हैं भारत के तापी उर्ज्ट सेयंत है यह आपका अल्टरा मेगा पावर प्रोजेक्ट को ले करके जो काम चल रहा है तो नेक्स्ट है यहाँ पर भारत के परमार उर्जा सेयंत है नेक्स्ट है आपके भारत की मिट्टियां हाँ यह बहुर depths यह दोनटे रहा है इसेजिए किया दीने के परके ल propag तो इसमें भी सबसे बड़ा रोल होता है नदिओं का मिट्टियों पर भी तो भी मिट्टियों का है इक तो नदिओं का रोल है दूसरा वर्षा का भी रोल है वर्षा का वित्रन नदियों द्वारा और सादों को ला करके डालना और दूसरा कई चेत्रों पर इस्थानी ये प्रकार की विभिन विशेष्थाओं कांट से मित्यों का निर्माड होता है ठीक है तो यह वाला जो पूरा हिस्षा है आपका यह वाला पूरा हिंस्सा, यह देख रहे हैं, यह आपका गंगा नदी का मैदानी च्हेतर है, ठीक है, यह च्छेतर में पाई जाने वाले मिट्टी आपकी है, इसका नाम क्या है, जलोर मिट्टी, यह आप देख रहे हैं, जितना भी मैं, green करूँ गाई, यह जलोर NOW, स जलोड मिट्टी ठीक है दो प्रिकार क्यों होती है पहले खादर दूसरी की है भांगर खादर जो होती है नवींतम जलोड होती है और अबनर्गर जो होती है आपकी वह यह बांगर जो पुरानी जलोड मिट्टी ठीक है पुरानी जलोड मिट्टी ठीक है हुमस की मात्रा इसमें पर्याप्त पाई जाती हुमस का मतलब समझते हैं जिसे मिट्टी होती है मिट्टी में बहुत सारी बनस्पतियां और यह जितनी भी है तो यह मिल करके मिट्टी के पोसकत्तों का नि यह पूरा छेत्र, यह चुकी पूरा दरारी उद्वेदन का छेत्र है यहाँ पर धक्कन ट्रैप का दरारी उद्वेदन हुआ जो अला मुखी है तो यहाँ पर किस प्रकार की मिट्टी हुई है यह है काली मिट्टी इसको स्वता जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं स्वता जुताई वाली मुट्टी या फिर यहाँ पर विविन प्रकार की फसले आपकी होती हैं जैसे कपास की फसल के लिए सबसे उप्योगी है ठीक है तो काली मिट्टी इसको रेगूर मिट्टी भी कहा जाता है तो आपका जो पूरा का छेत्र है एक तो गुजरात का छेत्र यह गुजरात वाले छेत्र में भी है इसके अलावा मद्ध प्रदेश का छेत्र महाराष्ट का छेत्र जाधतर थोड़ा बहुत करनाटक का छेत्र यह कre nix नवेड़ों आपने पारी जाती आपकी काली मिट्टी ठेक है इसके बाद निक्स्ट आपकी निक्सट मिट्टी है आपकी यह आपकी आपकी इधर वाली जीज यह ड्लाइनिंग आप देख रहे हैं एक मेरे अ कि यह यह वाला हिससा जो देख रहे हैं आप कि यह आपकी लाल मिट्टी लाल है तो लाल समयनी चाहिए ठीक है यह आपकी लाल मिट्टी यह लाल मिट्टी का च्छेतर है ये पूरा जितना भी चेत है लाल मिट्टे का चेत है इसमें आइरन के तद तो जली ये निच्छे पड़ के पैडाम सुरूप जब जल की मात्रा जो है बार बार जो है किसी चेत को निच्छालित करती है तो वहाँ पर आइरन के तद तो इससे मिल जाते हैं और मिट्टी का रंग लाल हो जाता है तो फेरस आकसाइड की उपस्तिती में मिट्टी लाल हो जाती है ठीक है ये आपकी पूरी के पूरी लाल मिट्टी नेक्स्ट है आपकी लेटराइट मिट्टी ये जो हमारे टटी ये चेत्र हैं ये वाले चेत्र है इन चेत्रों में पाई जाती है लेटराइट मिट्टी ये पूरी है लेटराइट मिट्टी ठीक है ये पूरी है आपकी लेटराइट मिट्टी कुछी चेत्रों में पाई जात मिट्टी आपकी जलोर मिट्टी है ठीक है इसके बाद ये आपकी है मरुस्तिलिय मिट्टी ये आपकी है पूरी मरुस्तिलिय मिट्टी ठीक है यहाँ पर रे तीली मिट्टी होती है यहाँ पर पाई जाती है कुछ इससा इसका यहाँ पर भी पाई जाता मरुस्त ली मिट्टी का क्योंकि यहाँ पर भी बारिस कम होती है करनाटक वाले छेत में तो यहाँ पर भी मरुस्त ली मिट्टी पाई जाती है डूंट के अ कि को इसके बाद next है अपका ये वाला पूरा जो बेल्ट है उपर वाला बेल्ट आप देख रहे हैं ये बेल्ट है आपका पर्वतिय मिट्टियों का ये पूरी आपकी है पर्वतियमेट्टि या वनीयमेट्टी थिक और नेक्स्ट है आपका अंतिम लास्ट लास्ट है आपका लवड़ युक्ति मिट्टी जो आपके मैग्रोव वन छेत्र है यहां पर आपके लवड़ युक्ति मिट्टी पाई जाती है मैं ग्रोव वन छेत्र ये वाला हिस्सा यहां पे हो गया यहां पे हो गया यहां पे हो गया यहां पे भी थोड़ा बहुत गुजरात वाला टटी ये छेत्र है यहां पर भी लवड़ युक्ति मिट्टी पाई जाती इस छेत्रों में ठीक है तो यह आपकी है लवड़ युक् नेक्स्ट है आपकी यह काली मिट्टी नेक्स्ट है आपकी लाल मिट्टी लाल मिट्टी कहां पर हैं यह जितनी भी मिट्टी है यह मिट्टी यहां से यह मिट्टी यह है लाल मिट्टी ठीक है काली मिट्टी का कुछ हिंसा जो है आपका इसके बार नेक्स्ट है आपकी लैट राइट मिट्टी नॉर्फिस्ट में भी है और जो आपका पश्मी घाठ है लैट राइट मिट्टी ठीक है इसके बाद आपकी ये एक लवड़ युक्ति मिट्टी ये आपकी लवड़ यूक्ति मिट्टि है लोड Saudi ultimate team McLaur one the चेत्रों में और आपकी अंतिम है लास्ट है यह परव्ट्फिय होगई यहाँ पर सी काँम सी थी एक मिट्टि और है यह इसको बॐलते हैं जय मिट्टि या पीट मिट्टि यह वाला चेत्र जेत्र जू अब देखो तीन चीजे ध्याल रखना रहाएं पहला हमने वर्षा का वित्रन देखा प्राक्तिक बनसपतियों तीन चीजों से नियृधारित होगी पहले चीजे वर्षा का वित्रन रहराण के अ सब से है आपका अच्छांसी है अच्छांसी है इस्थती इस्थती चौथा है आपका उचाई या उच्चावच यह तीनों चारों अवियों मिल करके किसी भी छेत्र की बनसपती को निर्धारित करता है तो अब यहाँ पर आप देखिए बहुत आसानी से इसको आप समझ सकते हैं पहले तो भारत पूरा उल्ड़कड बंदे यह आता है ठीक है का बनसपत्यों की बात करेंगे तो बनसपतियां बहुत आसानी से आप कर सकते हैं लेकिन मैं आपको बनसपत्यों का एक तरीका बता का पूरा का कैसे हम बनसपत्य योचों को निर्दारित करते हैं एक क्लास मैंने पर्या वरंड पी ली थी यह उसमें आने कुछ आप लोग को एक तरीका बताया था यदि उस तरीका को यदि आप अपनाए तो मेरे खेल से पूरा आप मिट्टियों को समझ सकते थे ठीक है? तो कोसिस करते हैं एक बार, वो क्लास एदी पॉशिवल हो, बताऊं हाँ मैंने एक तरीका बताया था, उसी तरीके के हिसाब से आपको मैं समझाने का परियास करूगा ठीक है कैसे हम विश्टू की जलवाईयों को निकल सकते हैं किसी भी तरीके से ठीक है? चलिए पहले थोड़ा सा टाइम लएगा थोड़े टाइम में आप एक बड़ा कॉंसेप्ट फिर से आपका रिवाईज हो जाएगा और यह दिन नहीं जानते तो जान जाएंगे थो सबसे पहले हम विश्व की कडिबंध प्रदेशों को देख लेते हैं है यह आपका है टीक है यह आपका है विश्वती है कड बंद बोलते हैं विश्वती है कड बंध यदि आप ने से बनाव impress एक रूल बताऊंगा एक रूल से ही सारा खेल हो जाएगा आप लोगों का विस्व के किसी भी छेत्र को आपको अपलाई करना है वहाँ पे अपलाई करते हैं आप किसी भी छेत्र के प्राक्तिक बनस्पती के बारे में पता कर लेंगे ठीक है तो पहला है आपका विस्पती है दूसरा है आपका यहां से ले करके ह हम इसको काड़ बाट रहे हैं दस डिग्री सेंटीग्रेट तक इसको बोलते हैं उज्ड कड़ बंध है उज्ड कड़ बंध कड़ी बंध दोनों गुलार्दों में एक एक करके देखेंगे इसको ठीक है दोनों गुलार्दों में एक एक करके देखेंगे, तीसरा है आपका, हाँ, ऐसा गरते हैं, रुख जे एक मिनट, जीरो डिगरी, जीरो से दस डिगरी, जीरो से दस डिगरी, इस पूरे कटिबंद का नाम है, विस्वतिय कटिबंद, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं, भारत की सवे जल बिदुद परियोजनाओं को ठीक है, तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदी राम गंगा, राम गंगा में हैं आपकी राम गंगा परियोजना, रिहंद में हैं रिहंद परियोजना, इ उत्राखंड पे पहली परियोजना क्या है आपकी तीरी गड़वाल डैम है तीरी गड़वाल डैम पे भागी रती नदी पर बना हुआ है यहाँ पर आपकी तीरी परियोजना है ठीक है इसके बाद धौला गंगा परियोजना धौला गंगा नदी है उत्राखंड की यमना पर विश्णूगर पेपली कोड परियोजना बनी हुई है कोटेश्वर में जल बिदुत परियोजना भागी रथी नदी पर बनी हुई है कालिक नदी पर टनकपूर परियोजना है धौली गंगा पर बेकांग विलिंग परियोजना है टून्स नदी पर किसाव बांध परियो परियोजना, सोन नदी पर बांड सागर परियोजना, बारगी नदी पर बारगी परियोजना, नर्बदा नदी पर नर्बदा सागर परियोजना, नर्बदा नदी पर इंद्रा सागर परियोजना, चंबल नदी पर गांधी सागर परियोजना, महेश्वर परियोजना, आपकी नर्वदा नदी पर उंकारेश्वर आपकी ये भी नर्वदा नदी पर है पेंच नदी पर पेंच परियोजना नेक्स्ट है बिहार बिहार में है कोसी नदी पर कोसी परियोजना गुजरात में आपकी माही नदी पर है कटाना परियोजना इसके बाद नेक्स्ट आपका परियोजना जो है आप क्यों कहां परती है बाखड़ा अलग है नागल परियोजना हिमाचल पर्योजना रावी नदी पर है व्यास नदी पर है देहर परियोजना नेक्स्ट है राजिस्थान राइस्थान में जवाई नदी पर जवाई परियोजना चंबल नदी पर राणा प परियोजना यहां पर चल रही है इसके बाद सतलच पे हैं नाफ्था जाकरी परियोजना हिमाचल प्रदेश में इसके बाद आपकी सतलच की सायक एक किस्पीती नदी है इसमें खाप परियोजना है रावी पे चमेरा परियोजना है सतलच नदी पे रन परियोजना है हिमाचल में कोल दम पन विजली परियोजना है उत्तर पर ये हिमाचर प्रदेश में NTPC की पर्थम जल विद्धुत परियोजना भी है जंगु कास्मीर में उज परियोजना उज नदी पर चुटक परियोजना सुरू नदी पर निंगो बाजगो परियोजना सुरू नदी पर गंगा नदी पर्योजना कि संगंगा नदी पर है करनाटक में तुंग्रा भद्रा दोनों के संगम पर है तुंग्भद्रा पर्योजना काली नदी के संगम पर है काली काली पर्योजना नेक्स्ट है आपका अगला स्टेट है करनाटक में ही है इडुक्की परियार नदी पर मदिरा पूझा नदी पर पंबा नदी पर है अरियोजणा क्रिष्णा नदी में स्री सेलम पर्योजना, क्रिष्णा नदी पर नागार्जुन सागर पर्योजना, और गोदावरी नदी पर राम गुद्नम पर्योजना है, नेक्स्ट है आपका अरुदाचल प्रदेश लोहित नदी पर लोहित पर्योजना, तवागांगु नदी पर तवांग पर्योजना, दिबांग नदी पर दिवांग पर्योजना, रंगा नदी पर रंगा नदी पर्योजना, अपर सियांग पर्योजना, सियांग नदी पर और अब्रम्कुत की सायक नदी है कामिंग परियोजना यहां पर कामिंग परियोजना है नेक्स्ट आपका अगला है अगला स्टेट है आपका महारास्ट महारास्ट पे गोदावरी पर जायकवारी परियोजना गिरना नदी पर गिरना परियोजना कोईना नदी पर कोईना परियो नेक्स्ट है आपका तमिल नाडु पे पेरियार नदी पेरियार परियोजना मैटूर परियोजना कवेरी नदी पर पाप नासम परियोजना ताम्रपंडी नदी पर कायपारा परियोजना कायपारा नदी पर ठीक है कायपारा जो है तमिल नाडु की पहली परियोजना मिजोरम में तुई बाई नदी पर तुई बाई परियोजना है नागलन में दोयांग परियोजना ब्रह्मपुत की सहायक दोयांग नदी पर है मेगाले में कुदमकाई परियोजना है अंडमार निकोबार दियूपसों में कलिंग पोंग परियोजना है और भारत से बाहर जो भारत सरक प्राक्तिक बनस्पति तो समझने का एक मैंने रफ ली आपको तरीका बताया कि प्राक्तिक बनस्पतियों को कैसे हम डिकोट कर सकते हैं बहुत आसान तरीका है एक रूल बताए उसनी हम कहीं भी अपलाई करिये वह लेकिन सार्वत्त्रिक नहीं है ऐसा नहीं है लेकिन इसके बावजुद भी आपको हर जगे आप रफली पता कर सकते हैं की भी जल्वाई पता करना वहां से कर लेंगे अब बात करते हैं भारत की प्राक्तिक बनस्पतियों को ले करके कि यहां पर किस प्रकार की बनस्पतियां पाई जाती है तो मैंने जैसा कि आपको बताया कि पर्टिकुलर कुछ आपको चीजे देखनी पढ़ेंगी उसी अधार पे आप निर्धारित कर पाएंगे कि कहां पर बनस्पतियों का क्या अधार है ठिक चलिए एक एक करके देखते हैं समस्ते जाएंगे हम लोग सबसे पहले पहला अधार होना चाहिए वर्सा का वित्रण वर्सा का वित्रण दूसरा अधार होना चाहिए आपका ताप मान टेंपरेचर क्या है तीसरा है उच्चावच उच्चावच चौथा है मिट्टियां मिट्टियां भी निर्धारित करेंगी कि कहां पर कौन सी बनस्पति पाए जाएंगे ठीक है लेकिन सबसे मेजर रोल वर्षा का वित्रण आधा करता है क्योंकि वर्षा के वित्रण से ही बहुत साई चीले बदल जाती है ठीक है टेंपरेचर और वर्षा का वित्रण तो सबसे पहले आपको पता है कि वर्षा इस छेतर में बहुत बड़े इस्तर पे होती है यहाँ पर यह मैंने आपको बंगाल की खाड़ी की साखा 400 cm से ज़्यादा वर्सा कराती है ठीक है यहाँ पर आपकी भारत में और यह आपको आपको पता अरब सागर की खाड़ी की साखा आती है यहाँ पर वर्षा कराती है कराती है ठीक तो ये दोनों छेत्रों में जो बनस्पती होगी वो मैंने आपको बताए एक प्रकार को बनाया ना बनस्पतियों का देखे उसमें क्या है जीरो से 10 डिगरी के बीच में सदा बहार बनस्पती आपको मिलेगी लेकिन देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीजे है वर्षा का वित्रण चुकी इस जगह पे कुछ और है ठीक है तो यहाँ पर बनस्पतियों का अधार बदल जाएगा यहाँ पर कोरो मंडल टट पे भी वर्षा होती है उजड कडबंदिये सदा बहार बन ठीक है यहाँ पर पाय जाते है यहाँ पर वर्षा सबसे कम पाय जाती है ठीक है तो जब यहाँ पर वर्षा सबसे कम पाय जाएगी तो यहाँ पर पाय जुकी पूरा भारत उजड कडबंद में ही आता है तो यहाँ पर पाए जाएगी उज्ड कडबंदिये काटेदार जाड़िया या सुस्क बनसपतिया उज्ड कडबंदिये सुस्क बनसपतिया तो इस जगे पर क्या पाए जाएगी उज्ड कडबंदिये सुस्क बनसपतिया सुस के GA мैंडे लिख वाया होगा चार नंबर देखिए मरुस्थली बनस्पत्ह कुछ लिखा होगा चुकि आप इसको देखेंगी तो ये आप का is HR नंबर पे आयेगा ठीक रफली आप देखेंगे तो यहां पर सिर्फ यहाँ पर भी आपकी मरुस्थल बना पाई जाती है अब बात है यह वाला चैती यह परवतीय चैत है बहुत आसानी से उश्ड कड़ बन दिए कूण्डधारी वन क्यों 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 कि यहां पर उच्छा वच यहां पर कारक बन गया उच्छा वच ऐसा है क्योंकि बहुत हाइट में 4000 मीटर से ऊंची आपकी पर्वत चोटीं तो यहाँ पर कैसे पाई जाएंगी आपकी तुंड्रा बनस्मात estavam पाई जाएंगी टैगे बनस्मातिया याँ यह जाएंगी कोनधारी वन Ici रहा ए यहाँ पüne यहाँ पर देवर कीर्गीं कैसे कैसे होते हैं ट्रेंगुलर सेप में होते हैं तो यहां पर पाई जाएंगे आपके उज्ड कड़बंदी कोंडारी बन तो पहला आपको उज्ड कड़बंदी सदाबहर बनस्पतियां उज्ड कड़बंदी सुख्सक बनत्पतियां उज्ड कड़बंदी परवतिय खाएंगे ठीक है उख्ड जैसे नीम है नीम के पंढ़ पाती बने अपनी पत्तिय गिरा देता है ठीक है तो यह वाला पूरा जो अपका बेल्ट है यह पंढ़ पाती बनों का पाए जाएगा ठीक है तो भारत में मुख तौर पे यह प्रमुख बनसपतियां पाए जाती हैं बाकी जो छेत्र आपके यहां जो आरी यह चेत्र यहां पर मैग्रो बनस्पतियां पाई जाती हैं, जितने भी जो आरी यह चेत्र हैं, यहां पर आपको मैग्रो प्रकार की बनस्पतियां पाई जाती हैं, जो आरी यह वन पाई जाते हैं, ठीक है, तो भारत में पांच प्रक कि यह कुल्चर पैटन है कि कहां पर कौन सी ठीक है यह देख लेंगे कोई बहुत बहुत इंपंटन नहीं है आप फे अगे है है कि फेक है अगल में अगल झाल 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 अब नेक्स्ट आपका इसी के अंतरगत थोड़ा सा कुछ चीजह और देख लेते हैं उज्ड कडबंदी सबसे पहले इनके बारे में दो-दो बाते मैं आपको बता देता हूं कि कहां पे कौन-कौन सी किस प्रकार के पौधे पाए जाते हैं तो आप देखते हैं हर बार वन इस्तिती रिपोर्ट निकालते हैं तो वन इस्तिती रिपोर्ट क्या है हर बार इनके पास एक डेटा रहता है पर्टिकुलर कितने पेढ़ हमने लगा दिये पूरे भारत बर में इस सपता में पूर एक सपता मनाय जाता है जिस सपता में पूरा का पूरा भारत के पहले क्रिसी मंत्री कौन थे कनया लाल मडिक लाल मुंसी के अम मुंसी साहब जो थे इनोंने ही ये 1950 में अधिक वाव आंदोलन शुरू किया था उसी के तहत ये पूरा एक जुलाई से साथ जुलाई के बीच में पूरा क्रिस्प बन महस्तों मनाई जाता है तो इनके द्वारा जो पूरा का पूरा ये वन इस्तिती रिपोर्ट और ये सारी चीज़े होती हैं ये इसी टाइम पीरिड़ प सथां तक मेरे ख्याल से बहुत गलत होता है बहुत अत्ता के सही नहीं रहता है ठीके चलिए आब एक एक करके हम लोग कहां पे कौन सी बनस्पती पाई जाती है सबसे पहले बात करते हैं हम लोग सदा बहार छेतर जो होता है आपका सदा बहार छेतर या उष्ड कड बन दिये सदा बहार छेतर आप में कौन कौन से ब्रच पाई जाते हैं सबसे पहला ब्रच होता है आपका नारियल का, नारियल का सदा बहार बिर्च का पेड़, इसकी कभी भी पत्या नहीं गिरती हैं, आबनूस का पेड़, रोजबुट का पेड़, बेत का पेड़, एबोनी का पेड़, महोगनी का पेड़, तार का पेड़, ये सारी पेड़ आपके सदा बहार, जो सदा बहार ब जोरम, ये वाला चेत्र, अंडमान, निकोबार, द्यूपसमू, पश्मी, गाट का चेत्र, तो यहाँ पर किस तरीके के पेड़ आपको मिलेंगे, तार का पेड़, महोगनी का पेड़, नारियल का पेड़, एबोनी का पेड़, आबनूस का पेड़, बास का पेड़, होती वर्षा का वितरण सौब सेंटीमीटर से लेकर के 200 सेंटीमीटर तक होता है, और यह जो हमने यहाँ पर यह वाला हिस्सा देखा, यह पूरा हिस्सा पर्टिकुलर, इस हिस्से में आपकी जो प्राक्तिक बनस्पति, उष्ड़कडबंदी, पंडपाती बनस्पतियां ह नहाँ पर कौन-कौन से पाई जाएगे वन, साल का पेड़, साल, सागवन, सीसम, चंदन, आम, हरड, बहेडा, आवला, मौः, हल्दू, बहुस तरे पेड़ ہیں, ठीक है, अब आप आप बाकी नीम नीम भी इसके अंतर गताता है, साल, सागवन, सीसम, चंदन, आम, नीम, मौला मौहा ठीक है यह सारे पेड़ आपके जितने भी हैं तो आपका जितना भी उत्तर प्रदेश है उत्रांचल है पश्चिम मंगाल है महराष्ट है ठीक है उडीशा है छत्तिस गड़ है यह पूरा बिल्ट आपका यही है इसी बिल्ट पे उल्ड कडवन दिये पत्जडव चर्वना रिठा बेर आंवला करील नागफरनी ऊजökन है रिठा केर बेर आवला करील आदी के बश्च हैं पर पाए जाते हैं तो यह आपका जो राजिस्थान गुजरात हैदर्शनी पत्तर प्रदेश है मद्द प्रदेश है और करनाटक का जो छेटर है करनाटक के यह करना टक क cities छेत्री इस चेत्र में ये बल पाए जाते तेकंद मैग्रो बनस्पति गोडि को डेल टाई बन कहते हैं यहां पर जो आप के प्रमुख बन होते हैं कौण कौण से बन होते हैं यहां पर आपका स कहां मैं घूर बनस्पत्यों में लिख लिए में मैं गोर्ने तार सुरिय ना कैसुरी नारियल qig haven देल्टा का नाम पढ़ा सुवाद सुन्दरी ब्रख्ष भीरत हैं सुंद्री ब्रक्ष भी यहाँ पर उखते हैं इसलिए सुंदर बन का जो डेल्टा का नाम पढ़ा है वो इसलिए पढ़ा कि गंगा ब्रंपुत के डेल्टा में सुंद्री नामक ब्रक्ष पाए जाते हैं ठीक है नेक्स्ट परवुतिये बन परवुतिये छेत्रों में कहां तक पाए जाते हैं क्या क्या पाए जाते हैं ठीक है लिख लिजे ओक देवदार देखो सबसे पहले जब आप हिमालेन छेत्र में चड़ेंगे उपर तो नौसो मीटर तक की उचाई में जाएंगे तो वहां पर सदाबाहर पेड़ मिलेंगे आपको सदाबाहर बन लेकिन जैसे उसके उपर जाना चालू करेंगे आप नौ पौड़ी वगयरा ठीक है आप पौड़ी वगयरा जाएंगे तो फिर आप पौड़ी वगयरा में देखेंगे तो पूरा का पूरा पौड़ी गड़वाल हिमाले पे तो आपको जैसे ही नौसो मीटर से उपर जाएंगे वैसे ही बनस्पती बदल जाएगे ठीक है तो यहा जैसे 1800 से 3000 मीटर की उचाई पर जाएंगे तो यहां पर सम सीतोल्ड कोड़धारी बन पाए जाएंगे आपके जैसे उचाई पर बढ़ते जाएंगे एक बार इसको भी आप बनाना चाहें तो बना लीजिए साथ में हाइट के हिसाप से भी बनस्पती आपकी बदल जाती है यदि हम हाइट के हिसाप से उपर चलते जाते हैं तो सबसे उपर आपका ये क्या है 900 मीटर तक की बात है सबसे पहले हम 900 मीटर तक उचाई में 900 मीटर तक चड़ेंगे तो यहां पर सदा बहार बन पाए जाएंगे यह बना लिजे ठीक है 900 से 1800 मीटर तक यदि आप जाएंगे तो यहाँ पर क्या पाए जाएंगे सीतोजड कड़ बंदी चौड़ी पत्ती वाले बन पेड़ सीतोजड कड़ बंदी चौड़ी पत्ती ठीक है यदि इसके उपर जाएंगे 1800 सो ले करके आप 3000 तक जाएंगे तो यहाँ पर सम सीतोजड कौड़ बन पाए जाएंगे 3000 मीटर तक जाएंगे तो सम सीतोजड कौड़ बन ठीक है इसके उपर यह दिया आप जाते हैं तो आपको 4800 सो से 5000 इसके उपर यहाँ पर 4800 से 5000 मीटर तक में टुंडरा बनस्पती मिलेगी चुंडरा बनस्पती और 5000 से उपर जाएंगे तो बनस्पती भीहीन हो जाएगा बनस्पती नहीं होगी बनस्पती भीहीन छेत्र होगा बर्प से ढका हुआ छेत्र होगा ठीक है हमेशा बर फिस से उपर जब भी रहती है जब भी आप जाएंगे पाड़ों में तो आप एक यह पैटन देखेंगे ठीक है तो आप देखेंगे कि फार इस प्रूस चीड सनोर चीड वगयरा जो होता है ना चीड आपका यहां पर मिलेगा इस तीन हजार से उपर वाली क्या उपता है यह बत्ता यह लिख लिजिए इस वाले बिल्ट पर लिखें यहां पर यहां पर इसी क्या यहीं पर टिक करके लिख लिजिए अठारा सो वाले पर नौसों से अठारा सो के बिल्ट पर क्या क्या मिलता है कि ठीक है कि यहां पर आपके सीतोड कडवंदी चोड़ी पत्ती वाले बनों में आपके जितने भी बन हमने उस पे देखे हैं ये वाला जो आपका बता रहा हूं मैं जो दूसरे वाले में देखा है हाँ यहाँ पे लिखे ओक देवदार वर्च मैपिल ठीक है इसके उपर लिख लिजे फर इस्प्रूस चीड सनोवर इसके उपर में फर इस्प्रूस चीड सनोवर ठीक है इसके उपर लिखे यहाँ पे लिखे ब्लू पाइन यह भी ब्रच्छो का एक प्रकार है कहाँ पे है नई टुंड्रा तो अलग बनस्पति है वो लाइकेन टुंड्रा बनस्पति घास काई लाइकेन ऐसे टाइप की बनस्पति होती है छोटी-छोटी बनस्पति ठीक है जैसे से आप नीचे जाएंगे पतियां उपर-उपर जाने पर छोटी होती जाएंगी नीचे आते पश्मी हिमाले का पैटन है पश्मी हिमाले में आपका जो पैटन है वो यह पैटन पाए जाता है आम तोर पे ठीक है पश्मी हिमाले पे आपका पैटन यह पाए जाता है पांच हजार मीटर तक में बनस्पतियां मिल जाती है ठीक है इसके उपर फिर आपका बनस्पतियां ख पर देखेंगे जो उच़ी परवचोटिया है आपको इस malt प्यादा मिलेंगे इस hottest यहाँ से ज़्याधा चालु से ज़्या चालू होती यहादा तो नेपुन पर ही पढ़्यादा ठीक है तो आईसे में यहाँ पर 4000 DV कर रहता है Olha और यहाँ पे आपका 5000 मीटर है 5000 मीटर पे तक बनस्पति मिल जाती है इसके उपर चालू जाती हिम रेखा इसको बोलते हिम रेखा यानि इसके उपर से आपका क्या होगा बर्फ ही जमी मिलेगी हमिशा बनस्पति भी हिंच passado मिलेगा ठीक है तो यह हो गया आपका ठीक है और आपको सबसे नीचे वाला छेतर जो यहाँ वाला छेतर होगा यहाँ पे यहाँ पे ब्रच्छा और जाडिया बहुत सारे मिलेंगे आपको जाडिया एवन ब्रच ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं next यह हो गया आपकी बनस्पतियां सारी की सारी कि अब बनस्पतियों में कुछ बचाए लगबग लगबग कहाँ पे कौन सी बनस्पति पाई जाती है हमने देख लिया ठीक है आगे एक चीज और लिख लिए भारत को आठ बनस्पति चेत्रों में बाता जाता है बारत को आठ बनस्पति चेत्रों में बाता जाता है लिखना हो तो सबके नाम एक एक लिख लिजे पहला है पश्यमी हिमाले छेत्र पहली बनस्पती छेत्र है पश्यमी हिमाले छेत्र दूसरा है पूर्भी हिमाले छेत्र पश्मी हिमाले छेतर में चीड, देवदार, संगुधारी, ब्रच्छी ये सब पाए जाते हैं पूर्भी हिमाले छेतर में जो हैं ओक, जैफल, दूइफल, फूलों के बड़े-बड़े पेड़ ये सब पाए जाते हैं तीसरा है अपका आसम छेतर पहला है पश्मी हिमाले छेत्र, दूसरा है पूर्भी हिमाले छेत्र, तीसरा है आसम छेत्र चोथा है सिंदु का मैदानी छेत्र सिंदु का मैदानी छेत्र नेक्स्ट है गंगा का मैदानी छेत्र सिंदु का मैदानी छेत्र, गंगा का मैदानी छेत्र फिर नेक्स्ट है धक्कन छेतर, नेक्स्ट है माला बार छेतर, नेक्स्ट है अंड मान छेतर, अंड मान छेतर, ठीक है, बनों से बहुत सारे प्रोडक्ट निकलते हैं, forest product निकलते हैं जैसे कि माली जे आपका तेंदू का पत्ता है ठीक है तो ये बनों से ही प्राप्त होने वाला product है आपका जो ओडिशा है मद्द प्रदेश है 37 गड़ है दच्छन पूर्वी राजिस्थान है यहां पर आपकी इनकी जो है यह तेंदू के पत्ते का प्रयोग करते हैं बीडियों बीड़ी उद्ध्योग है ना पूरा बीड़ी जो आप पीते हो तेंदू के पत्ते पे लिफ्टा होता है ठीक है उसके अंदर जो पूरा से पाते हैं लाग का प्रयोग करते हैं लाख लाख एक कीरा कीरा होता है कोरिया कीरा कोरिया कीड़ा कीड़े की लार होती है लाग ठीक है तो लाग का प्रयोग हम लोग करते हैं जारखन में इसका प्रयोग औसधी बनाने में रेसम रंगने में है ना चूडियां बनाने में पेंट बनाने में हैं एलेक्ट्रोंक बहुत सब्सारे समान बनाने में spirit बनाने में इन सब चीजों में लाग का प्रयोग किया जाता है तो तेंदू पत्ता हो गया लाग हो गया बेंट हो गया बेंट बेंट एक तरीके का कह सकते हैं कि बनों के दलदलों में उगता है पतला सा पत्ता होता है इससे बहुत सारे तार बनाए जाते हैं रस्तियां बना अ dzięki होती है और इसके माद्याम से आपका बैक्स बनाए जाती है सिड़ाई गोंद घर कको बनाते हैं गोंद ढाली जाती है लिश्त से प्रिंटिंग में प्रियोग होती है टेक्सटाइल से में प्रयोग होती है कागज सेक्टर में प्रयोग होती है पेंट में प्रयोग होती है कौडी में प्रयोग होती है ड्रक्स बनाने में भी गोंद का प्रयोग किया जाता है ठीक है इसके बाद बहुत सारे हो गया चंदन हो गया चंदर पेहंदी क्या है मेंधी का पेड क्या है कलर ही तो मिलता है ना उससे आपको एक कलर एक रंग मिल जाता है चंदन के पेड़ से सहतूत से सहतूत के पेड़ से भी कलर मिलता है सागाउन से बीकलर मिलता है सफूला कैसर से केसर में भी एक कलर होता है कैसर को कभी अधिकल डूद में डाल यह तो पूरी पील होगा दोर है ना तो ऐसे सब कथा कथा क्था किया है आपका खाने वाला ठीक है एक है कि भी कर फखले अ जैक रहे तरीके का रंग है कथा भी कि आपका एक कलर होता है तो बहुत सारी चीजें ब्रच हमारे लिए मतलब एक तरी किसे प्राक्तिक तोर पर ब्यापक और सदियां भी मिलती है और साथ साथ ठीक है हर एक ब्रच में और सदिये गुण भी होते हैं तो ब्रच मतलब पर्याप्त संसाधनों के एक बड़े तक रám अजी हमें ऑल से अंडेस्टियल सेक्टर की तरफ निकलना चाहिए आमंसेजिक में अब क्या बचाएग्री पर कैल ऐक है आपका टतले करन चलता है किसे तुदेगी भारत में जो कर्शी स्य रितुएह थी प्रमुक्त निश्यृ व्राहे दिसम्बर और जनमरी के महीने का है तो खरीप की फसल पहली होती है आपकी जून से सितंबर के महीने तक होती है इसके बाद आपकी रवी की फसल होती है कब तक होती है मार्स तक की फसल जो तो जो खड़ी 52 होती है को त्री राज्यों में मुखत औरफ़ चावल खड़ी के वसल में धान की कहती करते हो आप चावल का पास बाजरा यह सारी मक्का जुआर आठर यह सारी फसले कब हुम प्रियोः करते हैं जब कि फशल होती है टिक रभी की फसल में गेहू चना तरोई सर्सो जओ सारी चीजी है रभी की फशल कृसी रित्म है मक्का जुआर अरहर तुर यह विबिन्य प्रकार की दालों का भी वहां पे और विबिन्य प्रकार के जो है आपको खादे पदार ठीक रभी की फसल अक्टूबर से मार्च के महीने में जिसमें गेहूं चना सरसो जव इत्यादी प्रमुक फसलें इसके अलावा जायद की फसल आप पैटन मना दिया गया है और इसी पैटन से चीजे चल रहे है तो सबसे पहले बात करते हैं एक एक फसल को उठाए जाए या फिर एक बार इसमें देख लेते हैं साइद इसमें मांचित्रण है यह आपका agriculture pattern है कि भारत में कैसे खेती की जाती है ठीक है तो कहां पर कहां पर जूमिंग कल्टिवेशन है कहां पर आपका जो है परवती क्रिसी है कहां पर सीड़ी नुमा क्रिसी है यह बहुत बेसिक से चीज है ठीक है यह चेत्र आप देख रहे हैं यह आपको इस पॉर्ट दिख रहे हैं यह सारे स्पॉर्ट परवतिये चेत्रों के हैं लेकिन सब परवतिये नहीं है कुछ मैदानी चेत्रों में भी जंजातियां रहती है इन जंजातियों के द्वारा जूमिंग क्रिसी की जाती है जूम क्रिसी का मतलब क्या होता है एक जगए खेती करने के बाद यहां पर बीए पर्वती क्रिसी देखने को मिलती यह पूरा बेल्ट यहां पर भी आप देखेंगे ठीक है यह वाला पूरा बेल्ट आपका सुस्क खिरी है यहां पर ठीक है तो उसी प्रकार से ये इसलिए समझना जुरूरी ही क्योंकि हमें इसी अधार पर पता चल पाएगा कि कहां पर क्या हो रहा है इसके बाद जो है दूसरा है सिंचित क्रिसी ये वाला पंजाब ये पूरा हरित करांती वाला छेत्र है इनके पास बड़ी मात्रा में सिचाई के साधन नदियां और सासा तुरबरक तो ये पूरा का पूरा सिंचित छेत्र है ठीक है सिंचित क्रिसी यहां पर की जाती और पूरा ये वाला बेल्ट साउथ इंडिया का यहां पर सिंचित क्रिसी का की जाते है ठीक है इसके बाद जो है आपका अगला है आद्र क्रिशी आद्र मतलब यह नदियों द्वारा नदिया बहुले छेतर हैं जहां पर पर्रयाप्त मात्रा में जल के उपलब देता है तो यहां पर आद्र क्रिशी की जाते हैं नदियों के द्वारा नहरों के द्वारा नलकूप तो यह आपका क्रिसी प्रारूप है नेक्स्ट है आपका चावल उत्पादक छेत्र कौन-कौन से छेत्र है जहां पर चावल को उत्पादक ज्यादा होता है उच उत्पादक तक ऐसे होती है तो एक करके इसमें थोड़ा सा कुछ कुछ फैक्ट जानने बहुत जरूरी है हम इस पर कुछ फैक्ट लेकर के चलेंगे सबसे पहले लिख लिजे भारत को पंद्रा क्रिसी जलवायु छेत्रों में बाटा गया है टोटल एक ग्रीक लेमिटिक जोन कितने हैं पंद्रा इससे प्रश्न पोस्ता है आपका टोटल भा थेका 15 के 15 लिख्वाने के जुरूत नहीं है ठीके पहला आपका पस्चमी हिमाले प्रदेश दूसरा है आपका पूर्वी घीमाले प्रदेश तीसरा है आपका गंग का निशली घाटी वाला मैधान चोथा है आपका गंग का मर्द्वर्ती घाटी Vishatree वाला मैधान आठवा है आपका पूर्वी पठारी वा पर्वतिय चेत्र आठवा है आपका मद्ध वर्तिय पर्वतिय या पठारी चेत्र नवा है आपका पश्मी पर्वतिय या पठारी चेत्र दस्वा है आपका दच्छनी पठारी वा पर्वतिय चेत्र ग्यारवा है पूर्वी टटी मै मैदानी वा घाट छेत्र तेराओं हैं गुजरात पर्वती वा मैदानी छेत्र चौदाओं हैं पश्मी सुस्क छेत्र और पंद्रवाँ हैं दूपी छेत्र तो अलग अलग तरीके से एक ग्रो क्लाइमिटिक रीजन है कोश्चन सिर्फ यह आता है कि भारत को कितने क्रिसी जल मिजोरम त्रिपुरा सिक्किम और नागलेंड आते हैं निचली गंगा घाटी का मैदान इसमें पश्ची मंगाल आता है निचली गंगा घाटी का मैदान ठीक मद्वर्ती गंगा घाटी का मैदान उत्तर प्रदेस और विहार दोनों मद्वर्ती छेत्र में आते हैं गंगा क उपरी घाटी मैदान केवल उत्तर प्रदेस आता है इसमें उत्राखंड का छेत्र भी है इसके बाद ट्रांस गंगा का मैदानी छेत्र इसमें चंडीगड यानि गंगा के उस पार ट्रांस गंगा चंडीगड दिल्ली हरियाणा पंजाब और राजिस्थान यहां पर गंगा यह ट्रांस गंगा के चेत्र हैं इसके बाद पूर्वी पठारी वा परवतिये चेत्र में बिहार मद्ध प्रदेश ओडिशा महराष्ट पश्यमंगाल मद्वर्ती पठारी वा परवतिये चेत्र में मद्ध प्रदेश उत्त्रप्रदेश राजिस्तान पश्मी परवती वा प महराष्ट वा तमिलनाडू गुजराथ परवतिय वा मैदानी छेत्में गुजराथ दमंद्यूप दाद्रा नगर हवेली राजस्थान पश्मी सुस्क प्रदेश में राजस्थान और दूपिय छेत्र में अंडमान निकोबार द्यूपसमों लक्षद्यूपसमों यह मतलब पूरा पैटन बनाये गया है ठीक है पैटिकुलर पैटन यहोंने डेवलप किया है अब चलिए एक एक करके थोड़ा सा देखते हैं पहली फसल आपकी चावल तो चावल कैसी फसल है आपकी उज्ड कडबंदी फसल है ठीक है भारत एक उज्ड कडबंदी और मांसूनी होगा आया जाता है और देस के कुल खाद्यान वाले छेतर में 47% छेतर में हम चावल की क्रिसी करते हैं ठीक है चावल की सीथ कालीन फशल है इसकी आमन दूसरी ये बोरो बोरो ग्रीश मकालीन फशल है आमन बोरो और तीसरी आउश आउश जो है सरद कालीन फशल है ग्रीश मौर उसके मद्ध है आमन आउस और बोरो ये तीन प्रमुक फचले हैं ठीक है कहां कहां इज्यादा चल चावल होता है भारत में पूर्वी भारत में सबस्यादा पूर्वी भारत के मैदानी छेत्रों में सबस्यादा चावल होता है सबस्यादा उच उत्पादक छेत्र यह है आपका जिन चेत्रों में उच उत्पादकता होती यह वाला चेत्र यह होती है यहां पर पंजाब हर याणा यह वाला च्छेत्र में आपके चावल के उत्पादक्ता बहुत अच्छी है ठीक है तो यह आपको तीन बेल्ट आपके प्रमूख है बाकी गोवा के टटिये च्छेत्र में चावल गॉब होता है और तमिल नाडवाल लेकौरो मंडल द्यूप हर यहां पे चावल होता है तो यह उठ्च पादक्ता वाले छेत्र है आपके ठीक है यहां पर चावल आपका को वोता है तो मध्यमुत पादक्ता में आप देख रहें दूसरी ये बीच में मध्यमुत पादक्ता लेकिन जो मुख छेत्र है बाकि जहां ब्लैक है इसका मलब यहां चावल आई नहीं राइस्तान वाले चावल इंपोर्ट करते हैं दवदर से लेकिन चावल की खेती वहां पे नहीं होती है ठीक है तो चावल का मुख के छेत्र क्या आपका पूरवी भारत का मैदानी प्रदेश यहां पे चावल होता है जिसमें पूरवी उत्तर प्रदेश बियार पश्यमंगा ठीक है टटी मैदानी चेत्र जितने भी टटी मैदानी चेत्र हैं यहां पे ठीक है यह टटी मैदान तमिल नाडू हो गया उडिशा हो गया यह सब टटी मैदानी चेत्र गुवा का चेत्र हो गया यहां पे चावल पर्याप्त उगाये जाता है ठीक है इसके बाद आपका न प्रिस्त भाग पर गेहूं की क्रिसी की जाती है लेकिन एक चीज यह ध्यान रखेगा कि इसका जो उत्पादन है ना वो जादा है गेहूं से प्रती हेक्टेयर उत्पादन गेहूं का चावल से जादा है ठीक है और चावल के लिए जादा खेती की क्रिसी सिचाई की जूरत ह होती है इसके लिए ज्यादा क्रिसी सुचाई को उसकी है ना उसकी अपेक्षा काम है तो देश के कई हिस्सों पे जो है गेहों की फशल होती है ठीक है इसके अलावा प्रमुख उत्पादक राज्ज कौन है उत्तर प्रदेश सबसे प्रमुख राज्ज है जो गेहों की फशल टार उत्तर प्रदेस टिका और उत्तरप्रदेस है ठीके नेक्स्ट है अग्ला है जल्दिले फैस्पर lies sweet है तीन लेंगे हरिट केरते में सबस्ष्यादा प्रभाव जो पड़ा वह गिक पर क्रिसी पर ही पड़ा यह आपको द्यान में रखना पड़ेगा गेहूं की क्रिसी पर सबसे आधा पड़ा और इसका सब से ज्ञादा अधा उत्तपादन जो है उत्तर परदेश पंजाब और हर्याड इन तीन राज्जों को ने भरिद कौरांती-व फसल का सब स्यादाइव उत्पादन किया ठिक उत्पादक्ता की मात्रा भी अलग थी और उच्च याद क्र现在 अगला जाओ जो है जव मोटी मोटे अनाच के रूप में की गढ़ना कि जाती है ठीक है और ये समानेता बालूई मुट्टी वाले छेत में पाए जाता है ठीक है तो ये ज़्यादा तर आप देखेंगे कि जव जो है आपको सबसे ज़्यादा जव भी उत्तर प्रदेश में ही होता है ठीक है बिहार और उत्तर प्रदेश दो छेत्र हैं दो छेत्रों में जौकी खेती की जाती है अगला है चुवार जो है यह आपका इसमें जरूई नहीं की बहुत जदा इसमें सिचाई की जुरुत पड़े तो इसके लिए आपकी इस पे बालूई यह आपका यह राई स्थान पड़ भी जाए तो भी हो जाता है तो राजी स्थान में सबसे अधाब का राजी स्थान गुजरात महराश्ट्र हरियाना मद्य प्रदेश उत्त्र प्रदेश में बाजरे की खेती होती है ठीक है बेसिक इसके बाद नेक्स है आपका बाजरा मतलब गरीबों का भोजन है तो एक तो सबसे पहली चीज मक्का सीथ कालिन फशल है ठीक है सीथ कालिन फशल है और इसके लिए बहुत जरूरी है कि नाइट्रोजन यूप्त गहरी धोमत मिट्टी होनी चाहिए अच्छी कहती होनी चाहिए और देश में सबस्यादा मक्का उत्पादन का कारे करता है उत्तर प्रदेश astrolog oggi पण्जाब में ठीक है पंजाब का मक्का अच्छा होता तो जो भी आप स्वीट कॉन खाते हैं जो इतना बड़ा-बड़ा मक्का होता हो अमेरिकन मक्का होता है अमेरिकन स्वीट कॉन होता है इंडिया वाला भुट्टा होता है अगला है दाले तो जो लोग साका हरी हैं उनके पास एक ही साधने प्रोटीन प्राप्ति का हो है दाले डालों से ही आपको प्रोटीन मिलती है और हमारे याँ पे रभी और खरीब डोनों फसलों के अंतरगर डालों की परियाप्त केती होती है अरहर, चना, मतर, मसहूर, मूंग, उदद, लोबिया, आदिकी, जितने भी डाले मूंग फली दाल है कि कि इसमा अते लहन में आता है तो प्रोटीन यदि- सबसे जादा जो प्रोटीन पर शॉर्यादे प्राइड प्रोटी पिर सोया बीन, आप लोगो लगो लगो बराबर प्रोटीन प्रोटीन पर शाथा आती है ठीक है उसमें मुंफली नहीं रहता option तो आप लगा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अगला नेक्स्ट है आपका अरहर तो अरहर के बारे में दो तिन बाते हैं सबसे ज़्यादा अरहर आपका कहां होता है आप को अब यहां अब जतनी दलहनी कि फसले हैं दलहनी फसलों में सबसे प्रमुक राज्य है आपका मद्परदेश ठीक है मद्परदेश में सबसे दलहनी फसले होती हैं और सोयबीन तो नंबर एक हापका मद्धप्रदेश बाकी देखिए महाराष्ट तमिलनाडु करनाटा कांद्धप्रदेश आदीन छेत्रों में भी पर्याप्त मात्रा में होता है ठीक है बाकी नगदी फसले होती हैं कुछ वाड़िजिक फसले जैसे की गन्ना गन्ना सुगर के निसमें भी आपका ठीक है तो स सबस्यादा मिले जो हैं महाराष्ट्रा में और सबस्यादा उत्तरप्रदेश करता है लेकिन दीरे दीरे गन्ना सिफ्ट होता जा रहा है दच्छन की तरफ पे ठीक है जैसे तमिल नाड़ुआ मीलों को लेकर के उत्तर प्रदेश में तो सबसे ज़्यादा हो गए आपका यूपी ठीक है चलिए है अच्छा नेक्स्थ है आपका रबर रबड़ भी आपका एक नगदी फचला है और नगडं रबर जू है सबसे ज़्यादा पाया जाता है आपका ब्राजील में दच्षनी अमेरीका में ब्राजील में सबस्यादा रवर्ट सらगी उती है यह, वहाँ से लाकरके हैं करल वाले छाइज में दुछता सब्यार नदी के करते हैं और सबस्यादा कर देते .क्योंकि भारत में बimmen बायत बात में चाय पिलाई जाती घरों पर चल्जेंब सबस्यादा इसको खतम भी करता है इसके बाद कुछ रेशेदार पसले यह यह समय और कह accumulated काफी और कहुआ तो कहुआ का सबस्याद उत्पादन होता है भारत में कहां पर करनाटक वाले छेतर में करनाटक जो है और असम जो है आपका चाय उत्पादन पर नंबर एक है ठीक है के ला में भी होता है तो चुटपूट होता लेकिन सबस्याद का हुआ का करनाटक में होता है ठीक है रेसेदार फसले में आपका जूट आता है ठीक है जूट पहले जब आप स्कूलों में जाते थे तो बैठते थे जूट के अभी अभी भी दिरे-दिरे लेकिन इसका का प्रयोग कम होता जा रहा है तो इसके था है बोरे रसियां काली इन कपड़े आदिस के द्वारा बनाया जाते हैं जूट इंडस्टी भारत में विश्चु की सबसे बड़ी इंडस्टी हुआ करती थी लेकिन जब भारत का विवाजन हो गया तो दिक्कत यह हो गई कि जितन ज्यादा हुआ करता थे समय में क्योंकि इसको उत्पादन करने में बहुत ज्यादा जरूरत नहीं होती बहुत सस्ता स्रम भी मिल जाता है और देश में अभी सबसे आदा जूट उत्पादन का कारें पश्यमंगाल ही करता के लिए 70 परसंट जूट उत्पादन आपका पश अगरी कल्चर का मात तो बढ़ रहा है इस समय लेकिन लगातार अब अगरी कल्चर पर्टिकुलर हम खुदी प्रयास करेंगे कि अगला एक सब्जिक्ट ही पर्टिकुलर एग्री कल्चर चालू किया जाए क्योंकि यूपीस से में इस बार 11 कोश्चन पूछ है इनोंने 11 12 क क्योंकि पर्टिकुलर अब जो आपका वन सेवा परिक्षा है और फॉरेश डिपार्टमेंट के एक्जाम को यह लेकर के अगरी कल्चर और इन्वार्मेंट दोनों को लेकर बहुत सारे क्वेशन पोचे रहा है तो अगरी कल्चर को अब अलग से हम लोग देखेंगे अब करते हैं खने संसाधनों को लेकर के ठीक है तो सबसे पहले खनीच क्या है खनीज एक प्रकार का प्राक्तिक संसाधन है जिसकी रचना एक स्यधिक तत्तों के संयोजन से प्राप्त सैलों से मिलती है वो खनीच कहलाता है आपका और बुगार्विक संपदा के तौर पे के द्वारा प्राप्त होता है जब हम जीवास्माइश का करते हैं तो ठानिज दो जो प्रकार कर epic नहीं से जब सब्ढ़ने से ताम्भा होगया लोहा ओंगया थीं हो गया बैक्सीट औरहे हो गई मैगनीज हो गया है ना यह सारा आपका धात्वी खनीज है और अधात्वी खनीज वह जिन्सको गलाने से धात्व की प्राप्ति नहीं होती है जैसे चूना पत्थर हो गया डोलमाइट हो गया फास्पेट हो गया जिस्पम हो गया मैगनेसाइट हो गया तो यह सारे धाद्तवी कनिज प्राया आपके अगनिय सभे लोग। अगने चट्टानों पाए जाते हैं और अधाद्तिक लिडिड sih आपके होते हो परत दरावसाधी चट्टानों में ठीक है तो दो प्रकार से खनीज होते हैं और इन में से भी हम खनीजों को दो प्रकार से और बांट सकते हैं लोहा खनीज या अलाओ खनीज जिन खनिजों में लोहे कांस होता है उन्हें लाओ खनिज कहते हैं और उन्हें लोहा इस पात उद्योग के लिए प्रयोग किया जाता है जैसे कि मैगनीज हो गया, टंगस्टन हो गया, लोहे के सारे आयस्क हो गये आपके ये सारे आपके कैसे होते हैं लोहा खनीज होते हैं अलाओ खनीज वो होते हैं जिनमें लोहे का अंस नहीं पाया जाता है इन्हें अलाओ जैसे तांबा, जैसे सोना, जैसे सीसा, जैसे बाकसाइट, जैसे टिन, मैगनीसियम ये आदी जितने भी आपके कैसे हैं अलाहो खनीज है तो खनीजों को दो प्रकार से बाटा जा सकता है पहला है धात्वी खनीज और दूसरा धात्वी खनीज यानि जिस्म को गलाने से धातु मिले जिसको गलाने से धातु ना मिले एक प्रकार ये है या फिर दूसरा प्रकार है कि हम इसे लोहा खनीज या अलोहा खनीज में बांड़ दें तो भारत में सबसे ज़्यादा जो खनीज छेत्र है सबसे बड़ी बेल्ट है हमारे यहां पे उत्री पूर्वी प्राइदूपी चेत्र है जो प्राइदूपी भारत है यहां पर सबसे ज़्यादा आपका पठार रहे नागपूर का पठार रहे सब्सक्षाद को यहां पर आपको लोहाइ स AG 93 परसत क्रोमाइट यह सारी चीज़ें यहां पर पाई जाती है ठीक है तो एक बार देखते है साहिद इस पर कुछ मांचित्र हमें मिले अच्छा अभी एक क्रिसी एक्रिकल्चर कहीं है चाय का उत्पादान है चाय का देखिए असम का छेत्र है आपका और यह हिमाचल प्रदेश में भी चाय पाए जाती है आप जब कोई धरम साला वगरा जाएंगे तो टी गार्डे नहीं पूरा अलग अलग से आपको कई सारे मिलेंगे जहां पर चाय की और यहां पर केरला में भी चाय होती है ठीक है कौफी उत्पादन छेत्र में यह है आपका पूरा अमर्ल handy परमपरागत चेत्र हैं वाकी कई चेत्रों में भी कर यहां पर भी जो है गर परमपरागत चेत्र है यह हमारा जिन्हें से चालू हो जाएगा और कहा पर क्या पाए जाता है कि तो सुरुवाध कि से की जाए लोहा एस्वे आहन के तो देश में सबसे पहले चालू करते हैं लोहाय सबसे प्रमुक हली संसाधने मारा देश में खुऩफां तता धार यूप की जितनी भी चटाने हैं इनावश्त पाये जाता है ठीक है अब लोhos जेश्च के कौन-कौन से हैं पहला है magnetite, सबसे प्रमुक, दूसरा hematite, तीसरा, ciderite, चौथा, limonite और latrite, ये प्रमुक आयस्क है इसके, जिसमें से सबसे प्रमुक आयस्क है, magnetite और दूसरा hematite, ठीक है, बाकी इसके अलावा ciderite, magnetite, hematite, ciderite, limonite, ठीक है, latrite ये प्रमुक आयस्क है, और देश में सबसे ज़्यादा जो आयस्क है लगभग मैगनेटाइट में बहत्तर प्रिस्टत से ज़्यादा आपका लोहा का आयस्क पाए जाता है है लोई की सुद्दतां पाए जाता है मैंने टाइट पर ठीक है और ये आपका मिलता कहाँ कहाँ पर हैं सबसे पहले हाओ ह coffee हमारे यहां पर आपर आenए हमत्धक हमारे यहां पर पाए एक-एक करके आप इसे बनाईएगा, यहाँ पर दिये गए हैं आपको, यहाँ पर दिया गया है कि लाओ आयसक उत्पादन में पर्थम तीन राज, नंबर एक सबस्याद उत्पादन करता है, ओरीशा, चतिसगर फिर जार खंड, ठीक है, यह तो दिया गया है, और यहाँ पर particular सारे छेतर दिये गए तो छेतर आपको बनाने होंगे मैं करके आपको कुछ बता देता हूं सबसे पहला है आपका जहां पर पाए जाता है आपका हेमेटाइट आयस के एक है चिक मंगलूर जिला में बाबा बुधन की पाड़ियों में हेमेटाइट पाए जाता है ठीक है कमिल नाडू के सालिम में पाए जाता है उत्तरी अरकाट छेतर में नीलगिरी छेतर में देवला छेतर में आंध्र प्रदेश के आदिलाबाद में करीम नगर में निजामाबाद में केरल के कोजी कोड में हरियाना के महंद्रगर में जारकंड के सिंग को हुआ में पाकी फि ठीक है गुजरात के नवानगर, पोरबंदर, जूनागर, भावनगर, बडोधरा, खंडेसर ये सारी जगों पाए जाता है तो बाप का काम यह होना चाहिए इसमें सारे दिये गए है जब मैं यह सेर करूं तो एक बार देख लिजेगा हर्याना का महंदर गड़ भी दिया है, गड़वाल पूर दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए पूरा छेत्र है तो क्यों ज़र छेत्र है, यहाँ पर आपको यह सालिम छेत्र है, अबेदकर छेत्र है, कुद्रे मुख छेत्र है ठीक है तो इस सारे छेत्र यहाँ पर दिये गए हैं एक बार आप लोग इसको देख लेंगे लोहा के प्रमुक छेत्र है ठीक है नेक्ष्ट है आपका लोहा के बाद अगला है मैगनीज तो लोहा उद्योग में प्रमुक कच्ये माल के रूप में प्रयोक्त होने दहातू है मैगनीज ने जो है लोहे उद्योग और दूसरा है ब्रोनाइट थिक इनके आयस के ही ज्याथा तर पूर्षचे जाते हैं तो आपको आयस के पता होना चाहिए पहला है आपका इसाईलो मैलीन दूसरा है ब्रोनाइट आप मैं AI cre.js करें लख सकते हैं ठीक कहें पहले लूह लोहा के आपके चार आइसक हैं पांच आइसक हैं लोहा के पांचों आइसक लिख लेजिए पहले लिखिए मैगनेटाइट है हेमेटाइट सिदेराइट लीमोनाइट तरह लैटराइट ठीक है हां मैगनेटाइट हेमेटाइट सिदेराइट लीमोनाइट तरह लैटराइट ठीक है इसके बाद दूसरा था आपका मैगनीज मैगनीज का लिखिए साइलो मैलीन ब्रोनाइट दो प्रमुख हैस्क है साइलो मैलीन और ब्रोनाइट यह दो प्रमुख हैस्क है इसके अलावा भी पाए जाता है यह पाइरो लुसाइट से पाए जाता है हाउस मैटाइन से पाए जाता है मैगने नाइट से पाए जाता है रोडो नाइट से पाए जाता है रोडो क्राइल और मद्ध पुदेश बाला घाठ औरचिंदवारा жिला करेम और महाराश्ट का जो है नागपुर बंडारे की जो जिलों में पेटी है गुजरात में भी यह गोआ में फे जार्कंड में इूडिशा में राहती तानी लेकिन बूखत और पे दो जगए आपका मद्यप्रदेश और महाराश्टर पे ठीक है मैगनीच छेत्र नेक्स्ट आगे चलते हैं अगला आपका तामबा कॉपर कॉपर के आयस क्लिक लीजिए चेलको पाई राइट चेलको पाई राइट चेलको साइट चेलको साइट बोर्नाइट बोर्नाइट आकसाइड इसको क्यूपराइट भी बोलते हैं आकसाइड या क्यूपराइट तथा कार्बोनेट कार्बोरेट क्यूपराइट कार्बोनेट इसमें दो हैं मैचलाइट और एजूराइट तो पहला है चेलको पैराइट चेलको साइट बोनाइट यह तीनों सलफाइड हैं इसके सलफाइड ऐस्क हैं एक अकसाइड ऐस्क था क्यूपराइट और कार्बोनेट हैं मैचलाइट और एजूराइट ठीक है ये इसके तांबे के प्रमु खैस्क हैं اور ये तांबा आग्ने, आउसादी और क्यानती तीनों प्रकार की चटानों में पाया जाता है तांबे के बारे में एक चीज़ आपको पता होगा कि विदुत का सबसे अच्छा सुछालक होता है है शबसे अच्छा होता है ठीक है चारफ के बाद तामभा फिर ऐल्मूनियम ठीक है लेकिन अब कद T कि दिमान लो बिजली वाग चांदी की लगाना चालू कर दें आप रात और रात पार कर दें पहले तो चांदी कि इतनी उपलब दिता नहीं है और हो भी जाए तो फिर छोड़ेंगे नहीं फिर चाहे जैसे भी हो तो एलमूनियम का प्रयोग फिर उसी साब से करते हैं तो लि खान है राखा की खान है फाथर गुड़ा की खान है सुर्गा की खान है बहुत सारी खान है इसमें तो राजिस्थान में भी आपका है खेतड़ी खेतड़ी में तामभा होता है आपका राजिस्थान में खेतड़ी भील वाड़ा उदेपूर बहास वाड़ा जिंजनू वा और काली बंगा आपको साइद पता हो काली बंगा सिंदुगाटी सब्विता की भारत की सबसे बड़ी साइट है राकी गड़ी से राकी गड़ी के सिमलर राकी गड़ी भी बहुत बड़ी साइट है बड़ काली बंगा तो जैसे एक चीज मुझे खुद नहीं समझ में आती है क्वेस्ट देंद नाते हैं तो हमdes есть अब चुंक्टे अब चुक्ए हरपकु होते हमारे पास ना रहे लेकिन है सिंद्ध Tea सब्ब्दा के चले गए registrar पाकिस्तान तो आप हमारी सिंद्ध जब गार्टी सब्बता कर नाम रख क्काली बंगा सब्ब्र पो लेकिन बड़ा मुलब बिडम बना है जब मैं यहां से काली बंगा को एक मेरा एपिसोड आया था तो उसमें मैंने जाके वहां से भारती पुड़तत्तु स्रविक्षण विभाग के एक अधिकारी थे उनसे बात की तो उन्होंने का सर बड़ी बिडमना है हमें समझ भी नहीं क्यों बिजली करें सर आती नहीं बिजली और आती भी है तो पावर बैक अप इन लोगों ने नहीं दे रखा है इन्वेटर है नहीं तो बंद रखते हैं ज्यादा बिजली का बिलना है खर्चा ना बड़े कोई आता नहीं दिन बाह में दो लोग आते हैं उनके लिए कितनी बिजली खर्च कर दे उसका पैसा कौन देगा पूरी खोद आप जाएंगे कभी साइट में जाएंगे तो साइट में कुछ नहीं मिलेगा आपको सब मिलेगा म्यूजियम पर सिर्फ खंडार पड़े हुए उसको पूपर से इन्होंने पड़ दिया है और भी मुझे लगता यहां बना दे मुझेम बन वादे हैं कितनी साइटे मुस्किल से 4-6 बड़ी साइटे हैं इन्हीं मिउजियम बना देने चाहिए दिखना चाहिए कि है ऐसे खोदा गया वहां जाओगे आपको लगए चलावा है गलत पड़ाया जाता है क्या खुदा यह यहां पर कुछ भी कुछ भी ठीक है तो कम सकम खोदा हुआ दिखे ना कि यहां से नरक अंकाल मिला है यह जूता हुआ खेत था अब पजा जूते हुए खेत में खड़े हैं आप और उसी को प्रस्णिचिन्न कर रहे हैं कि यह कहां जूता हुआ कि कोई भी आके यहां पर कुछ भी करके चला गया कस्मीर कस्मीर घाटी माचर प्देश पस्चिम बंगाल करनाटक दुनिया वर के जितने भी राज्या सब में पाए जाए अगला है आपका बाक साइट आपका आयसक है एलमूनियम का ठीक है तो लिख लेजे बाक साइट सबसे प्रमुक्त इसका आयसक है इसके लाव अलग लिख लिए और भी लिख लिए इसका बॉमाइट एलमूनियम के ही हैं एलमूनियम का संप से प्रमुक्त है आपका बाक साइट ठीक है फिर बावर हैं बोमाइट डायसफोर और गिबराइट यहां से भी ऐलमूनियम पाए जाता है ठीक है तो सबसे ज़्यादा प्रमु खुत पादक राज फिर उनी का नाम आएगा जार खंड चत्तेस गड़ मद्ध प्रदेस उड़ी इसा गुजरात महराष्ट तमिल नारु करनाटक इन सब जगहों में कुछ जगह बाबा बूदन की पाड़ी विकुल याद रखेगा सब कुछ यहीं से मिलता है साहरे धातुएं यहीं से आती है अगला है गोल्ड सोना तो सोना में आपका इसका सबसे बहुमूल धातुओं में सिसकी गड़ना की जाती है और उप्योग इसका अंतर स्था आधान प्रादान के रूप में होता है महिलाओं को सबसे ज़्यादा प्रीं है ट्रीं को यह भी सुद्ध रूप में नहीं मिलता है और इसमें चाणदी के बहुत सारे अंस होते हैं इसको भी तो इसके बारे में इसका जो प्रमुख ओ-एक इसके बारे में लिख लिए जो करनाटक राज्जी सबसे ज़्यादा अकेले करनाटक राज्जी इसका उत्पादन करता है कौलार हर हर्टी की श्वांड खाने हैं यहीं से सोना सब सज्दा निकलता र हो सब को ल हर्ने उपर करके कीरे करनाटक का रहा हैं नर्टा है वहां पे है सोना उस नदीh पर यदि इसलिए उसका नम स्वाणारीखamen अगला है माई का अब्रक अबरक आपका जो है कायांत्री रूपांत्रिथिश्टान के क्हंडों में पाया जाता है ठीक है इसकी तीन किस्में पायाती है Mm पहला है रूबी अप्रक रूबी अप्रक दूसरा है पीत अप्रक पीत अप्रक को ही फ्रालोगो पाइट बोलते हैं फ्रालोगो पाइट फ्रालोगो पाइट पीत अप्रक और तीसरा है स्याम अप्रक स्याम अप्रक को हम बोलते हैं बायो राइट बायु राइट इस के नेक्स्ट है आपका अब्रक की प्रमुक खाने जो है फिर वही बात है और कोई अंतर नहीं है अब्रक उत्पादन में देश का रहा बिश्व में पहला इस्थान भारत का सबस्याद अब्रक भारत उत्पादन करता है तो देश का विष्व में प्रथम स्थाने सबसे पहले चीज यह और सबसे अच्छी खिस्म का भरक भारत से मिलता है वीदेशों को निर्यात了 रिक게 जाता है जारखंड में सबसे हादा गर्ट जार्खंड है ठीक है जार अगला हीरा डाइमंड कार्बन का सबसे सुद्ध रूप है और ये भी क्या है आपका कायांति चट्टान है ठीक है कोईला हीरा में बदल जाता है इतनी जादा उस्मा सहता है जितनी जादा उस्मा और ताप सहता है वहीरे में ही बदल मू ले ही बदल लेता है अपना सीड्स दा चेंज तो ये आपका सबसे पाएले प्राचिन का अल में एक खान है अपकी गोलकुंडा की खान तिलंगान methodShow क्होनूर हीरा निकाला जाता था ठीक है और कोहनूर हीरा सब चले गए हमारे हां से एक तो ब्रिटेन की महरानी अपने ताज में लगाए हुए वह भारत का ही था और बाकी नादिर साय चुरा के ले गया मुहमत सार रंगीला से एक कोहनूर उसके पास था और अंग्रेज हो ले गए आपके यह राजी सिंग्स से ले जाये गए था 510 वह उनके पास उनके पास डेलिः तो फो संदी गर्के उसे भी ले लिया तान सुरूपं ये भी महराणी वही लगाती है भी ठीक है तो कोनूर रियरा अब नहिंयरा सबसे आदा हीरा उत्खनन होता है मद्ध प्रदेश में पन्ना की खान पन्ना सत्ना में कभी आप जाईएगा तो वहां पर यह होता है कि आपने दो फूर तीन फूर चार फूर जमीन करीद ली जो प्यस्ती ना हो तो हीरा खुदाई कर लीजिएगा सायद केंदो किसमें लोग लेते हैं सौफूट जगह ले लेते हीरा इखुद वाते रहे तो वहां पर लोग एक तरफ से वही काम कर रहे हैं तो हीरा खुदाई कर सकते हैं आप ठीक है नेक्स्ट अगला है आपका ठीक है यहां पे एक नदी है उस नदी के निच्छेपों से कहते हैं यह हीरा हुआ है भागने नदी आम तोर पे जो सीमेंट होती है सीमेंट पे जिपसम भी मिलाए जाता है कारण यह होता है कि वो जम न जाए पत्थर न हो जाए तो जिपसम का वहाँ प्रियोग करते है बहुत सारी अनुरुबर भूमी होती है उस भूमी को भी उर्बर बनाने में जिपसम का प्रियोग होता है तो जिपसम का सरवादी कुत पादन राजिस्थान द्वारा किया जाता है ठीक है तो इसमें राजिस्थान का नाम लिख लीजिए बाकी प्रमुकुत पादक छेत में पूरे भारत का नाम लिखे हर जगे पे जिपसम है कहां नहीं है उत्रा अंचल पे है गुजराद पे है महराश्ट पे है इमाचा प्रदेश पे है जम्मू कास्मीर पे भूटान पे है लेकिन पर्टिकुलर आपको कुछ-कुछ लिखने पड़ेंगे चार छे छेत्र जब पूस्ता है वो फेमस छेत्री पूस्ता है अगला है क्रोमाइट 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 जो होता है यह क्रोमियम और लोहे का सम्मिस्रण होता है क्रोमियम और लोहे का समिस्षुरन वर है कि इसमें कौमिक और लॉव लॉव ऐकसाइड होता है सरवाधिक उतपादण होता है झाटरीशा से तरिके प्रमुख उतपादक छेतर में महराजो गया जै जार infrared दडो गया तमिल नार्ड हो गया आंद अगला सी सा लेड तो इसका एस्क है गंतना ग्यैलिणा से प्राप्त होता है सिसा है विदुत को कुछ अलग होता है I just check it है और हमारे दیश में सीसे का उत्पादन सबसे कम होता है इसलिए हम इसको आयात करते हैं विविन देशों से स्वेयुक्त राज अमेरिका से अस्टेलिया से यहां से सब वायात होता है ठीक है प्रमुख खाने इसकी राजिस्थान में सबसे प्रमुख खान राजिस्थान में है जावरा नामकिस्थान पे इसकी खान है और हिंदुस्तान जिंक लिम्टेड द्वारा इसका उत्खनन किया जाता है अगला जिंक जस्ता तो जस्ता की प्राप्त होती है जिंक सलफाइट, जिंकाइट, बिलेमाइट, हैमी मोरफाइट, यह सारे इसके आयस्क है जिंक सलफाइट, कैलेमीन, जिंकाइट, कैलेमीन, जिंकाइट, बिलेमाइट, एवं हैमी मोरफाइट ठीक है तो लोहे को जंग रोधी बनाने के लिए हम जिंक का प्रियोग करते हैं ठीक है ताकि जंग से बचे ठीक है, इसका उप्योग और कई जगहों पर किया जाता है, दवाईयों में किया जाता है, मोटर के कलपूर्जों में किया जाता है, रंग रोधन में किया जाता है, सेल बैटरियों में किया जाता है कई जगह पे इसको किया जाता है जिंक भी आपका राजिस्तान से निकलता है उदैपूर के समीब जावर की खान है जावर की खान राजिस्तान से हिंदुस्तान जिंक लिम्टेट द्वारा इसका उत्खनन किया जाता है ठीकि अगला है चांदी तो चांदी भी आपका जो है सोना, सीसा, तामा, जस्ता इनके साथ ही mix रोप में पाई जाती है इसके प्रमुक आयस के लिख लेजे चांदी के आर्जेन्टाइट आर्जेन्टाइट पायराजाइडाइट होर्न सिल्वर इसट फैनाइट इस्टे फैनाइट आओ इस्टाइट तथा आओ इस्टाइट तो इससे भी कलात्मा का भूशनों का जो है सस्ते और कलात्मा का भूशनों का निर्माड किया जाता है विद्धुत की सुचालक होती है भारत में ज़्यादा है नहीं इसलिए बाहर से हम मंगवाते हैं ठीक है चांदी भारत में ज़्यादा नहीं बेल्जियम, ब्रिटेन, इटली, पश्चिमी जर्मनी आज देसों से आयात करना पड़ता है प्रमुखुत पादक छेत में फिर राजिस्थान राजिस्थान में जावर की जो जावर की खेतल जावर की माइन से वहीं से निकलता है जावर की है राइस्तान हो गया करनाटक में चित्र दुर्ग और बिलारी से ठीक है आंद्र प्रदेश में कुड़पा गुंटूर करनूल से जहार खंड में संथाल पर गना सिंग पूम से पश्चिमंगाल अत्राखंड से भी कुछ है ठीक है और क्या हुगा है यही तो बहुत सारी है इनको आपको एक बार बैठके वो करना पड़ेगा या फिर पर्टिकुलर इस पर ही मुझे मैं आप लोगों को एक उजिस्ट बनाके कोई एक क्लास इस पर देना बनता है अगला एक ग्रेफाइड ग्रेफाइड को काला सीसा यह कहते हैं काला सीसा और इससे जो है ग्रेफाइड से ही जो आप पेंसिल है ना जो लिखते हैं ग्रेफाइड ही होती हो पेंसिल की जो लेड होती है आप क्यों ग्रेफाइड से ही लिखते हैं ठीक है तो पेंसिलों प्रयोग किया था दूसरा इसका सबसे बड़ा प्रयोग होता है पर माड़ हमला हो तो ग्रेफाइड पेंसिल खुपसारी लेकर बैढ़ जाईएगा ठीक है तो प्रमुकुत पादक राज्यापका है जारखंड जहार खंड है उडिशा है उडीजा में काला हंडी छेत्र है उडिशा है आंध प्रदेश है उड़ांचर्परदेश है जम्भु कस्मीर मद़प्रदेश केरल उत्तरप्रदेश में बहुत कम पाए जाता है अगला है फिर आपका अनुख्ट यानि की जो न्यूक्लियर खनी जाना कोई जाए गई नहीं आप प्लान कर रहें कि नहीं नहीं जाना है और अटमिक मिनरल्स बस खतम बहुत नदीग आ रहे हैं आप टेंसन क्यों ले रहे हैं क्या कि इसकी बात मत करिये अभी हां तब ही तो बियार भी हारी रहे जार्खंड बन गया किसी कि सीक यार not we have the जर्खंड और गोगया जर्खंड चला गया जहां पेशलिश्ड भिछ प्राइब लग प्राइब हहां पे राजनीती stew राजवा वहां पर उस्ताइं नहीं उच्छी को पती जाना नहीं चाहता है वहाँ पे तो जब तक इंडस्ट्रियल सेक्टर प्रवेस्ट नहीं करेगा अग्री कल्चर से कहां तक कर लो गया पंजाब थोड़ो ना हुआ ठीक है तो भीहार का काम बनाएगा पुरे भारत को श्रम उत्पादन करना को बिस्व फैक्त्री बनादेंगे स्रम जाहिए विश्वर का बिहार से ले जाओ लोग दे रहें सब स्रम सक्ति के तोर पर काम कर रहा है अनिस्किल्ड लेवर है ने तो भीहार सबसे जादा सके बाद से जब इमर्जंसी लगी है उसके बाद से बिहार तबाह होना चालू हो गया गुंडा राज चालू हो गया वहां पर आज भी चल रहा है भी सेम कंडिशन है कोई बदलाव नहीं है ठीक है पबलिक जातिवाद में बट गई बोट बैंक की राजनीति धर्म की राजन कंट्री वह स्टेट है हमारे देश के उत्तरप्रदेश को इनको बिमारू क्यों कहा जाता है उत्तर बियार मद्यप्रदेश उत्तरप्रदेश राइस्ताय सब बिमारू स्टेट है इसलिए इनका नाम बिमारू दे दिया गया और इनका जल्दी सही नहीं होगा टाइम क्या करना चाह रहा है क्या कर रहने दीजिए प्रकति के साथ छेड़ चाड़ मत की जो ऐसी प्रकति बहुत बुरी है आप साहे जोग्रोफी नहीं समझते इसलिए इतना बड़ा प्रस्णा आपने कर डाला यह जानते कैसे है इसका ढाल ऐसे चड़ाना पड़ेगा आप घर प ऐसे कितना काटेंगे पूरी पहले छट काटेंगे फिर कैसे काटके ले कैसे जाएंगे ना दें ऑट की जोग्रोफिकल कंडिशन अलग है ना दुबाइ की जो प्रिकॉल में भारत से नहीं जोड़ी है न उसको नोगए बना हुए रिद के समुंदर पर दूबाई बना हु को पहले आप जोग्रोफी जब समझेंगे न तो आप साथ यह कुशन नहीं करते हैं लेकिन अभी थोड़ा सा कोई बात नहीं समय लगे का जान जाएंगे कि अधिश्ट करें अब हम बात करें थे कि जो आपके एक्टोमिक मिनरल्स हैं उनके बारे में चर्चा कर रहे थे तो हमारे देश में आपका सबसे इंपॉर्टन थोरियम ठीक है थोरियम भारत में पाय जाता है और टटी च्षेत्रों में काफी पाय जाता है जैसे कि आप देखेंगे केरल वाले बात करें पाय जाता है तो प्रियोग युक्त नहीं है उसको प्रियोग युक्त बनाना पड़ेगा उसका निच्षेपड करना पड़ेगा थे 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 भारत में मोना-जाइट-बालू में सबस्यदा पाय जाता है बाकी पूरे भारत में पाय जाता है बहुत सारे शेत्र हैं सब में पाय जाता है हर जगे कहीं न कहीं पर बियार पर गया मुंगेर में पाय जाता है करनाटक में पाय जाता है औरीशा में कोराकुट पे पाय जाता है राइस्थान में उदैपूर प थोड़ा बात पाए जाता है और बाकी यूरैनियम जो है आपका जहार खंड, करनाटा, कान्द्रपदेस, राइस्थान, केरल और तमिलाड़, यहां पर भी पाया जाता है तो केरल में जो मोना जैड बालू है वहां पर työ कुछ मामले में कुछ हद तक युरेनियम पाय जाता है अगला अगला है बेरेलियम तो बिरेलियम भी आपका ये भी आगने चट्टानों से पाय जाता है ठीक है ये भी आपका प्रापति स्थान इसके भी जहारखंड विहार राजिस्थान आंद्रपदेश जिरकॉन नेक्स्ट है कि जौह है मिस्रित इस पातों के निर्मान में किया जता है और ये भी जारखन ऊरीशा अंदद्रजिश यहां पर पाय जाता है मौनी ब कुछ था अंदप्रदेस करफáरन नहीं पाय जाता है ठीक है तो यह particular आपके कुछ थोड़े बहुत atomic थे कोई ज़रुवत नहीं है इनको देखने की अब बात कर रहे हैं उर्जा के स्रोत उर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या परंपरागस रोत देखो दो तरीके के स्रोत हम देखते हैं उर्जा के पहला है परंपरागस रोत और दूसरा है गयर परंपरागस रोत तो परंपरागस रोत का मतलब क्या है परंपरागस रोत का मतलब है जो परंपरा से चले आ रहे हो यह आपका परंपरागस रोत है जो मलब परंपरा से चले आ रहे हैं लेकिन अब जो है इनको आने वाले समय मे जैसे कि परंप्रागत में आपका कोईला है पेट्रोलियम है प्राक्तिक गैस है परमारु खनीज जैसे यूरेनियम थोरियम यह गैर प्रंप्रागत है जो अल्टरनेटिव एनर्जी के तौर पे सामने निकल के आए हैं यानि कि जिनको हम रिनू कर सकते हैं रिनुवल कर सकते जैसे सौर उर्जा पवन उर्जा जल्बुदूत उर्जा भूत आपी उर्जा तो यह सारी जितनी भी उर्जा है आपकी और भी गैर नवी कंडी है ठीक है जैसे कि बायो मास एनर्जी जौरी एनर्जी ओटेक एनर्जी लहर उर्जा नगरिये कर्चरा उर्जा नगरों में कच्रा तो कभी खतम नहीं होना एक तरफ सो आता जाएगा और लगाते जाएंगे हम लोग ठीक है तो फसल अप्सिष्ट हो गया लकडी इधन बायो डीजल इथेनॉल आएंसे बहुत सारे जो है यह आपके गैर परंप्रागत आए अब एक और आपका है जो गैर परंप्राग अनभी कर्डी है यहीं कि दुबारा इनको रिनू नहीं कर सकते जिसे कोईला पेट्रोलियम प्राक्टिक गैस लेकिन एक ऐसा आप संसादन ने जो परंप्रागत है लेकिन नभी कर्डी है कौन सा गया जल趣 कि तर्फे प्रियोग करते आ रहहह है परंपरागत मतलब जिर चला आ यह परंपरागत हो गया नभी कर्ड़ी मतलब जिसको रिणू कर ले तो जल विद्धुत भी रिनवल है आपका जल की जब तक उप्लब्दी रहेगी तब एक रिनवल रहेगा तो कोईला आपका कैसा है कोईला कैसा है आपका परंपरागत है और अनवी कंडी है इसको ब्लैक गोल्ड बोला जाता है काला सोना कहा जाता है ठीक है तो सबसे पहले 1774 में जारखंड में आधनी कोईला को उत्पादन करने का या उसको माइनिंग करने का पहला प्रयास किया गया था ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं यह कोईला की छेत्र हैं हमारे भारत में सबसे बड़ा बिल्ट आपका है यह आपके तीन प्रमुख उत्पादक छेत्र हैं आपके 36 गड़ जार खंड उड़ीशा और यहां पर आप देख सकते हैं भारत में कोईले के प्रमुख यसख हैं सबसे पहला सबसे जदा कोईला होता है यह एंद्रे साइट में लिख लिखे इस के प्रमुख यसख कोईले के प्रमुख आयस्क तो सबसे पहला सबसे में कोईला है आपका एंथ्रेसाइट कोईला एंत्रेसाइट कोईला इसमें क्या होता है जलते समय धुवा नहीं निकलता ज्यादा धुवा भी नहीं निकलता और ज्यादा तर इसमें कार्बन रहता है तो कार्बन की पात्रा पर्याप्त होती है 80-90% कार्बन पाये जाता है किसमें एंथ्रेसाइट में तो कार्बन अधिक होगा जिसमें जितना ज़्यादा कार्बन होगा उतना अच्छा कोईला होगा ठीक है तो एंथ्रेसाइट सबसे बहतर कोईला है भारत में पाये जाता है कि नहीं पाये जाता है पाए जाता है जंबू कास्मिर के सियासी जिले में पाए जाता है सिर्फ एक जगह पे जंबू कास्मिर के सियासी जिले में इसकी ये पाए जाता है दूसरा लिख लिजे बिटू मिनस कोईला इसे काला कोईला भी बोलते हैं बिटू मिनस को इंत्रेसाइट को हम बोलते हैं काला कोईला काला कोईला जो है आपका यह पाए जाता है गुंडवाना क्रम की चट्टानों पर ठीक है गुंडवाना क्रम की जो चट्टाने हैं कोईला इसमें लगबख 60-80% कर्बन पाए जाता है कहां कहां पाए जाता है भारत में किस-किस छेत्र में लिख लिए जहारकंड में उडिशा में 36 गड़ में और मद्ध प्रदिस में बीटू मिनस पर र्याप्ट पाए जाता है फिर तीसरा प्रकार क्या है कोईले का लिगनाइट कोईला लिगनाइट कोईला लिगनाइट कोईला को हम बोलते हैं भूरा कोईला लिगनाइट कोईला को बोला जाता है भूरा कोईला यह किसका था आपका था इसको बोलते हैं भूरा कोईला कि इसमें 40-60 परसंट तक कार्बन पाया जाता है जलने पर बहुत दुवा देता है अब आप देखें आपके घर में कौन से कोईला रहता है जलने में बहुत अधिक धुमा देता है ठीक है यह कहां कहां है तमिल नाड़ु में तमिल नाड़ु में एक जगह है नेवेली अरकाट जिले में नेवेली में यह पाय जाता है असम में लखेमपूर जिला है वहां पे कोईला है पश्चिम मंगाल में दार्जलिंग छेतर में और कस्वीर में करेवा छेतर में चार छेतर लेटी जिए तमिल नाड़ु में अरकाट या नवेली अशम में लखीमपूर पश्चिम मंगाल में दार्जलिंग कस्मीर में करेवा इले हैं कि इसके बाद अपका पीट कोईळा जियर निम निमनिस्तरिय कोईळा होता है। और इसमें इस नमी बहुत ज़ादा होती है। ठीक है नमी होता है तो जलता नहीं और जलने में बहुत धुमा करता है , पागल हो जाएंगे तो इसमें 40 कम, मात्रा बंदम Haben पाए जाता है चालिस प्रिस्टर से कम मात्रा में कार्वन पाए जाता है इसमें कि ठीक है जला है औरंगा जला है ताता पानी जगा है हिमगिरी जली है कोरबा है जमसेद पूर है पंच गाटी है बहुत सारे छेत्र है कोईला उत्पादन में सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है उत्पादक है कितना यह अलग बात है उत्पादन कौन सबसे ज़्यादा कर रहा दूस्रे नंबर में उडिशा के पास फिर आपका ठीक तो दूनों अलग लग चीज हैं उत्पादन सबसे आदा चैस्टिस गड़ करता है एच सब सबसे ज्यादा यारकन्न के पस कि यह आहम तौर पर जिसके पास कम पैसा होताहाँ ज्यादा अधियो nic खतम करो गटाप जब खतम करो फिर बताएंगे है ना तो अपना कम निकाल रहा है ठीक है सबस्यादा कोईला उत्पादक छेतर अब जगे कुछ लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कोईला की कहां कहां पर कौन कौन जगा फेमस हैं यह जो थोड़ा जरूरी है कोईला जार पारखंड में जरिया बोकारो करनपूरा और गिरीडी और गिरीडी इसके बाद पश्मी बंगाल में रानी गंज बरजोरा बीर भूं उडीशा में ताल चेर संभलपुर इब नदी घाटी मद्द प्रदेश में उमरिया सिंग रॉली मद्द प्रदेश में उमरिया और सिंग रॉली 36 गड़ में कोरबा सुहागपूर कोरबा सुहागपूर सोन हट संदूरगड आंद प्रदेश में गोदावरी घाटी सिंग रेनी महाराष्ट में वारधा घाटी अमटेर ka देखें तो भारत में जो आपका ताब विद्दु थैज़ बिजली हम प्रइयोग कर रहे हैं अबthe już बिजली जो आप प्रियोग कर रहे हैं सब कोईले की बिजली प्रियोग कर रहे हैं भारत में सबसे अदा बिजली का निर्माड जो किया जाता है कोईला अधारित बिजली का निर्माड किया जाता है हमारे यहां पे कोईला अधारित बहुत सारे विद्दुद्ग्रह बनाए जैसे कि निवेली ताब विद्दुद्ग्रे तमिलनाडु पे है पतरातु ताब विद्दुद्ग्रे हजारी बाग जार खंडे में है इसके बाद कोर्बा ताब विद्दुद्ग्रे छत्तिस गड़ में है हर्दू आजन ताब विद्दुद्ग्रे उत्तर प्रदेस में है आपका Public Secretary ons then taking है सारा आपका इसका कामी एता विद्धुत से विद्दुत उत्पादन करना तो भारत भर को जो विद्दुत उत्पादन होता है वह आपका ठीक है भारत में ज्यादा मात्रा में कौन सा कोईला पाए जाता है विटू मीनस प्रेकार का कोईला पाये जाता है भा तो कोईला भारत में बना कैसे, कोईला भारत में बना कैसे, जब आपका पैंजिया का बिगटन हुआ, पैंजिया के बिगटन के बाद भारत ने यात्रा प्रार्म की उत्तर की ओर, तो जब विश्वत रिखा के पास था हो, तो उस दोरान भारत में बड़ी मात्रा में जुरा पात हुआ और उसके बाद से जो है बारत का जो ये छेत्र था इस छेत्र में जो बनस्पती थी पूरी तरीके से दब गई जमीन के अंदर बसमेबूत हो गई और उसका ही और शेयस आज हमें कोईले के तौर पे निकल रहे हैं तो पेड़ पौधे को यदि आप हजारों वर्स तक के लिए नीचे जमीन के नीचे दबा दें तो वो कोईले में तबदील हो जाता तो ये किसका उसेश है बनस्पतियों का उसेश है कोईला किसका उसेश है बनस्पतियों का उसेश है लकड़ी को जलाते हो तो क्या बनता है तो वही तो था जमीन के नीचे बनस्पति दब और डंची अवह सबसे हैं घजू हठाए उस्राइज इस जलाने काषिक भाड़ है थिक्त्रोलियुम केरें कि आington कि यहां पत्थर से निकला तेल प्ट्रोलियुम कहला ता पत्थरama पेट्रोलियुम कहला पेट्रोलियम जैवी कुद्पत्ति का सबसे बड़ा स्रोत हाइड्रोकार्बन तरल्पदार्थ है जिसका निर्माड बनस्पतियों तथा जीवों के जिसका निर्माड बनस्पतियों तथा जीवों के चट्टानों में निछिप्त हो जाने तथा उन पर दबाओ के फलस्प्रूप रूपांतरंड से होता है तो पेट्रोलियम से सिर्फ पेट्रोल नहीं निकलता है उससे केरोसीन मॉम उसका हर एक चीज प्रियोग होता है आपका पेट्रोलियम पदार्थ में सब आता है डीजल पेट्रोल केरोसीन मॉम जो आप मॉम का प्रियोग करते हैं वैक्स का वैसलीन लगाते हैं आप लोग भाग्यम छेत्र राग्यम तेल गर्म में हैं और पूरपनीं है के इंड़िया के नाम और ऑपनीं से नाम से कंपनीं भाग्यम तेल छेत्र केर्स इंडिया के नाम से कंपनी है ठीक है ठीक है यहाँ पर इनके तीन प्रोजेक्ट है तीन है बार मेरे मंगला भाग्या में श्वर्या ठीक है मंगलम भाग्या और एश्वर्या यह तीन पर योजना है एक अरब बैरल तेल की निकासी की संभावना है यहाँ पर यह आपका भी ज्यादा पुराना नहीं हुआ भाग्यम तेल छेत्र जो है यह प्रारम भूए आपका 20 जोनरी 2012 से कहां पर प्रारम भूए राइस्थान के ब प्रारम किया है ठीक है तो यह कहां पर भाग्यम तेल छेत्र आपका ठीक पहला तो यह दूसरा जो आपको खूप सारा तेल है गुजरात में गुजरात में खंबात छेत्र है और आपका अंकलेश्वर छेत्र है दोनों छेत्रों में खूप सारा तेल है ठीक है कि खंबात छ तो आसम घाटी में एक सेना का अधिकारी था और सबसे पहले इसने ही जो आपका सुर्मा घाटी है डिगबोई का छेत्र है वहां पर सबसे पहले तेल का खोज उसी टेम पे की गए थी ठीक है तो लिखिए इसमें छेत्र जो है असम में डिगबोई नहार कोटिया हग रीजन मौरान अधिक है आठ सो तेल कूप है यहां पर लगबग और कि आठ सो तेल के कूए हैं कि क्या हुआ नहीं होने चाहिए बंद करवा दिये जाएं हैं तो है आप इसमें क्या है ठीक है 800 तेल चेत रहा है मिपपा पानि टोला हसा पांग ऐसे करके नाम दिये गए इनके ठीक है वहीं के इस्थानी जिंजात्यों के नाम पे होंगे तो यहां पर ब्रहाद इस्तर का तेल हो निकाला जा रहा है जैकिन जादा तर इतना जादा हमारे यहां पर और सकता है इसकी कि हमें बाहर चाहिए याद करना पड़ता इतना जादा भी नहीं है ठीक है जितना होना चाहिए जिनके पास है वह समय बैठे में अरब में जो कह रहे हैं कि दुबाई तो दुबाई का खेल क्या है तेल यह जिस दिन खतम उस दिन दुबाई खतम लेकिन तब तको दूसरे अल्टरनेटिव निकाल रहे हैं बना रहे हैं ऐसे से चीज़े ला रहे हैं टूरिजम को लेकर अपने यहां को बड़े इस्तर पर डेवलब कर रहे हैं ठीक है नहीं तो तेल खतम तिनकी बाए क्या अ कि क्रिष्णा केजी वेशिन आंध्र प्रदेश वाले चेत्र में अगला है आपका नेक्स्ट है आपका बांबे हाई चेत्र है बांबे हाई चेत्र है ठीक है तो मुंबाई से 110 समुद्री मील पश्चिम में कहीं यहां पर इस जगह पर यहां पर कहीं पर बांबे हाई चेत्र है ठीक है तो यह भी आपका जो है किस से जुड़ा हुआ है यह और इस पर किसका किसका इस पर अधिकार होगा यह चुकि समुद्री के अंदर एक चीद ध्यान रखेगा इस इस पर महराष सरकार करनी होगा इस पर केमिया को गय। जितनी भी आप चुट है चीजह जिसे सारी के साघ्य केइं सरकार कशेद्र पर आती है लेकिन दिमान लोग कोई तेल आधना अंदर यहां पर तो मुंबई-माराष सरकार का होगा राज्य सरकार अधिकार? अन्य थक स सिति में केंसर का ठीक है तो बांबे हाई आपका यह है बसीन दियूप के पास निकाला जाता है अगला है कच्छ अप्टट छेत्र कच्छ अप्टट छेत्र गुजरात के भुझ में कच्छ अप्टट छेत्र करें तो जहां पर आपका पाय जाएगा पैट्रोलिएं मुहां पर पाय जाएगी प्राक्तिक गैस है कि लिए करें कि अच्छ नादा प्राक्तिक यहां पर ट्रॉलीयम सबसे आदा यहीं सबसे आद प्राक्तिक घेष का भी हम रहाएं kindergarten फिर नमील याड़वर्य को ठीख मैं अगला है नेचुर्लन गह स्प्राक्तिक सेंट चार zw tu grade qg प्रियोग आपका किया जाता हैं तो यह भी आपका ठीक है कोई दिकत रहे चोड़ दीजे इसे अगला है पर्माड उर्जा न्यूक्लियर एनरजी नापकी रियक्टर कहां कहां पर है तो एक परसन का आपका नाम पता होगा जिनकी आकास्मिक मृत्ति हो गई डाक्टर हुमी जहांगीर भाबा इन्हीं के निर में इन्होंने पर्माड उज्जा संस्थान भी स्थापित किया था इसका नाम बदलके बाबा पर्माड उनसंधान को के नराज भी बार्क के नाम से है और भारती पर्माड विद्दूत निगम लिम्टेट का गठन 1987 में किया गया तो जहांगीर साब को तो खतमी कर दिया ग ठीक है और खतम कर दिये जाते हैं ऐसे मैंसरत बहुत सारे बैग्यानिकों के साथ हुआ है जिनको मार दिया गया पता नहीं चला है इसे डाक्टर कलाम को लेकर के भी बहुत साइव लोग कहते हैं साक्यूंकि आकास्मिक मृत्तु थी या वास्तविक मृत्तु थी क्योंकि जिस कंडिशन में वह बिल्कुल एक कॉलेज में जा रहे हैं और वहां पर जाकर के आका अचानक वहीं पर जाकर गर जाते हैं लेकिन फिर लोगों ने जहांच वांच कुछ हुआ नहीं हमाएं देश में बहुत साइव लोग जब आगे आए कोई जैसे कि लाल की साहता से 1979 में बनाए गया तारापूर महाराष्टर में लिख लिजी लिखने हो इनके नाम लिखना हो आपको ठीक है तारापूर महाराष्टर में इसके बाद दूसरा आपका है रावत भाटा राजिस्थान में कनाड़ा की साहता से ठीक है तारापूर आपका अमेरिका क आपका है काक्रापार गुजरात में काक्रापार दो साहियन त्रियां पर लगे हुए 220 मेगावार्ट चमता के इसके बाद कुड़क कुलम तमिलनाडु में रूस के साथ रूस के साहियोग से है थीक है नेक्स्ट आपका है गयर प्रमप्रागत स्रोतों में से कुछ जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि भारत सरकार के द्वारा ब्रहाद इस्तर पर क्या किया जा रहा है सार और्व को बढ़ावद दिया जा रहा है तो गयर प्रमप्रागत स्रोतों में सबसे प्रमखैंपी सार और्व को लेकर संचालित होने वाली जितनी भी subsidy यूग तो बल्ब भी मिल जाएंगे मलब यह जो से बल्ब आपको बाहर महंगा मिलेगा तो आपको विजलिवाग में सस्ता पड़ता है साइद मिरे ख्याल से ऐसा बनाए गया कुछ है ना इसके बाद जो है आपका गैर परंपरागत में आप चीजों को खतम करके दीरे दीरे subsidy युकता आप सभी के घर में solar light लगवाई जा रहे हैं solar light हर जगे हम solar तो इसको लेकर भारत सरकार ने भारत का सबसे बड़ा सौर सरयंत्र जो है भुझ के पास मादोपूर में स्थापित किया है सौर तला भी नाम दिया उसका तो भारत का सबसे बड़ा सौर सरयंत्र कहां लगाए गया भुझ में राजिस्थान में ठीक है और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जो लगतार हो रही है अल् इस दिशा में लगातार काम किये जा रहा है बारत सरकार के सौर एक गड़बंदन वी बनाये गया है जिसमें विश्ब्सके वोए देश जो भिश्वत रेखा के विश्वत रेखा के आसपास आवस्थी था हुझ ड़्वंधि जोन में अवस्तित हैं उन सारे देशों के जलने वाली कारें हैं आप देखने को पाएंगे इसलिए अब दीरे दीरे बीए सिक्स में डीजल खतमी कर दिया गया है ठीक है पेट्रोल का भी आने वाला वविश्च बहुत ज़्यादा बड़ा बचा नहीं है तो यह हो गए आपका एक नेक्स्ट इसके बाद जितने भी आपके जल विद्दुत सहयंत हैं भी गहर परमपरागत में आएंगे जल विद्दुत पर योजना है जो आपकी नागल भारी जल पर सहयंत लगाया गया है बाकी बहुत सारे जितने भी आपकी जल विद्दुत पर योजना है संचालित हैं सारी हमने च प्रिया में बहुत सब्सक्राइब सोलर पावर प्लांट लगाए गाए अम्रसर के निकाटेक लगाए गया रामदास गाओं में पूरा गाओं का गाओं इस सोलर प्लांट पे तब्दिल कर दिया जाता है तो आने वाले समय इस पे बड़े लेवल पे काम चल रहा है ठीक है ब पावन उर्जा पे भी काम किया जा रहा है बड़े इस तर पे तो पावन उर्जा जाए तर लगाए कहां जा रहे हैं समुद्र टटिये छेत्रों पे जहां पर पर्याप्त मात्रा में तो वह इस लिए समीर और समुद्री समीर जो आप पढ़ते हैं उसका प्रयोग वहीं प उतार ली कि कोई गलती नहीं है ना यहां चूर भारत के लोगों की प्रॉबलम में मांसिक्ता की दिक्कत है आप ठीक है तो आपका जो है किसमें आप इस कंक्लूजन में कैसे पहुंच गया कि एक काम की नहीं है अच्छा वह भारत के लोग सौरूजन की सब्सक्राइब देशी तो नहीं ले गए कोई कि पाकिस्तान के लोग चुर ले गया हूं अपने देश के लोग है कहीं तो यूज कर रहे होंगे ना उसका उनको सकता रही तो ठीक है वह उसमें कोई बुराई नहीं है अपने देश चेटरों के ताकि उससे भी विद्दूत पादन हो सके तो यह सब थोड़ा सा टेक्निकल चीजे हैं इतनी टेक्नलोजी हमारे पास है नहीं ठीक है तो नार्बे की साहिता से भारत सरकार के द्वारा बहुत सारे तरंग उर्जा को लेकर काम किया जा रहा है इसमें विस्व क के द्वारा जापान के साथ मिलकर के दिली के तिमार पुर्वाले छेत्र में जो मुखरजी नगर से बगल में लगा हुआ है वहां पर एक सहीं अंत्र बनाया जा रहा है लवक तीन दसम्रों साथ-पांच मेगावाट विद्दूत पादन का काम वहां पर किया जाएगा फि उसके थ्रू अभी जैसे कल अमेरिका के राष्टपती के द्वारा फिर से वापसी की गई है तो इस बार लग रहा है संभावना की जो सी ओपी होगा साथ उसमें पेरिश जल्वाई समझाता को लागू कर दे नियम पुस्तिका बन गई है अमेरिका भर को ढूंड रहा है थ जोड़ी समाप्त हो चुकी है क्योटो पूटोकॉल और पेरिस में दोनों बता चुका हूं पर्देवन की क्लास में डिटेल से बताया था मैंने अच्छे से बताया था पूरा का पूरा वह यहां पर बता पाना भी मुस्किल है इसके बास सोलर पॉंड के बारे में चर्चा ज़ते हो देना उसको तो कई जगवां पर सोलर पॉंड बनाया जा रहे है ठीक है तो यह होगया पर्टिकुलार आपका जो पूर्जा वाला छेतर है और क्या है गुमाफिरा के यही सारी बाते हैं इसमें उर्जा वाले चैट्र में नभी कंड़ी और नभी कंडी अब अग लगू उद्योग क्या है मध्यम उद्योग क्या है इसको ले करके किस तरीके की निवेश सीमा बनाई गई है दो तरीके की सेक्टर हैं पहला है आपका मैनुफेक्शरिंग सेक्टर विनिर्मार उद्योग और दूसरा है आपका सर्विस सेक्टर या सेवा छेतर है तो यदि आप मैनुफेक्शरिंग सेक्टर में जाते हैं विनिर्मार उद्योग में जाते हैं कोई चीज कोई प्रोड़क्ट बनाते हैं तो उसके तहत यदि आप पचीस लाख रुपए तक का निवेश करते हैं तो आप किस सेक्टर पे हैं सूख्ष मुद्योग में हैं ठीक है दूसरा है लगू उद्योग लगू उद्योग में सीमा बनाई गई है पचीस लाख रुपए से लेकर पांच करोड तक इतने तक है दी इंवेस्टमेंट करके क लोभ इसी चीज़कों लेकर के जाते हैं सेवाच चछेत्र में सेव सब्सक्रइब्स अब लेकर कर कि लगाते हैं किसी भी चेसे हैं संज़ए न सर्विस समझज़ है साज través सर्विस डेता्य तीचर सरुष देता है यह सर्विस सेक्टर है हमारा तो स्पारण दस लाख 10000 05 कल नेंगे 5 करोड़ तक कि सीमा बनाई गई थी यहां पे मध्यम 25 करोड़ays ले कर फ्रूरे मध्यम 510 क्रोड तो पहले तो यह हमारे देश्च में उद्योगों को से विभाजित कि अगया है घ्यकए तो भारत में हमारे में यहां पे और दोगी करण को ले करके प्राचिन काल से ही ब्यापक थी जैकि सूती वस्त उद्योग था रेस्मी वस्त उद्योग था लाओ इस्पात अन्य धात्वों को ले करके विदेशी वस्तों को हम निर्यात करते थे हमारी चीज़े बहुत फेमस हो गई थी लेकिन अंग्रेज जब आये तो संग्रेजों के आने के बाद हमारी दुर्गत्यों गई 歌 ध्योगत हमारा हमने वागजिक फसलों की तरफ भारत भारत देश को जıyदा प्रशन कि और देश दियोगों को उन्होंने निरोसाहित किया ऐसी नीतियां लेकर के आए फिर इसके वाद हम समल नहीं पाए और अभी तक बना नहीं पाए वैसा कुछ अभी टाइम लेगा इंडिस्ट्राइजेशन अभी भी हमारे यहां पे नहीं है उसी स्थरका जैसा होना चाहिए अब जाके भारत सरका के द्वारा ऐसी बहुत सारी नीतियां लेकर के आई गहीं है तो लेकिन इसके बावजूद भी हमारे यहां पर बहुत सारे छेत्र हैं जो कि इंडिस्ट्रियल छेत्र में डिबलप हो चुके हैं ठीक है जैसे कि मुंबई पुने प्रदेश है ठीक है आठ हद्दोगिक प्र प्रदेश चटवाएं आपका सात्वाएं गुडगाओ दिल्ली मेरट यह वाला पूरा बेल्ट है और आठवाएं आपका कोलम तिरुवन्त पुरम प्रदेश ठीक है तो आठ बेल्ट बनाए गए कि प्रमुख अद्दोगिक प्रदेश हमारे यह हैं और लगव जिलों में भारत का कानपूर उत्तरभाद का मैंचेस्टर कहा जाता है हैदराबाद आगरा नागपूर गौलियर धोपाल लखनव जलपाई गुड़ी कटक गोरकपूर अलीगर कोटा पूडिया जबलपूर बरेली यह सारे आपके और दोगिक छेतर के तौर पे विक्सित किये गए हैं ठीक है इसके अलावा आपके तेरा लगू और दोगिक प्रदेसों में भी भारत को बाटा गया है जिसमें अंबाला अम्रिस्टर प्रदेस सहारनपूर मुझफर नगर विजनौर प्रदेस इंदा और देवास उजयन प्रदेस जैपूर अजमेर प्रदेस कोल प्रदेस और ब्रह्मपूर घाटे ऐसे करके भारत को कई उद्योगी क्षेत में बाटा गया है और इस तरीके से अलग अलग जिगर पर हमारे यहां पर इंडस्ट्रियल सेक्टर डेबलफ हो है ठीक है तो सबसे पहली इंडस्ट्री आपकी लोहा इंडस्ट्री लाव इसप सारी पप्लिक सेंडर अंडटेकिंग बनाई गही है जैसे की का कच्चा माल प्राप्त है वहाँ पर भारत से भारत के पब्लिक सार्विनिक छेत्य को पक्रम लगे हुए ठीक है तो हर जगे अलग-अलग इसको का नाम आपらे सुना होगा ठीक है टाटा लोहवा इसपात कंपनी है कहां पे सबसे पहले जमसेदपुर कोừ। और कर नाम से जानते हैं ठीक लगर तो इस तरीके से बहुत सारे आपके बनाये गए हैं जिनका काम है कि देश के कच्चे लायु स्क्ट नाम आपको बता रहा हूं पहला है आपका लिखना हो तो आप लिख सकते हो पर्टिकुलर पहला लिख लिजी यह लौह इस पान कार खानों का बिवरनह लाऊज स्पास यह लौहा मिलता है इनके कोईला छेतर और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा लोहा भर से बात नहीं बनेगी लोहा को गलाने के लिए भी तो खुछ चाहिए कोईला ठीक है तो लोहा और कोईला दोनु कार खाने बहुत नज़ीख हों पर्टिकुलर कोई भी यह दिया आप कंपनी डाल लेंगे तो उसके लिए कोईले लोहा कहां से आएगा तभी तो आप कर पाएंगे है ना फिर उसका बाजार कहां होगा कहां उसे सेल करेंगे यानि बंदर गाह कांसा होगा उसका भारत में बेचेंगे आंतरिक बजार या तो विदेशों में निर्यात करेंगे ते तीनों चीजिए को लिखना है मैं तो आप लिख लिए पहले कंप्व Maßnahmen ठीक लगा हो कंपनी लोह कि छेत्र चांद का से घॉ एक में खृचाईट्र और एक ढट क्या भूराई लाएक है ऑं यह उसका पर्टिकूलर तो पहली हमारी है टाठा और टाठा लःधें सैंत्र टाटा लव इस्पात सैंत्र तिस्को कहां पे हैं जमसेदपूर जारकंड में इसका लव आयसक छेत्र है उरीशा का गुरु महिसानी यो मयूर भंज जिला उरीशा की दो खाने हैं इसकी गुरु महिसानी खान और मयूर भंज एक और है नोवा मुंडी की खान भी है उरीशा में तीन खाने हैं गुरु महिसानी मयूर भंज और नोवा मंडी कोईला छेत्र है इसका जरिया की खान जरिया की खान बाजार है इसका कोलकाता तो यह जो है आपका निजी छेतर टाटा प्रबंदन है ना टाटा के द्वारा इसको प्रबंद किया जाता है टाटा एक निजी इसको की दूसरी है भारती लहोवा इस्पास सयंत्र इसको है भारती लहोवा इस्पास सयंत्र इसको कहां पर है बर्नपूर पश्चिम बंगाल में हैं लहोवा एसक छेत्र इसका क्या है छोटा नागपूर का पठार यहां से लोहा लेता है और उडीशा के क्यों जर से लाव ऐसक लोहा मिलता है छोटा नाकपुर के पठार और उडिशा के क्यों जर से कोईला छेत्र है जरिया वा रानी गंज की खान जरिया वा रानी गंज की खान बाजार इसका भी कोलकाता है अगला है आपका विश्वे सरया लाव इस्पाथ सयंत्र विश्वे सरया लाहु इस्पाथ सयंत्र भद्रावती करनाटक में ये BISL बोलते हैं से ये सार्जनिक छेत का पहला कार खाना है विश्वे सरया लाहु इस्पाथ सयंत्र सार्जनिक छेत का पहला कार खाना बनाया गया था ठीक है कहां से लेता है लोहा बाबा बूदन की पहाड़ियों से अब इसके पास कोईले को लेकर के थोड़ा संकट है यहाँ पर कोईला नहीं है जहाँ पर यह खुला है तो अब ऐसे में क्या करेगा जल बिद्दुत सहीं अंतर से बिजली लेगा ठीक है तो लिखे पश्चमी घाट से जल बिद्दुत प्राप्त करता है पश्चमी घाट से जल बिद्दुत और बनों से लकड़ी काश्ट लकड़ी से भी प्रयोग करता है काश्ट कोईला लकड़ी का कोईला ठीक है इसका बाजार दच्छनी भारत है चोटा सहयंत्र है बहुत बड़ा सहयंत्र नहीं है अगला है आपका भिलाई लवा इस्पाथ सहयंत्र भिलाई लवा इस्पाथ सहयंत्र ये रूस के सहयोग से बनाए गया था कहां पर बनाए गया भिलाई कहां है भिलाई चत्तिस गड़ में बिलाई लवा इस पास सेंत च्छतिस गड़ लोहा कहां से मिलता है इसको डली राजहरा छेतर से कोईला कहां से मिलता है इसे कोईला कहां से मिलता है कोईला इसे मिलता है कोईला जरिया वा बोकारों से हाँ जरिया वा बोकारों से ठीक है इसके बाद इसका बाजार है मुंबई कलकता मदरास दिल्ली यह इसका मार्केट है दच्छनी भारत मुंबई कुलकाता मदराज दिल्ली मार्केट है इसकी नेक्ष्ट है आपका दुर्गापूर इस्पाच सायंत्र दुर्गापूर इस्पाच सायंत्र पश्ची मंगार ये ब्रिटेन के सायोग से बना है दुर्गापूर यह पूछते हैं question Britain के सायोग से दुर्गापूर बना है Britain के सायोग से दुर्गापूर बना है ठीक है next ब्रिटन के सायोग से बना है दुर्गापूर यह इसको लोहा मिलता है छोटा नागपूर पठार और इसा से ठीक है कोईला मिलता है इसको जरिया छेत्र से बजार है कुलकाता अगला है राउर केला इस पाथ सरियंत्र राउर केला पड़ता है कहाँ उरिशा में यह बना है आपका जर्मनी के सहयोग से राउर केरा है आपका जर्मनी के सहयोग से उसको लोहा मिलता है उरिशा के क्योजर बुनाई छेत्र से बुनाई खान है क्योजर की खान और बुनाई की खान कोईला मिलता है जर्या और तल्चर की खान से जर्या यूं तल्चर की खान से ठीक है हीरा कुंड बान से जल विद्दुद भी मिलता है से बाजार इसका चन्नाई मुंबाई विशाखा पटनम ठीक है अगला है बोकारो इसपाथ सेयंत्र अगला है आपका बोकारो इसपाथ सेयंत्र बोकारो आपका कहां पे है जारखंड में किसके सहयोग से बनाए बोकारो रूस के सहयोग से बोकारो आपका बनाए रूस के सहयोग से कहां पे है उडिशा पुडूरीषा से इस को लोहा मिलता है हाँ अडिशा के खानों से लोहा मोरीषा के खानों से लोहा और कोईला जरिया करनपुरा के समीप इस्थाणी कोईला मिलता है जरिया करणपुरा ठीक है बाजार कुलकात अगला है शेलम इसपास सैंत्र शेलम इसपास सैंतर्ट तमिल लाड़ु पत्र पत्र हाई ईस दमिल नाड़ु ठीक है कहां से मिलता है इसको लोहा बाबा बूदन बाबा बूदन की पहाडियों से कोहला है नहीं को अस्ट्रेलिया से आयात करता है कहां से लेगा तमिल नाडू आलत हो नहीं इधर से वहीं से पास में अस्ट्रेलिया पढ़ता है बोलता है इधर ही ले आओ तो अस्ट्रेलिया से आता है वहीं से अस्ट्रेलिया से आयात किया आता है इसका बजार है दच्छनी भारत अगला है विसाखा पत्तनम इस्पाच सहियंत्र विसाखा पत्तनम इस्पाच सहियंत्र आंद्रप्रदेश में है लोहा मिलता इसको बैला डीला की खानों से विसाखा पत्तनम इस्पाच सहियंत्र लोहा मिलता इसको कहां से बैला डीला की खानों से ये भी आपकी आंद्रप्रदेश में है कोईला अश्रेले से आयात करता है बाजार इसका दच्छनी भारत अगला है आपका बीजय नगर इस्पाथ सहिंत्र बीजय नगर इस्पाथ सेंध बाबा बूदन की पहाड़ी से लोहा पाता है ये भी लकड़ी के कोईले का इस्तेमाल तथा पश्मी घाट से बिजली ठीक है जगह है आपकी इसका बाजार है दच्छनी भारत अगला है पारा द्यूप इस्पाथ सहिंत्र ये आपका उडिशा में है इसको लोहा मिलता है उडिशा की क्योजर बुनाई खानों से उडिशा की क्योजर बुनाई खानों से कोईला मिलता है जरिया तलचर से ठीक है बाजार इसका भी आपका आंतरी क्यों अंतराष्टी बाजार एक्सपोर्ट करता है अंतरीक में दच्छन भारत है बाकी अंतराष्टी बाजार अगला एल्मूनियम उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् भारत में इल्मूनियम का पहला कार खाना 1937 में लगा कहा लगा जेके नगर आसन सोल पश्मी बंगाल में ठीक है तो लिख लिजे इस चीच को देश में इल्मूनियम का पहला कार खाना 1937 में जेके नगर आसन सोल पश्मी बंगाल में एल्मूनियम कार्पोरेशन ओफ इंडिया के नाम से स्थापित किया गया जेके नगर आसन सोल पश्यमंगाल ठीक है नाम क्या है एल्मूनियम कार्पोरेशन ओफ इंडिया के नाम से तो भारत में दिखो बहुत सारी कंपनिया जो लोहे के प्रमुक हैलमोनियम सायंत्र लगाए हुए है जैसे भारती झाल को लगे हो जैसे मद्रास अर्मोनियम कंपनि लिम्टेड माल को यह जितनी भी है समी जोड़ी फिर भारती सेक्टर भी है और पुछ सेक्टर भी है तो टोनों कुछ पढ़ लीजेगा आपको बाकी मिल जाएंगे तो भारतिय लोहा वा इस पाथ कंपनी आपकी कि अगला है अगला उद्ध्योग है आपका सूती वस्त्र उद्ध्योग कॉटन इंडस्ट्री तो देश का सबसे इस इंद्ध्योग हम करते हैं तो यही था ठीक है और हमने ही सबसे पहले कॉटन का अभिश्कार किया है इंडस्वेली सिब्लाइजेस्ट्र से कॉटन था तो लिख लिजे सूती वस्त्र की प्रथम मिल के स्थापना कहा हुई 818 कॉलकत्ता में फोर्ट ग्लास्टर में पहली सूती मिल के स्थापना की गई लेकुन असफल हो गई फिर क्या हुआ फिर एक लगाया हमने अगला प्रयास किया 1859 में मुंबई में फिर असफल हो गए अब क्या करें फिर हमने एक प्रयास किया 1854 में सफल हो गए तो पहली फोर्ट ग्लास्टर में लगाई गई थी 1818 कलकत्ता में असफल प्रयास 1859 में मुंबई में लगाई गई में कासव जी डौबर के दौरा मुंबई में एक कार खाना लगाए गया यहीं से आपका मुंबई मलब सूती वस्रुद्योग आपका यहीं से प्रारंब हो जाता है ठीक है तो देश में सबसे आदा देखें तो कपास का उतपादन गुज्रात और महाराश्ट इसी रीजन पRe होता है तो सबसे आदा सूती वस्रुद्योग कहां पर विक्सित है आपका इनी दोनों चैत्रों में महाराश्ट और गुज्रात वाले खेति ये महाराष्टराज को लोग तो सबसे दकते महाराष्ट में सूतई वस्त को लेकर boa कि मुंबाई में बर्षी में अकोल में अम्रावदी वरदा सोलापूर पुणें हुगली सतारा ऑकोलापूर जलगाउव इस रिख्षेत्धर आज तो भारत की सूती वस्त की राददानी किसे बोलते हैं मुंबाई को Cotton Police of India बोला जाता है मुंबाई को ठीक है और यहाँ पर विभिन प्रकार के विदेशों के भी वस्त बनाय जाते है महराष्ट के बाद दूसरा इस्थान किसका है 118 मिले है एक मिल रहे गई है दो और बना ले तो नंबर एक में चले जाएंगे गुजरात का है सबसे जादा मिले हैं दी देखी जाएं तो अकेली एक जगह पर है कि मैंचेश्टर ऑफ इंडिया कि अहमदाबाद में ठीक है टोटल कितने हैं सरसथ मिले हैं आपे अकेले एहमदाबाद में तो यहां पर जो है कई सारे वस्तर आपके यहां पर बनते हैं इसके लाओ बढ़ाओदा है बढ़ाओच है मोखी है बीरमगाव है कलोल है नवसारी है बावनगर है नडियाल है सूरत है यह प्रमुख सूती वस्तर उद्योक केंडर है 23% मिल जो है कपड़े का उत्पादन करती है यहां ठीक है उत्तर प्रदेश भी हमारा कुछ है अकेले कानपूर इसलिए इसको उत्तर भारत का मैंचेस्टर बोलते हैं तो बावन मिले हमारे उत्तर प्रदेश में भी है कानपूर में इसके अत्रिक्त आगरा लखनावू सहा अपास उत्पादन और सूतिवस्त उत्योग को लेकर के जुड़े हो है कि हुआ हो कोई बात नहीं एक ही है दोनों मुराद में कर भी गाजियाबाद है और मूरा कम सकम गाजियाबाद का नम किसी नाम पे तो है ठीक है अगला चलिए अगला है जूट उत्योग है आपका इ समीप रिसरा नम के स्थान पे पहला कार खाना लगा आपका जूट उत्योग का लेकिन फिर वही बात है आजादी के बाद विभाजन हुआ विभाजन के बाद जो है हमारे पास 120 खाने रह गई और उनके पास 10 खाने गई लेकिन उनके साथ दिक्कते थी कि उनके पास उत्पादन में अभी भी सबसे अबबल देशों में सेsınızे लेकिन सबसे जूट की संभाएं कच्चह माल की समयोना तो आपका है बांगला देश में और भारत जूए उससे नंबर प्याता कच्छे माल को लेकर जबकि जूट उद्वा संथान है एक सो 14 सानवी किलोमीटर तक पूरी पेटी डेवलप की गई है जूट कार खानों की ठीक है तो रिसरा से नौहाटी तर ठीक है पूरा का पूरा यह उद्ध्योग डेवलप किया गया है तो प्रमुक्च छेत्र जो हैं पश्चिम मंगाल में रिसरा है बाली है नौहाटी है यह सारे शेतरह के जूट उद्द्योग से जुड़य हूऊ है यहां पर इस तर्फ पर प्टिवर एपकर बॉट इन्ट्रेश्ट्री को लेकर कोई यह कहे जो है भारत सरकार की कमपनी इस परовор है तो भारत सरकार की क realistic कंपनी नहीं सारी यह private company पर काम कर रहे है को है तो यह हो गया जूट इंडिस्ट्री आपकी उद्योग का मतलब है कार खाने लगे होने चीए अगला है चीनी उद्योग ठीक है सुगर इंडस्ट्री तो सूती वस्र उद्योग के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिसी पर नहरोब उद्योग कौन सा है चीनी मलुद्योग ठीक है तो भारत में आदनिक धंग से चीनी जो है इसका उत्पादन का प्रारंब हुआ यह काम शुरू किया डच ब्यावसाईयों ने डच के जब डच भारत में आये तो अठारा सो चालिस में उन्होंने वेतिया बिहार में एक उन्होंने प्रयास किया ज मढवरा में पहली चीनी मिल स्थापना की गई कहां पर बिहार के मढवरा में सारण जिला में पढ़ता है मढवरा ठीक है चीनी उद्ध्यों का पूरा बेल्ट जो है वह है आपका उत्तरप्रदेश महाराज बिहार आंद्प्रदेश-्तमिलनाडु और करनाटा की चार-पा लिटा था मेरे पास 118 हो चुके हैं अभी तक ठीक है और लगबख 65% चीनी को उत्पादन यहीं पिके आता उत्तर पर्शंट उत्तर प्रदेश में और सबसे महेंगी चीनी भी यहीं बिखती है प्रमुख जिले कौन से हैं जैसे आप इस बिल्ट की तरफ प्रवेश करेंगे यहीं से जो आओ इनके मुराद नगर से आप आपर गंगा कैनाल पर बगल से पकड़ देना रास्ता चोटी वाले ढाबे के बगल से तो वहां से जैसे जाते जाएंगे आपका सहारनपूर मुझ तरफ जब जाएंगे पूरा आप देखेंगे अगल बगल पूरा ट्रकों में लटे हुए आपके टेक्टर उसमें खूब गन्नाई गन्ना इंतजार कर रहे हैं कब मिल मालिक हमें बुलाएगा ठीक है थोड़ा सा चूग गया तो आपकी गाड़ी उड़ा ले जाएगा गन्ने के खेत इसलिये हां पर क्राइम भी बहुत ज्यादा किसी को फिर दो ले जाएगे कियोर है और यहां आप आप सही हो गए अभी यह था फ़िए अ तो गांड़ी कि मम हुको अच्छा कि अच्यान है अच्छा तो जैसे पीछे कोई गन्ना वाला लगा हुआ है तो उसको तो देते होंगे ना अच्छा नहीं वहां पे आप लोग संभल के रहना पड़ता है ठीक है नेक्स्ट आपका है अगला है आपका तो जी तूर उत्तРЕ प्रदेश का छेत रहोंकिया इसके बाद भीहार का यह अपका पूरुवी उत्तर अपर बिहाराज में आपका पारण चंपारण मुझापफरपूर दर्भंगा आधी जिले यहां पर हैं और दच्छनी बिहार में बीटा बक्सर डालमियन अगर यहां पर भी चीले की बहुत सारी मिले महाराष्ट में लेकि में पार डेटा 143 जिले एधी 118 उत्तर पुद्धिश महाराष्ट नमबर एक म तो चीनों मीलों में गडबर तो नहीं कराएं गया क्योंकि सबसे यतर तक के साथ से महाराष्ट में श्याद है चाहरा वारत में वहां में महाराष्ट में पूचन पूच केशचांता करा देना आप लो पर चला आपके चक्का मेरा भी गलत हो ठीक है एक बार चेक कर ले ना महराष्टी सही है यहां तक तो सबसे अधर नासिक मनबाड पुड़े एहमद नगर मिराज सोलापूर कोलापूर इन जिलों पर आपका जो है सबसे अधर हैं फिर तमिल नाड़ु चीन थीक है तो इसका करण एक तो पहली बात वहां कि जलवाई विसेच्था आप देखेंगे उधर गंडा और इधर का गंडा है ना उधर का एक गंडना और इधर के बराबर कर रहा होता है वहां पर सुगर जो है उच क्वालिटी गुडवांता की होती है तो धीरे-दीरे जो पुरा आज की तारीष पुरा प्रच्छी मुत्रपदें जीरो दो परड़ती थे हैं अच्छा उसमें सब्सक्राइब चीनी लगती है लेकिन प्रोड़म ही हमारे इतने मिले प्राइवेट इसले दो साल गाप्राइमेंट नी मिलाया है अच्छा तो इसक अच्छा पर आपको पस्कुर वाल गाप आए तो बहुत सारी दिक्कते हैं इसी दिए सब लोग रोड के बैठे यह फिर टेक्टर क्या है कल है कल पर 126 तारीक को है न तो उसमें पिर चलते हैं टेक्टर मजबूरी नहीं जरूरी है मजबूरी क्यों है जाना है ठीक है नेक्स्ट अगला है आंध्र प्रदेश में भी आपका सुगर केन इंडस्टी है एक तालिस मिले हैं यहां पर जिनका केंद्री करण आपका गोदावरी क्रिष्णा विसाका पत्नम मेड़क निजामाबाद चित्तूर जिलों में अधिक हुआ है करनाटक राज्ज में यह उद्द्यों काफी उन्नत रहा है यहां पर बिलगाओं मांडिया बीजापूर बि गंगा नगर जिले में एक पूरी चित कंधर से चिनी बनाने का कार खाना स्तापित किया जा चुका है यह था आपका अगले सीमेंट उद्ध्यों सिमेंट उद्योक तो भारत में पहली बार जो है आदमिक ढंक से सीमेंट बनाने का आधाना जो है 1924 में ब्रिटन की पोर्ट लेंड टामकिस्थान पे किया गया था ठीक है पोडल में इस ताम और इसी के नाम से आज भी आप पोर्टलेंट सिमेंट के नाम से आज भी बोला जाता है और भारत में जो पहला कार खाना पड़ा है पहला है 1904 में चन्नाई में लगाए गया जो असफल रहा दो तीन प्रियास अवारे असफल होते हैं लेकिन पता होना चाहिए ऐसे भी गुमाते हैं लोग ठीक है तो 1904 में चन्नाई में पहला कार खाना लगाए गया फिर 1912-13 के अवदी में इंडियन सिमेंट कंपनी लिम्टेड द्वारा गुजरात पोर बंदर में कार खाना 12-13 में 1914 में यहां पर उत्पादन कार भी प्रारम कर दिया गया प्रतम विशुद्य के दौरान कई सारे कार खाने लगे आपके किलिक निक्संद कंपनी द्वारा राइस्थान में लखेरी बूंदी पेक लगाए गया खाटाव कंपनी द्वारा मदप्रदेश कटनी में ए it associated cement कंपनी लिम्टेड एसईसी की इस्थापना की गई ठीक है तो एसीची सिमींट यहीं का है 1934 पर यह बना था कि फिसके बाद दो क Switch दो कर दो कच्शामा आधारीत दोग जिसमें कंद्ध मन क्या तो वहीं पर लगाए जाते हैं तभी आप देखेंगे मैयर वाले च्छेत में सिमेंट इंडेस्ट्री डिबलफ है कई जगह पे हैं ठीक है तो यह आपका जो है हो गया सीमेंट उद्योग कि इसके बाद हाँ अच्छा आजादी के पहले हैं घरों पर लगा सकते थे घरों पर लगा सकते थे अच्छा आपनी लगांए पर जाओं पर पहले बहुत सारा बताया ने पहले जो था सारा कुछ सरकार के अंडर में था बाद में इसको दीरे-दीरे अगले हर बार इसको कम करते गए अब बनाया इन्होंने महारतने नवरतन और मिनी रतन कंपनिया ठीक है ये कंपनिया भी बनाई गई है तो महारतन कंपनिया वह होती है जिनका टीन सो वरस्त पक 50 s고 करोड रुपैय से अधिक काउस्टन वार्षिक लाब निकी इनका प्रॉपीट हो तीन वरस तक लगातारं हर साल इनको 25。 करोड रुपैय का इस्से अधिकर लाब में रहे कंपनि ठीक है और रिजो पर समत्त्ति यह तोलर कंप्लीट है इनकी कितनी होनी चाहिए 10,000 करोड रुपए के एसेट होनी चाहिए तो ऐसी कंपनी को महारतना कंपनिया में हम क्या करते हैं ठीक बदल देते हैं नौरतन कंपनियों में क्या किया गया है इसमें भी बनाए गया कि भाई कम से कम इसमें जो है एक प्रॉफिट लास और इनके एसेट्स को लेकर के तो निवेस लाब को लेकर के भी बनाए गया अभी बरतमाल में कितनी महारतना कंपनिया है हां दस कहां से हो गई है अच्छा जीवाजी कोई है अच्छा चलिए ठीक है तब तो इसको पढ़े का पूरी महात्रा प्रकाम टाहिए ठीक है तो आपकी जैसे इंडिया नायल है एंटी-पी-सी ओन जी सी श्टील अथर्टी ओफ इंडिया कोल इंडिया लिम्टेर भारी बेल हो गई आपकी गेल इंडिया हो गई ठीक है तो एक बार आप लोग बताएंगे कौन- प्रिख लोग कहेंगे कि पासवर्ड चाहिए बहुत आप लोग हूँ तो टोटल नौरतन कंपनियां कितनी है 17 के असपास है साइद नौरतन कंपनियां और मेरी तना आपके लगबग चवण कमपनियां मेरी आपके आपके लोगातार लाब हो यह ताहिपे नियुक्ण बताए चाहिए कि लानक नवांक देनोल और में SMT में होने से शॉमेंस चोर्ना चाहिए मिनी रतना का कम सकम दर्जा प्राप्त होना चाहिए नौरतना तब ही होगा मिनी रतना के लिए बनाया गया कि तीन वर्सों तक लगतार लाब हो या तीन वर्सों तक एक वर्स में 30 करोड रुपए का लाब होना चाहिए ठीक है इस तरीके करके इन्होंने मानक बनाए है और ब भारत में सर्व प्रतम इस्थापित उद्योग कौन कौन सा कहां पे कौन सा पहला उद्योग लगा यह कुछ लिख लिए सबसे पहले लिखें एटीन काघच का पाहला कार खाना आपका लखनू में लगा है ठीक है सर्व प्रथम स्थापित उद्योग के नाम से लिख लिजे इसको कहां पर कौन सा पहला उद्योग लगा है तो कागज इंडस्ट्री लखनव में कब रहा है 1889 में दूसरा लिखे कानपूर में 1886 में प्रथम आजनिक उनिवस्त्रकार खाना लगाए गया इसके बार नेक्स्ट बेटिया में उनिश्टीन में प्रथम सफल चीनी मिल के स्थापना की गई इस बेटिया में कि और Cantonese में प्रथम प्रथम प्रयाज किया था दज ब्यापारियोंने मढ़चारो में लगा थां मढ़चारो लिखे यह गलत हो गया 1903 में प्रथम सफल चीनी मिल स्थापित किया गया और बेय IgA повтор 344 में अधनिक चीनी मिल कंदेश्ट को रहने देजिए अगला लिखे न स्थापित किया गया राची में के अधारा सुन्ठाउन्स में भारत का प्रथम भारी इंजन सैयं अधर यहांड लगाए गया प्रथाम इल्मूनियम सायंत लगाए गया जेके नगर में में 1937 में देश का प्रथाम इल्मूनियम सायंत लगाए गया आप लोग जानकाई देदू आप लोग 9 घंटे से ज्यादा बैठे हुए है नाव घंटे के अवधी हो चुकी हमें क्लास करते करते समझे अपना प्रथाम लगाए आपका जेके नगर पे यह पशिम मंगाल में पर लिखिया 1870 में भारत का प्रथाम लाओ इस पात का अर्खाना कुल्टी में लगाए गया कि अठार सो सत्तर में भारत का प्रथम लाओ इस पात का अरखाना कुल्टी में यह भी पश्य मंगाल में कि अगला नेक्स्ट अठारा सूट उनीश सो चाहट में पेट्रो रसायन का प्रथम नीजी सैयंत्र लगाए गया यूनियन कर्भाइड लिम्टेड द्वारा अठारा सो चाहट में पेट्रो रसायन का प्रथम नीजी सैयंत्र नीजी मतला प्राइबिट कंपनी ने लगाया ट्रामबे में ट्रामबे पड़ता है महराश्ट्र में फिर 1854 में कावश जी डाबर द्वारा सूती वस्त्र का प्रथम कार खाना लगा गया गया अधारा सो चाहट में कावश जी डाबर द्वारा सूती वस्त्र का प्रथम कार खाना लगाया गया कहां लगा गया मुंबई में अगला नेक्स्ट उननीस सो बीस में भारत का प्रथम कृतिम रेशा सैयंत्र ट्रावन कोर में कि 1920 में भारत का प्रथम कृतिम रेशा स्वयंत्र स्थापित किया गया ट्रावन कोर में अगला है 1906 में देश का प्रथम सुपर फासफेट स्थापित किया गया रानी पेट तमिल नाड़ में 1906 में देश का प्रथम सुपर फासफेट स्थापित किया गया चन्नाई में 1906 में देश का प्रथम सुपर फासफेट स्थापित में 1904 में भारत का प्रथम सीमेंट संक्राइब कि निए चन्नाई में इस तरीके से आप लोग स्किल्ड हो जाएं गार्मेंट ने फेम इंडिया पेम बास्थ जो है भारी उद्योगों और साज्मिक उद्यम इंडिया का सुभारम किया गया इस टार्ट अप इंडिया का रिक्रम 15 अगस 2015 को लाल किले में प्रदान मंत्री ची ने ठीक है इसके बाद इंडिया का यह आपका बाबु जग जीवम राम के जन्म दीवस पे 5 अपरेल 2016 को प्रारम किया था फिर श्टार्ट अप उद्यम ठीक है इसके बाद जो है आपका बहुत सारी साज्मिक छेति के सेंद्र आप पहले कुछ पढ़िए दस के दसो नाम पढ़ेंगे यहां बैटके बैटके बस हाँ और क्या आप ही पढ़िए दस-दस महारतना पढ़ रहें न आप हाँ पहले महारतना नौरतना कौन यह चौदा नौरतना चौदा है तो यह दोनों लिख लो कहीं पर लेख लो सिर्फ इतना लिख लो महारतना आपकी टोटल दस है तो सही है ना डेटा सही जगह से ले रहे हैं ने गूगल को मैं सही थोड़ा ना मांने साइट कौन सी है कोई बात नहीं नाम बताइए आप सारी सभी का भारत है वी एलेक्टिक यह बेल हो गई ठीक है नेक्स्ट भारत पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिम्टेड नेक्स्ट कौन सी पोरिंगे रहां ठीक है नेक्स्ट ठीक है पावर ग्रेड वाली नहीं है जुड़ी है मेरे ख्याल से एंटी पीसी तो पहले से भी थी एंटी पीसी नहीं नहीं है एंटी पीसी पहले भी थी आठ में भी रही है चलिए ठीक है उसको रहने देजे नौरतना छोड़ दीजे कोई उरत नहीं है ठीक है तो दस महारतना है नेक्स्ट आपका अगला कौन सा है आगे हम लोग देखेंगे आपका बहर भारत सरकार के द्वारा उरबरक निगम भारती उरबरक निगम ठीक है और बरक छेत्र को ल कितनी है यह डेट यह क्या है कर रहे हैं आप लो नहीं तर यह सब्सक्राइब 141 146 163 हो चुकी है उत्तर प्रदेश में नंबर एक था नंबर दो करवा रहे थे आप कि डेटा है अधी अपडेट हुआ है उत्तर प्रदेश में 163 हैं कोई बात नहीं आप लिखके मुझे स्क्रीन सॉट कीच के बाद में भेड़ दीजेगा मैं बाकी देखके सारी जितनी भी अभी जैसे डेटा को लेकर इशू है न तो यह सारा कुछ एक बार देख लेंगे को इशू नहीं है यह बाद में देख लेंगे यूपी में अब सबसे ज़्यादा चीनी मिलें उत्तर प्रदेश में है ना चीज चलिए तो भारती उर्बरक निगम लिम्टेट के बारे में लिखे इसकी स्थाप पूर तीसरा है राम गुम्डम चौथा है तलचर ठीक है कई जगे पर इसके स्थापने है अगला हिंदूस्तान और बरक निगम हिंदुस्तान उर्बरक निगम इसके भी कार खाने हैं बराणी बिहार में नामुरूप अशंम में हल्दिया पश्यमंगाल में की इफको का नाम आप लोगों नहीं सुना होगा इफको क्या है भारती खुरिशक उर्बरक सहकारी निगम इसके भारें भी लिख लो भारती, क्रिसक, उर्बरक, सहकारी, निगम इसकी स्थापना हुई उनीशो सरसठ में अच्छा उर्बरक और खाद में कंतर होता है कि नहीं होता उर्बरक और खाद में क्या अंतर है खाद क्या होता है खाद रसानिक होता है खाद प्राक्तिक पदार था है जैसे गोबर है, मानो, अस्पिस्ट है, पौधो के आउसेस हैं इनके बिगिटन के सुरूब जो बनता है खाद ये है और जो उर्बरक होता है अकार्बनिक लवन होते है इसमें ठीक है इनका उतपादन फेक्ट्रीव में होता है खाद कर सकते हैं अर 가지 और परक में गलाएं अगलाए अपका का YOU के पेपर इंड़स्ट्री तो कागज उद्योग का प्राचीर कुटिर उद्योग के रूप में रहा है पहले से ही तो पहला कारखाना 1716 में चन्नाई में लगाया गया था ट्रंक वार में जो सफल नहीं रहा बिल्यम कोरे ने लगाया था ठीक है असफल प्रेयास था लेकिन आपको जनकारी होनी चाहिए चन्नाई के निकट जो है ट्रंक वार पर लगाया इन्होंने बिल्यम कोरे ने 1716 में ठीक है फिर सफल कारखाना मैंने लिखवाया ना एक 1869 में लखनाव में लगाया ठीक है फिर इसके बाद टीटा गड़ में अठारो स्विक्यासी में लगाए गया तो यह भी कच्चा माल अधारी तुद्ध्योग है इसके लिए भी इसका कच्चा माल क्या है पेड़ पौधे ठीक है वहीं से आता है नेक्स्ट अगला आपका है इंडुस्ट्री अखबारी कागज रासायन पेट्रो केमिकल तो इसको लेकर के भारत सरकार के कई सारे निगम हैं जैसे हिंदुस्तान हिंदुस्तान अगलिक केमिकल्स लिम्टेड है ऐसे बहुत सारे हैं जो गवर्मेंट के इस पे काम कर रहे हैं आसम गयस क्रैकर पर योजना हिंदुस्तान फ्लूरो कार्बन लिम्टेड तो नेक्स्ट है आपका रेलवे उपकरण यह आपका इंपोर्टेंट है कि तो रेलवे उपकरण में सबसे पहले लिखी एक कंपनी बनाई गई थी आपकी रेलवे से संबंदित उपकरण पहले विदेशों से मंगाई जाते थे भारत आत्म निर्भर नहीं था तो आत्म निर्भर बनाने के लिए जहारखंड के सिंग भूम जिले में पैंसिल सुल पर लोको मोटिव कंपनी 1921 में बनाई गई 1921 पर फिर इसके बाद 1945 में टाटा सुमू ने बनाया टाटा इंजिनरिंग एंड लोको मोटिव कंपनी टेलको 1945 में टाटा सुमू ने बनाया टाटा इंजिनरिंग एंड लोको मोटिव कंपनी टेलको फिर 1950 में आपका बना चितरंजन लोको मोटिव वक्स पश्चि मंगाल में चितरंजन लोको मोटिव वक्स 1950 में बना मही जाम नामक किस्थाने पश्चि मंगाल में वहां पर है इसके बाद 1961 में बिजली के इंजन बनाया ने जाने लगे और इसको लेकर के पास मर्वा डी में बनाया गया वरणसी के पास है मर्वा डी यहां से आप मर्वा डी एक ट्रेण का नाम ही यह तो बनारस का एक आगामि करांगी स्टेशन है उसी में उसी के इस्टाइए मरुवडी एप 9061 में डीजर लोकोमोटीव वक्स बरुवडी वराणस में परस ही पराणस ही यह बनारस के नाम से अच्छा इस्टेशन का नाम भी बनारस कर दो यही काम बचा इन लोगे काली टाइम पे नाम बदल रहे हैं गाजयाबाद कब आएंगे पता नहीं का नाम रख दें क्या रखना चाहिए गाजयाबाद काना अच्छा पर घजबाद पकाएंगे अगला नमबर इसे लिए जाजयाबाद के स्थापना की थी मुगल सासक औरंग जेप को सुबेदार थे हैं पर गाजू उद्दीन अब यह जानकारी उनके पास पहुंचे कि यह भी उनके नाम पर यह तो बदल देंगे फिर उसी के नाम पर गाजियाबाद सहर का नाम हुआ नेक्स्ट आपकी रेल की पट्रियों का निर्मार करती इस टील अथर्टी अफ इंडिया लिमिटेड इसके दौरा किया जाता है फिर टाय टायर इनके दौरा किया जाता है उप छोड़िए आप इससे अब नेक्स्ट आगे जलते हैं यह लिखना है कुछ एक योजना भी आप संत्राले के द्वारा उस्ताधियोद्न चलाई गई है यह भी आपका कुटी रुद्योग को ध्यान में रख करके चलाई गई है इसके बाद भारत में हैं जलयान सिप बुल्डिंग इंडस्ट्री यह एक आपकी डिबलप हुई है इसके अंतरगत पहला कार खाना आपका बना भारत में जलयान निर्मार का पहला खार खाना 1941 में बनाए गया सिंदिया इस्टीम नेविगेशन कंपनी के द्वारा 41 1941 में 1941 में सिंधिया स्टीम नेविगेशन कंपनी द्वारा ठीके वायूयान उद्योग वायूयान उद्योग में लिख लीजे वायूयान निर्मार का प्रथम कारखाना 1940 में बंगलूरू में हिंदुस्तान एयर क्राफ्ट कंपनी जिसका नाम अभी है हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेड एचेल यही है देश में वायूयान निर्मार का पहला कारखाना है हिंदुस्तान एयर क्राफ्ट कम्पनी जिसका बरतमान नाम है हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेड एचेयल ठीक है तो पाँच हिकाईयां है बंगलूर में आज के इस समय इसकी टोटल जो काम कर रहे हैं एक आपका है मोटर गाड़ी उद्योग मोटर वेहिकल इंडस्ट्री तो मोटर वेहिकल इंडस्ट्री में आपको पता है कि सबसे अग्रणी इस्थान है मारुति का ठीक है जब से मारुति आई है तो लिखे भारत में मोटर गाड़ी उद्योग की शुरुआत 1928 में हुई में जनरल मोटर्स कंपनी के स्थापना की गई कब की गई 1928 में जनरल्स मोटर्स कंपनी 1930 में चन्नाई में फोर्ड कंपनी इस्थापित की गई फोर्ड हर विदेशी वह लेकिन वह ली फोर्ड नहीं हो नहीं यह 1944 में हिंदुस्तान मोटर्स लिम्टेड के इस्थापना की गई 1944 में हिंदुस्तान मोटर्स लिम्टेड के स्थापना की गई तो अभी टोटल कितनी है अभी हिंदुस्तान मोटर्स है कुलकाता में फिर आपका असोक लेलैंड का नाम आपने सुना होगा चन्ड़ई में है ये टाटा इंजिनरिंग हर जगह पे हैं जमसेतपुर पे महिंद्रा और महिंद्र का नम आपने सुना होगा ये भी है मारती उद्ध्योग आपका इसका यहीं पे है गुडगाउं हरियाना में है इसका प्लांट ठीक है मारती एंड मारती का सनराइज इंडस्ट्री बंगलूरू में है और बाकी और भी बहुत सारे कारखाने इनके जगे जगे पे लगे हुए लेकिन जब से मारती आई है उसके साथ इसमें करांतिजीयों की तरह हुआ है सबसे सस्ते वेहिकल निकाल के इसने टाटा ने कोसिस की लेकिन नैनो फेल हो गया नैनो का प्लांट बंद भी हो गया आपको साथ पता हो पिछले साल एक गाड़ी भी की थी लागड़ान में एक भी नहीं भी की तो फाइनली इंडेस्ट्री हमारे यहां पर है ठीक है जैसे कि आप नुएडा पर देखें नुएडा पूरा आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलोजी यह सॉप्टेयर टेक्नोलोजी पार्क के टौट पर डिबलफ किया गया है तो भारत में कई जगे पर ऐसी छेत रहें जहां पर हम जैस इसने भी सॉप्टेयर इंडेस्ट्रीज हैं तो सब आउट्सोर्सिंग पर लेकर के काम कर रहे हैं जिसे गूगल का में भारत से हो रहा है फेस्बूक का में बैठी तो कंपनी वहां है लेकिन काम किसे करा दी भारत से जितना डेवलफ्मेंट है भारत से हो रहा है तो नहीं है तो कम दूरी हो मध्याम दूरी हो यातायात की सबसे सुगम और सस्तासाधन के तौर पे आपका कौन सा है सडख परिवहान है तो सबसे बिश्वस्निय भी है खुद चला के भी जा सकते हैं तो ऐसे में यह सब से महतपूर है ट्रंस्पोर्टेशन के यह देखा जा तो उसमें भी इसका एक सबसे मड़ा योगदान है तो भारत सरकार ने तीन वर्ग में क्या किया सडकों का निर्मार किया पहला राश्टी राजमार्क ठीक नेशनल हाइवेज इसको लेकर एक संस्ता है आपकी कौन सी है एनेचे आई ठीक है दूसरा है आपका राज महामार्क इस्टेट हाइवेज और तीसरा है सीमा वर्ती सडके जो भारत के जितने भी सीमा साजा करने वाले देश हैं उनसे जो समय तो इसको लेकर एक संस्ता बना दी गई है बॉर्डर रोड्स और ब्रो तो उसका काम रहता है बॉर्डर में निर्मार का और नेशनल जो आपकी एन लिए बनाए गई है केंद्री लोक निर्मार विभाग बनाए गया है जिसको क्या बोलते हैं CPW CPWD यहां पर गाजियावाद में इसका मुख कारयाल है CPWD का CBI Academy के ज़स्ट बगल पे ठीक है इसके बाद जो है आपका लोक निर्मार विभाग हर राज्ज में बनाए गया है पूगल काल से पहले सेरसा सूरी ने भी एक बनवाया था सिंदुगाटी सब्वता से लेकर बंगाल राज सोनार घाटी तक उसने एक रोड बनाए जिसका नाम दिया Grand Track Road ठीक है अपने समराज को सिंदुगाटी सब्वता से जोड दिया उसने पाकिस्तान से लेकर के बंगा पूरा निर्मारकार इसका कराया इससे पहले भी आप और जाएंगे तो इससे पहले उत्रापत और दच्छिना प्रत करके दो मार्ग थे आपके पूरा का पूरा जो इंडस्टियल सेक्टर को पूरी बेल्ट को जोड़ते थे ठीक है तो Grand Tech Road आपका ये दो खंडों में चौड़ा हाईबे काजियाबास से होके जा रहा है आपको बताओ 14 लेन का बन रहा है ठीक है अब इसका नाम थे इस तूटिफोर नाम बदल के नहीं नाइन कर दिया पता नहीं क्यों किया इसमें नाम बदलने का क्या मतलब बनता था एनेस्टू जो था उसका नाम एने चन नहीं है जैसे एने सेबन पहले भारत का सबसे लंबे आई भी होता था अब एने फूर्टी फोर्टी फोर होने लगा हो गया वह कस्मीर से लेकर करने कुमारी को जोड़ा पहले बनारस से लेकर को करने कुमारी को जोड़ता था तो जो आपका पूरा परिवहान के साधन है कौन कौन से परिवहान के साधन है पहला इस्थल मार्ग दूसरा जल मार्ग तीसला वायु मार्ग इस्थल मार्ग में देखी तो सड़क परिवहान रेलवे और पाइपलाइन पाइपलाइन के थू परिवहान तो होता है तेल का पर तो पाइपलाइन विछा दीगे तो इससे भी कहरी फारवड हो रहा है अन्हीं तो पता चलता कि घर में अभी पाइपलाइन लगे तो पानी इजली आ जाता है आप लोंके और नहीं पता इंतजार करते कि कब आएगा टैंकर तो पाइपलाइन भी परिवहान का बहुत बड़ लग गई होगी ठीक है आईजियल कर रहा है साइथ काम इंद्विप्रस्त गैस लिमिटेट के द्वारे काम किया जा रहा है ठीक है जल परिवहान दो तरीके का है पहला है सागरी और अंतर सांता जो महा सागरी जलमार्ग है जवाब बैठेंगे उसमें और अंता इस प्रकार है इसके बाद जो है आपका इसको लेकर के आपका एक सीमा सडक संगठन है बॉर्डर रोज ऑगनाजेशन है इसकी स्थापन जवाला नेरू ने की थी संचालन रच्छा मंत्राले करता इसका साथ मई 1960 को बना था काम इसका क्या है देश की सीमा वरती सडकों का और ह और हवाइ पट्टियों का निर्माड करना तो लिख लिए इसके बारे में थोड़ा सा लिख लिए इसके बारे में सीमा सडक संगठन बी आरो ब्रो कहीं भी जाएंगे आप जिसे यहां से गंगन अगर चले जाएंगे आप तो गंगन अगर से पाकिस्तान की बॉर्डर थोड़ा ही दूर बाद लगनी चालू हो जाती है तो आपर जो भी सड़क बनाए होगी सब में लिखाओगा भी यारों वहां पे निचाई काम नहीं करती है ठीक है भूटान में सड़क निर्मार का काम इसी का है यह भी भूटान में भी यही काम कर रहा है कई देशों के साथ जो देश कहते हैं वहां पर इसके अलावर नक्सिल नक्सल प्रभावी छेत्रे कोई हैं तो नक्सल प्रभावी छेत्रों में जैसे गढड़ चिरोली ग प्रोजेक्ट बीकन चला रहा है जो आपकी बहुत सारी साइनिक छाउनिया है जो कि आपकी पुरुतर राज्ज में वहाँ पर भी काम कर रहा है ठीक है तो कई जगह पे जितना भी सीमा वर्ती छेट पे काम यह करता है क्यों रच्छा मंत्रा लें फौजी भाई है अपना जो जड़attend लिए नफर सब्सक्राएं तो बरतमान में लिख है बरतर में राष्ट्री मार्क प्रणाली के अंतरगत कुल कितने कीलोमीतरे सटक है 5600 कीलोमीटरें लंबी सड़क है वैसे लगता है जैसे की नितिन गटकरी झालो तो मेर्त जैस कि हम तरस्टिन 27 lot एश चाहिस किल राश्ट्री राजमार्ग थोड़ा से कम है देखा जा टोटल देश की कुल जितनी सड़के हैं उसमें से क्यों 2% हिस्सा ही इनका ही है तो देश के संपूर जो सड़क परिवहान का है ठीक है जो आपका सड़क परिवहान है देश के कुल परिवहान का 40% हिस्सा सड़क परिव अरह सिसकली था ठीक है राश्ट्री राजमार्ग सात पहले सबसे लंबा हुआ अब इन्हें पोर्टी फोर है आपका ठीक कस्मीर से कन्या कमाई तक जयता है बस यह रिख लीज और किबता है इसके नेसिल हईवें पहले यह क्या होता था अब इसका पहले नाम क्या था था नहीं पता कहां पर क्या है ठीक है थोड़ा सा इस पर काम करना पड़े स्वांडिम चतरभूर योजना बनाई गए जिसके तहिए जो मेट्रोपोलिटेन सहर है सबको जोड़ दिया गया दिल्ली को मुंबई से मुंबई को चन्नाई से चन्नाई को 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 काता को तो एक स्वाइडिम जो है चतुर्भूद योजना बनाई गई ठीक है इसके बाद बाकी कुछ लिखना ठीक नहीं है आपका क्योंकि अब मैं आपको लिखाऊंगा में पास डेटा जो है वही है अब जैसे नहीं फोर्टी से बन भारत का सबसे छोटा राजमार्क था क्योल 6 किलोमेटर का है जो बिलिंगटन द्यूप से केरल को और कोचीन तक जाता है बस केरल के छोटे से इससे में नहीं फोर्टी से बन लेकिन अब नाम बदल दिया होंगे गुगल मिल नहीं रहा है तो लिखना चाहो तो यहीं लिख सकते हो आप लेख लिजे बाद में आप देख लिजेगा चेंज कर लिजेगा नहीं फोर्टी से बन भारत का सबसे छोटा राजम कि यह मुझे नहीं समझ माई यह क्यों किया इन्होंने राजमार्क का चेंज करने का कुछ अभी पिछले एक दो साल पहले हुआ है कि छे किलोमीटर लंबा है जो विलिंगिटन केरल से कोचिन तक जाता है कि वहां पहले बहुत दिधी था बहुत आसानी से हम क्या करते थे बली से निकलते थे नेस टूपर बैठते कोलकाटा पहुंच जाते थे ठीक है फिर यहां पर बीच आगरा से मुंबई चले जाते थे ठीक है फिर हम थाड़े से मुंबई से चन्नाई जोड़ता था नहीं फोर बहुत आसानी हमें समझ में आते थे कि कहां पर कौन सा हुए है अब समझी में अब क्या बता है उनको यहीं लिख ले अभी जानकारी नहीं है उनने पर भी नहीं मि तुक्त अब बाधल गया वैसिर कॉमें अन्हक ने एनस से वन अग्राइसद नसट्व थे इनस टू है एनस तू एनस्तू आश्ड़न सहर सा नहीं है एनस का जो है इन मंऄ शोंद पिरेसिस है इक्सप्रस्वे को आप तोचने रहें का यह एन आग शरज़न कर दो नहीं है निकलता है क्या हुआ हाँ वो नाम बदल गया उसका नहीं कर दिये बता दिये जा यह जाके यह चीजे बहुत चेंज हो गए है ठीक है तो राष्टी राजमार्क विकास नहीं ती है जिसके तहट जो है भारत सरकार के द्वारा एनेच नहीं लिए इसके बारे में देश में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश से सरकार ने दस्मी पंचवर्सी योजना में राष्टी राजमार्क विकास कारक्रम प्रारम है है और मैं आपको दिखा भी दूं मैं पॉफ इंडिया का मैं लेटेस्ट आपको दिखाू गा उसको भी नहीं पता है उसमें भी जितना भी डेटा है मैं फॉफ इंडिया का उसकी साइट से मैंने डेटा उठाए भी था ये कहां पे थें आप दस्वी पंचवर्शी उजना के दौरान ब्यापक ब्यापक राश्ट्री राजमार्ग विकास कारकरम सुरू किया गया राश्ट्री राजमार्ग विकास कारकरम सुरू किया गया नेक्स्ट यह परियोजना देश में संचाली तब तक की सबसे बड़ी परियोजना है संचाली सबसे बड़ी परियोजना है इसका संचालन भारतिय राश्ट्री राजमार्ग विकारन ने चे आई द्वारा किया जा रहा है इसका संचालन भारतिय राश्ट्री राजमार्ग परादिकरन ने चे आई द्वारा किया जा रहा है पिस्व का सबसे उंचा रेल पुल भी बनाया जा रहा है भारत में ठीक है पिस्व का सबसे उंचा रेल पुल बनाया जा रहा है ये मड़ी पुर के नोनी में और ये लगवग 141 मीटर उंचा है और अभी जो है जो बर्तमान में है विस्व का सबसे उंचा पुल रेल पुल वो है योरोप में ठीक है लेकिन भारत में इसको लेकर करके काम किया जा रहा है एक और भारत सरकार ने काम किया सेत-भारतम योजना का प्रार्म किया है उनके विकास को लेकर किए है ठीक है तो भारत माला परियोजना थोड़ा सा दो सब्दों में लिखना हो तो लिख लीजिए इसके तैट क्या है सड़क परिवान हुआ राजमार्ग मंत्राले द्वारा सड़क परिवान हुआ राजमार्ग मंत्राले द्वारा सागर माला सिपिंग प्रोजेक्ट मॉडल पर आधारित सिपिंग प्रोजेक्ट पर आधारित भारत के अंतर राष्टी सीमा छेतरों को भारत के अंतर राष्टी सीमा छेत्रों को सडकों से जोड़ने के लिए भारत माला पर योजना पर कारी किया जाना है 30 अपरेल 2015 को शुरू की गई थी योजना 30 अपरेल 2015 को प्रारम की गई अब देखो करना क्या है इस से जितने भी अंतर राष्टी ये सायर हैं जैसे मिजोरम से सुरुआत करते हैं मिजोरम, मडीपूर, नागा लेंड, अउड़ाचल प्रदेश, आशम, सिक्किम जितने भी सीमाई छेत्र हैं जो सीमा से जुड़े हुए इदर से देखें तो इदर से क्या आपका गुजरात है, गुजरात के बाद राष्टाने, पंजाब है, फिर इदर ऐसे करके रोड़ बनाना है हमें पूरी एक, क्यों सीमा सीमा पर, यह पूरी जो इस दिलिए सीमा है, इसको हमें क्या करना, रोड़ से सारे सायरों गो है अगला नेक्स्ट है आपका देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस वे जो बनाए गया है इसको बोला जब इसका काम सुरू हो चुका है गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना जेपी इंफर्ट्रेक्ट के द्वारा बनाया जा रहा है और यह आपका आगरा लक्ष्णव नहीं नहीं यह नहीं है ग्रेटर नुड़ा से बलिया तक प्रस्तावित है लिख लिजे इसका यह एक्सप्रेस जो आपका लखनव आगरा है उससे भी बड़ा है यह चाहिद मिने कहल से चालू हो गया अब 5 अक्टूबर 2014 को सिलन्यास किया गया था इसका ठीक है लिखिए पर नुड़ा नुड़ा से बलिया तक प्रस्तावित गंचा एक्सप्रेस ये पर कार प्रारम कर दिया गया है दूरा जो गंगा नदी के किनारेजे से यमन एक्सप्रेस ये बनाय वेसे गंगा express वे हैं ठीक है और इस परियोजना को प्रारम मलब प्रस्तूत किया था मायवती सरकार ने 2007 में उसने प्रजेंट किया था लेकिन बाद में जो है परियोजना काफी लंबे बिवाद में जमीन बिवाद और दुनिया वर की चीजें जेपी इंफरेट्रेक ने इस पर काम भी शुरू करने की 30,000 करोड की बड़ी परियोजना थी लेकिन पांच अक्टूबर 2015 को लिख लिजे इसको स्विकृति प्रदान कर दी गई पांच अक्टूबर यह सपसरकार में इसको सबसे बड़ा एक्स्प्रेस वे होगा तो देखे कहां कहां से जाएगा ग्रेटर नुएड़ा के बाद बुलन सहर बुलन सहर के बाद यह जो नरौरा वाला छेत्र है बुलन सहर नरौरा बदायू फतेगर कंजो कंणोज बिठूर उन्नाव उचाहार भदोही मिरजापूर चुनार गाजीपूर राम नगर फिर बलिया बलिया कहां पड़ता है पता है आपको सबसे उत्तर प्रदेश का सबसे कैसा सहर है कौन सा जिला है उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया है तो कहां से सुरू करेंगे हम ग्रेटा नोड़ा से कहां ले जाएंगे बलिया यह आपका जाता है ग्रेटा नोडा से चालू होता यमना एक्सप्रेस है और कहां खतम होता भी लखनव में इसको भी हम expand कर रहे हैं इसको अभी बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे बन रहा है ठीक है इसी का expansion चल रहा है तो उसी के प्रवेस वा निकास निहंतर प्रणाली पर अधारित देश का सबसे बड़ा एक्स्प्रेस्वेव होगा है ठीक है इसके बाद अगला है रेल परिवहान रेल ट्रांस्पोर्टेशन तो इसका तो एक ही आदमी को जाता है डाल लाड लहोजी को ठीक है तो लिख लिजे इसके तो देश में जितने भी विसालतम समार है बड़े मात्रा पर परिवहान होता जैसे अब लोहा इंडस्ट्री है तो लोहा इंडस्ट्री को अपना माल जो है ट्रांस्पोर्टेट करने इधर से उधर बेजना है तो उसके लिए वह रेलवे का अंत्रिक परिवहान में सबसे बड़ा रोल अदा करने वाला आपका डिपार्टमेंट कौन है रेलवे विवाग है रेलवे परिवहान है तो देश में सुदूर छेत्रों में बसे हुए चाहे लोग हो अब यहां से आप तमिलनाड तो जा सकते हो यह आप संकी हो तो बाइक से जा सकते हो नहीं तो अन्यत सबसे महत्यपूर्ट परिवहान में से एक है देश में ब्योशाय देशाटन तीर थे अत्र आधिक आउसर को सुलब करने के लिए रेज देश की सबसे बड़ी जो है परिवहान सुभधा के तौर पर आता है इसका विकास लिख लिजे सबसे पहले किस ने करवाया विकास द ने हुआ हो लेकिन फिर जब यहां पर लाट डलाओ जी आया तो उसने इस पर तीब्रता दिखाई और उसने यहां पर काम भी प्रारम कराया बाइस दिसंबर उन्नीश विंक्यावन को पहली रेल गाड़ी भारत में चली थी लेकिन ओं माल गाड़ी थी तुर अठारव सिं थाना चली थी वह उन्नीश सो तेरपन में चली थी तो इसको थोड़ा सा लिख लो कुछ चील है हां ठीक है अधार सो तेरपन है चली भारत में रेलवे की विकास के दिशा में सर प्रथम प्रयास उन्नीश सो तेरपन है भारत में रेलवे की विकास की दिशा में सर प्रथम प्रयास 1944 में तत्कालीन गवर्णर जर्नल लाड हार्डिंग ने अठार सुआ जो मैं उन्नीस बोलूं अठार सुनना है अब आपको पता है दस घंटे हो चुके हैं ठीक है तो उसका प्रभाव दिखेंगा दिमाग में 1944 में तत्कालीन गवर्णर जर्नल लाड हार्डिंग को मैं आपको भी नाम बोल दू तो हार्डिंग ही लिखना है गवर्णर जर्नल लाड हार्डिंग में निजी कंपनियों के समक्ष रेल प्रणाली के निर्माड का प्रस्ताव रखा था देज में पहली रेल गाड़ी का परिचारण 22 दिसम्बर 1951 को किया गया इसका प्रियोग रुड़की में निर्माड कारे है तू माल डुलाई है तू किया गया अठारो सिंक्यावन में सबसे पहली माल गाड़ी चली इसके बाद नेक्स्ट अधिहासिक द्रिश्ट से भारत में प्रथम रेल मार्ग अठारो सु तिरपन में प्रारम हुआ मुंबई से थाने कितना 34 किलो मीटर 34 किलो मीटर ठीक है तो यह आपका जो है लगबग यह हुई थी शुरुआत फिर इसके बाद अब कुछ बस ऐसे लिखे दच्छिन भारत में रेल की चाथ दिया गया यानि प्राइबेट हाथों से भारत सरकार ने कहा जैसे आजादी के बाद की अब यह भारत सरकार की संपत्ति है कब किया गया 19 15 में इसका राष्टी करन हो गया भारत की पहली विद्दुत रेल देककन कुईन थी जो विद्दुत गाड़ी थी पहली विद्दुत देककन कुईन थी ठीक है और कल्यार से पुने के भी चलाए गया था पहले सब डीजल इन जाने या फिर आपका कोईला गाड़ी वही चलता था पूरे भारत की रेल परणाली को 17 जोनों में बाटा गया है ठीक है ये भी बढ़ गया है तो 18 जोनों में विवाजित किया गया है ए और इस्थानिय रूप में बहुत सारी Metro सेवाईं भी प्रारम की गई हैं भारत के विभिन राज्यों ने Metro सेवाईं भी प्रारम कि Metro सेवा मतलब Local सेवा मतलब Local रेल फीक है यह आपका यातायाद और वहां के यातायत प्रबंधन को ध्यान में प्रक्त करके करके विश्यक्त की गई सुभिधाएं भूमीगत भी एлаг भूमी के ओपर बहुत की पैली रियसिनल रेल कहां चल रही है मोधिपुरम पहली भारत की रिजनल रेल यहां पर यहीं पर गाजियाबाद से होके जा रही है सराय काले खाँ से लेकरके मोधिपुरम तक मेरत में ठीक है तो पहली मेट्रो रेल कहां चालो हुई भारत में कॉलकाटा 1984 कलकत्ता में मेट्रो रेलवी की प्रारंब होती है ठीक है सबसे पहले और इंद्रा गांदी ने दमदम से लेके टोली गुंग तक मेट्रो का उद्गाटन भी किया था भारत की पहली मेट्रो सेवा थी दूसरी मेट्रो सेवा जो सबसे ज़्यादा कह सकते हैं कि प्राशंगिक है वो है दिल्ली में पांच मार्स उनी सो पंचानवे को DMRC की स्थापना की गई थी डेली मेट्रो की और उसके बाद से यह आपका प्रारंब हुआ यहाँ पे दिल्ली मेट्रो में ठीक है और जो पहली परिवाहन चाल हो गई थी दिल्ली मेट्रो की 24 दिसंबर 2002 को सहादरा से 30 हजारी कोड तक में पहली पहली मेट्रो आपकी चली थी यहाँ पे आराम हो गई थी तो अभी अब तो इस समय दिल्ली मेट्रो खोग धना धन दोड़ रही है ब्लू लाइन यलो timeline वेलिट legislation green line जितनी line है सारी लाइनों में ठीक है तीसरी मेट्रो रेल आपकी कहां पे है बंगलूरू में डेवलप होई नम्मा मेट्रो कि नाम से इससे जाना जाता है ठीक है हाँ लेकिन अच्छा उसकी अथर्टी अलग बना दी गई है लेकिन ग्रेटर नोड़ा वाली जो है कई जगा पर DMRC है गाजियाबाद में पूरी DMRC है डेली मेट्रो इसको संचालित करती है तो पर्टिकुलर जैसे एक इस्थानी वहीं के अथर्टी करें तो लखनाव मेट्र परियोजना जो है बाइद दिसंबर 2015 को प्रदानमंत्री जी के अद्धिक्षता में लखनाव मेट्रो परियोजना प्रारम की गई थी स्विक्रति दी गई थी और फाइनली इसको प्रारम भी किया गया है ठीक है फिर इसके बाद मोनो रेल भारत में पहली बार मोनो रेल प प्रथम एक्सप्रेस वे यह जो नोड़ा से ग्रेटर नोड़ा जो यमने एक्सप्रेस वे इस वाला बना हुआ ताज एक्प्रेस जानकारी नहीं है देखना पड़ेगा अच्छा हो सकता है कोई दिक्कत नहीं इसके बाद आपका नेक्स्ट पुरोत्तर भारत में आपका अभी रेलवे पहुंचनी चालो हुई है ठीक है पुरोत्तर भारत में आप देखिए इतना बड़ा विकास हो गया डिवलप्मेंट हो गया ही मार्चल प्रदेश में हमने भारत का सबसे उची रेलवे लाइन बिचा दी अब जाके जब मोधी सरकार आई तो फिर इस गवर्मेंट ने पुरोत्तर भारत में रेल सेवा प्रारम की कब 2014 में 2014 में ही आपकी पुरोत्तर ठीक है आपको अभी जाना हो यहां से पुरोत्तर तो आप कहां तक जा सकते हैं मुश्किल से इटानगर दी जान फिर अपना पकड़िये लोकल जो ट्रांसपोर्ट है और नहीं तो एक नगर ऐसे करके कुछ बना हुआ है एयरपोर्ट भी नहीं है आपको साइद पताओ जान करीब घरेलू उडाने नहीं चलती वहां पर अउडांचल प्रदेश में रक्षा डिफेंस के अपने बने जोड़ा नहीं किया क्यों नहीं किया हमें लगता है घाटे का सोधा होगा क्यूं 17 लोग है एक किलोमेटर के दायरे पे तो रेलवे क्यों इतना बड़ा इंवेस्टमेंट करें बैठेगा को पचला खाली चल रही है ठीक है तो अभी तक गवर्मेंट ने ध्यान नहीं दिय सब आघेए ठीक है आप जाकर के गवर्मेंट यहांप पर काम कर रही है ठीक है इसके वाद आपका युनेस्को की सूची में भार्ती रेलवे कई रेलवेए आपका जैसे कि दार्जलीक हिमालेन रेलवे इसको ट्रॉय नाम से जानते हैं यहापका यूनेसको की सूची में सम्लित है सिवा जी चत्रपती सीवा जी टर्मिनल जो आपका मुंबई में है 2004 में इसको 20 बारवर दरवर घोशित किया गया इसको ठीक है विक्तोरिया टर्मिनस इसको भी जो है आपका बोरी बर पंदर गोरकपुर जोन है गोहाटी जोन है मुंबई सेंट्रल है उबली है चन्नाई है बुनेश्वर है विलासपूर है सिकंद्राबाद है ऐसे करके अलग-अलग जोन बना रखे हैं ठीक है सारा इससे ना कोई प्रशना आता ना जानने की ज़वरत है इसके अलाव गॉर्मेंट का काम अब यह है गवर्मेंट हैं पर योजना चला रहे हैं पर योजना के तहद भी जोड़ने का प्रयास कर रही है सारी चीज़ों को परिटियन अधारित बहुत सारी हमारी ट्रेने चला जाती है जैसे पैले सान हुईल यह आपकी जो है 26 दोनरी 1982 को पहली बार पैले सान हु पहले इसका जब विवा हुआ था तो यहीं आया थे पहले सान हुईल पर उन्हें बताओ यहीं जगह मिले थे ठीक है तो राइस्थान रोयल के नाम से भी एक ट्रेन चलती है यह बहुत मलब इनका महंगा होता है महराजय एक्सप्रेस चलती है मार 2010 में प्रारम की गई फेर आजनिक जीवनसायली की सभी सुविदाएं इसमें उपलब्द कर आए गई है गोल्डन चैरियट चलता है इसमें जो है हमपी के जो यह आपका पूरा करनाटक वाले छेतर में चलती है हमपी के जो बिठल मंदिर है उससे बनाए गया पूरा उसके रतों से यह पूरा इसका एक तो आपका एक बुलट ट्रिन परियोजना यह सब आपका है जो घरेलू परिवहान को लेकर मालगाडी परिवहान को लेकर के गवर्मेंट के द्वारा अलग से कॉरिडूर बनाया जा रहा है कि जैसे वह जैसे अभी क्या होता है कि पर्टिकुलर जो स्टेशन बने के अंतरगत मुंबई एहमदाबाद को प्रात्मिक्ता दी जा रही है इसके तहर जो है 492 किलोमीटर लंबे मार्क पर 300 किलोमीटर पर घंटेश चलने वाली पहली बुलिट ट्रेन की भी बात की गई है इसके अलावा अन्य बहुत सरे हाई स्पीड कोरिडूर बनाया जा रह इसके अलावा गतिमान एक्स्प्रेस चलती है आपकी आगरा से दिल्ली को ले करके यह भी आपकी सबसे तो कुछ ट्रेने अभी ट्रायल पर चल रही है जो सेमी हाई स्पीड है 160 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से चलनी शुरू हो चुके है इसके बाद जो है आपका दि कि अधिल्ली से मुमबई तक आसानी से जो जो ऑशन रशायो करके उससे बनाय कैजा रहा है ठीकला कै yang यह तरीके से आपके लगबग लगबग यह कि आप सड़क से जाएं या पिर आप रियल से जाएं तो ऐसे में सबसे जारज बढ़िया क्या है सीधा सुपरमेन बन के जाएं उरके जाएं तो वाई-ुयां तीब्र-गामी साधनों में सबसे महत्यकूर्ण हैं और इसके माध्यम से ही देश में विभिन्ने छेत्रों पे हमने बहुत सारे एरपोर्ट डिबलप कर रखे हैं और इसके में भारत का विश्व में सर्वोच इस्थान भी है भारत में वाई परिवान के सुरुआत 1911 से हुई थी ये फैक्ट आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इलाहबाद से नयने के बीच में विश्व की पहली विमान ॡाक सेवा का परिवान प्राणुम वह सकते हैं पहला मतलब आपका प्रारम वहा इलावाद के नैनी इलावाद से नैनी के बीच में हुआ था ठीक है तो सरप्रथम बिमान डाक सेवा यहां से स्वलू हुई थी 1933 में इंडियन नेशनल एयरवेज कंपनी की स्थापना की गई जिसने लाहोर से कराची के बीच बिमान सेवा संचालित की फिर टाटा आएगा 1935 में टाटा एयरवेज ठीक है 1935 में टाटा एयरवेज द्वारा मुंबई तिरवंत पुरम ठीक है फिर 1937 में इसी कंपनी ने मुंबई दिल्ली मार्क पर बिमान सेवा प्रारम की तो इस तरीके से देश में अभी बरतमान में 21 वायू परिवाहन कंपनिया इस्थापित हो चुके हैं टोटल 21 हो चुकी हैं जिनका लगातार 1903 में भारत सरकार ने आधी ज्यादा कंपनियों को राष्टिक रित कर दिया ठीक है एयर इंडिया बन गई आपकी बहुत सारी कंपनिया बन गई ठीक है कई निगम बन गए भारती विमान निगम इंडिया एयर लाइन्स में इंटर्नेशनल या अंतर राष्टि इस्तर पर भी कारे करना प्रारण कर दिया गया तो इयर आपकी एयर इंडिया जो है Ox rabna बहुत सारी कंपनिया हैं और भारत में चार बड़े हवाई एड़े डिल्ली चन्नाई में और इसके बाद सुभाष चन्द्र बोस हवाई एड़ा है दम्दम हवाई एड़ा इंद्रा गांधी अंतराश्टी हवाई एड़ा आपका दिल्ली में हैं इसके अलावा आपका बहुत सारे मंगलों हर जगे पे एक एक बना दिया गया है ठीक अब किसको पच्चेस का पच्चेस थोड़ो न आप देख सकते हैं इनको कई स्रेडियों में बना दिया गया है पहली स्रेडिय आपकी अंतर राष्टी हवाई एड़े के रूप में हैं दूसरी है प्रधान हवाई एड़े के रूप में तीसरी है मध्यम स्रेडी हवाई एड़े के रूप में तो पूरे भारत भर में कहां से कहां तक बनेगा कहां से कहां तक बनेगा गंगा से लेकर गंगा से लेकर ये इलहाबाद से लेकर के हल्दिया तक यानि गंगा से लेकर भागी रती और हुगली नदी तंत्र तक यहां से प्रयाग राज में तो गंगा कही नाम है उसका पस्षी मंगाल में आपका वो भागी रती के के नाम से और हुगली के नाम से तो आपका प्रियाग राज से लेकर के हल्दिया तक पहला बनेगा 1620 किलो मीटर का लंबा होगा सब भारत का सबसे लंबा यह जलमार होगा इस जलमार को कब घोसित किया गया 27 अक्टूबर 1986 को पदा नहीं कब चालो होगा ठीक है अभी समय इलाहबाद यह तीन च्छेत्रों में इसको विवाजित किया गया ठीक है और इसमें 25 मीटर उंचा एक बांद भी बनाये जाएगा दूसरा राष्ट्री यह जलमार आपका है एक तो यह हो गया पहला इन डबल उन दूसरा कहां से कहां तक है दूसरा है सद्या जवबरी ठीक है सद्या से द्वबरी यानि सद्या असम मेंने और भोसित किया गया तीसरा आपका है राष्टी जलमार्ग तीन ये कितना है 205 किलो मीटर है इसका विस्तार जो है केरल के पश्मी टटी ये छेत्र में है ठीक है केरल वाले छेत्र में बन रहा है और इसमें 24 गंटे नौकायन की सुविधा प्रारंब हो चुकी ये देखे केरल है लेकिन विस्तार जादा नहीं है इसका ठीक है इसने अपना काम सुरू कर दिया है इसके बाद ये आपका पश्मी टट नहर उद्योग मंडल नहर और चंपा कारा नहर तीनों को मिला करके टोटल ये 205 किलो मीटर तक बना हुआ है ठीक है पेरियार नदी पर ये पूरी परि जलमार गोसित किया गया और ये आपका भद्रा चलम से राजमुंद्री तक है गोदावरी नदी के जलमार को वजीराबाद विजयवारा से लेकर कृष्णा नदी तक जोड़ेगा अपस में ठीक है तो ये जलमार के 1095 किलो मीटर लंबा है तो चौथा आपका कहां पर है ग प्रामरी नदी पर बनाए जा रहा है कहां से कहां तक है जियोन खली से लेकर चर्बतिया तक ठीक है यह हो गया पांचवा और एक आपका बाकी जो है छटवा एक बार देख लीजिए बाकी फिर बाकी आपके छोटे-छोटे हैं छटवा जो है आपका ये आपका भांगा से लेकर लखी पूर तक है बराक नदी पर ये पूरा बन रहा है आपका ठीक है लखी पूर असम से लेकर भागा करीम गंज अशम तक अजहिए यह ओगया आपका 6 आपके बाकी के जितने भी हैं जलमार्ग आपके अभी गोसित किये गए हैं बहुत पुराई नहीं है भारत के बंदरगा पोर्ट्स ऑफ इंडिया तो भारत के तेरा कुल बड़े बंदरगा है और बंदरगा को आपको पता है कि पूरा विश्व जो है समुद्रिक जलमाग से ही प्राचिनकाल से जुड़ा रहा है ठीक है तो प्रायदूपिय भारत भी संपूर देखें भारत तो आपका प्रायदूपिय चेत्र भी है तो भारत को प्रमुक बंदरगाहों म सबसे ब्यस्ततम बंदरगा है और यह वर्षभल खुला रहता आपका सबसे अदर काम यह होता है प्राक्तिक बंदरगा है ठीक है साल सेट दियूप पर इस्थित है एक और है आपका न्यू मुंबई बंदरगा इसको न्यावा सेया भी बोलते हैं ठीक है दस किलो मीटर यह द के पास इस्तित है मुर्मू गोवा और कोचीन दोनों के मद्ध अवस्तित है करनाटक पास न्यू मंगलोर में यह बंदरगा ठीक है राश्ट्री राजमार्ग 17 जो है इससे जुड़ा हुआ है यहां पे बहुत सारे लाव ऐस्क हैं आपके जो सारी चीज़े यहां से जाती अगला है कोचीन कोची कोची यह केरल के टट पर प्राक्तिक बंदरगा है ठीक है इसके बाद आपका नेक्स्ट है तूती कोरिन तूती कोरिन आपका दच्छनी पूर्वी छोत तमिलनाडु पर अवस्तित है तूती कोरिन पोर्ट इसका नाम बरक दिया गया है चिदंबरा ठीक है यानि प्राक्तिक नहीं कृतिम तौर पर इसे बनाए गया है फिर आपका विशाखा पत्तनम काकी नाड़ा टट पर आंध्र प्रदेश के पास इस्तित है और पोत निर्माण मरम्मण उद्द्योग काफी चिडिये यहां पर डेबलब्ड है एक चीज जान लिए भारत का सबसे गंदा गहरा बंदरगा गंदा नहीं बारत का सबसे गहरा बंदरगा यहीं है प्राक्तिक बंदरगाहों में ठीक है यह जहां रखेगा दूसरा है आपका पाराद्यूप पारद्यूप उडिशा में पढ़ता है पारद्यूप कोलकाता वह चिन्नई के बीच कटक स सौ किलोमेटर दूर महानदी डेल्टा के उडिशा के पास सिस्थित्य है यहां मुक्तिया जापान से कच्चा लोहा निर्यात किया जाता है ठीक है और इसका पोतास्रे जो है जहां पर आके डक्याट खड़े होते हैं वो सबसे गहरा है तो विसाखा पट्टनम आपका सबसे गहरा बंदरगा है और यहां पर जहां पर जलियान खड़े होते हैं यह सबसे गहरा है दोनों अलग अलग चीज़े ठीक है इसके बाद कुलकाता हल्दिया गयार्वे नंबर पर आपका हुगली नदी पर अवस्तित है और बंगाल की खाड़ी से 28 किलोमीटर अंदर इस्ति बाग से ठीक है और अंग्रेजो द्वारा इसको डिबलब किया गया था भारत की पहली रादधानी जो है कोलकाता ही थी आर्थिक तोर पे इसको सवसक्त बनाने के लिए बंदरगा बनाए गया था ठीक कोलकाता हल्दिया दोनों अलग है हल्दिया कोलकाता से 105 किलोमीटर द अगला नेक्स्ट है इन और बंदरगा इन और बंदरगा आपका तमिल नाडु पे हैं चन्नाई के उत्तर में अवस्तित है 2001 से परचालन चालू हुआ कंप्टराइस्ट बंदरगा है कोई तरीके से ठीक है चन्नाई से 24 किलोमीटर उत्तर पे अवस्तित है और काफी काम की गई है सागर माला परियोजना सागर माला परियोजना भारत माला परियोजना अलग चीज है सागर माला परियोजना अलग चीज है सागर माला परियोजना से जितने भी बंदरगा है इन सबकों को आपस में जोड़ देना है ठीक है जितने भी बंदरगा है सभी बंदरगा 13 बड़े बंदर का कि गोस्टाव, पिंटू-पिंटू बहुत सारे, दोड़ाई, सौन, उनको नहीं देखना है, ठीक है, तो सागर माला परियोजने के बारे हम 2-4 सब्द लिख लिए इस परियोजने की घोस्टना 15 अगस 2003 को की गई, सागर माला इस परियोजना की घोशना 15 अगर्श 2003 को ततकालिन प्रधानमंत्री अटल बिहारी बाचपेजी के दौरा की गई यह परियोजना देश के सभी बंदर गाहों को यह परियोजना देश के सभी बंदर गाहों को आपस में जोडने से संबध्ध है इसे सागर माला इसलिए कहा जाता है इसे सागर माला इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंतर गज़ देश के प्रमुख और गैर प्रमुख बंदर गाहों को नई तक्नीकी से युक्त करना तथा समुद्री ब्यापार को बढ़ावा देना ठीक है तो 15 गर्ष 2014 को प्रधानमित्री नर्दमोधी जी के द्वारा सागर माला परियोजना को सुईकरित प्रधान कर दी गए अटल विहरी बाचपे जी के टाइम पे इसका प्रोजेक्ट रखा गया था प्रारम कर दिया गया है प्रधानमित्री जी के द्वारा तो 15 गर्ष 2014 को ये परियोजना क्या हो गई सुईकरित प्रधान कर दी गए तो समुद्र टटिये राज्यों के लिए एक महत्वा कंशी परियोजना है इससे ना केवल बंदर गाहों का विकास होगा बलकि बंदर गाहों के द्वारा विकास सुनिश्चित किया जाएगा तो ये हो गया आपका बंदर गाह भी हो गया आपका अब आगे हम चलते हैं नेक्स्ट भारत में पाइपलाइन पाइपलाइन भी था ना आपका एक तो पाइपलाइन आप लोग कह रहें कि यह ही नहीं तो भारत में लिके बारत में पहली पाइपलाइन डिकबोई से बरावनी वर्स 1964 में बनाई गई ठीक है तो जहां पर तेल कुए है जैसे कि अब यह तेल कुए हैं आपका नहर कटिया है मोरान हुजरी गंज है तो यहां से कच्चा तेल सोधन को बरावनी रिफाइनरी तक लाने के लिए पेट्रोल तो निकाल लिया लेकिन लाएंगे कैसे तो रिफाइनरी वहांसे लाएंगे परिवाहन सडक परिवाहन के DK से तो कितना लाऊंगे कितने कितने लीटर लेके आओँए çek होंगे आपके पास वायंसे लाओगे तो नो जाओगे जांत्रिक जल्यान है नहीं आपका तो बेतर क्या है सीधा पाइप लाइन ही लगा दो नल खोलो निकलने लगए सबसे आसान तरीका सस्ता और नहीं तो प्रेट्रोल के मांग फिर पता चला सर्क फोड़ रहे हैं एक दूसरे का साइकल से चल रहे हैं नहीं कर बहुत महेंगा हो जाएगा तो इसलिए पाइप लाइनों का काम है इसका ट्रांस्पोटेशन करना जहां पर आपके तेल सोधन जहां से कच्चे कुए कच्चा तेल निकल रहा है उसको रिफाइनरी तक पहुंचाना ठीक है तो पहली पाइप लाइन आपकी कब करें गी इसके द्यवारा आसम में तेल में चुअ है नहर कटिया मोरन हुजट्री रीजन ये छेतर जितना भी है नहर कटिया रीजन मोरन मोराण हुग रीजन खेतर से कच्चा तेल को सोधन हे तो बरावनी रिफाइनरी तक लाया जाता है अधिम northeast ठीक है फिर अब वहां पर तेल सोधन हो रहा है तो तेल सोधन के बाद उसका डिस्ट्रिबूशन भी जरूरी है डिस्ट्रिबूशन कैसे करेंगे तो डिस्ट्रिबूशन के लिए और पाइप लाइने बना दीगे ठीक है तो बरावनी से कानपुर तक एक पूरी पाइपलाइन बनाई गई है उससे जो है वहां से जो सोधित तेल होता है उसको कानपुर तक ले आते हैं तो ऐसे करके बहुत सारी पूरे देश भर में पाइपलाइन बनी हुए जैसे हल्दिया मतुरा पाइपलाइन मतुरा में आपका क् पूरा refinery लग हुआ है तो हल्दिया से जहाँ से जो pipeline टेल सोधन होता है वह हल्दिया तक जाता है 1985 में जो आयातित कच्छा तेल था वो पूरा हल्दिया से आ करके मत्हुरा refinery से बजार छेत्त तक पहुंच आया जाता हूं तो ऐसे करके पूरे डेश भर में बहुत सारी refinery बनाई गई है ठीक है सब का नाम लिखवाना आप लोग एक बार देख लीजेगा अब बात करते हैं मेरे ख्याल से अंतिम ही टॉपिक होगा भारत की प्रजातियां और जन जातियां ठीक है तो एक बार देख लेते हैं यहां पर भी कहां कहां पर है यह देखे यह कच्चे तेल के छेतर नहीं है लेकिन यहां पर तेलों का क्या किया जाता है सोधन किया जाता है मतुरा आपका हो गया यहां पर देखिए भटिंडा में है पानीपत में है मनाली में है यह बरावनी की है बिहार में बोगई गाओं गुहाटी अशम ठीक है यह आपका हलदिया के पास है कलकत्ता में है एक विसाखा पत्नम ताती पाका चन्नाई नागा पत्टिनम कोच्ची मंगलोर ठीक है मुंबई यह सारे आपके यहाँ पे मिलेंगे इसके बाद भारत के तेलवा गैस पाइपलाइन छेत्र ठीक है तो यह आपके जितने भी यह देखे पाइपलाइन छेत्र है यह आपकी पूरी पाइपलाइन बिच्छी हुई है पूरे भारत भर में यहाँ पे देखे डिक बोई से लेकर कि यह आपकी गई हुई है ठीक है य यहां पर लिखी हुई हैं बरतमान में कितनी चल रही हैं तो जो इस डॉट में हैं बाकी कुछ प्रस्तावित हैं कुछ आपकी गैस पाइपलाइन बनाई जानी है तेल सोधन कारकाले ठीक है ठीक है घात्युक उद्योगों शुड़ा हुआ था अब हमें जन्जातियों का दे डूट् दिकाएपक ईचिजिए मनें आपको बता दिए यहाश्टी जलमार्क का है राश्टी राज्मार्क यह राश्टी राजमार्ग है तो यह फी पुराने वहीं अपडेटेट हुआ थो दुखा दकां स्वाडिम चतुरभुच पर योजनहरा है यह पूरी के पूरी ट दो जगे लगा दूँगा जादी इस एकेडमी के एप में भी लगा दूँगा और टेलीग्राम चैनल पर दो जगा पर भारत के अंतर अश्टी हवाई एड़े तो हवाई एड़े यहाँ पर सारे दिये गए हैं जहां पर अंतर अश्टी है अंतर देशी जल परिवहन यह आपका बना हुआ है इलहाबाद से लेकर हलदिया तक के पहला न्-च-1 है न्-च-2 सदिया से धूबरी तक है न्-च-3 आपका कहा है यह है आपका कोट्टा पुरम से लेकर कोलम तक नेज़ पूर काकी नाड़ा से फुदू चेरी नेज़ फाइब आपका जियोन खली से लेकर तलचर तक है ठीक है तो यह आपके पूरे एनेज़ शिक्स यह आपका भांगा से लखी पूरता ठीक है तो इस तरीके से बने हैं आपके राश्ट्री जलमार्ग यह प्रमुक बंक बंदरगाँ है के पूरे है क्रम से देख लीजिए अप लोग कहेरे थे हल्दिया यहाँ कोलकाथा यह आपे दूनों अलग अलग बंदर गाह से दोनों में दोरी है पारद्यू पोडिशा में है विशाका पत्टनम आपका अंध्रदेस काकी नाड़ा मचली पत्टनम सारे अंध्रदेस फिर यहां पे काफी जाता है एन नावर चन्नाई पुदुचेरी खुद भी बंदरगा है कुड़ा गुलुरू नागा पत्टनम तू जंद्रा कांडला ठीक है यह आपकी टोटल जो है प्रमुक बंदरगा है यह आपकी है भारत की जनगर्णा होई जन जातियों का देख लेते हैं नहीं तो फिर मैं आपको ऐसे बता दूँगा कि यह है आपकी पूरी जन जातिया है ठीक है तो भारत में विभिने राज्यों में अलग-अलग जन जातियों का निवास है हर जगे पे टोटल मैंने कितने परसेंट बताया था इस्टी कटिगरी का आठ दसमलो छै प्रसत अंसूची जन जाति के लोग है भारत में तो कहां पर कौन सी जन जातियां रहती हैं दे जातियां भील मीडा गरासिया बंजारा बागडी पटेलिया सहरिया इसमें जो जानकारी वाली चीजह जैसे कि मालो सबसे बड़ी जन जाति समू कौन सा है तो गोंड जन जाति को लोग सबसे जादा है ठीक है मद्ध प्रदेश में भी है और गोंड जन जातिया आपका पूंगडा कोली पटेलिया पोमला चारण ठीक है दमंद्यूप में धोडिया सिद्धी बरली जन जाति पाई जाती है दाद्रयम नागर हवेली में वरली कलोडी कोकना नायकडा ठीक है गोवा वाले महराश्ट्वल छेत में बरदा बावचा भील भूंजिया बिरहुल दन जन जाती है अगले साल तो इससे जुड़ा हुआ कोश्चन है किसान थे मोपला मुस्लिम किसान थे इनका बिद्रो था प्रिटसस के खिलाब और राजी के खिलाब अगला है नेक्स्ट नायर, मलकारा, अलवार, अदियान, कुरूंबा, पिनियन, उराली, कादर, इरूला ठीक है ये आपकी केरल के हैं थोटी, बंजारा, चेचु, गोंडी, नेक्स्ट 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 आपका है यहाँ पे ये मेगाले वाले छेत में गारी, खासो, जेहनतिया, मिकिर, होजांग, हमार, लखेर, समेंत मिजोरम में मिजो, लखेर, पावी, चक्मा, गारो, कुकी, हाज्मा यहाँ पे पुरा जनजाती समू है, देखो एक जनजाती में कई जनजाती समू पाय जाते हैं ठीक है, पड़कोई जिससे नागा जनजाती है तो नागा जनजाती में हो सकता, 16-17 जनजाती हैं पाय जाती हैं उसके अंदर, छोटी-छोटी जैसे हम लोग देखते हैं हमारे जातियों के अंदर भी विभाजन है वांड के अंदर भी विभाजन है वैसे जनजातियों में भी जनजाती समू है जनजाती समू के अंदर भी विभाजन है ठीक है, मिजोरम में मीजो लखेर पावी चक्मा गारो कुकी हंगमा, मडीपुर में हंगामी को, कोम कुकी माओ मारिंग, नागलेंड में नागा, कोयांक, सेमा गारो, कचारी कुकी रेगमा, आवडांचल प्रदेश में चक्मा, डिम्शा, मिकिर, हाजेंग, थाएंग, कचार लुगमा, बोरो, नेक्स्ट आपका बिहार में, बिहार में आपकी बैगा, आशूर, खोंड, उराओ, बिरहोर, बेधिया, बंजारा, जार्खन्ड में, संथाल, मुंडा, हो, बिरहोर, खोंड, उराओ, कोर्बा, खरिया, माल, पाड़िया, अशूर, भुया, उत्तर-प्र प्र कमार बैगा गोंड जन जाती है ठीक है तुर इस विसाब से भारत की प्रमुंग जन जाती है अब इनके बारे कुछ छोटी आइप को जबस देखिने के आफ neighborhood स्पीड में इतने भर में बात थोड़ ना बनेगी इनके बारे में चार-चार बातें और अंत है अंत बला तो सब बला कहां उठ रहे हैं यह राज्यों का अपना कुछ अच्छा यह राज्यों सरकारों के द्वारा पूरा देता है राज्यपाल करते हैं राज्यपाल महोद है अब देखो केन सरकार के द्वारा कई आर्टिकल है अपर आर्टिकल 29A आपका है आर्टिकल 30A है अंसूची जन्जाती सब्द संबिधान में कहीं भी परिवासित नहीं किया गया इसी सब्द जो है अनसूची जाती सब्द कहीं पर इसकी परिभासा नहीं दी गई है लेकिन भारती संविधान में अनुख्षे 341 है जहां पर जो है इनके बारे में चर्चा की गई है ठीक है इसके बाद अनसूची जाती को जो है इसके लिए कमीशन मनाय गया था सबसे पहल अनसूची जाती का प्रियोग किया गया था 1927 में बैदिक काल में अनसूची जाती को चंडाल कहा जाता था चंडाल नाम से इसको बोला जाता था ठीक है और इसके बाद भारत में किसी भी जात को अनसूची जाती घोसित करने का अधिकार किसको है भारत की राष्टपती को तो भी ठीक है और 1935 का जो अधनियम था वहां पर अंसूची जाती को जो है अचूतों के अचूत लोग जो थे जो पूरा समाज का अवर्ड ऐसा वर्ग था जो वर्ग अचूतों की स्रेडी में आता था उनको अंसूची जाती के नाम से इसको बनाए गया फिर बाद में लग स्टेट वाइज आख्डे आते हैं अंसूची जनजाती स्टी को ले करके थोड़ी से दो चार बाते हैं यह सबसे पहले इनके लिए कार्टिकल बनाए गया सम्विधान का कॉन सब्सक्राइब पांच वी अनसूची दो अनसूची पांच वी अनसूची आश्य जाती के राश्टपती और अंसूची च्छय असम मेगाले त्रिपुरा मिजोरम में यदि तो वहां पर प्रसासन प्रबंदन और जितना भी कार है वह भी आपका किस्से हैं अंसूची च्छय के तहित यह दोने चीजों को ध्यान रखना है अब किसी को अंसूची जंजाती में घोसित कैसे करते हैं क्या-क्या चीजे देखी जाती हैं पहली बात आदिम जंजाती की विसेश्टाएं होनी चाहिए यनि कि जो हमारे प्राचीन पूरवस्त है उससे जुडाओ होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई नया आप जिसे आप में प्रवेस कर जाएं जंजाती की छेत्रों में आप लोग जंगलों में रहने लग जाएसे पूरा हम गुरुप बनायों जंगलों में क्या में भी एस्टी बनाओ ठीक है तो आदिम जंजाती की विसेश्टाएं होनी चाहिए दूसरा वहगोलिक रूप से अलग ठलग होने चाहिए वह ठीक है उनकी अपन क्रिकमेंडेशन बेज जाती हैं और फिर उसी साफ से वह पहले जाच कराते हैं कमेटी बठाते हैं फिर उसके बाद उसको घोसित करते हैं अन्सूची जंजातियों के लिए आदिवासी सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था ठककर बप्पा ने एक परसा ने ठक समीदान सब्वा में प्रतिनिधी थे ठीके समिदान सब्वा में पर्सन थे जैपाल सिंग यह भी आदिवासी सब्द के तावर पे अदिवासी विक्ति के तौर पे अब बात करते हैं कहां पर भारत में किस जगह पर जंजाती इनको ले करके कुछ एक दो जानकारी वाली ब बार चर्चा पर्चा कर लेते हैं एक एक जंजाती को पकड़ेंगे संथाल जंजाती ठीक है संथाल जंजाती मुखरूप से जारखंड में पाई जाती है इसके बाहर भी यह पाई जाते हैं लेकिन सबसे आदा यह कहां पाई जाते हैं जारखंड में इससे बाहर यह बंगाल तोना बहुत होता है इनके उसमें और यह सरना धर्म का पालन करते हैं ठीक है विवा को बापना कहते हैं यह संतक्रारी इनकी भाषा है और लिपी उल्चिकी है ठीक है इसके बीवाद दूसरा है गोंड जण जाती भारत का सबसे बड़ा जण जड़ाती समूः जण जातई है और ये भारत के 36 गड़ मैदान से लेकर के गोदावरी नदी छेतर तक फैला हुआ है आश्ट्रेलाइड नट से ये भी है आश्ट्रेलाइड नसल से जुड़ा हुआ है द्रबिडियन परिवार की एक जिंजाती है पांचवी और छट्वी सताब्दी में दच्छन में गोदावरी टट से ये मद्ध भारत में प्रवेश कर गए थे ठीक है तो ये आपका इनका जो है जंजाती भासा गोंडी है और द्रबिड परिवार से जुड़ाव रखते है एकला है मुंडा मुंडा जिंजाती कहां से हैं सबसे आदा जारखंड वाले छेतर से चोटा नागपुर पठार से बाकी इसके बाद ये दीरे-दीरे बिहार में और दूसी जगहों पर चले गए इनके इनमें परसन का नाम आपने सुनाओगा बिर्शा मुंडा ठीक है बिर्शा मुंडा जो है उन्होंने जो है इसको लेकर सरना धर्न चलाया था और उन्होंने बिर्शा मुंडा चुली क्या था अपने आपको उन्होंने इसवर का दूद गोसित कर दिया था और उन्हे नेक्स्ट है आपका बोडो जन जाती जो है यह असम के मूलनिवासी है असम वाले छेत में बोडो रहते हैं और छटवी अनसूची के अंतरगत अनसूची जिन जाती का इनको दर्जा प्राप्त है मात्र भासा बोडो है एक भासा इनकी ब्रह्मपूरी है ठीक है अगला है फि जन जाती सबसे ज़्यादा है और यह आप देखेंगे भील जन जाती जो है धनुसमांड लेकर के मतलब इनके पहचान है पूरी के पूरी और कई बार जब मुगल आक्रमड और जब यह सब चीज़े होती थी तो यह एक्टिव हो जाते थे उस दवरान पे और ऐसा माना जा जाती है इसके बाद यह असम बंगलादेश के कुछ छेत्रों में भी रहते हैं इसके बाद सहरिया जन जाती है मद्यप्रदेश की प्रमुग जन जाती है सहरिया ठीक है इसके बाद सहरिया जन जाती के मुख्या को कोतवाल कहा जाता है मीड़ा जन जाती राजिस्थान की जन जाती है ये और मीड़ा का मतलब जो मतस से जाती से जुड़े हूँ मतस से भगवान से जुड़े हो मतस से भगवान के बंशज हो ठीक पहला अतार विश्णु का मतस झाहि था ना तो उसी से अपने आपको जोड़ करके देखते हैं इसके बाद आपका नेक्स्ट है अगरिया जंजाती के लोग उत्तर प्रदेश वह अमध्य प्रदेश में पाई जाते हैं अगरिया जंजाती को लोग मिर्जापूर के आसपास रहते हैं ये और अंग्रेजों के सासन के समय लोहे की खान और उनको पिगला कर धातु बनाने का काम करते थे और बरतमान में जो है एक जाती समूह के तवर पे नमख बनाने का काम करते हैं अगरिया जंजाती के लोग नमख बनाने का काम करते हैं उत्तरप्रदेश और zaktyvah Reg अर ये साम अ और इनको जो है एसा इनका मानना है कि मृत्तकों को गाड़ने की प्रथा है और गाड़ते समय उनको पदमाशन की अवस्था में बैठा करके मस्तस को उत्तर की और रख देते हैं इरूला जंजाती के लोग ठीक है उत्तर की तरफ सब रखते हैं लेकिन पदमाशन की तरफ इसके बाद ये जंगली जानरों का सिकार करना योद्ध जंजाती है जूमिंग कल्टिवेशन इनमें बहुत ज़्यदा फेमश है इसके बाद नेक्स्ट है आपका अगला है लेप्चा जंजाती तो इसे रोंग जंजाती भी कहते हैं लेप्चा जंजाती को सिक्किम वाले शेत में सबस्यादा पाए जाते हैं ये पसुपालक समधाय होता है ठीक है अगली है डिमास जंजाती डिमास जंजाती आपका ये भी असम की प्रमुख जंजाती है तोड़ा जंजाती नीलगीरी के परवतों में रहती है और इनमें बहुपती प्रथा ठीक है बहुपती प प्रोटो ऐस्ट्रोलाल समूव के हैं अगला है गसरिय जिन जाती गसरिय चाहान राजपूतों के बनसज हैं और राजिस्थान की जन जाती है उुराओं जो है जहरकंडी की जम जाती है बुक्सा जंजाती, उत्र खंड, नैनी ताल, देरा दून, Кे तराई भागों में पाई जाती है अगला है जौन सारी, जौन सारी जंजाती, उत्र खंड के जंजाती है ये पित्र सक्तात्मक समाज है यहाँपे, बहुपती विवाहभी प्र kinda प्रचलत है इसमाज पित्र सत्तात्मक होने के बाजूद भी बहुपती बिवा प्रचलन होना ये थोड़ा समस्य बाहर है या तो इफेक्ट गड़बड है या तो इसमें बोषट्पर सई भी हो अगला भोटिया जन जाती बोटिया जन जाती में समाज में एक पत्नी प्रथा है और पती क जन जाती भी कहा सकता है इसके साथ ही आपका लगबक लगबक कंप्लेट कितने टॉपिक किये हमने आज क्या क्या बचा नहीं क्या बच गया यह बताईए सोचिये नहीं डूर पाएंगे हाँ बताईए पसु पालन अभी कर लेते हैं एक मिनट में यही बचा है अभी अभी तुरंट करते हैं पसु पालन आपके लिए बचा है एग्री कल्चर के साथ वेसे हो जाना चाहिए लेकिन मैंने सोचा कि शायद आप लोग पसु पालन को इ रहेंगे कैसे पसु पालन नहीं नहीं और पसु पालन के लावा नेक्स्ट है सोचिए अ कि द्यान रखेंगा आपको पकड़के पीड़ भी सकते हैं लोग नदी जोड़ो परियोजना भी कर लीजे क्यों जुड़वा रहे हैं नदी जुड़ो परियोजना दरसल एक ऐसी जो है संकल्पना है जो की धिरे-धिरे अब संकल्पना स्वरूप में भी आ रही है कई नदियों को आपस में जोड़ भी दिया गया है दरसल है क्या भारत की एक सबसे बड़ी समस्या है कि मानसून के समय पे उत्तर भारत की नदियों में अत्रिक्त जल आ जाता है और दच्छिन भारत की नदियां बिचारी मानसून के समय भर में ही जल पाती है इसके बाद उनके पास जल की नितांत कमी हो जाती है तो इस समस्या के समधान को लेकर के बहुत सारे भू गेरबा या फिर भूगल बेटता बैठे और उन्होंने कहा कि नदियों को अपस में जोड़ देना चाहिए लगबग उन्होंने प्रोजेक्ट बनाया कि देश के 106 नदियों को अपस में जोड़ देंगे तो के थाले कि प्रोजेक्ट टाइब अब इसमें उन्होंने कहा कि उत्तर अब इससे benefit किया होगा उत्तर भारत में जो अत्रिक दिजल रहेगा उसको कहां भेज देंगे दच्छिन भारत में बेज देंगे लेकिन इस सिर्फ कालपनिक है इसको बेवहार में लापाना उतना ही कठीन है क्योंकि जो भोगोलिक सनचना है उसके विप्रीत आप नहीं जा सकते हैं और प्रकति के साथ खिलवार भी है एक बार हम ये कर सकते हैं कि दो इस्थानी नदियों को आपस में इंटर लिंक कर सकते हैं नहर प्रणाली के द्वारा जो की लगातार हो ही रहा है लेकिन कोई यह दिये कहे कि हम कावेरी को गंगा से जोड़ेंगे उससे मुरख कोई आदमी नहीं होगा कैसे जोड़ लेंगे गोदावरी को गंगा से जोड़ लेंगे यह सिर्फ महज किताबों में कल्पना के तौर पे हो सकता है तो इसका एक व्यापक बिरोध भी है और मुस्किल है कि यह आपका नदी जोड़ा परियोजना कभी संकल्पना में आपा है तो जब कभी भी नदी जोड़ो संकल्पना के बारे में कुश्चन पूशता है तो आपको पहले यही बताना है कि हमें उत्तर भारत की सदा नीरा नदियों के जल को अत्रिक्त जल को ताकि बाढ़ प्रबंदन की समस्य का समधान किया जा सके जल नौकायन परिवाहन को डिवलप किया जा सके ऐसे करके खुब सारे पॉजिट्व पॉइंट बताने है फिर बाद में उतराना निगेटिव है ठीक है निगेटिव क्या हो सकता पहली बाद प्राकति प्रकति से छेंड़ छाड़ है पहली चीज तो यह ना दूसरा एक चीज यह बताईए मानसून के टाइम में मानसूनी नदियों में तो वैसे भी पानी होता है ठीक है और आप और यहाँ पर क्या होता है हिमालई नदियां जो है मानसून के अत्रिकति इन में इतना ही पानी होता जितने से अपना जीवन चला सकेंगे ऐसा नहीं हो पूरी तरह की सुखती नहीं है तो आप वहाँ पर जब पानी है तो उस समय पानी कैसे ट्रांसफर करेंगे इससे बार प्रबंदन की समस्या का समधान नहीं हो पाएगा तो आप इसके दोनों पक्षों को लिखेंगे होगा सतलज लिंग डोनों को आपस में नद्यों को जोड़ा ज़ा रहा है ताकि जोड़ देंगे तो partyड़ के पास पानी नहीं है कि अना लेकिन अग्षे पास पानी नहीं नहीं क्यों वहर्याणा के पास पानी उनको सिंचित कर दिया जाएगा ठीक है तो ऐसी इस्थानिय परियोजनाय बना सकते हैं अब कंक्लूजन में जा सकते हैं इस बात को कि उत्तर भारत की नदियों को हम आपस में जोड सकते हैं और दच्छिन भारत की नदियों को आपस में जोड सकते हैं जिससे हम इस्थानिय स तरीके से लह सकते अब कुछ सोचे पठार को कैसे काट लेंगे पता नहीं किसने दिवां मैदान और पठार की कोई बराबरी है फिर बीच में बिंद्याचल प्रवत्रेडी आजाती है वह अलग कैसे तोड़ के कैसे बना लेंगे ऐसे पॉसिवल नहीं है ठीक है तो वह महेज एक कोरी संकल्पना के तौर पर ही आप उससों देख सकते हैं और बताइए कौन सा टॉपिक मिल्कुल सोच लिजिए आपके कोई भी टॉपिक में छोड़ने वाला नहीं हो आपने कहा नाम लिया तो पूरे होंगे में पास टॉपिक सारे हैं अगला नंबर इसी कि पालन पह है अच्छा घरवालोग भरोसा नहीं करेंगे आज कर दो नहीं बैठते आप तो हमारे देश में अधिकांज जनसंख्या साकारी है ठीक है जायता लोग हमारे देश में साकारी है और जो हमारे क्रिसक समुदा हैं तो दो दुधारू पस्वों को कम से कम पालन करते हैं पहले उसका महत तो ज्यादा होता था क्यों क्रिसिकारे में पस्वों की संलगनता पर्याप्त होती थी लेकिन अब धीरे-धीरे क्रिसिकार से पसु हटते जा रहे हैं मसीने उसका इस्थान ल भी पिकास हो रहा, जैसे कि दुग्ध, दूद हो गया, दूद उद पाधन, तो क्रसक अधिक से अधिक दुधारु जानवरों को क्या करते है? पालते हैं, और भारत सरकार को ले करके, भारत सरकार के दोरा बिवने सहकारी समितियों में, वो अपने दूद को बेशते हैं, ठी क्रांती के बाद जो है आपका दुख्द क्रांती या स्वेत क्रांती जो प्रारम हुई तो ये आपका लाल बहुत सास्त्री थे उस समय और उसी टाइम पे आपका वर्गीज कुरियन की अध्यक्सता में क्या बनाए गया राष्टी डेरी डेवलप्मेंट बोर्ड एक सहकारी समिती थी कॉपरेटिव सोसाइटी थी और इस बोर्ड के द्वारा ही इस समय जो तेजी से दुख दुथ पादन हुआ तीन फेज में दुख दुथ पादन किया गया जुलाई 1970 से लेके 1981 पहला फेज दूसरा फेज 1980 से 1985 और तीसरा फेज था 1985 से 1996 जिसमें बड़े इस तर प दुधारू पसू हैं कौन कौन से हैं पहली बात गाये तो गायों की तीन नसले होती हैं तीन प्रकार की नसले गायों की भारत में प्रचली थे हैं पहली नसल है आपकी भारवाही नसले ये वो होती हैं जो नसले बजन को खीचती हैं ठीक है भारवाही नसले ये नसले सक्त वही नसले दूसरी है दुधारू नसले ये नसली गाए इस नसली की गाएं दूध अधिक देती हैं और इनके जो बैल के इनके जो बच्छडे होते हैं बच्छडे आपके किसी काम के नहीं होते हैं ठीक है भार वाहक के लिए तो कम से कम नहीं होते हैं कुछ नसले कुछ नसल कई सारी इसमें गाईों की नसले हैं जैसे कि Red सिंधी Red सिंधी का नाम आपने सुना होगा यह लाल रंग की गाय होती है और इसमें एक होती है Stahiwal का आपने नाम सुना होगा PAKISTान की मोंट गोमरी जिले की मूल यह नसले और सबसे ज्यादा दूद यह पंजाब में यही नसल आपको सबसे अधा मिलेगा तो साहीवाल है ठीक है तो इस तरीके से गायों की कई नसले आपकी जैसे की ठापर पर हरियाणा में डॉगी देविनी ऐसी बहुत सारी नसले पाई जाते हैं ठीक एक और चली है कौन सी है एक क्या बोलते हैं उसको जर्सी जर्सी मिक्स ब्रीड है ठीक है और देशी भी हो हैं बहुत सारी देशी नसले भी हैं अगला है बकरी पालन ठीक है तो बकरी से दो चीज़े मिलता है दूद और मांस दोनों उसका जो बकरा होता है उसका हलाल किया जाता है और बकरी दूद देती है गुडवत्ता की दृष आलो इसको माहत्मा गादी ने क्या निर्थनों की गाहे गाहे कौने Titans और इसके कई सारी नसले हैं जैसे पसमीना कसमीर में है कुलू घाटी में भी कारण जाती है इस से उन बड़ी मातरा में निकलता है रबारी ये काप की है डिल्ली हरियाना आगरा चेत्र में चंबा गद्डी है यह हिमाले के पहाडी चेत्र में है औरुल आसी बहुत सारी नशले आपकी है इसके अलावा फिर आपको पता होगा कि उपको पर आद के होता होता है दूद को आप देखते हैं एक आज दूद आया उसको 15-16 दिन तक आप रख सकते हैं एक दूध को ऐसा होता है उसको आपको वाइड भीittel करना है तो इसको पास्श्री करण कर लिया जाता है दूध का पाश्री करन क्या होता है बताइए दूध को क्या करते हैं वाइलिंग ताप만 से कम ताप Dusno Pan पर उबालते हैं ताकि उससे हानिकारक जिवार उनस्ठ हो जाएं और हम क्या करते हैं दूद को समानता 55 degree centigrade तक 30 मिनट तक उबाला जाता है और इसको तुरन ठंडा कर दिया जाता है तिससे जितने हानिकारण और इसको 30-30 दिन तक आराम से आप रख सकते हैं चलता है आपका दूद पाश्चुरी क्रिदूर वह आता है प्लास्टिक के डिबो में वायल करने की भी आपको जोट नहीं वस लेना है पी जाना है तो आज के टाइम पे एक प्रक्रिया आपकी चल रही है ठीक है इसके अलावा गाय को लेकर के बहुत सारे लेकर के बहुत सारी नसले और बहुत सारे उनको जैसे की गाय की कितनी नसले नागोरी नसल नागोरी नसल जोटपूर में पाई जाती बाचूर नसल बिहार में पाई जाती है मलावी नसल मद्द प्रदेश में पाई जाती है खेरी गड़ खीरी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है हलीकार अमरित महले तुंगुकार हसन करनाटक में पाई जाती है कंग्याल ये तमिलाणों पाई जाती है सीरी दारजलिंग सिक्किम में पाई जाती है छापाकर पाकिस्तान के सिंध प्रांत में पाई जाती है मेवाती मतुरा में पाई जाती है काका रेज जो है गुजरात में पाई जाती है रत ये आपकी नागावरी हरियाना मेवाती नसलों का मिस्रण है निमारी नसल मद्प्रदेश के निमार जिले न्रमदा घाडी में पाई जाती है डांगी, कलाबा, थाड़े, महरा़ष्ट ऐमाद नगर में पाई जाती है तो ऐसे करके विभिन नसले पाई जाती है विदेशी नसलों में जरसी जरसी अमेरिका की नसल है खुब दूत देती है ठीक है इसके बाद आपकीkef फ्रर्जियन ये नीदरलेंड की नसल है गाई की नसल है Brown Swiss, Switzerland की दूइद देश ये नसल है ठीक है तो ये प्रमुक नसल है इसके अलावा कुछ आपकी संकर नसले हैं गाय की जैसे करन सुईच, करन फ्राइस और फ्राइन सवाल तो ये हो गई हैं आपकी गाय की नसले इसके बाद है भैस की नसले तो देश में भैस की दस नसले पाई जाती है तो अधिक दूद देने में महत्यपूर नसले कौन सी हैं पहली है मुर्रा नाम आपने सुना होगा रोता, खिसार, गुड़गाव, अरियाड़ा इस छेत में मुर्रा पाई जाती है आपकी कितना देती है यह दूद दूद बातन अठारा सुसू लेकर पच्चिस सू लीटर तक दूद देती है जिसमें फैट की मात्रा भी खूब होती है खूब बढ़िया मोटी मोटी गड़ी गड़ी मलाई पड़ेगी खूब सारा घी निकलता है साथ परसंट से जादा फैट पाये जाता है इसमें मुर्रा में अगली है महसाना महसाना गुजरात में पाये जाती है बढ़ोदरा और महसाना जिले की नसल है और दुख-दूद बातन यह थोड़ा सा मुर्रा से कम करती है 1200 से लेकर 25-100 लीटर तक ठीक है और सबसे कम आयू में दूद देना शुरू कर देती है ये ठीक है इसके बाद सुर्ती सुर्ती गुजरात में पाई जाती है कायरा और ब्रोद्रा जिले की नसल है ये और और 16-100 से लेकर 18-100 लीटर तक दुग दुप्रदान करती है इसमें 8-12 प्रिस्त तक फैट पाया जाता है फिर है भदावरी आगरा के भदावरी छेत्र की नसल है दूद में वसा की मात्रा कम मात्रा इसमें सबसे अदा होती है भदावरी में अगली है जाफरावादी ये भी गुज्रात के गिरिके वन काथिया बारचेतर नसल है और नेक्स्ट में नीली रावी तो यह आपके पंजाब के फिरोचपुर में पाई जाती है तो यह आपकी भогव arqu नसले क नसले मुर्गी आती हैं और यह जो है आपको आपको पता ही है कि मंदा अंडा भी मिलता इससे और डंडा भी मिलता है दोनों कौन सी नसल खाते हैं लेके तो आते होंगे पूस्ते होंगे ना कौन सी नसल है आप सबसाकारी काते हैं तो अंडा तो अंडा सब खाते होंगे साकार के नाम पर हारी है कैसे नहीं हां दूद्ध हरे महाफुरूस दूद्ध से चूज़ा पैदा कर देंगे हां गाय का बच्छडा पैदा कर देंगे अंडस तो पैदा कर देंगे na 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 pagoda लगए हाँ रूचीजर के डूस ते जीओ प्योंपदा हो सकता है कोई दूसरा है जाना जीजी से जीओ पैदा हो सकता है जो बकाईदा संक्राण का मि San भीटरण है वो तीगे भूर है वो आप मुढ़ हत्या करते हैं अंडे खा करके ठीक है और क्या कर रहे हैं गाय दूध पीकर भूरत थोड़ना हो रही है बच्छडा उससे थोड़ना पैदा हो रहा है तो यह द्यान रख नहीं हो मांसा हरी नहीं यह चीछ को आहफ बहुत से करते हैं ऐसा तो तीस बिल्कुल निकलेंगे मुर्गी बैठाई ये उसके उपर बकायदा वातावरण दीजिए उसके साथ उसमें वातावरण देते ही नहीं हम उसको क्यों निकलेगा उससे हम वाले एंडे जो है यदि बकायदा उन्हें वहीं इन्वायर्मेंट किया जाए तो बिल्कुल निकलेंगे उसमें कौन सा है कि मुर्गी कोई ऐसा की प्लास्टिक से बनाके दिकाल मुर्गी के अंदर से निकल रहा है भाई वह भी आप भ्रहम में इसलिए क्योंकि उसको उस प्हडी करके कैसे कर देंगे कैसे साकारी यह मतला हुआ प्हडी कर लेने से साकारी हो जाएगा अ हाँ बताये आपको नहीं पता तो किस से पता चला हुआ है वही तो पूछ रहा हूं कि क्यों साकारी हां बताई थे तो बूल गये बलकुल नें मेरे इसमाव से अंडा क्योंकि उससे एक भूण हत्या है वो उससे नीचे कुछने ठीक तो तीस नसले हैं और इसमें इंडियन गेम करके एक सबसे अच्छी नसल होती है मुर्गियों में यदि आपको इस नसल का मांस सबसे अच्छा होता इंडियन गेम का थोड़ा महेंगी भी आती है यह ठ सिर्फ और सिर्फ मांस के लिए ही प्रयोग होती है इसके लाव बहुत सब्सक्राइब नूरी नूरी सफेद रंकी मुर्गी होती है ठीक है काजल काजल काली रंकी होती है याकूब याकूब जो है कलाल और काली दोनों रंकी होती है याकूब देखेंगे तोनों मिक्स कलर ह होता है आप जाएंगे देख लेंगे और एक का नाम होता है पीला पीला जो नसल होती इसका सुनहरा लाल रंग कलर कलर होता है तो तीन चार यह प्रमुक नसले हैं फिर बिदेशी नसले भी कुछ जैसे वाइट लेग और हॉर्ण करके आती है यह लंबे सफेद अंडे देने इसके बाद आपकी रोडे आई-लैंड रेड पाई जाती है यह नसल अमेरिका की है ठीक है तो यह संकर कुछ विदेशी नसले भी हैं जो भारत में हैं यह हो गया आपका पसुन से जुड़ा प्रमुक अंतर राष्टी क्रिसी संस्थान बता देता हूं मैं आप लोगो नहां पर पेरू पर ठीक है आलूत पादन पर काम कर रहा उनीश्वकतर में बना इसके बाद आपका जो सुस्क छेत्र हैं सुस्क छेत्रों के लिए अंतर राष्ट्री सुस्क क्रिसी छेत्रों के अनुसंदान के लिए अंतर राष्टी संस्थान आपका सीरिया में तो यह हूँ जव मैसूर सीरिया वाले चेतर वोचुकि सुस के रिया यह तो वहीं पर यह डिबलप है इसके बाद आपका अंतर राष्टी इस्तर पर जो सेंटर है जनेटिक्स इंजिनरिंग और बायो टेकनोलोजी के लिए यह आपका इटली में है अनुवान सिक्ता और जवय प्र कर रहा है और इसके बाद आपका इंटरनेशनल सर्विस फॉर नेशनल एगरी कल्चर रिसर्च हेग नीडलेंड में क्रिशियन संदान को बढ़ावा दे रहा है तो इस हिसाब से आपका पसुपालन भी होगे अब बताईए अब बताईए जो सब्जेक्ट आप बोल देंग रहे के आसपास मैं हमने कड़ लिया तो रफली देखो हमने किया क्या पूरा का पूरा जो सेशन देख लिया मानसून देख लिया भारत में ठीक है इसके बाद जो है आपका पूरा जितने भी energy सेक्टर है इंडास्ट्रियल सेक्टर है यह देख लिया जन्जातीय यह देख लिया फिर आपका बचा क्या अब क्या है भारत के भुगोल पर जड़ी हम भूट तिक गो तरफ जाए तब भी बहुत सारी चीजा है अलग सेक्टर है यूपीस्ट देखो ये पूचे का इसी में से लेकिन उसका जो में साइब में में आप से चीज़े लिखने को बोलेगा ठीक है पीटी में इसी के फैक्ट पूछे का तत्त पूछे का ठीक है बस यह है UPSC को कोई ऐसा थो नहीं कि अलग से कोई दूसरी धरती से बना रहा है यही सारे टॉपिक है यही सब टॉपिक से कुश्चन पूछ रहा है वह थोड़ा सा चीडियों को घुमा देता है बढ़ा देता है और PCS तो पूरा यहीं पूछेगा उसके बाद दूस इसी में इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा यदि आप इसी को सही से कर लें तो इतना रखते हैं आज के सेशन में ठीक है आप लोगों को अपने लिए खुद के लिए तालिया बजानी चाहिए आज तो यह एक इतिहासिक लास थी हमारी इसके बाद हम पॉलिटी हिस्ट्री को भी उठाएंगे ऐसे अभी थोड़ा से रिलाक्स दूगा आप लोगों को की फोड़ा टाइम ले लें अभी में दो तीन-चार गंटे और पढ़ा सकता हूँ अभी इतना नहीं है कि लग मैं पंदमेट भी नहीं लूँगा आप से 2-3-4 गंटे पूरा इसी एनर्जी के स साथ कही है तो चल जाएगा कोई दिक्कत नहीं हो सकता पूरी नाइट निकाल दें से आप लोगा भी चल जाएगा दूसरा सब्जिक्ट चालू करते हैं भारती राजविश्थर एड़ी करके लाए हूं है चलो फिर ठीक है यहीं से सेशन समाप्त करते हैं जाएए